प्रणाम में गारिमा सिंख सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूँगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब दस दिन का वक्त बाकी है 19 एप्रिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जबर दस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बौचार जिसका मैं जिक्र करने वाले हूँ इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बौचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और ये चुनावी घमासान शुरू कि इस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एप्रिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें 25 गिरंटी पांच नियाए और 25 गिरंटी जिसमें MSP का जिकर है जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाक रुपाय सालाना का जिकर है जिसमें 30 लाक युवाओं को नौकरी का जिकर है ग्रेजुएटेड युवा सवाल किस बात पर हुआ ये जो कॉंग्रेस को घेरने की चो तरफा बीजेपी की तरफ से कोशिश है ये किस बात पर शुरू हुई ये भी मैं आपको बता दूँ ये कहा गया बीजेपी की तरफ से कि कॉंग्रेस के इस घोशडा पत्र में मुसलिम लीग की चाप है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूँ कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब वो प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोशना पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूँ सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोशना पत्र में वही सोच जलकती है जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी ये पहला बयान फिर दूसरा बयान साथ एप्रिल को नवादा में इंडी गडबंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना है दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र जारी किया उसमें भी मुसलिम लीग के विचारों की छाप है कॉंग्रेस ने घोशना पत्र बनाया वो कॉंग्रेस का है ही नहीं बलकि मुसलिम लीग का घोशना पत्र लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी CAA का भी विरोध कर रही और ये सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद्र ने तो एक और बात कह दी कि जिस मुसलिम लीग ने 1929 में धर्म के अधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमनता बिस्वा कह रहे हैं घोशणा पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्य मंतरी हिमनता बिस्वा सर्मा अब ये जानना बेहд ज़रूरी है कि ऐसा घोशणा पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुँची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशना पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुँची ये बता देती हूँ आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधान शुत्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपैरिजन भी है 1936 का और 2024 का गोशना पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया परसनल लौ की रक्षा करेंगे 2024 में बी अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कंग्रेस कर रही है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लडाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निर्पेक्ष देश है दूसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप यह 1936 में मुसलिम लीग ने कहा था 2024 में कॉंग्रेस ने यह कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे यह 3 पॉइंट हैं हलाकि मोटा मोटी 7 पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्ते में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मुलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्स देंगे यह मोटा मोटी 3 पॉइंट मैंने आपको बता रहे और कुल मिला कर यह साथ पॉइंट्स है अब कोई भी पाटी राजनीतिक पाटी अपने ऊपर यह आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करन कर रही है अपीजमिंट पॉलिटेक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटेक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा समाला खुद मल्यकार जुन खड़गे ने क्या कहा उन्होंने मलिकार जुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्णर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारज छोड़ो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों क साथ देने को तयार हैं अलावा इसके सुप्रिया श्रनेत ने प्रेस कॉंफरेंस की और सुप्रिया श्रनेत ने ये कहा कि दस साल बाद भी अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाने के बजाए हिंदू-मुस्लिम करने में लगे हैं ये सच है कि प्येम मोधी बॉखलाए हुए हैं और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जे राम रमेश भी बोले जे राम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मंतरी मोधी हमेशा विभाजन कारी राजनीती अपनाते हैं फिजूल की बातें करके जूट बोलते हैं और फिर और मैं बयान ज्यादा नहीं पढ़ूंगी प्रिय की धारा 153 ए का वॉयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी पार्टी के बोड़े नेता कर डेलिगेशन लेकर पहुंचे चुनाव आयोग के दफ्तर और जो छे शिकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रधान मंतरी नरिम्रमोदी के खिलाफ दी अब यहां से मैं दो चीज़े और आपको बता देती हैं क्योंकि प्रेस कॉन्फरेंस के जरीए बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशना पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबं जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि बही मुस्लिमों को अलग राष्ट्र चाहिए पाकिस्तान बना मुहम्मद लीग के साथ कॉंग्रेस गडबंदन में है वही मुस्लिम लीग है या कोई ये दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेप में बताती हूं जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जुड़ा जाता है वो 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहौर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गया और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लीम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लिजे ये आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनियन मुस्लीम लीग आई यू एमल चेनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसमें कॉंग्रेस में शामल है यू डी एफ ये उसका हिस्सा है और कई दो राजियों में उन्होंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी ठीक ठाक कपासिटी में ये आई यू एमल है ज इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग बनाएंगे इन्होंने बावन में चुनाव लड़ा जो सबसे पहला चुनाव हुआ था और सारे चुनाव अब तक ये मुस्लिम लीग लड़ती चली आई है तो ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीज एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को अपनी अपनी कॉंस्टिक्ट्वेंसीज को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं बगार ये सोचे कि ये देश एक सेक्यूलर देश है धर्म निरपेक्ष देश है मैं दो बयान सुनाती हूँ आपको फिर इसान लगता है मुस्लिम लिख का गोशना पत्र लिखता है कि तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा कि ये का भी विरोग कर रही है हम ये बताईए कि आज कैसे विभाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय विभाजन में ये लोग लगे रहते हैं कि समाज का विभाजन ये लोग कर देए और फिर आके इल्जाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिलकुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डाथे नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो विभाजन होगा इस देश का अगर रोजगार देंगे महिलाओं को अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोग देंगे तो वो विभाजनकारी होगा ऐसी बात क्यों कहते हैं ये शोबा नहीं दे और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो मेहमान मेरे साथ चुड़ रहा है इस पैनल में मैं पारिशे कराती हूं आपसे ए дост अजे आलोग हैं राष्टरिय प्रावकता हैं भारतिय जनतापाति के सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जूड रही है राष्टरि प्रवक्ता कॉंग्रेस पाती बिजनिस जौनलिस्ट पॉर्मर बिजनेस जॉनलिस्ट मनोच सिंग काका मेरे साथ हैं बहुत सारी किताबें पीछे दिख रही हैं खूब परते हैं प्रवक्ता हैं समाजवादी पार्टी के मेरे साथ एके वाजपे स्टूडियों में हैं पेशे से वकील हैं वकालत करते हैं सुप्रीम कॉट में और ओर भी मेरे साथ हूंगे प्रवक्ता आर्जेडी राष्ट्रिय जनता डल बिहार अजे आलोग पॉर्टी विध दड केहने वाली पार्टी प्रोग्रेसिव अप्रोच के साथ बढ़ने वाली पार्टी कब राजनात सिंग ने भी कहा हम progressive हैं MSP पर बात करते करते नोकरियों पर बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह Muslim League में Hindu Muslim में क्यूं अटक गई भई करिमा जी बिल्कुल सही बोल रही है अब हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए कोंग्रेस पार्टी जो कहे जहीं सहीं न कहता नंबहज़ क्यों बात करना चाहिया पर आज सक मुझे एक पन्ने का सिर्फ मुसल्मानों पर दोजियर तो आज सक दिखा लिए अभी ने आप ने जितनी बातें बोली कि क्या क्या लिखा है मुस्लिम तुष्टी करन के लिए जरा आप मुझे निकाल के इनके कॉंग्रस फाइल के निकाल दीजिए उनीस दोजार उसके बाद चार निनानबे अंठानबे च्यानबे एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक माइनॉर्टी लिंग्विस्टिक पर एक पन्ने का डॉक्यमेंटरी एविडिन्स तो आज तक कॉंग्रस पार्टी ने नहीं दिया पहली बार दे रही है आप कहती है बात ही नही लौ राइट्स मतलब आप किसकी वकालत कर रहे है आई यू इमेल तो कहता है कि परसल्ल लौ बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए शरिया की तरफ बढ़ना चाहिए तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म्स ऑफ परसनल लौ की बात करते हैं रिफॉर्म्स ने कल को कही चाहिए कि शरीया रागू होने चीजिय कि जैसे मूह.ँब्यश्य इस्माइल ने कॉर्दाप cohort के सभा में ड़ने तरह सへ् शहिर आजकी कॉंड्र मान लौ लेगी। आपको intervention आज नहीं दूगा आपको intervention आज नहीं दूगा बहुत ज़री है मेरी बाद में बोलिएगा मुझे पता है मुझे पता है मुझे पता है डिबेट कहां जाएगी ठीक है ना इस देश के 82% हिंदूओं को majoritarianism के का नाम देके आप neglect करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुए है दिल है कि क्या है भीया दरिया है गोते लगाते रही है उसी में लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए आप एक बात समझे गरिमा जी भारत की changing डेमोग है यह हिंदू-Muslim तुष्टी करन करके कोई पार्टियां लंबी नहीं जा सकती है और हम अपोस्ट करेंगे कैसे अजे आलोग आपके पास मौका था आप MSP पर बात करते हैं आपके पास महिलाओं पर बात करते हैं मज़ूरों पर बात करते हैं गरिमा जी सुनिये ना आपक करेंगे हम यह बात करेंगे हम यह बात करेंगे जब हम अपना मैंनेफेस्टों ग प्रोग्रसिव हैं हम पार्टी विट डिफरेंस हैं तो वह दिखेगा हमारे मैनिफेस्टों में हम यह कह रहे हैं कि विल एंशो स्कॉलर्शिप फॉर मुस्लिम चिल्डर्ड तू सड़ी अबरॉड यो हिंदू के बच्चे नहीं है इसाईयों के बच्चे नहीं है सिखों के बच्चे नहीं हैं वह विरेश में पढ़ने जाएंगी उनकी स्कॉलर्शिप का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी मुसल्मानों के लिए उठाएगी माइनौरटी के डेफिनिशन क्या है मैडम लेकिन इसी मुस्लिम लीग जिसकी आपकी पूरी पार्टी एजिटेटर हो अब सुन लीजे फिर डॉक्टर आजय आलोफ मैं सवाव तो पूछूँगी ना ये मेरी जिम्मदारी है सर जिस मुस्लिम लीग उपर आप इतने एजिटेटर है इतने आंगोले से 88 साल पुराना पोचना पत्राप लेकर आए उस मुस्लिम लीग के साथ आप सरकार बनाते हैं 1940 में बंगाल में असंद में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रॉबर्वेस्टेटर है हाँ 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 एक मिनट बेलकोल बताते हैं बिलकोल अब ठीक इसका जवाब ले लीजिए मुस्लिम लीग के साथ चैवाप्रशाद मुखर जी ने सवाव सरकार जब बनाई तो वह अविभाजित इंडिया था अविभाजित हिंदुस्तान जब हिंदुस्तान का मधभी पूर्ण हिंदुस्तान तो ही नहीं पूर्ण हिंदुस्तान तो एक मिनट गरिमा जी दूसरी बात आपको बता हूँ खाना कितना भी अच्छा पड़ोस के दीजे ना अगर उसमें चिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जाता है अगर मॉनलॉग तो ना कीजे ना सवाल सुन लीजे मेरा मैं जवाब देने का मौका दूंगी अगर मुस्लिम लीग 1934 में डिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिल्कूल बना रहे थे मैं तो कही रहा हूँ कि आव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई आज कौन सी मजबूरी है कि आपके एक अलाई एक मिनट अब सुन लीजे आज कौन सी मजबूरी है कि आल इंडिया मुस्लिम लीग के बारे में करनाटका का चीफ मिनिस्टर जो कॉंग्रिस का अलाई है वो कहता है ये खुलेयान धर्मांतरन को बढ़ावा दे रहे हैं, केरला के चीफ मिनिस्टर कहते हैं, और आपके काप बियलाई बन के चले रहते हैं, वो कहता है कि राहूल गांदी के नमांकन यात्रा में मुस्लिम ली कहती है, कॉंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे, नहीं उस पे सवाल नहीं उठा रही है, और वो मेभूबा मुफ्ती, जो आतंकियों को खुले हैं, विभाजन का दंश जेल चुके, अब कॉंग्रेस पार्टी के आइडियोलजी पे चलें तो फिर विभाजन का दंश जेलना पड़ेगा, इनके एक MP ने क्या कहा, कि South India को अलग हो जाना चाहिए, उस पे तो का आप कोई डिबेट नहीं, गरिमा सिंगे सवाल नहीं पूछे, क्या विभाजन हो जाना चाहिए, South or North का, गरिमा सिंग अगर इतनी इंपोर्टेंट है, अलो की नजर में, तो मैं सवाल पूछ रही हैं, उस पे एक पनना का डोकुमेंटेश नह हमने कहा कि वी विल जू आर माक्जिमम अपर्स कि से बेरे दे और आज हो महबूबा मुफ्ती किसके साथ चुनाव लड़ रही है, अरे अरे आपने नहीं सार्कार चलाई, ड़क्रा जैयालोफ महबूबा मुफ्ती के साथ, हाँ फिर सरकार गिरा भी दी हमने, फिर हमने सरक जो आतंक बाबियों को खुले हम के थी की साव पर सोल है, अरे भईयाम ने सरकार यह नहीं चिपकेगा, गर्मा जी कुछ नहीं यह नहीं चिपकेगा, हमने सरकार गिरा लोग कि खुन की नदिया बाएंगी, खुन की नदिया तो दूर छोड़िये, छटाग भी कुछ नहीं लेकिन आज उसी महभूबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बर्फ खिलते हुए फोटो आ बिखा रही थी जरह वो तो पुछिए सन अफ दसॉयल कौन कहता था दरंगवादी को बुरहानवानी को उन्हीं के साथ दाइस साल सरकार चलाइस उन्हीं अब वापस आईए उनीसोचालिस में आप अगर अठासी साल पुराना मेनेफेस्टों खाकर लाएंगे मुसी मीद का तुम्हें ये पूछूंगी कि चछतीस के मैनेफेस्टों का हवाला देकर आप घिर रहें एक पार्टी को चतीस के मैनेफेस्टों का और उसी चतीस के मैनेफेस्टों के बावजूद आप 40 में सरकार बना लेते हैं हम चतीस के मैनेफेस्टों के बावजूद Common Minimum Program पे सरकार बनी अब वह विवाजित हिंदुस्तान था लेकिन जब विवाजन होगे अधरनी काधार पर जो लोग मुस्लिम देश ब्राने के फेर में थे जो लोग जो लोग शरिया के जो लोग शरिया के चक्कर में रहते थे मैडम आज उस शरिया के साथ हाथ पिलाके कॉंग्रेस चल रही है हम से सवाल पूछने की जगे ज़रा कॉंग्रेस से सवाल पूछिए देश का भला होगा क्योंकि प्रमुख्विपक्षी पार्टी अगर इस तरह से जहरीला खाना दिखिलाएगी जनता को बाकी सब धुल जाएगा सारे राइट्स चले गए जाएगे माइजोरी को तो कुछ मिलना ही नहीं है विकोज दियार अगेंस मैजोरिटेरिनिजम तो क्यों होना चाहिए बहुसं के एक बात देश धर्म निपेक्ष है हमारा सेक्यूलर है हम क्यों कॉंग्रेस को ऐसा मैनिफेस्टो रिलीस क्यों करन हने के है हमारे समविधान में यू-स यू-स वापकी क्यों को वीश्टेव के पास देजवाब श्रेंटिन आपर स्थर्म लौव वह इने more we will strengthen ये सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है सिर्फ मुसलिम प्रमोशन की बात मत किजिए लिकिन सुवडा के हिसाब से आप Still मैं भूबा ने बश गया है सुवडा के हिसाब से आप mathematics भेकाइं में भूऐaramना लिए कि ने Ab Volle है मैं क्या करूं क्या Я मेरे बस में है यह तो मेरे रग में है यही कॉंग्रेस की सा ऐनाडियों की hugsイ All रणने के लिए मार मचा दी है इन लोगों ने आपस में सर फोड़ लेंगे मून ओच लेंगे एक दूसरे का गर्मा जी तो भी मुस्कुराएंगे अराम से मुरादा बाइज को नहीं खिलाने देंगे हम देश को नहीं खिलाने देंगे सुप्रिया श्रनेत अब मुझे आप ये बताईए कि सबसे पहली बात तो ये कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप ये पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोचणा पत्र में कि अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता करेंगे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसलमान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो ये अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी तर्फ पर आना पड़ेगा जो तर्फ है नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहाँ पर इनके बड़े-बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंतरी मोदी ने दो चीज़े साफ कर दी कि दीमागी और नेतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते हैं नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बिचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि ये नियाए पत्र हर उस चीज का समाधान है जो समस्या इन्होंने दस साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात करूँगी यहाँ पर और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्यों के साथ पहले मैं बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युबाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इन्होंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन किसानों की जो अपना हक मांगते हुए शहीद होगे और प्रदान मंत्री कहता है मुझे क्या फर्क परता है हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन किसानों की जिनको गाजर मूली की तरह जो रोन देता है उस मुख्य अभयुक का पिता इस देश का ग्रह राजमंतरी ये बनाई रखते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी, उन मजदूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पैदल चलवा दिये मोदी जी ने, हमारे मैनिफेस्टों में छाप है सेना के उन जाबास सेनिकों की जो सरहत पर बैठ कर इस देश की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंतरी कहता है हम छोटी एकॉनिमी है चीन बड़ी एकॉनिमी है लेकिन सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसे बड़े नेता लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूँ कि आपका घोशना पत्र आप कहते हैं पांच नियाए 25 गरंटी लेकिन उनी में से कुछ पॉइंट्स निकाल कर आप पर हमलों की बचार भी है और वो हमलो नुकसान होगा यानि कि वो अगर अपनी कॉंस्टिट्वेंसी एड्रेस कर रहे हैं तुष्टी कर रहे हैं तो आप भी अपनी कॉंस्टिट्वेंसी एड्रेस कर रहे हैं ना उसी पर आ रही हूं उसी पर आ रही हूं और मैं यही प्रूफ कर रहे हूं कि बीजेपी सारी की सारी भारतिय जनता पार्टी खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी फेक वाटसएप युनिवरसिटी के रचायन करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने यह उल जलूल की बाते की और अब मैं आपको तथ्य बताती हूं यह बात कर रहे हैं मुस्लिम त तो पर हम कहते हैं कि परस्नल लॉस का रीफॉर्म होना चाहिए हिंदी में है कॉंग्रस व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी क्या गलत कहा हमने इसमें मौला ना आजाद की जो स्कीम है स्कॉलर्शिप की उसमें मुस्लिम को उसमें सीख को उसमें पार्स लेकिन करनाटक में आप सिर्फ मुसल्मानों को चार फीसदी आरक्षन देते हैं सुप्रिया सवाल उठेगा की नहीं उठेगा मैं बताती हूँ आपको मैं बताती हूँ आपको ये मानिफेस्टो है हमारा नियाए पत्रिस का नाम है इसके पाँच स्तंब हैं और वो स्तंब है युवा नियाए नारी नियाए किसान नियाए श्रमिक नियाए और हिस्सेदारी नियाए और हम क्या कहते हैं हम इनकी बनाई हुई हर बखेले को इनकी बनाई हुई हर समस्या को इनके बनाई हुए दसकाल के अभिशाब को समाप्त करने की बात करते हैं हमारा कहना है और मुझे आप एक मिनिट का टाइम यहां पर जरूर दीजेगा हमारा कहना हमारी सरकार बनेगी हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सलान करेंगे हम 30 लाग सरकारी भरतिया करेंगे हम एक साल का एक लाग का स्टाइपिंड देंगे हर ग्राजूट और डिप्लोमा होल्डर को हम पेपर लीग के खिलाव स्ट्रिंजस्ट कानून बनाएंगे कि हार काप जाए हम अगनी वी को निकार टेकेंगे और पुराल जेना जो मुझे ये बता दीजिए कि अगर आप ये कहते हैं कि मुसल्मान चात्रों के लिए आप सेक्यूलर मुल्क में विश्वास रखती हैं ऐसा में विश्वास रखती हैं तो ये कॉंग्रेस पार्टी ये क्यों कह रही है मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के स्कॉलर्शिप देंगे मुसल्मानों को सिर्फ क्यों देंगे आप मुझे एक जगे दिखा दीजे जो कहती है यह भारतिय जंता पार्टी जूटी फरेभी जुम्ले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पर लीजे पॉइंट नंबर चार चाप्टर में है कॉंगरेस विदे उनके बद्दमाग बेलगाम प्रवक्ताओं को भी नहीं पता है इस छातिवृत्ति के अंदर बुद्धिस्ट आते हैं जैन्स आते हैं क्रिस्चिन्स आते हैं पार्सी जाते हैं सीक्स आते हैं इनको पता ही नहीं है माइनौरिटी क्या है इनको पता ही नहीं है कि प्रोवि उस पर भी आती हूँ, आ रही हूँ, दो मिनट रुक जाएए, पहले मैं बात करूँगी अपनी, जिसके लिए ये बे उत्तर है, निरुत्तर है, इनके पास एक शब्द नहीं है, और मैंने कहा, इन्हों ने इस देश पर बेरोजगारी का भिशाप लादा, आज हर घंटे दो युवा आत्महत्या कर रहा है, हम कहते हैं, तीस लाग सरकारी नौकरी देंगे, एक लाग का स्टाइपेंड देंगे, पेपर जो लीक होता है, उसको रोकेंगे, और अगनी बीर को उखार फेकेंगे, वापस जैसे नौकरी बहाल होती थी करेंगे, आप मुझे तीस मेरे मैनिफेस्टोर पे चर्चा है, मुझे तो बोलने दीजेगा, तीस सेकेंड तो बोलने दीजेगाए, तीस सेकेंड कर रिचित क diğer दो दीजे चार्चा तो मेरे मैनिफेस्टों पे है और उसके बाद हम कहते हैं कि हम किसानों के लिए MSP की कानूनी गारंटी देंगे उनकी चीजों को GST से मुख करेंगे खाद बीज कीट नाशक इत्यादी हम कहते हैं उनका करजा माफ करेंगे इनकी तरह 16 लाग करोर पूंजी प गर्जा बहालोगा है मेरे बादा करनाटक का जवाब है सुप्रिया करनाटक का जवाब है आख करनाटक के पास और हमारे मैनिफेस्टों में पूरी तरे से ऐसी कोई बात नहीं है जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके प्रधान मंत्री मोधी की भाषा उनकी शेली उनकी लफरों ये दंश ये देश सहरा है ये असलियत है ठीक है करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रकर प्रवक्ता खैर मैं दुबारा लोटूंगी आपके पास एके वाज़ पे ही मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या ये जो 88 साल प्रोग्रेसिव पार्टी 88 साल पुराना घोशना पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं है कि उनी के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने महबुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली आपके घर में घुसके मारेंगे राष्ट्रवाद का जंडा बुलंद करते हैं सोनम बांग चुकवां बैटे हुएं कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफलेशन किया देश की सीमा में उस पर बोलते नहीं आप बुर्दान मंतरी ने अगर ये कहा कि इनके घोशना पत्र में मुस्लिम की चाप है तो क्या गलत का यह तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साथ थे और सोनिया गंदी जी ने कमेंटी बनाई थी चार मेंबर की और उसकी प्रदान मंदरी ने कर दिया तो क्या गलत कर दिया नंबर वन अब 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 सब्सक्राइब के बयानों पर जाओं वो ठीक नहीं है एक सेंसिबल डिसकुशन के लिए कि मजबी मैं सब्सक्राइब करना शुरू करूं कि और मैं पर आज ही चौधरी विरेवर से इंग नहीं करते हैं को प्रदाइब करते हैं पर शुरू कि यह गोषणा पत्र लेकर आय सुधान शुत्रवेडी इसमें इनोंने कहा चाथ में गोशना पत्र मुस्लीम लीग ने जारी किया उसकी कंपारेजन किया दोजार चोबीस के गोशना प्रणे कर रहे थे उसके साथ आप सरकार क को सब्स्टेंशली डिमोस्टेट कर रहा हूं कि जो परदान मंत्री जी ने का या सुदान सु भाई ने का वह कोई गलत नहीं का है और वो उनके पास्ट कंड़क्ट से करत्यों से जाहिद हो रहा है कि वक बोड किसे मनाया था जैसे पर चालिस तर जबाद में तो आजाए ना विए जी डिफरेंस बिट्विन प्रोटेक्शन और अपीजमेंट मतलब तुष्टी करन की पर्मीशन नहीं है संगरक्षन की पर्मीशन तो है जब तुष्टी करन करते हो तो आप सुमाई सारी लांग जाते हो बक बोड आपने बना दिया आज बक बोड की साड़े चार ल आप मुझे बात के देखो संग्दान इजाज़त दे रहा है प्रटेक्शन की अपीजमेंट की नहीं देरा यही फ़रक समझना होगा क्या पीजमेंट क्या वह चक्कर था यह रेवडी है यह कुछ और है उसको टिवाइं करेंगा है ना रेवडी है ना चुनावी कल्यान हम हम सर्दान की बात कर रहे हैं कि 1936 में मुस्लिम लीग डिवाइसिव पॉलिटेक्स कर रही थी अगर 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 अगरी है उन्हें खड़े हो गए वह भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्व उध्व चल रहा था दूसरा विश्व इव द विश्व उध्व में कॉंग्रेस ने एक अशियूरिंस चाहा ब्रिकिरсь से कि अगर कि युद्ध के बाद भारत की आजादी के दस्तावेश पर दस्तखत करोगे ब्रिटिशनस ने मना कर दिया कॉंग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया वहाँ जाकर आप इंदु महासबार रिलेवंस क्या है इसका अपना सरकार बना लिए उस वाकिव पर रिलेवंस इत माइनौर्टी में अखलियत भी आगए सिख भी आगए बौध इसन यह तो डिफנस है उनका हम यह कर रहें जब माइनौर्टी के आप बात करते हो तो आप सारा का सारा टिल्ट जो करते हो मुस्लमानों के प्रतियो और वो कैसे करते हो यह कंड़क्ट है जब आप पी एफ आ प्रदान मंत्री जी ने बात कही है कि इनका तुष्टी करान का जो मौ है वो छूटने वाला नहीं और जब इनके घर का आदमें लोगों के साथ आप सरकार बना लेता तो तब क्या होता है कौन सी सरकार बना लिए हमने कश्वीर बनाई ना बिलकुल बनाई तीन चार छे महीन चुनाओं पर जाना पड़ेगा यह कोई सरकार बनाए यह समधान की विवस्ता है तो अगर उस वकत हमने बना लिया क्या नुक्सान कि नहीं मैं तो सवाल पूछ रही हूँ भई वह आतंकवादियों के साथ कड़ी होने वाली महिला अगर आपकी नजर में वह आतंकवादि अगर्शती के खिलाब को अगर नहीं नहीं कर घांब का हमने ये क्श्मीर की पार्टियों को आतंकवाद को सुर्शन देने वाला किस ने बतायード अलुमेंज किया है हमेशा किया है और अलुमसां का सब्यूज किया है पिंदिक्र वेड को अप डिरेल कर रहे हैं दिवेड व बनाने की बात कर रहे हैं उसमें के माइनोटीज को क्या लिखा उसे में क्लॉस फाइब देखिए सुप्रिया से जी क्लॉस फाइब में आपने लिखा हुआ है के बैंकों को अलग से रिन मौया कराने के लिए डायरेक्शन देंगे यह तुष्टी करना जाए तो वह लेने और देने का कोई हवाला कॉंस्टूशन में है कि हम किसको टिकर देंगे किसको नी देंगे यह कोई समधान से कंट्रोल होगा यह समधान की बाते नहीं है हम समधान से चल रहे हैं समधान में सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट का है सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोड़ेंगे तो मैं चालीस का सवाल पूछूंगी सवाल का जवाब सोच कर रखिएगा कांग्रेस का इत्यास को यतरा गंदा नहीं है उनके परदान मंतरी दो दो हत्याई होई यह बकाइदा ठीक है बात समझे लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉल्रेट नहीं होगा ड्राक कर रहे हैं प्रटेक्शन करिए आप आप ने क्यों बनाई अच्छा माने क् पिछे चले गई फिर पिछे चले चौबिस में आप अठासी पास को आना होगे आप पत्र लेका है अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में चार फीसदी मुस्लिमों को आरक्शन क्यों दिया तो यह सवाल एके वाजपी और डॉक्टर अजय आलोग दोनो लीग के साथ सरकार हिंदू महासबा ने 40 में क्यों बनाई मरोच सिंग का कर सबसे पहले तो धैरे को प्रणाम आपके और आप मुझे बताईए कि मुस्लिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफेस्टों खीच लाई क्या बीजेपी आपको अपने टर्फ पर देखिए धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की स्वतंतरता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग जी हमारे गुरु हैं सरदे नेता जी के भी गुरु हैं विनोज सर जानते होंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि न तेरा ह और नहीं समझी गई यह बात तो नुकसान सबका है बेत खुब और अलामा इकबाल की एक बात और आप कह रहें थी कि अलामा इक बाल की भी एक लाइन है कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और हम बुलबुले हैं इसके यह गुलशिता हमारा बात खुब तो जो नहीं पापा आएगा वाग पटुता में जूलनें के भी माहिर चुंकि जूट के सरदार वा जानते थे हों तो बिहार की धर्ति है वह बुढ की धर्ति हैं कहीं बुढ के छाप्ति ज्या parliament तो नहीं है वहां जो चाराण चंपना में अपनी जिंदगी गुजार देंगे वहां बुन्यादी सवाल करने वाले लोग कहीं यह न पूछ दे बिहार के लोग बिहार के लोग कहीं यह न पूछ दे नरेंड़र मुदी जी से कि पिछली बार जब आये थे तो उसी बिहार को कहे कि कित्ता दे दूँ – joyful एक लाख करोड़ दे दू चलो एक लाख्प्चीस पशले करड़ करोड़ बिहार को विशेश पैकेजव दे दिया और बिहार को उन्ह केरल केरल में सक्षरतार कितना है 94 अर्देस कितना है और आपके बिहार सवाल यह थी भारती जन्ता पार्टी बखू भी जानती है और मुसल्मान की चोंग्रेस को सचा-कमीटी कब भनी सच्चर कमीटी की सिफारिशें कब आई सच्चर कमीटी की सिफारिशें लागू क्यों नहीं हुई आप पूछिए कॉंग्रेस से आपके साथ घड़बंदन में शामिल है यह हम बहुत जिम्मेदारी से पूछ रहे हैं और जिस संपूर नागरिक्ता को भारत के संबिधान के प्रस्तावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक राजनायतिक समता देने की बात करी गई है जो सवाल आपने एके बात पर इसे कहा कहां के तथा कथी तो अलकील है यह बीजेपी से क्यों नहीं पूछते की राजनायतिक भागेदारी बीजेपी ने मुसल्मानों को क्यों नहीं देती है जो हमारे देश का 20-25 पीसदी आबादी है उसको हांसिये पर रखके हम कैसे कलपना करेंगे कि हम एक बिक्सित राष्ट बनेंगे अब मुझे यह बताईए कि चुनाव जो उत्तर प्रदेश का चुनाव याद आ रहा है पहला चुनाव, 2022 से पहले वाला, साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते हैं, ये माहौल बनने लगा था, कबरिस्तान, शम्शान, कबरिस्तान, दिवाली, रमजान, तो ये चुनाव 2024 का मुद्दो पर लड़ा जाएगा, और ये जो मुस् सिंकाका ने, तो उद्यप्रताब जी की एक लाइन मैं भी सुनाना चाहूंगा, बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुद्या का राममंदिर का अंदोलन चलना था, नब्य के दशक की बात है, तब उन्होंने लाइन लिखी थी, आप तो सब पानी बंदब उतर गया, रा गंभीर सवाल है, पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का माइनिफेस्टो देखा, उसमें मुसलिम शब्द कहीं नहीं, माइनलिटी शब्द है हर जगे, और ये बास सही है, कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है, नरसी माराओ की जमाने में उसका शुरू की गई जब बाबरी मस्जिद का विद्धान सुगा और उसके बाद मुसल्मानों की नाराज़गी हुई, तो बहुत सारे कदम नरसी माराओ सरकार ने उठाये थे, उसमें मौना आजाद की फेलोशिप भी थी, और उसमें माइनलिटी इसको रखा गया था तब भी, तो अब सवाल ठीक है, मुसलिम सबसे बड़ी माइनलिटी हैं, वो 14-15 परसेंट हैं, बाकी 2-3-3-1 परसेंट हैं, जाला बड़ा शेर उनको ही मिलता है, तो इसलिए जिसकी जितनी संख्या बारी शेर उसको वाज है, जैसे लेक्रोल बार्ण में सबसे बड़ा शेर बड़ी है, तो बाकी अब अब अभी जो जिस तरह से मुसलिम ली का घोशना पत्र बता दिया, मुझे तो पत्रगार कनाते मैं कह रहा हूं, मैं इस पूरे घोशना पत्र को मैंने पढ़ा, तो माइनलिटी शब्द में मुझे तो सम माइनलिटी दिखाई पड़ती है, अगर हां, वो करनाटक वा उनको विशेश तर्रक्षण देने की बोस्ता है, उसी की तर्रक्षण दिया जाता है, ये जो तुष्टी करण की राजनीती का, देखे, मुझे लगता है, जो आपने दो तीन बाद मैं बुवा मुप्ती के सवाल उठाया, देखे, सरकार बनाना न तब गलत था, मैं मुप बनाई तो पर एरल में इंडियान मुस्लिम लीग भी चलाना वरती है, मैं उस पर भी आ रहा हूँ, इंडियान यूनियन मुस्लिम लीग और जिन्ना के मुख लिग तो इसका पुरा बीटेल में पढ़िये, तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समर्षन नहीं किया, पैसे सम्म और उसके पहले मंत्री है, देवगडा सरकार में भी, तो वो बाकाइदा जा करके भारतिये उसमें जो है, जब कई बार विदेशियों में, कुवेट में, वहाँ पर फसेद उनको लाने मड़ी मदद की, तो ये चुनाव में जो मुस्लिम लीग का एक नरेटव है, ये चिपक अदवानी जी ने अप सुरू किया था, अपिसमेंब भा उल्टिक्स का, और उस वक्त नेटा थे राम विलास पासवान जी वह अदवानी जी का आभॉसेद करते थे, इसके लिए, अपिसमेंद को लेगा, आज बातपेई जी फिया बड़ी वह कर रहे हैं, तब राम विला जी जो बोलते थे वह आज से बिल्कूल उल्टा था जो आज इनकी पाइटी स्टैंड ले रही है तो विनोग जी तो हमेशा मैनेटीज में मुसल्मानों को सबसे आगे रहते थे चौबीस में नहीं तो मैं इसने कहना हूं कि पाइटी अपना स्टैंड कैसे बदलती है आज ज कोई तो मुसल्मान हैं तो फिर गाली परसवांदा मुसल्मानों की बात क्यों होता है मैं कर रहा हूं कि यह कन्वीनियंस की पॉलिटिक्स करते हैं आप यह एक लाइन में कर दूद कर दूद हूं अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रस की तरफ सब्सक्राइब कर रहा हूं कि 36 में निशित रूप से उसे प्रस्ताव पास किया था लेकिन परिष्ट्नियां ऐसी थे कि हिंदुमान समाने मां स्तरकार बना लिए उनको साथ मिल करके अब उस समय आज से असी साल पहले क्या इसी थी थी ती उसमें तो सत्ता परम सत्य ना सत त्रूथ दिस के लिए आगा दिए जिसके लिए कॉंग्रेस भी लड की ही के अगरी करता हूं लेकिन आई उए मेल पर विनो जी मैं आपसे 100% डिसग्रीद हूं क्या ये सही नहीं है कि मदरास प्रेसिदेंसी में मुहमद इसमाइल जो थे उस वक्त इंडियन मुस्लिम लीग के सदस थे जो बाद में पाकिस्तानी मुस्लिम लीग बना और जिन्ना गए पाकिस्तान वो नहीं गया उन्होंने यहाँ पे इंडियन मुस्लिम लीग की स्थाप आज भी हैं इसे उसको डिफिक्ट रना मुझे लेना होगा और गरिमा जी एक तो आपने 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 बहुत लंबा आपने बहुत लंबा बोला मुझे दस सेकेंड और दीजिए आप पहली बारे कैसे एंकर मैं ने देखा है कि जो अपने सवाल रिपीट करता हो चाहे चाहे में जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जैंपल आपके सामने अभी मनोच काका ने दिया 14.8% अबादी है मुसल्मानों की उसको 20% अब 25% पे ले गए यही चाहत है गुरुदेव धन्ने हैं आप लोग और चले समय मेरे पास खत्म हो गया है ने चाहतीती की सुप्रिया भी बोले और विनोच जी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुरुवी करन की सियासत की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है चुनाव आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे पर बहुत एहम होगा कि ECI क्योंकि इंडियन पीनल कोड की 153 एके वॉयलेशन का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है क्या कहता है चुनाव आयोग नज़र रहेगे सभी का बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है प्रणाम में गारिमा सिंख सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूंगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब 10 दिन का वक्त बाकी है 19 एप्रिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जमरदस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूँ इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और ये चुनावी घमासान शुरू कि इस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो 5 अपरिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें 25 गिरिंटी पांच नियाए और 25 गिरिंटी जिसमें MSP का जिकर है जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाक रुपाय सालाना का जिकर है जिसमें 30 लाक युवाओं को नौकरी का जिकर है ग्रेजूएटेड कोशusz की लिकिन बाव किस बात पर हुआ कि ये जो कॉंग्रेस को गो घैरने की चोव Tapha हाफ बीजैपी की तरफ से कोशिश है ये किस और कोशिश मैं करती हूं कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे। लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है। उसके पहले 6 एपरिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोशना पत्र में वही सो जलकती है जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुसलिम लीग में थी। ये पहला बयान। फिर दूसरा बयान 7 एपरिल को नवादा में। इंडी गडबंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना है। पहले कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र जारी किया उसमें भी मुसलिम लीग के विचारों की चाप है। विरोध कर रही है। और ये सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के हमले तक हमला सीमित नहीं रहा। पूरी बीजेपी, मनोज तीवारी, हिमनता विस्वा सर्मा, जेपी नड़ा, राजनात सेंग, नेनमला सीता रमर सब ने इसी तरीके का हमला की और जेपी नड़ा ने तो एक और बात कह दी। कि जिस मुस्लिम लीग ने 1939 में धर्म के आधार पर आरक्षण की बात कही थी, आज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है। हिमनता विस्वा कह रहे हैं, घोशना पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है। आसाम के मुख्य मंत्री हिमनता विस्वाष सर्मा अब ये जानना बेहत जरूरी है कि ऐसा घोशना पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुँची, 1936 तक, 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशना पत्र जारी किया था, 88 साल पहल ये बता देती हूँ आपको, तीन पॉइंट्स हैं जो सुधानशु त्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में, पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए, और बाकाइदा कंपैरेजन भी है, 1936 का और 2024 का, गोशना पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरि संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी, 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा, देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है, क्योंकि दर्म निरपेक्ष देश है, दूसरी बात, तीसरी बात, मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप ये 1936 में मुस अतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो, शिक्षा स्वास्ते में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे, मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी, आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्स देंगे, ये मोटा मोटी तीन पॉइंट म वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करण कर रही है, अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है, विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है, तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई, और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा समाला खुद मलिकार जुन पॉलिके ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में, सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई, क्या शामा प्रिसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे, क्या शामा प्रिसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारत छोड़ो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों का साथ देने को तयार है, अलावा इसके सुप्रिया श्रनेत ने प्रेस कॉंफरेंस की और सुप्रिया श्रनेत ने ये कहा कि दस साल बाद भी अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाने के बजाए हिंदू-मुस्लिम करने में लगे हैं, ये सच है कि पियम मोदी बॉखलाए हुए हैं, आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जे राम रमेश भी बोले, जे राम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मंतरी मोदी हमेशा विभाजन कारी राजनीती अपनाते हैं, फिजूल की बातें करके जूट बोलते हैं और फिर और मैं बयान ज्यादा नहीं पढ़ूँगी, प्रियंका गांधी बोली, अशोग गहलोग बोले, सलमान खुर्शीद बोले, पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुँच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आईपी सी की धारा एकसो तरेपन एका वॉयलेशन है कि विभाजन कारी, विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी पार्टी के बोड़े नेता कर डेलिगेशन लेकर पहुँचे चुनाव आयोग के दफ्तर और जो छे शिकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रधान मंतरी नरिम्रमोदी के खिलाफ दी अब यहां से मैं दो चीज़ें और आपको बता देती हैं क्योंकि प्रेस कॉन्फरेंस के जरीए बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो है ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले की मुस्लिम लीग थी जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि मुस्लिमों को अलग राष्टर चाहिए पाकिस्तान बना मुहम्मद लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन में है वही मुस्लिम लीग है या कोई ये दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेट में बताती हूँ जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जुड़ा जाता है वो 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहौर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुसलिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुसलिम लीग अब दूसरी मुसलिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लेजे यह आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंड DF यह उसका हिस्सा है और कई दो राजियों में उन्होंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी ठीक ठाक कपासिटी में यह IUML है जो पुरानी मुसलिम लीग थी उसके कुछ नेता जिन्होंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन मुसलिम नेता थे उन् चुनाव अब तक यह मुसलिम लीग लड़ती चली आई है तो ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल गमासान बढ़ता हुआ नसर आ रहा है दुरूवी करन का आरोप है तुष्टी करन का आरोप है हिंदू मुसलिम एक बार फि सब अपने अपने वोटों को अपनी अपनी कॉंस्टिक्ट्वेंसीज को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं बगैर यह सोचे कि यह देश एक सेक्यूलर देश है धर्म निरपेक्ष देश है मैं दो बयान सुनाती हूँ आपको फिर आगे बढ़ें को कॉंग्रेस ने जो गोषणा पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुस्लिम लिख का गोषणा पत्र लिखता है तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा सीये का भी विरोध कर रही है हम ये बताईए कि आज कैसे विभाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय विभाजन में ये लोग लगे रहते हैं कि समाज का विभाजन ये लोग कर दें और फिर आके इल्जाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिलकुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोट वल कि नौजवानों को रोजगार देनी की बात कर रहे हैं तो वो विभाजन होगा इस देश का अगर रोजगार देंगे महिलाओं को अगर हम को और तो हम हम सहयोग देंगे तो वह व्भाजनकारी होगा I beste कि कहते ये शुबा नहीं देता एक पर दहना मंत्री को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पाँच नियाए पच्चीस गिरंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो मेहमान मेरे साथ जुड़रा है इस पैनल में मैं परिछे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोक है राष्ट्रिय प्रवक्ता है भारतिय जनता पाती के सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जुड़ रही है राष्ट्री प्रवक्ता कॉंग्रेस पाती बिजनिस जॉनलिस्ट फॉर्मर बिजनिस जॉनलिस्ट मनोच सिंग काका मेरे साथ हैं बहुत सारी कि प्रवक्ता हैं मुख्य प्रवक्ता हैं स्टूडियो में एक और बहुत खास वेमान वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखे इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी देर बार डॉक्टर नवल किशोर भी मेरे सा प्रवक्ता आरजेडी राष्ट्रिय जनता दल बिहार अजय आलोग पार्टी विद्ध डिफरेंस कहने वाली पार्टी प्रोग्रेसिव अप्रोच के साथ बढ़ने वाली पार्टी कल राजनात सिंग ने भी कहा हम प्रोग्रेसिव हैं मस्पी पर बात करते करते नौकरियों पर बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह मुस्लिम लीग में हिंदू मुसल्मान में क्यों अटक गई भई गरिमा जी बिल्कुल सही बोल रही हैं हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी जो कहे वही सही upwards न खाता न बही जो कॉंग्रेस कहे वही सही तो कॉंग्र का सिर्फ मुसल्मानों पर दोजियर त्वासक दिखा ही नहीं अभी ने आप ने जितनी बातें बोली कि क्या-क्या लिखा है मुस्लिम तुष्टी करन के लिए जरा आप मुझे निकाल के इनके कॉंग्रेस फाइल के निकाल दीजिए उनीस दोजार उन्नेस चौदर नौ उसके बाद चार निनानबे अंठानबे च्यानबे एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक माइनॉर्टी लिंग्विस्टिक पर एक पन्ने का डॉक्यमेंटरी एविडिन्स तो आज तक को इनके पार्टी ने नहीं दिया हम पहली बार दे रही हैं आप कहते हैं बात ही नहीं करना चाहिए क्या विजन है पाटी का भई मतलब आप किसकी वकालत कर रहा है आई उमल तो कहता है कि personal law बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए शरीया की तरफ बढ़ना चाहिए तो क्या भविश्य में आप जो reforms of personal law की बात करते हैं reforms ने कल को कही है कि शरीया एंपे लागू होने तीजी जैसे मुहमाज इसमाइल ने constitution के सभा में बोला था पटेल जी ने नाकार दिया था आज की Congress माल लेगी आप कहते है कि there is no place of majority realism in India Congress ये कहते है कि वो एक मिने एक मिने बीच में आथना आयोग के तरबड़ हो जाएगी मुझे पता है मुझे पता है मुझे पता है डिबेट कहां जाएगी ठीक है न इस देश के 82% हिंदूओं को majoritarianism के का नाम देके आप neglect करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुए है दिल है कि क्या है भी या दरिया है गोते लगाते रही है उसी में लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए आप एक बात समझिए गरिमा जी भारत की changing डेमोग्रेफी और भारत की changing literacy rate ने पूरा खेल बदल दिया है भारतिये जनता पार्टी पहली बार सत्ता में तब आई जहों literacy rate 50% से उपर गया तब BJP सत्ता में उसके पहले सत्ता में नहीं आप आई थी आज literacy rate 82% है ये हिंदू- अचे कर दो चैने से बाज़ा हुएं आपने अपना मैंने फेस्टों लाएंगे उस मैंनी तर देखिएगा later हमारे मैनिफेस्टों इनके मैनिफेस्टों में आंतर देखिए गा कहते हैं कि हम प्रोग्रसिव हैं हम पार्टी भी तर डिफरेंस हैं तो वो दिखेगा हमारे मैनिफेस्टों में हम यह कह रहे हैं कि we will ensure scholarship for Muslim children to study abroad क्यों हिंदू के बच्चे नहीं है इसाइयों के बच्चे नहीं है सिखों के बच्चे नहीं है वह विरेश में पढ़े जाएंगे उनकी scholarship का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी मुसल्मानों के लिए उठाएगी माइनोरिटी के देफिनिशन के है मैडम लेकिन इसी मुसल्मान माइनोरिटी है कि आपकी माइनोरिटी नहीं है जिसकी आपकी पूरी पार्टी एजिटेटेटर है इतने आंगोले से अठासी साल पूराना वोचना पत्राफ लेकर आए उस मुसलिम लीग के साथ आप सरकार बनाते हैं उनी सचालिस में बंगाल में संध में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटी अप्राप्रोवेंस में हाँ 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 एक मिनट बिल्कूल बताते हैं बिल्कूल आप ठीक इसका जवाब ले लिजे मुसलिम लीग के साथ शेवा प्रशाद मुखर जी ने सवाल सरकार जब बनाई तो वह विभाजित इंडिया था विभाजित हिंदुस्तान जब हिंदुस्तान का मजभी अगरिमा जी दूसरी बात अब को पता हूँ खाना कितना भी अच्छा पड़ोस के दीजे न अगर उसमें छिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जाता है अगर मुस्लिम लीग और मेरे फेस्टों में जहर फेला दिया है अगर मोनोलॉग तो ना कीजिए न सवाल सुन लीजे मेरा मैं जवाब देने का मौका दूँगी 1936 के जिस गोशना पत्र का आप जिकर कर रहे हैं अगर मुस्लिम लीग 1936 में जिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिलकूल बना रहे थे मैं तो कही रहाँ कि आव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई आज कौन सी मजबूरी है कि आपके एक अलाई एक मिनट अब सुन लीजे आज कौन सी मजबूरी है कि आल इंडिया मुस्लिम लीग के बारे में करनाटका का चीफ फिनिस्टर जो कॉंग्रिस का अलाई है वो कहता है ये खुले आन धर्मांतरन को बढ़ावा दे रहे हैं करनाटक में धर्मांतरन बढ़ रहे हैं ये करला के चीफ फिनिस्टर कहते हैं और आपके का आप बियलाई बनके चले रहते हैं वो कहता है कि राहूल गांदी के नमांकर नियात्रा में मुस्लिम लिग कहती है कॉंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे अब कॉंग्रेस अतना जंडा नहीं लगाती है आप उस पे सवाल नहीं उठा रही है और वो मेभूबा मुफ्ती ज पड़ेगा इनके एक MP ने कहा कहा कि South India को अलग हो जाना चाहिए उस पर आप कोई डिबेट नहीं गर्मा सिंग ने सवाल नहीं पूछे क्या विभाजन हो जाना चाहिए South North का गर्मा सिंग अगर इतनी इंपॉटेंट है डॉक्टर अलोग की नजर में तो मैं सवाल पूछ रही है उस पर एक पन्ना का डॉक्टर अजे में बुबा मुफ्ती पर कहेंगे कुछ आप में मुबा मुफ्ती जो खुलेया मातंकियों को कहती है सवाल और सवाल और क्या कहा मैं पूरा स्टेट्मेंट पर देती हूं में बुबा मुफ्ती की सरकार भी हम ही ने गिराई उस में बुबा मुफ्ती से मलक हो गए और आज वो मैं बुबा मुफ्ती किसके साथ चुनाओ लड़ रही है आज उसी में बुबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बर्फ खेलते हुए फोटो आप बिखा रही थी जहां वो तो पुछिए सन अफ दसॉयल कौन कहता था दरंगवादी को बुर्हानमानी को उन्हीं के साथ धाई साल सरकार चलाइस उन्हीं के साथ अब वापस आईए 1940 में अब वापस अब वापस आई आप चालीस का जवाब दे नहीं पा रहे हैं जहरीला खाना अच्छा नहीं होगा चालीस का जवाब दे दीजी मुझे मैं आप पर जाओगी कि अब वापस आप से साथ कॉंख्या पणर से सवाल पूछिए देश का भला होगा क्योंकि प्रमक्विबख्शी पाटी अगर इस तरह से जहरीला खाना दखिलाएगी जनता को बाकी सब धुर जाएगा सारे राइज तो चले जाएगे सवाल यह है कि कॉंग्रेस को ऐसा मनिफेस्टो रिलिस क्यों करना चाहिए ठीक है संविधान हमारा यू-सी-सी की बात करता है तो फिर परसनल लोग को प्रमोट क्यों करना चाहिए जवाब देंगे अब हमारे सम्विधान में यूशी सी क्यों परफ़सल लाव को प्रमोट करेंगे जवाब है कॉंग्रस के पास दे जवाब वी विल स्टेंफन दर परस्नल लाव वाई यह देश मुस्लिमों का नहीं है क्या ये देश सबका है, ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है, ये देश सबका है, ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है, ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है, सिर्फ मुस्लिम प्रमोशन की बात मत कीजिए, लेकिन सुविदा के हिसाब से आप भी खेल जाते हैं, आपक हम आपकी रगों में तो ऐसा है कि रग के अंदर से दिखता है मैं क्या करूँ किया यह मेरे बस में है यह तो मेरे रग रग में है यही कॉंग्रेस की रग-रग में है यही घमडियों की रग-रग में है देखिए हर जगा हाई मुस्लिम हाई मुस्लिम सीटों पर लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों आपस में सर फोड़ लेंगे मून ओच लेंगे एक दुसरे का गर्मा जी तभी मुस्कुराएंगे बड़ा दिक्कत है आपको शौक है मुबारक हो आप खाईए कॉंग्रेस का मैनिफेस्ट हो हम देश को नहीं खिलाने देंगे हम देश को नहीं खिलाने देंगे सुप्रिय श्रनेत अब मुझे आप ये बताईए कि सबसे पहली बात तो ये कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप ये पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोशना पत्र में कि अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता करे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसल्मान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो ये अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी टर्फ पर आना पड़ेगा जो टर्फ हैं नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहाँ पर इनके बड़े बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंतरी मोदी ने दो चीजे साफ कर दी कि दीमागी और नेतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते हैं नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बेचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि यह न्याय पत्र हर उस चीज का समाधान है जो समस्या इन्होंने 10 साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात करूँगी यहाँ पर और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्षियों के साथ पहले मैं बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युवाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इन्होंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफे का पिता इस देश का ग्रह राजमंत्री ये बनाई रखते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पैद हमारे मैनिफेस्टों में चाप है उन लगूम मद्यम उद्योगों की जो इनकी मनमाने तुगलः के पन से बंढ़ इस्पर ब सेनकों की जो सरहत कर बैठ कर इस देश की रक्षा करता है ओर जिसके लिए इस देश का विदेश मंत्री कहता है हम चोटी कॉनिमी है चीन बड़ी कॉनिमी है हमारे लेकिन सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसा कमलनाथ जैसे बड़े लेता लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूं कि आपका घोशणा पत्र आप कहते हैं पांच नियाए अगर ये कहते हैं कि 90 फिसदी मुस्लिमों का वोट अगर नहीं मिला तो पार्टी को बड़ा नुकसान होगा यानि कि वो अगर अपनी कॉंस्टिट्वेंसी एड्रेस कर रहे हैं तुष्टी कर रहे हैं तो आप भी अपनी कॉंस्टिट्वेंसी एड्रेस कर रहे हैं ना उस सैप यूनिवर्सिटी के रचायन करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने यह उल जनूल की बाते कि और अब मैं आपको तथ्य बताती हूं यह बात कर रहे हैं मुस्लिम तुष्टी करर की हमारे मैनिफेस्टों में अंग्रेजी में भी इनका हाथ तंग है और हिंदी में भी तंग है क्योंकि इनका दिमाग तंग है पढ़ देती हूं we will encourage reform of personal laws such reforms must be undertaken with the participation and consent of the communities involved हम कहते हैं कि personal laws का reform होना चाहिए हिंदी में है Congress व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी क्या गलत कहा हमने इसमें मौलाना आजाद की जो scheme है scholarship की उसमें Muslims को उसमें Sikh को उसमें पार्सी को उसमें Buddhist को उसमें Christians को मुका मिलता है जाकर देखिए equal distribution scholarship का क्या गलत क हमने इनके लिए minority मुसल्मान है हमारे लिए minority वो वर्ग है जिनका representation लेकिन करनाटक में आप सिर्फ मुसल्मानों को 4 पीसदी आरक्षन देते हैं सुप्रिया सवाल उठेगा की नहीं उठेगा मैं बताती हूं आपको ये manifesto है हमारा नियाई पत्र इसका नाम है इसके पाँछ stumb और वो stumb है युवा नियाई नारी नियाई किसान नियाई श्रमिक नियाई और हिस्सेदारी नियाई और हम क्या कहते हैं? हम इनकी बनाई हुई हर बखेडे को, इनकी बनाई हुई हर समस्या को, इनके बनाई हुए दसकाल के अभिशाप को समाप्त करने की बात करते हैं. हमारा कहना है और मुझे आप एक मिनिट का टाइम यहाँ पर जरूर दीजेगा. हमारा कहना है हमारी सरकार बनेगी हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सला नहीं देंगे हम तीस लाग सरकारी भरतिया करेंगे हम एक साल का एक लाग का स्टाइपिंड देंगे हर ग्राजूट और डिप्लोमा होल्डर को हम पेपर लीग के खिलाफ स्ट्रिंजिस्ट कानून बनाएंगे कि हार काप जाए ह अगर आप यह कहते हैं कि मुसल्मान चात्रों के लिए आप सेक्यूलर मुल्क में विश्वास रखती है ऐसा में विश्वास रखती हूं तो यह कॉंग्रेस पार्टी यह क्यों कह रही है मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंग आप मुझे एक जगे दिखा दीजे जो कहती है ये भारतिय जन्ता पार्टी जूटी फरेभी जुम्ले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पढ़ लीजे पॉइंट नंबर चार चाप्टर में है कॉंगरेस विदेश में अध्यन के लिए मौराना अजाद छात वृत्ती को फिर से लागू करेगी और चार्ट वृत्ती की संख्या बढ़ाएगी इस स्कीम के अंतरगत सिर्फ मुसल्मान नहीं आते हैं प्रधार मंतरी को भी नहीं पता है उनके बद्दमाग बेलगाम प्रवक्ताओं को भी नहीं पता है इस चार्ट वृत्ती के अंदर बुद्धि मुसलिमों को चार फीसे दी आरक्षन दे दिया आपने करनाटक में बीजे पी आई उनों करते हैं उस पर भी आती हूं आ रही हूं दो मिनट रुक जाएए पहले मैं बात करूंगी अपनी जिसके लिए ये बेुत्तर है निरुत्तर है इनके पास एक शब्द नहीं है और मै होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार फेकेंगे वापस जैसे नौकरी बहालोतीती करेंगे आप मुझे 30 सेकंड का मौका और दीजिए हम नारी नियाए की बात करते हम क्या कहते हैं महालक्ष्मी में गरीब परिवार की महिला मुखिया को हम एक लाक रुपे साल देंगे हम ये करनाटक और तिलंगाना में करके दिखा रहे हैं हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षण सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे हम अनरेगा का मान दे 400 रुपे प्रतिदिश बढ़ाएं इस पर मैंने सुप्रिया जी इस पर मैंनी डिवेट की मुझे आप क्यो नो नहीं गारेंटी देंगे उनकी चीजों को जी एस टी से मुख करेंगे खाद बीज कीट नाशक इत्यादी हम कहते हैं हम उनका करजा माफ करेंगे इनकी तरह 16 लाग करोर पूंजी पतियों का माफ नहीं करेंगे और अंत में हम ये जरूर कहते हैं कि चाहे वो मणी पुर करनाट का जवाब है आपके पास आप बिजेपी के पास हां बिल्कुल है बिल्कुल है करनाट का जवाब बिजे कि अगर मैं ये पूछू आप से कियो चाहर प्रपीशत आरख्रम को खिलमानों को क्यों करनाट को आप बोलीजे फिर मैं बोलूँगे ये हमारा मैनिफेस्टो है और हमारे मैनिफेस्टो में पूरी तरे से ऐसी कोई बात नहीं है जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके प्रधान मंत्री मोदी की भाषा उनकी शेली उनकी नफरत ये दंश ये देश सहरा है ये असलियत है करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रकर प्रवक्ता खेर मैं दुबारा लोटूंगी आपके पास एके वाज़ पे ही मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या ये जो 88 साल प्रोग्रेसिव पार्टी 88 साल पुराना घोशना पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं है कि उन्हीं के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने मैभुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली आप कहते हैं घर में घुसके मारें कि राष्टरवाद का जंडा बुलंद करते हैं सोनम वांग चुकवां बैटे हुएं कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफ्लेटरेशन किया देश की सीमा में उस पर बोलते नहीं हैं परदान मंतरी ने अगर ये कहा कि इनके घोशना पत्र में मुस्लिम लीक की चाप है तो क्या गलत कहा ये तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साब थे और सौनिय गांदी जी ने कमेटी बनाई थी चार्व मेंबर की और उसकी रिपोर्ट परड़ो आप जो रहा क्या कहा था कि कॉंग्रेस की आर इसलिए हो ये क्योंकि कॉंग्रेस मुस्लिम अपीजमेंट करती रही ये बकाइदा लिखा हूँ है तो जब इनका आदमी कह रहा है तो प्रदान मंतरी ने कहा दिया तो क्या गलत कर दिया नंबर वन अब नंबर बन सत्यापाल मलिक के बयानों पर जाओं वो ठीक नहीं है एक सेंसिबल डिसकुशन के लिए कि वाजपी मैं सिंपल ये कह रहा हूँ कि इनकी कमेटी की रिपोर्ट है जो कमेटी सोनिया गंदी जी ने मनाई यी बकाइदा उनका एडमीशन है खुदी अगर उसके बाद भी शाम को भूला हुआ आदमी आप अपीजमेंट नहीं करते तो रेके बाच पर ही आप क्या करते है एक सेंड़ शप्तिस और चालीस का जवाब दे दी आप सारा बोलोगी क्या नहीं सारा आप भी बोलोगी क्या तो पहले मैं एक जना सा बोल लूँ कर रहा हूं कि जो प्रदान मंत्री जी ने कहा या सुदानसु भाही ने कहा वो कोई गलत नहीं कहा है और वो उनकी पास्ट कंड़क्ट से क्रतियों से जाहिर हो रहा है कि वक बोड किसे में बनाया था मैं आरहा हूं उस पर भी आरहा हूं सारी चीज पहले इनका कंड़क्ट तो आजाए ना जरा कंड़क्ट आएगा उसी से प्रूब हो जाएगा कि आजी इनका अपीजमेंट की तरफ द्यान जादा है तुस्टिक देखिए कांस्टिशन क्या कहता है कि माइनर्टी को प्रट साड़े-450000000 क्रोड की प्रॉपर्टी जैं इंट इन्टिया के पास द्रहा मैं लाग करोर की प्रफिटी इने बात 고 कि आपीजमेंट की नी देरा है यह समझना होगा कि आपीजमेंट केसे वो रेवडी वाला चक्र था यह रेवडी है यह कुछ हो और है उसको डिफारें नहीं ँभी है ना चुनावी कल्या है हम सहमेडान की बात कर रहे हैं हम सर्दान की बात की सी कर रहे हैं आप मेरी बात से यह तो बीजेपी ने कहा मिल्कुल अगर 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 अगरी है इस बात से कि वो डिवाजनकारी पॉलिटेक्स 1936 में कर रही थी तो 40 में आप क्यूं खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्वयुद्ध चल रहा था दूसरा विश्वयुद्ध दूसरे विश्वयुद्ध में कॉंग्रेस ने एक अश् इस विश्वयुद्ध में एक उस्चारा पत्र में मुस्लिम के प्रती कोई ज्यादा एक्स्टरा ओरुनरी अट्रेक्शन दिखाया है इनंहोंने के नहीं दिखाया उनका डिफेंस क्या है उनका डिफेंस क्या है उनका डिफेंस यह कि नहीं जी नहीं हम तो माइनोर्टी वर्ड यूज कर रहे हैं माइनोर्टी में अखलियत भी आ गए सिक भी आ गए बहुत इस यही तो डिफेंस है उनका हम यह कहरें जब माइनोर्टी की आप बात करते हो त क्या जाहिर होता है इस बात से इसके बाद सच्चर कमीशन की रिपोर्ट आती है सच्चर कमीशन की रिपोर्ट आप फॉरन खड़ा-खड़ लागू कर देते हैं यह क्या जाहिर करता है मतला हमां इनका कंडक्ट देखके प्रदान मंत्री जी ने यह बात कही है कि इनका बात भी तो कर दी हो देखेंगे जाता है कि दुबारा चुनाओं पर जाना पड़ेगा यह कोई सरकार बनाए यह समधान की विवस्ता है तो अगर उस वकद हमने बना लिया उसमें क्या नुक्सान कि नहीं मैं तो सवाल पूछ रही हूं वह आतंक वादियों के साथ कड़ी होने वाली महिला अगर आपकी नजर्म और आपकी नजर में ौसमीर की पार्टियों को अ्तंकवाद को संद्रक्शण देने इसने बताई अलगाव वादी शब्द यूज़ किया है हमेशा किया और इसका जवाब बड़ा सीधा है कि बिल्कुल है बिल्कुल है बिल्कुल है लिखा हुआ है कि बैंकों को अलग से रिन मौया कराने के लिए डायरेक्शन देंगे यह तुष्टिकरन कर रहे हैं तो एक वाजबी आप क्या कर रहे हैं आप एक मुस्लिम को टिकेट नहीं देते ना लोग सभा में देते ना विदान सभा में देते उन्हें कैबिनेट मंत्र इसका समधान से कंट्रोल होगा गया है अटासी साल पुरा ना घोषणा पखने आया आया को इसके कंडुक्ट को 1936 की मुस्लिम Лीग से जोडेंगे तो मैं चालीस का सवाल पूछूँगी सवाल का जवाब सोच कर रखी गांगरेस का इत्यास कोई इतरा गंदा नहीं है उनके परदान मंतरी दो-दो अत्याई होई यह बकाइदा ठीके बाद समझे लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉलरेट नहीं होगा ड्रक कर रह मनोच सिंग काका यह जवाब दरसल एके वाजपी दे नहीं पाया और डॉक्टर अजय आलोग भी नहीं दे पाया यह मुश्किल सवाल है मैं जानती हूं अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में 4 फीसिदी मुस्लिमों को आरक्षन क्यों दिया तो यह सव मुश्किल है कि 36 में विभाजनकारी पॉलिटेक्स करने वाली मुस्लिम लीग के साथ सरकार हिंदू महासभा ने 40 में क्यों बनाई मरोच सिंग काकर सबसे पहले तो धैरे को प्रणाम आपके और आप मुझे बताइए कि मुस्लिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफेस्टो खींच लाई क्या बीजेपी आपको अपने तर्फ पर देखिए आप धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की स्वतंतरता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग जी हमारे गुरु हैं सरदे नेता जी के भी गुरु हैं बिनोच सर जानते होंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि न त समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है बहुत खुब और अलामा इकबाल की एक बात और आप कह रही थी कि अलामा इकबाल की भी एक लाइन है कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और हम बुल-बुले हैं इसके ये गुल-शिता हमारा बात खुब तो जो सवाल य सबते जो कि जूत बोलने के बह समय और जूतों के सरदार वहां जानते थे आदि ने वह बिहार की धरती हो बुद्ध की धरती है कहीं बुद्ध के बिहार के लोग अब सब जैसे लोग आलोग जैसे को नहीं है वहां जो चाराइन Chairman पना में अपने जिंदगी गुजार देंगे वहां बुन्यादी सवाल करने वाले लोग यह न पूछ दे बिहार के लोग बिहार के लोग कहीं यह न पूछ दे अरेंद्र मुदी गुजी मारे लोग पूछलय कि यह 9 00,00,00,00,00,000 विहार को बिहार को बिहार को बिहार का लोग पने लिए मिसेम का बात कर रहते क्या ते में और पार्वाल की कि कि इस प हरत के दार्वों को मांगा बhाटti बीजेपी का ये बात कर रहे ते केरल की केरल में सक्छरतादर कितना है 94 दि और देश में कितना है और आपके बिहार में कितना है सवाल यह है कि भारती जनता पार्टी बखूब ही जानती है और आपने मुसल्मानों की बात कहा मुसल्मान की स्थिती क्या है रंगनात मिस्रा आयो की रिपोर्ट क्या है कि उनकी हालाद दलिच से भी खराब है और हम अभी अभी बाटपेई सर्बाद कर रहे हैं को बनती है कि नहीं सचर कमीटी की सिफारिशें कब आई सचर कमीटी की सिफारिशें लागू क्यों नहीं हुए आप पूठिए कोंगरेस से आपके साथ गडवन्दन में शामल है ये हम बहुत जिम्यदारी से पूछ रहे हैं और समाजवादी पार्टी के लोग और समाजवादी पार्टी को ये मानती है हमारे नेता कहते हैं कि हमारी भूमिका किसी एक धर्म भासाय और संप्रदाय से नहीं हमारी भूमिका संपूर नागरिक्ता से है और जिस संपूर नागरिक्ता को भारत के संबिधान के प्रस्तावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक राजनाइतिक समता देने की बात करी गई है। सबसे जो तब का हक के हांसिये पर है जानती है कि हमारा यह वहीं तो करना चाह रहें धर्म के आधार पर पाकिस्तान बनाना चाह रहें यहीं तो हिंदुराश्ट की बात है जिसमें अब मुझे बताईए कि चुनाव जो मुझे उत्तर प्रदेश का चुनाव यादा रहा है 2017 क पहला चुनाव 2022 से पहले वाला साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते यह माहौल बनने लगा था कबरिस्तान शम्शान कबरिस्तान दिवाली रमजान तो यह चुनाव 2024 का मुद्दो पर लड़ा जाएगा और यह जो मुस्लिम लीग का यह जो खुर्र हो रहा है यह किसे नुकसान किसे फाइदा मैं membari कहते हो इसबात की था करने पर अधर डिया कंव अनुछ का पहल रहा हए य sürण ॉध परदापजी कि एक लाइन में भी फुनाना चाहूंगा बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुध्या का राममंदिर का अंदोलन चलना था नब्बे की दशक की बात है तब उन्होंने ये लाइन लिखी थी आप तो सब पानी बदब उतर गया राममंदिरी बन गया प्रणपतिष्ठा हो गई बन रहा है लेकिन उस समय लिखा था उस माहूल में कि अपनी जन भूमी तो राम जी समाल लेंगे हो सके तो आपनी मात्रभूमी समाल लिए तो ये मात्रभूमी का सवाल है कि भाई देश और गंभीर सवाल है पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का माइनिफेस्टो देखा उसमें मुसलिम शब्द कहीं नहीं माइनरेटी शब्द है हर जिगए और ये बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नसी माइनरेटी शब्द की फेलोशिप भी थी और उसमें माइनरेटी इसको रखा गया था तब भी तो अब सवाल है ठीक है मुसलिम सबसे बड़ी माइनरेटी है वो 14-15 परसेंट है बाकी 2-2-3-1 परसेंट है जाला पड़ा शेर उनको ही मिलता है तो इसलिए जिसकी जितनी सं अखिरकार अंतता भारतियांता पाइटी का सबसे बड़ा हथियार है यह 2017 का अब अभी जो जिस तरह से मुसलिम ली का घोशनापत्र बता दिया कि मुझे तो मैं पत्रकार किनाते मैं कह रहा हूं मैं इस पूरे घोशनापत्र को मने पढ़ा तो माइनरेटी शब्द में मु ठीक है कि सबको मुका मिलना चाहिए लेकिन समिधान में यह विवस्ता है कि जो तबे कुछले वंचित वर्ग है उनको विशेष तर्रक्षन देने की विवस्ता है उसी की तह तर्क्षन दिया जा रहा है यह जो तुष्टी करण की राजनीती का अच्छ देखे मुझे लग या इस तरह की तमाम लोगों से लेकिन उनकी पाइटी चुनाओ लड़ती रही है और मुझे शाहिए और मुझे शाहिए तो पर इरल में इंडियन मुस्लिम लीग भी चुनाओ लड़ती है तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समध्षन नहीं किया और वो हमेशा उसके मंत्री जो थे तो जब अनाम भूल रहा हूं तो जब वो उसमें मंत्री से क्या का क caveat सरकार और उसके पहले मंत्री रहे ठीवड़ा जा करके भारतिया उसमें जो है जिभ काई बार विदेशियों में कोवैत में वहां पर नासा कि hei तो इन से फाइट करती कांगर्स पर निर्भर करेगा कि बीजेपी तो करेगी उसको देचे बीजेपी का क्या एलेंडा है बीजेपी कांगर्स को घेरेगी मुस्लिम तुस्की करन का आरोब जो है यह शब्द अदवानी जी ने अब शुरू किया था अपीस्मेंट पॉलिटिक्स का और उस वक्त हमारे बातपेई जी जो नेता थे रामिलास पास्मान जी वह अडवानी जी के अलोश्टा करते थे इसके लिए अपीस्मेंट को लेगे आज बातपेई जी अपीस्मेंट की बड़ी वो कर रहे हैं तब रामिलास जी जो बोलते थे वह आज से बिलकुल उटा जो आज इनकी पाइटी स्टेंड ले रही है तो विनोट जी जी जो हमेशा मेंटी में मुसल्मानों को सबसे आगर देखते थे चौबीस में नहीं तो मैं इसने कहना हूँ कि प्रिजेबी बड़ी फेक्रमंद है तो भी तो मुसल्मान है तो फिरकारी पस्वांदा मुसल्म करते हैं आपके यह चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रेस की तरफ से भी मैं तो उन्नी सो चाली सो चाथिस की बात भी कर रहा हूं कि शाथिस में निसी दूरूप से उसे प्रस्ताव पास किया था लेकिन परिष्टनिया ऐसी थ इस तो मुस्लिम लेका दिया तो दॉक्तर आजे आलोग मान लिजिए ना कि भई सत्ता पावर इस दी आल्टीमेट ट्रूथ जिसके लिए आप भी लड़ रहा हैं जिसके लिए कॉंग्रेस भी लड़ रही है अब ही बहुत प्यास के अक्सर सारी बातों पे मैं अग्री करता हूं लेकिन आईूमल पर विनोजी मैं आप से100 पर सेंट डिस अग्रीड हूँ क्या ये सही नहीं है कि मदरावस प्रेसीडंसी में מverse माहिंद इसमाइल झो थे उस वक्ति इंडियन मुस्लिव लीक के वाद है जो बाद में पाकिस्तानी मुस्लिम लीक बना तो फिर कैसे नहीं वो जिनना वाली मुस्लिम लीक के समर्थक हुए आज मी हैं इसे उसको डिफिट दना बलते हैं और गांगरसी इतिहास पर गरिमा जी एक तो आपने आपने बहुत लंबा आपने बहुत लंबा बोला मुझे दस सेकेंड और दीजिए आप पहली बारे कैसे एंकर में हमें ने देखा है कि जो अपने सवाल रिपीट करता हो चाहे मुझे से चाहे वाजपई जी से आप 36 और 46 माटा गजिए चालिस का मैंने जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जैंपल आपके सामने अभी पिनोज जी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुवी करन की सियासत की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है चुनाव आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे मुद्दे पर बहुत एहम होगा कि इसी आए क्योंकि इंडियन पीनल कोड की 153 एक वॉयलेशन का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है क्या कहता है चुनाव आयोग अज़र रहेगे सभी का बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है 19 एपरिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जमर्दस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बहुचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूँ इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बवचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और ये चुनावी घमासान शुरू किस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें 25 गिरंटी पंच नियाए और 25 गिरंटी जिसमें MSP का जिकर है जिसमें महिलाओं को खरीम महिलाओं को एक लाक रुपाई सालाना का जिकर है जिसमें 30 लाख युवाओं को नौकरी का जिक्र है, ग्रेजुएटेड युवाओं को भी ट्रेनिंग का जिक्र है, मजदूरों को 400 रुपाय मजदूरी का जिक्र है और बहुत सारी गेरिंटी कॉंग्रेस ने देने की कोशिश की, लेकिन बवाल किस बात पर हुआ? ये जो कॉंग्रेस को गेरने की चो तरफा बीजेपी की तरफ से कोशिश है, ये किस बात पर शुरू हुई, ये भी मैं आपको बता दूँ, ये कहा गया बीजेपी की तरफ से कि कॉंग्रेस के इस घोशडा पत्र में मुसलिम लीग की चाप है, हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूँ कि हम हिंदू, मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे, लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है, कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहान हमला बोला घोषणा पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूँ, सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में, उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोषणा पत्र में वही सोच जलकती है, जो सोच आजादी के आंदोलन के समय मुसलिम लीग में थी, ये पहले कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के विचारों की चाप है कॉंग्रेस ने घोशना पत्र नहीं बलकि तुष्टी करण पत्र जारी किया है और फिर तीसरा बयान आज पीली भीत में दिया प्रधान मंतरी नरेन रमोदी ने कि और ये सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के हमले तक हमला सीमित नहीं रहा पूरी बीजेपी मनोज तीवारी हिमंता बिस्वा सर्मा जेपी नड़ा राजनात सेंग देनमला सीतारमर सब ने इसी तरीके का हमला की और जेपी नड़ा ने तो एक और बात कह दी कि जिस अब इस्वा कह रहे हैं घोषणा पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्य मंत्री हिमंता बिस्वा सर्मा अब ये जानना बेहत जरूरी है कि ऐसा घोषणा पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुँची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोषणा पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुँची ये बता देती हुए आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधाइशु त्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपैरिजन भी है 1936 का और 2024 का गोषणा पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया परसनल लौ की रक्षा करेंग दूसरी बात तीसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप ये 1936 में मुसलिम लीग ने कहा था और 2024 में कॉंग्रेस ने ये कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे ये तीन पॉइंट हैं हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्ते में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्ज देंगे ये मोटा मोटी तीन पॉइंट मैंने आपको बताया और कुल मिलाकर ये साथ पॉइंट्स है अब कोई भी पार्टी राजनीतिक पार्टी अपने ऊपर ये आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करन कर रही है अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा समाला खुद मल्कार जुन खड़गे ने क्या कहा उन्होंने मल्कार जुन खड़गे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारत छोड़ो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके कोर्ट कार्ड दिखाने के बजाए हिंदू मुसलिम करने में लगे हैं ये सच है कि पियम मोदी बॉखलाए हुए हैं आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जे राम रमेश भी बोले जे राम रमेश न अर्मान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुंच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आई पी सी की धारा 153 एका वोयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी प अब यहां से मैं दो चीजें और आपको बता देती हैं क्योंकि प्रेस कॉंफरेंस के जरीए बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले की मुस्लिम लीग थी जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि मुस्लिमों को अलग राश्टर चाहिए पाकिस्तान बना मुहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान चले गए केरल म में हैं वही मुस्लिम लीग है या कोई दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेट में बताती हूँ जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जोड़ा जाता है वह 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहौर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग क वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लेजे यह आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनिय मुस्लिम लीग आई यू एमल चैनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसमें कॉंग्रेस में शामल है यू डी एफ ये उसका हिस्सा है और कई राज्जियों में इनोंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी ठीक ठाक कपासिटी में ये आई यू एमल है जो पुरानी मुस्लिम लीग थी उसके कुछ नेता जिनोंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन मुस्लिम नेता थे उन्होंने फैसला किया कि हम ये आई यू एमल बनाएंगे इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग तो ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल गमासान बढ़ता हुआ नजर आ रहा है दुरूवी करण का आरोप है तुष्टी करण का आरोप है हिंदू मुसलिम एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को अ ड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं बगैर यह सोचे कि यह देश एक सेक्यूलर देश है धर्म निरपेक्ष देश है मैं दो बयान सुनाती हूँ आपको फिर आगे बढ़ें को कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुसलिम लि तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा सिये एका भी विरोग कर रही है हम यह बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय भाजन में यह लोग लगे रहते हैं कि समाज का भाजन यह लोग कर दें और फिर आके इलजाम हम पे लगा ऎल सकते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिकल वैसे हुआ कि जूटा को ठूटा यूटा चोर को डिटवा नाथे नौजवानें के बात कर रहे हैं तो वह भाजन होगा इस देश का अगर रोज़गार देंगे महिलाओं को अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोक और थो वह हुरा ऐसी बात क्यों कहते हैं ये शुबा नहीं देता है पदान मंट्री को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए पचीस गिरंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो महिमान मेरे साथ चुड़ रहा है इस पैनल में मैं परिछे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोक है राष्ट्ण्यप्रवक्टा है भारतिये जनता पाती के सुप्रिया श्रणेत मेरे साथ जोड़ रही है राष्ट्री प्रवक्टा Administration पाती मनोत 가자 मेरे साथ 15 बहुत सारी किताबें पीछे दिख रही हैं, खूब परते हैं, प्रवक्ता हैं समाजवादी पार्टी के, मेरे साथ एके वाजपे स्टूडियो में हैं, पेशे से वकील हैं, वकालत करते हैं सुप्रीम कॉर्ट में और LJPR के राश्ट्रिय प्रवक्ता हैं, मुख्य प्रवक् प्रवक्ता, RJD, राश्ट्रिय जनता दल, बिहार, आजे आलोग, पार्टी विद्धा डिफरेंस, कहने वाली पार्टी, प्रुग्रेसिव अप्रोच के साथ बढ़ने वाली पार्टी, कल राजनात सिंग ने भी कहा, हम प्रुग्रेसिव हैं, मस्पी पर बात करते करते, नौकरियों पर बात करते करते, महिलाओं पर बात करते करते, किसानों पर बात करते करते, यह मुसलिम लीग में, हिंदू मुसल्मान में क्यों अटक गई भई? गरिमा जी बिल्कुल सही बोल रही हैं आप हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी जो कहे वो ही सही न खाता न बही जो कॉंग्रेस कहे वो ही सही क्यों बात करना चाहिए डिवेटी क्यों कर रहे हैं भई कॉंग्रेस पार्टी है, देश के बारे में कुछ भी बोल सकती है, उनका वीजन है देश के बारे में, देश को ऐसी ही ले जाएंगे, जड़ा निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था, और 48 के डॉक्यमेंट में आज तक मुझे एक पन चार, 99, 98, 96, एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक, मैनॉर्टी लिंग्विस्टिक पे एक पनने का डॉक्यमेंटरी एविदेंस तो आज तक कॉंग्रेस पार्टी नहीं दिया, पहली बार दे रही है, आप कहती है, बात ही नहीं करना चाहिए, क्या विजन है पार्टी मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं, आई-उ-म-ल तो कहता है कि परसनल लौ बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए, शरिया की तरफ बढ़ना चाहिए, तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म्स ऑफ परसनल लौ की बात करते हैं, रिफॉर्म्स ने कल को कही है कि शरिया पर लागू होने तीजी जैसे मोहमद इसमाइल ने कॉंस्टिटूशन के सभा में बोला था, पटेल जी ने नाकार दिया था, आज की कॉंग्रेस माल लेगी, आप कहते हैं, आपको इंटर्वेंशन नहीं दूगा, आपको इंटर्वेंशन आज नहीं दूगा, बहुत ज़ को लिएगा, मुझे पता है, मुझे पता है, मुझे पता है, डिबेट कहां जाएगी, ठीक है न, इस देश के 82% हिंदूओं को मेजोरिटेरिनिजम के का नाम देके, आप नेगलेक्ट करेंगी, और 15% मुसलमानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुएं, दिल है कि क्या है, भी अधरिया है, गोते लगाते रही है उसी में, लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए, आप एक बात समझे गरिमा जी, भारत की चेंजिंग डेमोग्रेफी और भारत की चेंजिंग लिटरिसी रेट ने पूरा खेल बदल दिया है, भारतिये ज अपना मैनिफेस्टो में अंतर देखिएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैनिफेस्टो, इनके मैनिफेस्टो में आंतर देखिएगा, ठीक है, ठीक है, हम पार्टी बिटर डिफरेंस हैं, तो वो दिखेगा हमारे मैनिफेस्टो में, हम यह कह रहे हैं, कि we will ensure scholarship for Muslim children to study abroad, क्यों हिंदू के बच्चे नहीं है, इसायों के बच्चे नहीं है, सिखों के नहीं है, वो विरेश में पंढ़े जाएंगे, उनकी scholarship का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी, मुसल्मानों के नहीं उठाएगी, minority के definition क्या है, मैडम, लेकिन इसी मुस्लिम लीग, जिसकी आपकी पूरी पार्टी एजिटेटेटर हैं, इतने अंगल से, अठासी साल सरकार बनाते हैं, 1940 में, बंगाल में, संध में, नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रवेंस में, हाँ, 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 एक मिर्ट, बिल्कुल बताते हैं, बिल्कुल आप ठीक, इसका जवाब ले लिजिए, मुसलिम लीग के साथ, शहवा प्रसाद मुकरजी ने सवाल सरका जब बनाई तो वो अविभाजित इंडिया था, अविभाजित हिंदुस्तान, जब हिंदुस्तान का मजभी आदार पे बटवारा हो गया, मुसल्मान धर्म के आदार पे पाकिस्तान चले गए, तो आज ओल इंडिया मुस्लिम लीग के साथ कौन सरकार चला रहा है, उस समय उस समय आव विभाजित इंडिया था, टू नेशन ध्योरी पर तभी काम करता था मुसल्म लीग। में जवाब देने का मौका दूंगी अगर मुस्लिम लीग 1934 में जिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिलकूल बना रहे थे मैं तो कही रहूं कि आव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई 26 में वो डिवाइसिव पॉरिटिक्स कर रहे थे आज कौन सी मजबूरी है कि आपके एक अलाई एक मिनट अब सुन लीजे आज कौन सी मजबूरी है कि All India Muslim League के बारे में करनाटका का चीफ फिनिस्टर जो कॉंग्रेस का अलाई है वो कहता है ये खुले आन धर्मांतरन को बढ़ावा दे रहे हैं करनाटक में धर्मांतरन बढ़ रहे हैं ये केरला के चीफ फिनिस्टर कहते हैं और आपके का आप तब बिलाई बनके चले रहते हैं वो कहता है कि राहूल गांदी के नमांकर नियात्रा में Muslim League कहती है कॉंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे अब कॉंग्रेस अपना जंडा नहीं लगाती है आप उस पे सवाल नहीं उठा रही है और वो मेभूबा मुफ्ती जो आतंकियों को खुली है विभाजन का दंश जेल चुके अब कॉंग्रेस पार्टी के आइडियोलजी पे चलें तो फिर विभाजन का दंश जेलना पड़ेगा इनके एक MP ने क्या कहा कि साउथ इंडिया को अलग हो जाना चाहिए उस पे तो आप कोई डिबेट नहीं गर्मा सिंग ने सवाल नहीं पूछे आप मेंबुबा मुफ्ती जो खुले आम आतंकियों को कहती है और आज वो मेंबुबा मुफ्ती किसके साथ चुनाओ लड़ रही है अरे अरे आपने धाई साथ सरकार चलाई डप्रा जयालव मेंबुबा मुफ्ती के साथ हाँ फिर सरकार गिरा भी दिया हमने धाई सार बाद जो आतंकियों को खुले हम के तितिकी सावसे सोयल है अरे भ bubbेया में सरकार ये नहीं चिपकेगा गर्मा जी कुछ नयाल आई ये ये सरकार गिरास सरकार सभार निकल गया तीन सो सत्तर भी हटा दिया चिलाते रहे गए लोग कि खून की नदिया भाएंगी खून की नदिया दो दूर छोड़ी है छटाग भी कुछ नहीं बहा लेकिन आज उसी महभूबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बर्फ खिलता हुए फोटो आप बिखा रही थी जब वो तो पुछिए सन अफ दसॉयल कोन कहता था दरंगवादी को बुरहनवानी को उनी के साथ दाई साल सरकार चलाइस उस पे तब उनी के साथ उस्माइल देने लगिएगा अब वापस आईए उनी सचालिस में अब वापस आब वापस आईए आप चालीस का जवाब दे दीजे मुझे मैं आगो पर जाओगी आप अगर अटासी साल पुराना मैनेफेस्टों खाकर लाएंगे मुस्लिम लीग का तो मैं ये पूछूंगी कि 36 के मैनेफेस्टों का हवाला देकर आप घेर रहें एक पार्टी को 36 के मैनेफेस्टों का और उसी 36 के मैनेफेस्टों के बावजूद आप 40 में सरकार बनी अब विवाजित हिंदुस्तान था लेकिन जब विवाजन होगा धर्मी कदार पर जो लोग मुस्लिम देश बनाने के फेर में थे जो लोग शरिया के चक्कर में रहते थे मैडम आज उ सवाल पूछने के जगे जड़ा कॉंग्रस से सवाल पूछिए देश का भला होगा क्योंकि प्रमुख विपक्षी पार्टी अगर इस तरह से जहरीला खाना देखिलाएगी जंता को बाकी सब ठीक ढूल जाएगा सारे राइट्स तो चले जाएगे मैडॉर्टी को तो कुछ मिला ही नहीं है शचाहां या लैगा कूंछा एंटाल फिंटर्विश से जगुति होट का पर्णिज के सोगराइगी होट फिर श्लीम सब्सक्राइब यह देश सपका है। नहीं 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 गर्माजी चिपकेगा नहीं बेकार आप कोशिश करें नहीं चिपकेगा यह हमारी रगों में नहीं है आपकी रगों में तो ऐसा है कि रग के अंदर से दिखता है मैं क्या करूँ क्या ये मेरे बस में है ये तो मेरे रग रग में है यही कॉंग्रेस की रग रग में है यही घमंडियों की रग रग में है देखिए हर जगा हाई मुस्लिम हाई मुस्लिम सीटों पर लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों आपस में सर फोड़ लेंगे म बड़ा दिक्कत है आपको शौक है मुबारक हो आप खाईए कॉंग्रेस का मैनिफेस्ट हो हम देश को नहीं खिलाने देंगे हम देश को नहीं खिलाने देंगे सुप्रिय श्रनेत अब मुझे आप ये बताईए कि सबसे पहली बात तो ये कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप ये पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोशना पत्र में कि अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता करे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसल्मान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो ये अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी टर्फ पर आना पड़ेगा जो टर्फ हैं नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहां पर इनके बड़े बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंतरी मोदी ने दो चीजे साफ कर दी कि दिमागी और नेतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते हैं नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बेचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि यह न्याय पत्र हर उस चीज का समाधान है जो समस्या इन्होंने 10 साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात करूँगी यहाँ पर और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्षियों के साथ पहले में बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युबाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इनोंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफेस् का पिता इस देश का ग्रेह राजमंत्री ये बनाई रखते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप हैं जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पै देश की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंत्री कहता है हम चोटी कॉनिमी है चीन बड़ी कॉनिमी है हमारे में लेकिन सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसा कमलनाथ जैसे बढ़े लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूं कि आपका घो अगर सब्सक्रा आपनि मुस्लीमों का वोट अगर नहीं मिला तो पार्टी को बड़ा नुकसान होगा यानिकि वह अगर अपनी अब्रेस कर रहा है तुष्टी करण तो आप भी अपनी अब्रेस कर एक WhatsApp University के रचायन करता है, जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने ये उल जलूल की बाते कि और अब मैं आपको तथ्थ बताती हूँ, ये बात कर रहे हैं मुस्लिम तुष्टी करर की, हमारे मैनिफेस्टों में अंग्रेजी में भी इनका हाथ तंग है और हिंदी कांग्रस व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी, क्या गलत कहा हमने इसमें? मौला ना आजाद की जो स्कीम है, स्कॉलरशिप की, उसमें मुस्लिम को, उसमें सीख को, उसमें पार्सी को, उसमें बुद्धिस्टों, उसमें क्रिस्चिन्स को मुका मिलता है जाकर देखिए इक्वल डिस्टिब्यूशन स्कॉलरशिप का, क्या गलत कहा हमने? ये इनके लिए माइनॉरिटी मुसल्मान है, हमारे लिए माइनॉरिटी वो वर्ग है जिनका रेप्रिजेंटेशन लेकिन करनाटक में आप सिर्फ मुसल्मानों को चार फीसदी आरक्षन सुप्रिया सवाल उठेगा की नहीं उठेगा? यहां पर जरूर दीजेगा, हमारा कहना है, हमारी सरकार बनेगी, हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सलाह नहीं देंगे, हम तीस लाग सरकारी भरतिया करेंगे, हम एक साल का एक लाग का स्टाइपिंट देंगे, हर ग्राजूट और डिप्लोमा होल्डर को, हम पेपर लीक के खिलाब स्ट्रिंजिस्ट कानून बनाएंगे, कि हार काप जाए, हम अगनी भी को निकार टेकेंगे, और पूर जेरा, जो बहाल करेंगे, अगर आप यह कहते हैं, कि मुसल्मान चात्रों के लिए, आप सेक्यूलर मुल्क में विश्वास रखती हैं, ऐसा में विश्वास र जगे दिखा दीजे जो कहती है, यह भारतिया जनता पार्टी जूटी फरेभी जुमले बास फेकू कहते हैं, हमारा पॉइंट पढ़ लीजे, पॉइंट नमबर चार चाप्टर में है, कॉंग्रेस विदेश में अध्यन के लिए मौराना अजाद च्छात वृत्ती को फिर पार्सी जाते हैं, सीक्स आते हैं, इनको पता ही नहीं है कि प्रोविजन क्या है, कॉंस्ट्टिउचन ने तो फिर यह जो एक और सवाल का मुझे जवाब दे दीजे, करनाटक का जो रेजर्वेशन है, मुसलिमों को चार पीसे दी आरक्षन दे दिया, आपने करनाटक में बीजेपी आई उन्होंने ख़र कर दिया, क्यों करते हैं आप इसा? आप मुझे 30 सेकंड का मौका और दीजे, हम नारी नियाए की बात करते हैं, हम क्या कहते हैं? महालक्ष्मी में गरीब परिवार की महिला मुखिया को हम एक लाक रुपे सालादा देंगे, हम ये करनाटक और तिलंगाना में करके दिखा रहे हैं, हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षन सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे, हम अन्रेगा का मान दे 400 रुपे प्रतिदिश बढ़ाएंगे, हम इने सुप्रिया जी, इस पर मैंने डिबेट की मुझे आप क्योंकि बाकी और में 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 सालादा देंगे, जो हमने राजस्तान का प्रश्म मुश्किल है क अरे एक मिनिट रुख जाएए, मेरे मैनिफेस्टों पर चर्चा है, मुझे तो बोलने दीजेगा, 30 सेकंड तो बोलने दीजे, चर्चा तो मेरे मैनिफेस्टों पर है, और उसके बाद हम कहते हैं कि हम किसानों के लिए MSP की कानूनी गारंटी देंगे, उनकी चीजों को GST से मुख करेंगे, खाद, बीज, कीट, नाशक, इत्यादी, हम कहते हैं, उनका करजा माफ करेंगे, इनकी तरह 16 लाग करोर पूझी पतियों का माफ नहीं करेंगे, और अंत में हम ये जरूर कहते हैं, कि चाहे वो मणी पुरहो समस्या का समाधान करेंगे, एक अनुबाग ब करनाटक का जवाब है आपके पास, दे सके प्रधान मंत्री मोदी की भाषा उनकी शेली उनकी नफरत ये दंश ये देश सहरा है ये असलियत है ठीक है करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रखर प्रवक्ता खेर मैं दुबारा लोटूंगी आपके पास एके वज़ पे ही मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या ये जो 88 साल प्रोग्रेसिव पार्टी 88 साल पुराना घोषणा पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं है कि उन्हीं के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने मैभुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली आप कहते हैं घर में घुसके मारेंगे राष्टरवाद का जं कि चाप है तो क्या गलत का यह तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साथ थे और सोनिय गांदी जी ने कमेटी बनाई थी चार मेंबर की और उसकी रिपोर्ट पढ़ लो आप जो रहा क्या कहा था कि कॉंग्रेस की आर इसलिए हो यह क्योंकि कॉंग्रेस मुसलिम अपीजमेंट करत कि अधिक नहीं है के वाज पी मैं सिंपल यह कह रहा हूं कि यह तो उनका शुरू करूं कि और आजी चौदरी वीरेबर से नहीं आप ब्यान है कि कि रिपोर्ट है जो कमेटी सोनिय गंडी जी ने मना यह बकाइदा उनका अगर उसके बाद भी शाम को भूला हुआ आदमी आप अपीजमेंट नहीं करते तो दें के बाद पर ही आप क्या करते हैं एक सेकंड़ नहीं नहीं चप्षणा पत्र लेकर आए सुधान शुत्रवेदी इसमें इनोंने कहा चप्षणा पत्र मुस्लिम लीग ने जारी किया उसकी कमपारिजन किया दोजार चौबीस के गोश कर रहे थे उसके साथ आप सरकार क्यों को सब्सक्राइब कर रहा हूं कि जो प्रदान मंत्री जी ने का या सुधान सुभाई ने का वो कोई गलत नहीं का है और वो उनकी पास्ट कंड़क्ट से क्रतियों से जाहिर हो रहा है कि वक बोड किसे ने मनाया था जैसे पर चालिस मैं आ रहा हूं उस पर भी आ रहो सारी चीज पहले इनका कंड़क्ट तो आ जाए ना जरा कंड़क्ट आएगा उसी से प्रूब हो जाएगा जहाए जहाँ इनका आपीजमेंट की तरफ द्यान जादा है तुस्टिक देखिए कांस्टिशन क्या कहता है कि माइनर्टी को प् प्रटेक्शन और अपीजमेंट मतलब तुस्टिक करण की परमीशन नहीं है संग्रक्षण की परमीशन तो है जब तुस्टिक करते हो तो आप सीमाई सारी लांग जाते हो बख वोर्ड आपने बना दिया आज बख वोर्ड की साड़े चार लाग करोड की प्रॉपर्टीज हैं कि इंडिया गवर्मेंट के पास 12,000,000 करोड की प्रॉपर्टी तो उनके बास साड़े चार लाग करोड की प्रॉपर्टी किसने मना है ōर हाजि में सब्सीजडी आप क्यों देते थे सैं इस सरकार ने आकि खतम की है आभ याप बरिकों फुम्सीर कॉम्सीत कि यूद प अगर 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 अगरी हैं इस बात से कि वो डिवाजनकारी पॉलिटेक्स 1936 में कर रही थी तो 40 में आप क्यूं खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्व युद्ध चल रहा था दूसरा विश्व युद्ध दूसरे विश्व युद्ध में कॉंग्रेस ने एक अ अपना समर्थन वापस लेलिया वाह जाकर आप इन दू महासबार रेलेवंस क्या है इसका अपने अपने डैवर्ट कर रहें कि क्या इस घुस्दा पत्र में मुस्लिम के प्रती कोई ज्यादा extraordinary attraction दिखाया है दिखाया है नोंने के नहीं कि नहीं कि नहीं कि उनका इफेंस यह कि नहीं कि नहीं हम तो minority वर्ट यूज कर रहे हैं minority में अखलियत भी आगए sick भी आ गए बहुत यही तो defense है उनका हम यह करें यह जब minority के आप बात करते हो तो आप सारा का सारा टिल्ट जो करते हो वो मुसल्मानों के प्रती करते हो और वो कैसे करते हो वो यह कंडक्ट है जब आप PFI और SDPI सपोर्ट करने की बात करता है वो और आप उस पर मौन धारन कर लेते हैं तो क्या जाहिर होता है इस बात से सचर कमीशन की रिपोर्ट आप फोरां घड़ा घड़ा लागू कर देते हैं यह क्या जाहिर करता है मतला हमां इनका कंडक्ट देखके प्रदान मंत्री जी ने यह बात कही है कि इनका तुष्टी करन का जो मौ है वो छोटने वाला नहीं और जब इनके घर का आदमी लोगों क सरकार का कईवरी क्या हो के नंबर गेम ऐसा बन जाता है कि दुबारा चुनाओं पर जाना पड़ेगा यह कोई सरकार बनाए यह समधान की विवस्ता है तो अगर उस वकद हमने बना लिया क्या नुक्सान कि नहीं मैं तो सवाल पूछ रही हूं वह आतंकवादियों के साथ कड़ी होने वाली महिला आपकी नजर में अगर आपकी नजर में वह आतंकवादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला है तो आपने पने वहारी सथ तो कर दो को कि डिवेट को डिडियल कर रहें देट वह नहीं है कि अच्छा पत्र में दुस्त्री करन की लहक आ रही है और उसका जवाब बड़ा सीधा है कि बिल्कुल है बिल्कुल है बिल्कुल है और वो लेंग जैसे भी आती है जब आप इस्पेशल फंड बनाने की बात कर रहे हैं उसमें के माइनोटीज को क्या लिखा उसी कलॉस फाइब देखिए सुप्रिया सेरेज जी कलॉस फाइब में आपने लिखा हुआ है कि बैंकों को अलग से रिन म सब्सक्राइब लेना है कि कोई वाला कॉंस्टूशन मरें कि संव्डान से चल रहे हैं सब्दान में चालिस पर आओंगी लेकां के बाद पर आगे बढ़ने दिए छट्स चा चालिस सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट का है सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोडेंगे तो मैं चालीस का सवाल पूछूंगी सवाल का जवाब सोच कर रखी गर्मा जी एक सके कांग्रेस का इत्यास कोई इतरा गंदा नहीं है उनके प्रधान मंतरी दो-दो अत्याई होई यह बकाइदा ठीक है बाद समझे लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉल्रेट नहीं होगा ड्राक कर रहे हैं प्रटेक्शन करिए आप ने क्यों बनाई अच्छा है माइ एके वाजपई दे नहीं पाए आप डॉक्टर अजय आलोग भी नहीं दे पाए यह मुश्किल सवाल है मैं जानती हूं अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में चार फीसिदी मुस्लिमों को आरक्शन क्यों दिया तो यह सवाल एके वाजपई और डॉक् मुश्किल है कि 36 में विभाजनकारी पॉलिटेक्स करने वाली मुस्लिम लीग के साथ सरकार हिंदू महासभा ने 40 में क्यों बनाई मरोच सिंग का कर सबसे पहले तो धैरे को प्रणाम आपके और आप मुझे बताए कि मुस्लिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफ स्टो खीच लाई क्या बीजेपी आपको अपने टर्फ पर देखिए धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सब के सवाल करने की और बात कहने की स्वतंत्रता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग जी हमारे गुरू है स्रदे नेता जी के भी गुरू है स्वाब तो नुकसान सबका है बहुत कुछ खुद और अलामा इकबाल की एक बात और आप और आप कह रही थी कि अलामाइक बीजें प्रती जनता पार्टी के जो नरेंद्र मोदी जी थे और जो उन्होंने बिहार के निवादा में जो सवाल खड़े की Оर जूटों के सरदार वह जानते थे वो बिहार की धरती है वो बुद्र की दरती जा से बिहार के लोग बिहार के लोग कहीं यह नपूछ दे नरेंद्र मूदी जी से कि पिछली बार जो आयर थे तो उसी बिहार को कहें कि कित्ता दे दू। 75,000angelus करोड दे दू। 11,25,000 tutorial के दिया और बिहार को उन्होंने 4 आने भी नहीं दिया यह बात कर रहेता रिफाम की रिफाम क्या है रिफाम आपके डारिविन वाथ से तो है नहीं अब दारिविन वाथ को भारती जनता पार्टी पुस्तकों से खटा रही है। अभी खराब है और हम अभी अभी बादपेई सर्बाद कर रहे हैं कि नहीं सचर कमीटी की सिफारिशें कब आई सचर कमीटी की सिफारिशें लागू क्यों नहीं हुई आप पूछिए कॉंग्रेस से आपके साथ घड़बंदन में शामिल है यह हम बहुत जिम्यदारी से पूछ रहे हैं और समाजवादी पार्टी के लोग और समाजवादी पार्टी को यह मानती है हमारे नेता कहते हैं कि हमारी भूमिका किसी एक धर्म भासाय और संप्रदाय से नहीं हमारी भूमिका संपूर नागरिक्ता से है और जिस संपूर नागरिक्ता को भारत के संभिधान के प्रस्तावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक राजनायतिक समता देने की बात करी गई है। जानती है कि हमारा यह वही तो करना चाह रहें धर्म के आदार पर पाकिस्तान बनाना चाह रहें यहीं तो हिंदू राष्ट की बात है जिसमें अब मुझे बताईए कि चुनाब जो मुझे उत्तर प्रदेश का चुनाब यादा आ रहा है 2017 का पहला चुनाब 2022 से पहले वाला और तीसरे चौते चरण तक आते आते हैं यह माहौल बनने लगा था कबरिस्तान शम्शान कबरिस्तान दिवाली रमजान तो यह चुनाब 2024 का मुद्दो पर लड़ा जाएगा और यह जो मुस्लिम लीग का जो अटाक हो रहा है यह किसे नुकसान किसे फाइदा अगे में बार-बार कहता हूं हर वहेस में कहता हूं इस बात तो पहले तो मैं उद्धय Pratap जी का नाम लिया मनुद ब्रदिष्टा हो गई बन रहा है लेकिन उस समय लिखा था उस माहल में कि अपनी जन्भूमी तो रामजी समाल लेंगे, हो सके तो आपनी मात्रभूमी समाल लिए, तो ये मात्रभूमी का सवाल है कि भाई-देश और गंभीर सवाल है, पहली बात तो मैंने भी पूरा इसका मैनिफेस्टो देखा उसमें मुसलिम शब्द कहीं नहीं माइनरीटी शब्द है हर जगे और यह बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नर्सिमाराओं की जमाने में वो उसका शुरू की गई थी जब बाबरी मजजिद का विद्धवन्स हुआ और उसके ब इसलिए जिसकी जितनी संख्या भारी शेयर उसको बड़ी है तो उससे आपसे कम मिला तो उसी आपसे उसमें शेयर उनको मिल लाता है लेकिन अब यह है कि धुरूवी करन्ड की राजिनीत आखिरकार अंतता भारतियांता पाइटी का सबसे बड़ा हथियार है यह 2017 का अपन मुस्लिम इली का घोष्णापत्र बता दिया कि मुझे तो मदब एक पत्रगार किनाते मैं कह रहा हूं मैं इस पूरे घोष्णापत्र को मने पढ़ा तो माइनाटी शब्द में मुझे तो सब माइनाटी दिखाई पड़ती है अगर हाँ करनाटक वाला सवाल जरूर आपका मुझे लगता है जो आपने दो तीन पर मैंभुवा मुप्ति के सवाल उठाया तेकि सरकार बनाना ना तब गलत था में मुप्ति के साथ वो गलत नहीं था इसले गलत रही ता कि मैंभुवा मुप्ति की पाइटी PDP उसने भारतिय समिदान की शबद ली हुई है और इंडियन मुस्लिम लीग और जिन्दा के मुस्लिम लीग दोनों अलग लग अलग है पहली बात वो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग जो है उसका पूरा बीटेल में पढ़िये तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समर्शन नहीं किया और वहां कि सम्मेदान की बाट करती है पूरें जो थे मांधान बुल रहा हूं तो बुस्में मंत्री यूपीय सरकार में मंत्री रहे और उसके पहले मंत्री रहे देवह उड़ा सरकार वह तो वह बाकाय जाए्टा वह अ जो मुस्लिम लीग का एक नरेटव है यह चिपक जाएगा कॉंगरेगा कि बीजेपी तो करेगी उसको देखे बीजेपी का क्या एलेंडा है बीजेपी कॉंगरेगी मुस्लिम तुष्टी करन का आरोब जो है यह शब्द अडवानी जी ने अब शुरू किया था अपीसमेंट करते थे इसके लिए अपीसमेंट को लेंगे आज बात पे जी अपीसमेंट की बड़ी वो कर रहे हैं तब रामविलास जी जो बोलते थे वो आज से बिलकुल उल्टा था जो आज इनकी पारटी स्टैंड ले रही है तो विनोट जी तो हमेशा मैनेटी में मुसल्मानों को स मुसल्मानों की बात क्यों होता है मैं कर रहा हूं कि चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रेस की तरफ से भी मैं तो 1936 की बात भी कर रहा हूं कि 1936 रूप से उसे प्रस्ताव पास किया था लेकिन परिष्टनिया ऐसी थे कि हिंदुमान समाने मां स्रकार बना लिए उनको साथ मिल करके अब उस समय आज से 80 साल पहले क्या इसी थी थी तो सत्ता परमसत्य ना सत्ता परमसत्य है ही नहीं सही बात है हम तो लड़ते ही रहें लड़ते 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 हमें जाके 45 साल बाद सत्ता मिली पहली बाद उनीस सो बिरानबे में हम लड़ते ही रहे हम ते पिन वालियूज चेंज नहीं की अभी बहुत प्याद से विनो जी की अक्सर सारी बातों पर मैं अग्री करता हूँ लेकिन आई उएमल पर विनो जी मैं आपसे 100% डिसघ्रीड हूँ क्या ये सही नहीं है कि मदरास प्रेसिडेंसी में मुहमद इसमाइल जो थे इंडियन मुस्лиМ लीग के सदते थे जो बाद में पाकिस्तानी मुस्लिम लीग बना और जिन्ना गय पाकिस्तान वो नहीं गया उन्हों नहीं आप इंडियन मुस्लिम लीग की आज भी हैं इसे उसको डिफिट दना मुझे अपने आपने आपने बहुत लंबा बोला मुझे दस सेकेंड डॉर दीजिए आप पहली बार एक ऐसे एंकर में आप अपने सवाल रिपीट करता हो चाहे मुझसे चाहे वाजपई जी से आप 36 वर 40 माटा गई जाथ 36 का मैंने जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जैंपल आपके सामने अभी मनुझ काका ने दिया 14.8% अबादी है मुसल्मानों की उसको 20% अब 25% पे ले गए यही चाहत है गुरुदेव धन्य है आप लोग और चाहिती की सुप्रिया भी बोले और विनोजी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुवी करन की सियासत की तरफ बढ़ता हु हुआ दिख रहा है चुनाव आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे मुद्दे पर बहुत एहम होगा कि इसी आए क्योंकि इंडियन पीनल कोड की 153 एक वोईलेशन का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है क्या कहता है चुनाव आयोग नजर रहेगी सभी का बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है प्रणाम में गारिमा सिंग सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूंगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब 10 दिन का वक्त बाकी है 19 एप्रिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जमरदस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूँ इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और ये चुनावी घमासान शुरू कि इस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें 25 गिरंटी पांच नियाए और 25 गिरंटी जिसमें MSP का जिक्र है जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाक रुपाय सालाना का जिक्र है जिसमें 30 लाक युवाओं को नौकरी का जिक्र है ग्रेजुएटेड युव लेकिन बवाल किस बाद पर हुआ यह जो कॉंग्रेस को गहरने की चो तरफ बीजेपी कि तरफ से कोशिश है यह किस बात पर शुरू हुई यह भी मैं आपको बता दूँ यह कहा गया बीजेपी की तरफ से क्कॉंग्रेस के इस घोशुड़ा पत्र में मुसलिम लीग की छाप है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूं कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब वो प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोषणा पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूँ सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोशणा पत्र में वही सोच जलकती है जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी यह पहला बयान फिर दूसरा बयान 7 एप्रिल को नवादा में इंडी गडबंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना है दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो घोशणा पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के विचारों की चाप है कॉंग्रेस ने घोशणा पत्र नहीं बलकि लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट यानि CAA का भी विरोध कर रही और ये सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के हमले तक हमला सीमित नहीं रहा पूरी बीजेपी मनोज तीवारी हिम 1329 में धर्म के आधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमंता विस्वा के रहे हैं घोषणा पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्य मंत्री हिमंता विस्वा सर् अब ये जानना बहुत जरूरी है कि ऐसा घोशणा पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुँची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशणा पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुची ये बता देती हूँ आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधाइशु त्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपेरिजन भी है 1936 का और 2024 का गोशणा पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया पॉसनल लौ की रक्षा करेंगे 2024 में भी अलप संख्यकों के पॉसनल लौ की स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कॉंग्रेस कर रही है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निरपेक्ष देश है दूसरी बात तीसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप यह 1936 में मुसलिम लीग ने कहा था और 2024 में कॉंग्रेस ने ये कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे ये तीन पॉइंट हैं, हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा, खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्ते में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी, आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्ज देंगे ये मोटा मोटी तीन पॉइंट मैंने आपको बताया और कुल मिलाकर ये साथ पॉइंट से अब कोई भी पाटी राजनीतिक पाटी अपने ऊपर ये आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करण कर रही है अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा समाला खुद मल्यकार जुन खड़गे ने क्या कहा उन्होंने मलिकार जुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रिसाद मुखर जी जो की जनसंघ के संस्थापक थे क्या शामा प्रिसाद मुखर जी ने ततकालीन अंगरेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंगरेस के भारज छोडो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंगरेजों का काने के बजाए हिंदु मुस्लिम करने में लगें ये सच है कि प्येम मोधी बुखलाए हुए है आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जेराम रमेश भी बोले जेराम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मंत् बोली अशोग गहलोत बोले सलमान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आईपी सी की धारा 153 एका वोयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी पार्टी पर बोरे नेता कर डेलिगेशन लेकर पहुचे चुनाव आयोग के दफ्तर और जो च्छे शकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रधान मंतरी नरिम्रमोदी के खिलाफ दी अब यहां से मैं दो चीजें और आपको बता देती हैं क्योंकि प्रेस कॉन्फरेंस के जरीए बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशना पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो है ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले की मुस्लिम लीग थी जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि मुस्लिमों को अलग राष्टर चाहिए पाकिस्तान बना मुहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान चले गए केरल म हैं वही मुस्लिम लीग है या कोई दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेप में बताती हूँ जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जोड़ा जाता है वह 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहोर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लिजे यह आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनिय मुस्लिम लीग आई यू एमल चैनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसमें कॉंग्रेस में शामल है यू डी एफ ये उसका हिस्सा है और कई राजियों में उन्होंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी शाक कपासिटी में ये आई यू एमल है जो पुरानी मुस्लिम लीग थी उसके कुछ नेता जिनोंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन मुस्लिम नेता थे उन्होंने फैसला किया कि हम ये आई यू एमल बनाएंगे इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग बनाएंगे इ ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल वो घमासान बढ़ता हुआ नसर आ रहा है दुरूवी करन का आरोप है तुष्टी करन का आरोप है हिंदू-मुसलिम एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को अप मैं दो बयाद सुनाती हूँ आपको फिर आज बढ़ेंगा कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुसलिम लिख का गोशना पत्र लिखता है कॉंग्रेस हो या सपा C.A.E. का भी विरोग कर रही है हम ये बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय भाजन में ये लोग लगे रहते हैं कि समाज कवे भाजन ये लोग कर दें और फिर आके इलजाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिल्कुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डाटे नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो विभाजन होगा इस देश का अगर रोजगार देंगे महिलाओं को अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोग देंगे तो वो विभाजन कारी होगा ऐसी बात क्यों कहते हैं ये शोबा नहीं देता है पधान मंत्री को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए पचीस गिरेंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकिए और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो मिहमान मेरे साथ जोड़ रहे हैं इस पैनल में मैं पारिशे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोक हैं राश्ट्रिय प्रवक्ता हैं भारतिय जनता पाती के सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जोड रही है राश्ट्री प्रवक्ता कॉंग्रेस पार्टी बिजनेस जॉनलिस्ट फॉर्मर बिजनेस जॉनलिस्ट मनोच सिंग काका मेरे साथ हैं बहुत सारी किताबें पीछे दिख रही हैं खूब परते हैं मेरे साथ एके वाजबी इस स्टूडियो में है पेशे से वकील है वकालत करते हैं सुप्रीम कॉट में और LJPR के राश्ट्रिय प्रवक्ता है मुख्य प्रवक्ता है स्टूडियो में एक और बहुत खास मेहमान वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखें इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी दिर बाद डॉक्टर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आरजेडी बात करते करते नौक्रियों पर बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह मुस्लिम लीग में हिंदू-मुसल्मान में क्यों अटक गई भई गरिमा जी बिल्कुल सही बोल रही हैं आप हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी जो कहे वो ही सही न खाता न बही जो कॉंग्रेस कहे वो ही सही क्यों बात करना चाहिए डिवेट ही क्यों कर रहे हैं भई कॉंग्रेस पार्टी है, देश के बारे में कुछ भी बोल सकती है, उनका वीजन है देश के बारे में, देश को ऐसे ही ले जाएंगे, जड़ा निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था, 48 के डॉक्यमेंट में आज तक मुझे एक पन्ने पर एक पन्ने का सिर्फ मुस्मानों पर दोजियर तो आज सक दिखा ही नहीं, अभी ने आपने जितनी बातें बोली कि क्या-क्या लिखा है मुस्लिम तुष्टी करन के लिए, जरा आप मुझे निकाल के इनके कॉंग्रेस फाइल के निकाल दीजिए, उनीस दो जार उन्ने चौदर, नौ, उसके बाद चार, 99, 96, एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक, माइनॉर्टी लिंग्विस्टिक पर एक पन्ने का डॉक्मेंटरी एविदेंस तो आज तक कॉंग्रेस पार्टी नहीं दिया, पहली बार दे रही हैं, आप कहते हैं, बात ही नहीं करना चा राइट्स, मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं, आई उमल तो कहता है कि परस्टल लौ बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए, शरिया की तरफ बढ़ना चाहिए, तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म्स ऑफ परस्टल लौ की बात करते हैं, रिफॉर्म्स ने कल को कही इस देश के 82% हिंदूओं को मेजॉर्टेरिनिजम के का नाम देके आप नेगलेक्ट करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुए, दिल है कि क्या है, भी या दरिया है, बोते लगाते रही है उसी में, लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए, आप एक बात समझेए गरिमा जी, भारत की चेंजिंग डेमोग्रफी और भ पार्टिया लंबी नहीं जा सकती है और हम अपोस्ट करेंगे, कैसे अजय अलुक आपके पास मौका था, आप MSP पर बात करते हैं, आपके पास मौका था, आप महिलाओं पर बात करते हैं, गरिमा जी सुनिये ना, आपके कर, महाम तो यह बात करेंगे, हम यह बात करेंगे जब हम अपना मैनिफेस्टों लाएंगे उस मैनिफेस्टों में अंतर देखिएगा हमारे मैनिफेस्टों में इनके मैनिफेस्टों में अंतर देखिएगा हम पार्टी भी तर डिफरेंस हैं तो वो दिखेगा हमारे मैनिफेस्टों में हम यह कह रहे हैं कि we will ensure scholarship for Muslim children to study abroad क्यों हिंदुों के बच्चे नहीं है इसाइयों के बच्चे नहीं है सिखों के बच्चे नहीं है वो विरेश में पढ़ने जाएंगे उनकी scholarship का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी मुसल्मानों के लिए उठाएगी Minority के definition क्या है मैडम सुन लिजे फिर डॉक्टर अजै आलों मैं सवाव पुचूं आए यह मेरी जिम्मिदारी है सर मैम बिल्कुल आप इतने एजिटेटेड है इतने अंगर्ण से अठासी साल पूराना पोच्चा प्राप लेकर आए उस मुसलिम लीग के साथ आप सरकार बनाते हो 1940 में बंगाल में संध में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्राप्रोवेस्ट है हां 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 एक मिर्ट बिलकुल बताते हैं बिलकुल आप ठीक इसका जवाब ले लिजे मुस्लिम लीग के साथ चैवा प्रशाद मुखर जी ने सवाल सरकार जब बनाई तो वह विभाजित पर काम करता था विभाजित इंदुस्तान है पूरण इंदुस्तान तो एह नहीं पूर्ण इंदुस्तान तो एक मिनट गरिमा जी दूसी बात अब को बता हो खाना कितना भी अच्छा पड़ो उसके दीजे ना अगर उसमें चिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जा पूरे मेरे फेस्टों में जहर फेला दिया है अब मोनोलॉग तुना कीजिए ना सवाल सुन लीजे मेरा जवाब देने का मौका दूगी अगर मुस्लिम लीग 1934 में डिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिलकूल बना रहे थे मैं तो कही रहा हूँ कि आव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई आज कौन सी मजबूरी है कि आपके एक अलाई एक मिनट अब सुन लीजे आज कौन सी मजबूरी है कि आल इंडिया मुस्लिम लीग के बारे में करनाटका का चीफ फिनिस्टर जो कॉंग्रिस का अलाई है वो कहता है ये खुले आन धर्मांतरन को बढ़ावा दे रहे हैं करनाटक में धर्मांतरन बढ़ रहे हैं ये केरला के चीफ मिनिस्टर कहते हैं और आपके का आप बियलाई बनके चले रहते हैं वो कहता है कि राहूल घंदी के नमांकर नियात्रा में मुस्लिम नियुक जहिती है कॉंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे कॉंग्रेस पाइडियालजिय के चले तो फिर विबाजन का दंश जेल ना पड़ेगा इनके एक MP ने कहा कहा कि साउथ इंडिया को अलग हो जाना चाहिए उस पे तो आप कोई डिबेट नहीं गर्मा सिंग ने सवाल नहीं पुछे क्या विभाजन हो जाना चाहिए साउथ और नौर्थ का गर्मा सिंग अगर इतनी इंपॉर्टेंट है डॉक्टर अलो की नजर में स्ठेट्मेंट पर देती हो महबूबा मुफ्ती का में मुफ्ती कके सरकार भी महबूबा मुफ्ती के कहा करी । और आज वो महभूबा मुफ्ती किसके साथ चुनाओ लड़ रही है अरे अरे आप ने सरकार यह नहीं चिपकेगा गर्मा जी कुछ नहीं आ लाई है यह यह नहीं चिपकेगा हमने सरकार गिरा दिया चिलाते रहे लोग कि खून की नदिया बाएंगी खून की नदिया तो आज उसी महभूबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बर्फ खिलते हुए फोटो आ बिखा रही थी जहरीला खाना अच्छा नहीं होगा चालीस का जवाब दे दीजी मुझे मैं आखो बढ़ जाओगी तिंदुस्तान था मौझूदा राजिनतिक परिस्तिति के आप अगर 88 साल पुराना मेनेफेस्टों खाकर लाएंगे मुस्लिम लीग का तो मैं ये पूछूंगी कि 36 के मेनेफेस्टों का हवाला देकर आप घ जो लोग जो लोग शरिया के चक्कर में रहते थे मैडम आज उस शरिया के साथ हाथ पिलागे कॉंग्रेस चल रही है हम से सवाल पूछने की जगे जड़ा कॉंग्रेस से सवाल पूछिए देश का भला होगा क्योंकि प्रमुक्विबक्षी पार्टी अगर इस तरह से जहर प्रटेरिनिーजम क्यों ना सब्सक्विबक्ष को चैटाए क्यों करना चाहिए सब्सक्राइब होगता है जवाब है कॉंग्रस के पास, दे जवाब, we will strengthen the personal law, why? दे देश मुस्लिमों का नहीं है, क्या? मुस्लिमों से इतना दिक्कत इतनी तकलीष में क्यों रहते हैं? ये देश सबका है, ये देश सबका है, ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है, ये देश सबका है, चाए हिंदू हों, मुस्लिमों सिखों, इसाई हों, ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है, सिर्फ मुस्लिम प्रमोशन की बात मत कीजिए, लेकिन सुविदा के हिसाब से आपकी रगों में नहीं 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 गर्माजी चिपकेगा नहीं नहीं बेकार आपकी रगों में तो ऐसा है कि रग के अंदर से दिखता है मैं क्या करूं क्या ये मेरे बस में है ये तो मेरे रग रग में है यही कॉंग्रेस की रग रग में है यही घमंडियों की रग रग में है देखिए हर जगा हाई मुस्लिम हाई मुस्लिम सीटों पर लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों ने आपस में सर फोड़ लेंग हम देश को नहीं खिलाने लेंगे सुप्रिया श्रनेत अब मुझे आप ये बताईए कि सबसे पहली बात तो ये कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप ये पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोशणा पत्र में कि अल्प संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता करेंगे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसल्मान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो ये अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी तर्फ पर आना पड़ेगा जो तर्फ है नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहाँ पर इनके बड़े-बड़े दिगज नेताओं ने पधानमंतरी मोदी ने दो चीजे साफ कर दी कि दिमागी और नेतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते हैं प्रवक्ता ने प्रवक्ता ने प्रवक्ता ने पर इनके बात करूंगी यहाँ पर और आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तथ्यों के साथ पहले मैं बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टो पर छाप है युवाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनुश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टो पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इनोंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टो पर छाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन किसानों की जो अपना हक मांगते हुए शहीद होगे और प्रदान मंतरी कहता है मुझे क्या फर्क पड़ता है हमारे मैनिफیسٹों पर छाफ है उन किसानों की जिनको गाजर मूली की तरह जो रौंड देता है उस मुक्य अभियूक का पिता इस देश का ग्रह राजमंतरी ये बनाई रखते है हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मज़दूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पैदल चलवा दिये मोदी जी ने हमारे मैनिफेस्टों में छाप है उन लगूम मद्यम उद्योगों की जो इनकी मनमाने तुगला के पन से बंद हो गए हमारे मैनिफेस्टों में छाप है सेना के उन जाबास सेनिकों की जो सरहत पर बैठ कर इस देश की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंत्री कहता है हम छोटी एकॉनिमी है चीन बड़ी एकॉनिमी है हमारे मेली प्रेस्टों पर्षाप है गल्वान के प्रदान के प्रदान के अगर कमलनाथ जैसे बड़े नेता लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हू कि आपका घोशना पत्र आप कहते हैं पांच नियाए 25 गरंटी लेकिन उनी में से कुछ पॉइंट्स निकाल कर आप पर हमलों की बचार भी है और वो हमलों की बचार क्यों नहीं होनी चाहिए कमलनाथ जैसे बड़े नेता अगर ये कहते हैं कि 90 फिसदी मुस्लिमों का रही हूं उसी पर आ रही हूं और मैं यही प्रूफ कर रही हूं कि बीजेपी सारी की सारी भारतिये जनता पार्टी खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फेक वाटसएप युनिवरसिटी के रचायन करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने ये उल लाग तंग है पढ़ देती हूं we will encourage reform of personal laws such reforms must be undertaken with the participation and consent of the communities involved हम कहते हैं कि personal laws का reform होना चाहिए हिंदी में है Congress व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी क्या गलत कहा हमने इसमें मौला ना आजाद की जो scheme है scholarship की उसमें Muslims को उसमें Sikh को उसमें पार्सी को उसमें Buddhist को उसमें Christians को मुका मिलता है जाकर देखिए Equal Distribution Scholarship का क्या गलत का हमने यह इनके लिए minority मुसल्मान है हमारे लिए minority वो वर्ग है जिनका representation लेकिन करनाटक में आप सिर्फ मुसल्मानों को चार पीसदी आरक्षन देते हैं सुप्रिया सवाल उठेगा की नहीं उठेगा मैं बताती हूं आपको ये manifesto है हमारा नियाए पत्रिस का नाम है इसके पाच स्थम्ब है और वो स्थम्ब है युवा नियाए, नारी नियाए, किसान नियाए, श्रमिक नियाए और हिस्सेधारी नियाए और हम क्या कहते हैं? हम इनकी बनाई हुई हर बखेडे को, इनकी बनाई हुई हर समस्या को, इनके बनाई हुए दसकाल के अभिशाप को समाप्त करने की बात करते हैं. हमारा कहना है और मुझे आप एक मिनिट का टाइम यहाँ पर जरूर दीजेगा. हमारा कहना है हमारी सरकार बनेगी हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सला नहीं देंगे हम तीस लाग सरकारी भरतिया करेंगे हम एक साल का एक लाग का स्टाइपिंड देंगे हर ग्राजूट और डिप्लोमा होल्डर को हम पेपर लीग के खिलाव स्ट्रिंजिस्ट कानून बनाएंगे कि हार काप जाए ह हम अगणी मीन को निकार टेकेंगे अइसा में विश्वास रखती है तो ये कॉंग्रेस पार्टी ये कीव कि रही है ये मुसलमान चात्रों के लिए स्कॉलर्षिप देंगे देंगे तो आप एक जग हम दिखा दिए जो कहती है ये भारतिय जंता पार्टी जूटी फरेभी जुम्ले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पढ़ लीजे पॉइंट नमबर चार चाप्टर में है कॉंग्रेस विदेश में अध्यन के लिए मौलाना अजाद छातवृत्ती को फिर से लागू करेगी और चार्ट वृत्ती की संख्या बढ़ाएगी इस स्कीम के अंतरगत सिर्फ मुसल्मान नहीं आते हैं प्रधार मंत्री को भी नहीं पता है उनके बद्दमाग बेलगाम प्रबक्ताओं को भी नहीं पता है इस चार्ट वृत्ती के अंदर बुद्धिस आते हैं जैन्स आते हैं, क्रिस्चन्स आते हैं, पार्सी आते हैं, सीक्स आते हैं इनको पता ही नहीं है माइनॉरिटी क्या है इनको पता ही नहीं है कि प्रोविजन्स क्या है कॉंस्टिउट्यूशन नहीं तो फिर ये जो एक और सवाल का मुझे जवाब दे दीजे करनाटक का करनाटक का जो रेजर्वेशन है मुसलीमों को चार पीसे दी आरक्षन दे दिया आपने करनाटक में बीजे पी आई उन्हों ने खाल कर दिया एक लाग का स्टाइपिंड देंगे पेपर जो लीक होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार फेकेंगे वापस जैसे नौकरी बहालोतीती करेंगे आप मुझे 30 सेकिंड का मौका और दीजिए हम नारी नियाई की बात करते हैं हम क्या कहते हैं महालक्ष्मी में गरीब परिवार की महिला मुखिया को हम एक लाग रुपए साला देंगे हम ये करनाटक और तिलंगाना में करके दिखा रहे हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षन सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे हम अन्रेगा कर मान दे 400 रुपए प्रतिदि पढ़ाएंगे इस पर मैंने डिबेट की मुझे आप क्योंकि बाकी और मेरे मैनिफेस्टों पर और उसके बाद हम कहते हैं कि हम किसानों के लिए MSP की कानूनी गारंटी देंगे उनकी चीजों को GST से मुख करेंगे खाद, बीज, कीट, नाशा, कित्यादी हम कहते हैं उनका करजा माफ करेंगे इनकी तरह 16 लाग करोर पूंजी पतियों का माफ नहीं करेंगे और अंत में हम ये जरूर कहते हैं कि चाहे वो मणी पुरहो समस्या का समाधान करेंगे एक अ करनाटक का जवाब है आपके पास, हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल है, करनाटक का जवाब दे दीजे, कि अगर मैं ये पूछू आप पूछा, हमारे मैनिफेस्टों में पूरी तरह से ऐसी कोई बात नहीं है, जो बीजेपी जिसका उत्तर देगे हैं करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रखर प्रवक्ता खैर मैं दुबारा लोटूंगी आपके पास एके वजपे ही मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या यह जो 88 साल प्रोग्रेसिव पार्टी 88 साल पुराना घोशना पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं है कि उन् कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफ्लेट्रेशन किया देश की सीमा में उस पर बोलते नहीं है बुर्दान मंतरी ने अगर यह कहा कि इनके घोशना पत्र में मुस्लिम की चाप है तो क्या गलत का यह तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साब थे और सोनिया गंदी मुस्लिम करती रही बकाइदा लिखा हुआ है तो जब इनका आदमी कह रहा है तो प्रदान मंतरी ने कहा दिया तो क्या गलत कर दिया नंबर वन मैं सत्यपाल मलिक के बयानों पर जाओं वो ठीक नहीं है एक सेंसिबल डिसकुशन के लिए के मज़ पी मैं सिंपर यह कह रहा हूं कि इनकी कमेटी की रिपोर्ट है जो कमेटी सोनिया गंदी जी ने मनाई बकाइदा उनका एडमीशन है खुदी अगर उसके बाद भी शाम क बहुत बूला हुआ आजमिया करते हैं खुदान गोशना पत्र लेकर सुधान शुत्रवेड इसमें इनों ने कहा चाटिस में गोशना पत्र मुसलिम लीग ने जारी किया उसकी कंपारेजन किया दोजार चौबीस के गोशना पत्र तो मैं उसको स्टिसमें जो डिविज़ सब्सक्राइब कर रहा हूं कि जो प्रदान मंत्री जी ने कहा या सुदानसु भाही ने कहा वो कोई गलत नहीं कहा है और वो उनकी पास्ट कंड़क्ट से क्रत्यों से जाहिर हो रहा है कि वकपोर्ड किसे मनाया था मैं आ रहा हूं उस पर भी आ रहो सारी चीज पहले इनका कंड़क्ट तो आ जाए ना जरा कंड़क्ट आएगा उसी से प्रूव हो जाएगा कि आजी इनका अपीजमेंट की तरफ दियान जादा है तुष्टिक देखिए कांस्टिशन क्या कहता है कि माइनोर्टी को प्रटेक कि अधुमएं, प्रूपररे की साधीं सिरा साथे चार लाक करोड की प्रूपरेटी हैं्ट इंडिया गोर्मेंट पास 12,000,000,000 करोड की प्रूपरेटिज ने बनाए हाज ü सबजहरी आप क्यों देते थे इस सरकार ने आके खतम की है अभी आप बढ़ी खुब सुर्ट कि यह रेवडी है या कुछ और है उसको डिफाइंग करें ना चुनावी कल्यान हम संदान की बात कर रहे हैं मुझे बास इतना बताईए आप कि 1936 में मुस्लिम लीग डिवाइसिव पॉलिटेक्स कर रही थी अगर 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 अगरी है इस बात से कि वो डिवाइसिव पॉलिटेक्स विभाजनकारी पॉलिटेक्स 1936 में कर रही थी तो 40 में आप क्यूं खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से स्तीफा दिया कि विश्व युद्ध चल रहा था दूसरा विश्व युद्ध में कॉंग्रेस ने एक अश्योरेंस चाहा ब्रिटिशर से कि अगर हम अपने सैनिक भेजेंगे युद्ध में तो आप हमें आश्वासन दो कि युद्ध के बाद भारत की आजादी के तो आप सारा का सारा टिल्ट जो करते हो वह मुसल्मानों के प्रती करते हो और वह कैसे करते हो वह यह कंड़क्ट है जब आप PFI और SDPI सपोर्ट करने की बात करता है वह और आप उस पर मौन धरन कर लेते हैं तो प्रदान मंत्री जी ने बात कहीं है कि इनका तुष्टी करान का जो मौ है वो छोटने वाला नहीं और जब इनके घर का आदमी लोगों के साथ आप सरकार बना लेते हैं तो तब क्या होता है कौन सी स सब्सक्राइब करता है तो अगर उस वकत हमने बना लिया क्या नुक्सान की नहीं मैं तो सवाल पूछ रही हूं वह आतंक वादियों के साथ कड़ी होने वाली महिला अगर आपकी नजर में कि अगर आपकी नजर में वह आतंक वादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला है तो आपने मैबुमा मुफ्ति के साथ जाका जरकार क्यों बना ली हमने कब कहा कि मुख्यमंत्री आतंक वादी है उन्ज कभी निका लुए वायान निकाली है आप एक वयान नहीं होगा नई कि डिवेट को आप डिरेल कर रहे हैं डिवेट वो नहीं है डिवेट सिर्फ यह है कि गोसला पत्र में दुस्ट्री करन की लहक आ रही है कि नहीं आ रही है और उसका जबाब बड़ा सीधा है कि बिल्कुल है बिल्कुल है बिल्कुल है और वो लहक जैसे भी आती है जब आप special fund बनाने की बात कर रहे हैं उसमें कि माइनोटीज को क्या लिखा उसे में कॉलास 5 देखिए सुप्रिया से रहे जी क्लास 5 में आपने लिखा हुआ है कि बैंकों को अलग से रिन मौया कराने के लिए डारेक्शन देंगे यह तुष्टी करना जाए तो वो तुष्टी करना कर मैं सब्सक्राइब करें लोगारेक्शन टिकेट लेने का कुई हवाला कांसिटूशन में कि हम किसको टिकटट देंगे किसको ने यह सम्दान से कंट्डोल होगा सब्सक्राइब चांद जब्सक्राराइब सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट का है सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोड़ेंगे तो मैं अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में चार फीसिदी मुस्लिमों को आरक्षन क्यों दिया तो यह सवाल एक वजपई और डॉक्टर अजय आलोग दोनों के लिए मुश्किल है कि 36 में विभाजनकारी पॉलिटेक्स करने वाली मुस्लिम लीग के साथ सरकार हिंदू महासभा ने 40 में क्यों बनाई सबसे पहले तो धैरे को प्रणाम आपके और आप मुझे बताइए कि मुस्लिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफेस्टों खींच लाई क्या बीजेपी आपको अपने तर्फ पर देखिए धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की स्वतंत्रता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग्ग जी हमारे गुरु हैं सरदे नेता जी के भी गुरु हैं विनोच सर जानते होंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि न त समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है बहुत खुब और अलामा इकबाल की एक बात और आप कह रही थी कि अलामा इकबाल की भी एक लाइन है कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और हम बुल-बुले हैं इसके ये गुल-शिता हमारा बात खुब तो जो सवाल य चुकि जूट बोलने के वीो माहिर हैं और जूटों के सरदार वї जानते थे को वह बिहार की धरती है वो बुद्ध की धरती है ऑब सब जैसे लोग अलोग जैसे लोक तो नहीं है वहां जो चाराण चंपना में अपनी जिंदगी गुजार देंगे वहां बुन्यादी सवाल करने वाले लोग और वह जान रहे तोड़ा सा मैं आपसे अनुरोध कर दूद मैं करें लाइण से नहीं पूरा मुझे मुकंबल और लोग यह नब बिहार के लोग बिहार के लोग ना पूच दें नरेंद्र मोदीजी से कि पिछली बार जब तोसी बिहार को कि कित George पिछ आजय करोड दे दूं एक लाक करोड दे दूं चलो एक लाग 25,000 करोड बिहार को विशेस पाकेज दे दिया और बिहार को उनोंने 4 आने भी नहीं दिया यह बात कर रहे थी में रिफाम की रिफाम क्या है में डार्विन वाध से तो है नहीं अब दार्विन वाद को भारती जनता पार्टी पुस्तकों से अटा रही है इनका रिफाम गोबरवाद बीजेपी का यह बात कर रहे ते केरल की केरल में साक्षटा दर कितना है 94 और देश में कितना है और आपके बिहार में कितना है सवाल ये है कि भारती जनता पार्टी बखू भी जानती है और आपने मुसल्मानों की बात कहा मुसल्मान की स्थिती क्या है रंगनात मिस्रा आयो की रिपोर्ट क्या है कि उनकी हाला दलिच से भी खराब है और हम अभी अभी बाटपेई सर्बाद करें तो इसकी जिम्मेदारी मरोज सिंगा का कॉंग्रेस को बनती है कि नहीं सचर कमीटी कब बनी सचर कमीटी की लागू क्यों नहीं हुई आप पूछिए कॉंग्रेस से आपके साथ घड़बंदन में शामिल है कि यह हम बहुत जिम्मेदारी से पूछ रहे हैं और समाजवादी पार्टी के लोग और समाजवादी पार्टी को यह मानती है हमारे नेता कहते हैं कि हमारी भूमिका किसी ए एक धर्म भासाय और संप्रदाय से नहीं हमारी भूम का संपूर नागरिक्ता से है और जिस संपूर नागरिक्ता को भारत के संबिधान के प्रस्तावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक राजनायतिक समता देने की बात करी गई है जो सवाल आपने एके बात पर इसे कहा कहा सबसे जो तब का हग के हांसिये पर है चुकि BJP जानती है कि हमारा यह वही तो करना चाह रहें यह धर्म के आधार पर हिंदुस्तान बनाना चाह रहें यही तो यही तो हिंदु राष्ट की बात है चीक है मरोज मैं विनोध अगनी होती ही अब मुझे यह बताईए कि यह चुनाव जो मुझे उत्तर प्रदेश का चुनाव याद आ रहा है 2017 का पहला चुनाव 2022 से पहले वाला साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते यह माहौल बनने लगा था कब्रस्तान शम्शान कब्रस्तान दिवाली रमजान तो यह चुनाव 2024 का मुझे पर लड़ा जाएगा और यह जो मुस्लिम लीग का जो अटाक हो रहा है यह किसे नुकसान किसे फाइदा देखिए मैं बार बार कहता हूँ हर बहस में कहता हूँ इस बात को पहले तो मैं उद्य प्रदाब जी का नाम लिया मनोश चिंकाका ने तो उद्य प्रदाब जी की एक लाइन मैं भी सुनाना चाहूंगा बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुद्या का राममंदिर का अंदोलन चला था नभ्य के दशक की बात है तब उन्होंने लाइन लिखी थी आप अधाई देश और गंभीर सवाल है पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का मैनिफेस्टो देखा उसमें मुस्लिम शब्द कहीं नहीं माइनेटी शब्द है हर जगे और यह बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नसीमराओ की जमाने में वो उसका तो अब सवाल है ठीक है मुस्लिम सबसे बड़ी माइनर्टी है वो 14-15 परसेंट है बाकी 2-2-3-1 परसेंट है जाला पड़ा शेर उनको ही मिलता है तो इसलिए जिसकी जिदनी संख्या बारी शेर उसको वाज है जैसे लेक्ट्रो बांड में सबसे बड़ा शेर बड़ी है तो बाकी पाइटियों को उसे आप से कम मिला तो उसी आप से उसमें शेर उनको मिल जाता है लेकिन अब यह है कि धुरूई करण की राजिनीती आखिरकार अंतता भारतियांता पाइटी का सबसे बड़ा हथियार है यह 2017 का अपने अधान दिया अब अभी जो जिस तरह से गोष्णापत्र बता दिया कि मुझे तो मदब एक पत्रगार किनाते मैं कह रहा हूं मैं इस पूरे गोष्णापत्र को मने पढ़ा तो माइनाटी शब्द में मुझे तो सब माइनाटी दिखाई पड़ती अगर हाँ करनाटक वाल सवाल जरूर आपका मातुपूर्ण है औ उनको विशेश नरक्षन देने की दोस्ता है उसी की तैट आरक्षन दिया जा रहा है यह जो तुष्टी करन की राजनीती का देखे मुझे लगता है कि जो आपने दो तीन पर मैभूआ मुप्ति के सवाल उठाया तेकि सरकार बनाना ना तब गलत था मैभूआ मुप्ति के इंडियन मुस्लिम लीग और जिन्या के मुस्लिम लीग दोनों अलग रहा है दूसरी बात वह इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग जो है उसका पूरा बीटेल में पढ़िये तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समर्शन नहीं किया और वह हमेशा उसके मंत्री जो थे मैं उनका नाम भूल रहा हूँ तो जब उसमें मंत्री से क्या कहते हैं यूप्य सरकार में मंत्री रहे और उसके पहले मंत्री रहे देवड़ा सरकार में भी तो वह बाकाइदा जा करके भारतिय उसमें जो है जब कई बार विदेशियों में कुवेट में वहाँ पर फसेद पर गोलाने मड़ी मदद की जो मुस्लिम लीग का एक नरेटव है यह चिपक जाएगा कॉंगर्स कैसे इसे फाइट करती कांगर्स पर निर्भर करेगा कि बीजेपी तो करेगी उसको देखें बीजेपी का क्या एजेंडा है बीजेपी कांगर्स को घेरेगी मुस्लिम तुस् करते थे इसके लिए अपीजमेंट की बड़ी वो कर रहे हैं तब राम विलास जी जो बोलते थे वह आज से बिल्कुल उल्टा था जो आज इनकी पाइटी स्टैंड ले रही है तो विलास जी तो हमेशा मैनेटीज में मुसल्मानों को सबसे आगर एखते थे चौबीस में चौबीस नहीं तो मैं इसने कहना हूँ कि पाइटियां अपना स्टैंड कैसे बदलती है आज जो नितिष कुमार जी जो कल तक लालू जी के साथ थे आज मोधी जी के साथ है उन्होंने तो बाकाइदा मुसल्मानों को अरक्षिंड दिया है वहाँ पर पसमांदा मुसल्मा देखिए यह चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रेस की तरफ से भी मैं तो उनिसो चाले सो चाथिस की बात भी कर रहा हूं कि 36 में निसी दूरूप से उसे प्रस्ताव पास किया था लेकिन परिष्टनिया ऐसी थे कि हिंदुमा समाने मां सरकार बना लिए उनको साथ मिल करके अब उस समय आज से 80 साल पहले क्या इसी थी थी तो सत्ता परम सत्य ना सत्ता के लिए कॉंग्रेसी मनिफेस्टो लाई है औ कॉंग्रेस भी लड़ रही है? नो मुस्लिम लीग की स्थातना की और क्या ये सही नहीं है कि 1950 के सविधान के स्थातना दिवस में उसी मुहमद इसमाइल नहीं प्रस्ताओ दिया था कि भारत में शरिया कानून मुसल्मानों के लिए होना चाहिए जिस पर सरार पटेल ने रिफ्यूस कर दिया था तो फिर कैस कि अपने सवाल रिपीट करता हूँ चाहे मुझसे चाहे वाजपईजी से आप 36 और 40 माटक गई जाने जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जैंपल आपके सामने अभी मनोच काका ने दिया 14.8% अबादी है मुस अब विनोच जी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुवी करन की सियासत की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है चुनाव आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे मुद्दे पर बहुत एहम होगा कि ECI क्योंकि इंडियन पीनल कोड की 153 एक वो इमा सिंख सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूंगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब 10 दिन का वक्त बाकी है 19 एपरिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक 10 दिन पहले जमरदस चुनावी बवाल शु करने वाली हूं इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी खुद इस बोचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और ये चुनावी घमासान शुरू किस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें 25 गिरंटी पांच नियाए और 25 गिरंटी जिसमें MSP का जिकर है जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाक रुपाए सालाना का जिकर है जिसमें 30 लाक युवाओं को नौकरी क को भी ट्रेनिंग का जिक्र है मजदूरों को 400 रुपाए मजदूरी का जिक्र है और बहुत सारी गिरेंटी कॉंग्रेस ने देने की कोशिश की लेकिन बवाल किस बात पर हुआ ये जो कॉंग्रेस को घेरने की चौँ तरफा बीज़ेपी की तरफ से कोशिश है ये किस बात प पत्र में मुसलिम लीग की चाप है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूं कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है कुछ इतिहास भी खंग संत्री नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोषणा पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूं सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोषणा पत्र में वही सोच जलकती है जो सोच आज मादी के आंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी ये पहला बयान फिर दूसरा बयान साथ एप्रिल को नवादा में इंडी गडवंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना हैं दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के व घोशना पत्र बनाया वो कॉंग्रेस का ही नहीं बलकि मुस्लिम लीग का घोशना पत्र लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट यानी CAA का भी विरोध कर रही और ये सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के हमले तक हमला सीमित नहीं रहा पूरी बीजेपी मनोज तीवारी हिमंता विश्वा सर्मा जेपी नड़ा राजनात सेंग नेनमला सीता रमर सब ने इसी तरीके का हमला की और जेपी नड़ा ने तो एक और बात कह दी कि जिस मुस्लिम लीग ने 1929 में धर के आधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उसी कंग्रेस बात को कंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमंता विश्वा कह रहे हैं गोशन पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्यमंतری हिमंता विश्वा सर्मर्ण अब यë जान तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशना पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुँची ये बता देती हूँ आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधाइन शुत्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपेरिजन भी है 1936 का और 2024 का गोशना पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया परसनल लौ की रक्षा करेंगे 2024 में भी अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कॉंग्रेस कर रहे है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निर्पेक्ष देश है दूसरी बात तीसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप यह 1936 में मुसलिम लीग ने कहा था और 2024 में कॉंग्रेस ने यह कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे यह तीन पॉइंट हैं हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्ते में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मुलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ति करण के लिए आसान कर्ज देंगे ये मोटा मोटी तीन पॉइंट मैंने आपको बताया और कुल मिलाकर ये साथ पॉइंट्स है अब कोई भी पाटी राजनीतिक पाटी अपने उपर ये आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करण कर रही है अपीजमिन्ट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा समाला खुद मल्लिकार जुन खडगे ने क्या कहा उन्होंने मल्लिकार जुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रिसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रिसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारत छोड़ो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों का साथ देने को तयार है अलावा इसके सुप्रिया श्रनेत ने प्रिस कॉंफरेंस की और सुप्रिया श्रनेत ने ये कहा कि 10 साल बाद भी अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाने के बजाए हिंदू मुस्लिम करने में लगे ये सच है कि पिये मोदी बॉखलाए हुए है और एसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जेराम रमेश भी बोले जेराम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मंत्री मोदी हमेशा विभाजन कारी राजनीती अपनाते हैं फिजूल की बातें करके जूट बोलते हैं और फिर और मैं बयान ज्यादा नहीं पढ़ूंगी एका वॉयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी पार्टी कर बड़े नेता कर डेलिगेशन लेकर पहुँचे चुनाव आयोग के दफतर और जो छे शकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रधान मंतरी नरिम्रमोदी के खिलाफ दी अब यहां से मैं दो चीज़े और आपको बता देती है क्योंकि प्रेस कॉन्फरेंस के जरीए बीजे पी ने ये भी आरोप लगाया कि घोषणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो है ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ आपके जो आजादी के पहले की मुस्लिम लीग थी जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि बही मुसलिमों को अलग राष्ट्र चाहिए पकिस्तान बना मुहम्मद अलीज जिन्ना पाकिस्तान चले गए, केरल में जिस मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गडबंधन में है, वही मुस्लिम लीग है, या कोई ये दूसरा धड़ा है, बहुत संक्षेप में बताती हूं, जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी, मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जोड़ा जाता है वो 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहॉर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लिजे यह आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग आई यू एमल चेनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसम में यह आई यू एमल है जो पुरानी मुस्लिम लीग थी उसके कुछ नेता जिनोंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन मुस्लिम नेता थे उन्होंने फैसला किया कि हम यह आई यू एमल बनाएंगे इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग बनाएंगे इन्होंने बावन वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल वो घमासान बढ़ता हुआ नसर आ रहा है दुरुवी करण का आरोप है तुष्टी करण का आरोप है हिंदू-मुसलिम एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को अपनी अपनी कॉंस्टिक्ट्वेंसीज को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं बगैर यह सोचे कि यह देश एक सेक्यूलर देश है धर्म निरपेक्ष देश है मैं दो बयान सुनाती हूँ आपको फिर आगे बढ़ेंगा कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुस्लिम लिख का गोशना पत्र बिता है तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा चिये एका भी विरोध कर रही है हम यह बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय विभाजन में ये लोग लगे रहते हैं कि समाज का विभाजन ये लोग कर दें और फिर आके इल्जाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिल्कुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डाटे और अगर हम कोई महिलाओं को हम स्यंग देंगे तो वो विभाजनकारी होगा ऐसी पात क्यों कहते हैं ये शोबा नहीं देता है प्रदान मंटरी को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए 25 गिरेंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो मिहमान मेरे साथ जुड़ रहे हैं इस पैनल में मैं परिछे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोक है राष्ट्रिय प्रवक्ता है भारतिय जनता पाति के सुप्रिया श्रनेत मेरे साफ जोड रही है राश्टरी प्रवक्ता कॉंग्रेस पार्टी बिसनेस जॉनलिस्ट मनोच सिंघ काका मेरे साथ है बहुत सारी किताबیں पीछे दिख रही है खूब पर्ते है प्रवक्ता है समाजवाधी पार्टी के मेरे साथ एके वाज़पे स्टूडियों में है पेशे से वकील है वकालत करते हैं सुप्रीम कॉट में और LJPR के राष्ट्रिय प्रवक्ता है मुख्य प्रवक्ता है स्टूडियो में एक और बहुत खास मेहमान वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखें इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी देर बाद डॉक्टर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आरजेडी बात करते करते नौकरियों पर बात करते करते महेलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह मुस्लिं में हिंदू-मुसल्मान क्विव टखक गई भई गरिमा जी बिल्कुल सही बोल रही हैं आप हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी जो कहे वो ही सही न खाता न भही जो कॉंग्रेस कहे वो ही सही क्यों बात करना चाहिए डिवेट ही क्यों कर रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी है, देश के बारे में कुछ भी बोल सकती है, उनका वीजन है देश के बारे में, देश को ऐसे ही ले जाएंगे, जड़ा निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था, 48 के डॉक्यमेंट में आज तक मुझे एक पन्ने पे एक पन्ने का सिर्फ मुसल्मानों पे डॉजियर तो आज सक दिखा ही नहीं, अभी ने आपने जितनी बातें बोली कि क्या-क्या लिखा है मुस्लिम तुष्टी करन के लिए, जरा आप मुझे निकाल के इनके कॉंग्रस फाइल के निकाल दीजिए, उनीस दो जार उन्न उसके बाद चार, 99, 96, एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक, माइनौर्टी लिंग्विस्टिक पे एक पन्ने का डॉक्मेंटरी एविदेंस तो आज तक कॉंग्रस पार्टी नहीं दिया, पहली बार दे रही है, आप कहती है, बात ही नहीं करना चाहिए, क्या विजन ह पर माइनौरटी विल हाव पर्सनल लौ राइट्स, मतलब आप किसकी वकालत कर रहे है, आई उमल तो कहता है कि पर्सनल लौ बिल्कुल इसलाम में होना चाहिए, शरिया की तरफ बढ़ना चाहिए, तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म्स ऑफ पर्सनल लौ की बात क चबड़ हो जाएगी, थोड़ा सा इंटरवेंशन लूगी फिर मैं आपको कमर बोलने दूँ, तो कि बात में बोलिएगा, मुझे पता है, मुझे पता है, डिबेट कहा जाएगी, ठीक है ना, इस देश के 82% हिंदुों को मेजरिटरिनिजम के का नाम देके आप नेगलेक् करेंगी, और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुए, दिल है कि क्या है, भीया दरिया है, बोते लगाते रही है उसी में, लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए, आप एक बात समझे गरिमा जी, भारत की चेंजिंग डेमोग्रफी भारत की चेंजिंग लिट्रिसी रेट ने पूरा खेल बदल दिया है, भारतिये जनता पार्टी पहली बार सत्ता में तब आई, जहों लिट्रिसी रेट 50% से उपर गया, तब BJP सत्ता में उसके पहले सत्ता में नहीं आप आई थी, आज लिट्रिसी रेट 82% है, यह अजे आलोग, आपके पास लौका था, आप महिलाओं पर बात करते, घरिमा जी सुनिये ना, आपके कह, हम तो यह बात करेंगे, हम यह बात करेंगे, जब हम अपना मैनिफेस्टो लाएंगे, उस मैनिफेस्टो में अंतर देखिएगा, ठीक है, हमारे मैनिफेस्टो, इनके मैनिफेस्टो में अंतर देखिएगा, हम पार्टी बिटर डिफरेंस हैं, तो वो दिखेगा हमारे मैनिफेस्टो में, हम यह कह रहे हैं, कि we will ensure scholarship for Muslim children to study abroad, क्यों हिंदू के बच्चे नहीं है, इसाइयों के बच्चे नहीं है, सिखों के बच्चे नहीं है, वो विरेश में प फिर डॉक्टर आजे आलो, मैं सवाव तो पुछूंगी आए, तो मेरी खाना बहुत अच्चा बने, यह मेरी जिम्मदारी है सर, मैम बिल्कुल आप इतने हैं, इतने आंगोले से, अठासी साल पुराना पक्राप लेकर आए, उस मुस्लिम लीग के साथ आप सरकार बनाते ह अविभजित इंडिया था, अविभजित इंडुस्तान, जब इंडुस्तान का मख़वी आदार पे बटवारा हो गया, मुसल्मान धर्म के आदार पे पाकिस्तान चले गे, तो आज औल इंडिया मुस्लिम लीग कह साथ कौन सरकार चला रहा है, तॉस समय भी मुस्लिम अगर उसमें चिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जाता है जहर फेला दिया है और यह जनता को बताना ज़रूरी है अगर मुस्लिम लीग 1934 में जिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिलकूल बना रहे थे मैं तो कही रहूं कि अब विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई क्योंकि वो राजनितिक्स कर रहे थे कॉंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे अब कॉंग्रेस अपना जंडा नहीं लगाती है आप उस पे सवाल नहीं उठा रही है और वो मेबुबा मुफ्ती जो आतंकियों को खुले हम सोयल विभाजन का दंश जेल चुके अब कॉंग्रेस पार्टी के आईडियोलजी पे चले तो फिर विभाजन का दंश जेलना पड़ेगा इनके एक MP ने कहा कहा कि साउथ इंडिया को अलग हो जाना चाहिए उस पे तो आप कोई डिबेट नहीं गरिमा सिंग ने सवाल नहीं पूछे क्या विभाजन हो जाना चाहिए साउथ और नौर्ट का गरिमा सिंग अगर इतनी इंपोर्टेंट है डौकर अलोग की नजर में तो मैं सवाल पूछ रही है उस पे एक पन्ना का डॉक्पेंटेशन नहीं आए मैंभूबा मुफ्ती पर कहेंगे कुछ आप मैंभूबा मुफ्ती जो खुले आप आतंकियों को कहती है सवाल और क्या कहा मैं पूरा स्टेट्मेंट पर देती हूं मैंभूबा मुफ्ती का मैंभूबा मुफ्ती के सरकार भी अमीने किराई कि वी विल जू आर माक्जिमा अपर से मलग हो गए अरे भी आम ने सरकार ये नहीं चिप केगा गरमजी कुछ नहीं आ लाई है यह नहीं चिपकेगा सरकार किरा गिरा जिन सरकार सबारा निकल गे 370 भी अटा दिया चिला रहे लोग कि खुण की नदिया बाएंगी खुण के नदिया थो दूर चोड़िए च्छ्टाक चालीस का जवाब दे नहीं पा रहे हैं अजे आलो का जहरीला खाना अच्छा नहीं होगा गरिमा गरिमा जवाब दे दीजे मुझे मैं आगो बढ़ जाओगी इंदुस्तान था मौझूदा राजनतिक परिस्ति के आप अगर 88 साल पुराना मैनेफेस्टों खाकर लाएंगे म 36 के मैनिफेस्टों के बावजूद common minimum program पे सरकार बनी अब विवाजित हिंदुस्तान था लेकिन जब विवाजन होगे अधरनी कदार पर जो लोग मुस्लिम देश बनाने के फेर में थे जो लोग जो लोग शरिया के जो लोग शरिया के चकर में रहते थे माडम आज उस शर सवाल पूछने के जगे जड़ा Congress से सवाल पूछिए देश का भला होगा क्योंकि प्रमुख्विबक्षी पार्टी अगर इस तरह से जहरीला खाना दिखिलाएगी जनता को बाकी सब धुल जाएगा सारे राइट को चले जाएगे माइजर क्यों है जो इस देश को लिए है कि कॉंग्रेस को इसा मनुफेस्टो रिलीस क्यों करना चाहिए ठीक है समविधान हमारा UCC की भी बात करता है तो फिर परस्टनलाग को प्रमोट क्यों करना चाहिए जवाब देंगे अब हमारे समविधान में है UCC क्यों प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् सिर्ष मुस्लिमों का नहीं है सिर्फ मुस्लिम प्रमोशन की बात मत कीजिए लेकिन सुविदा के हिसाब से आप मेहां हमारी रगों में नहीं नहीं लेगी हमारी रगों में नहीं बड़ा दिकत है सबसे पहली बात तो यह कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप यह पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोषणा पत्र में कि अल्प संख्यकों के पर्सनल लौ की स्वतंतरता करेंगे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसल्मान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर् बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहां पर इनके बड़े-बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंतरी मोदी ने दो चीज़े साफ कर दी कि दीमागी और नैतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढ भोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपस इशुरू होते नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बिचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि यह न्याय पत्र हर उस चीज़ का समाधान है जो समस्या इन् मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युवाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनक अपना हक मांते हुए शहीद हो गए और प्रदान मंतरी कहता है मुझे क्या फरक पड़ता है हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन किसानों की जिनको गाजर मूली की तरह जो रोंड देता है उस मुख्य अभ्यूक का पिता इस देश का ग्रेह राजमंतरी ये बनाए रखते है हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पैदल चलवा दिये मोदी जी ने हमारे मैनिफेस्टों में छाप है उन लगूम मद्यम उद्योगों की जो इनकी मनमाने तुगला के पन से बंद हो गए हमारे मैनिफेस्टों में छाप है सेना के उन जाबास सेनिकों की जो सरहत पर बैठ कर इस देश की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंत्री कहता है हम छोटी एकॉनिमी है चीन बड़ी एकॉनिमी है लेकिन सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसे बड़े नेता लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूँ कि आपका घोशणा पत्र आप कहते हैं पांच नियाए 25 गरंटी लेकिन उनी में से कुछ पॉइंट्स निकालकर आप पर हमलों की बचार भी है ना हमलों की बचार क्यों नहीं होनी चाहिए कबलनाथ जैसे बड़े नेता अगर ये कहते हैं कि 90 फिसदी मुस्लिमों का वोट अगर नहीं मिला तो पार्टी को बड़ा नुकसान होगा यानि कि वो अगर अपनी constituency address कर रहे हैं तुष्टी कर अब भी अपनी constituency address कर रहे है ना उसी पर आ रही हूँ ऑसी पर आ रही हूँ जर्म यहीं प्रूफ कर रहे हूं कि बीजेपी सारी की सारी भारतिये जनता पार्टी खुद प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी फेक वाटसाप युनिवरसिटी के रचायन करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने ये उल जलूल की बाते कि और अब मैं आपको तथ्य बताती हूँ ये बात कर रहे हैं मुस्लिम तुष्टी करर की हमारे मैनिफेस्टों में अंग्रेजी में भी इनका हाथ तंग है और हिंदी में भी तंग है क्योंकि इनका दिमाग तंग है पढ़ देती हूँ हम कहते हैं कि पर्सनल लॉस का रीफॉर्म होना चाहिए हिंदी में है कॉंग्रेस व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी क्या गलत क्या हमने इसमें मौला ना आजाद की जो स्कीम है स्कॉलर्शिप की उसमें मुसलिम्स को उसमें सीख को उसमें पार्सी को उसमें बुद्धिस्टो उसमें क्रिस्चिन को मुखा मिलता है जाकर देखिए इक्वल डिस्ट्रिब्यूशन स्कॉलर्शिप का क्या गलत कहा हमने ये इनके लिए माइनौरिटी मुसल्मान है हमारे लिए माइनौरिटी वो वर्ग हैं जिनका representation लेकिन करनाटक में आप सिर्फ मुसल्मानों को 4 पीसदी आरक्षन देते हैं सुप्रिया सवाल उठेगा की नहीं उठेगा मैं बताती हूँ आपको मैं बताती हूँ आपको ये मैनिफेस्टो है हमारा नियाए पत्रिस का नाम है इसके पाच स्थम्भ हैं और वो स्थम्भ है युवा नियाए नारी नियाए किसान नियाए श्रमिक नियाए और हिस्सेदारी नियाए और हम क्या कहते हैं हम इनकी बनाई बनाई हुई हर बखेड़े को इनकी बनाई हुई हर समस्या को इनके बनाई हुए दसकाल के अभिशाप को समाप्त करने की बात करते हैं हमारा कहना है और मुझे आप एक मिलिट का टाइम यहां पर जरूर दीजेगा हमारा कहना हमारी सरकार बनेगी हम इनकी तरह पकोड़ा त आप मुझे एक जगे दिखा दीजे जो केती है ये भारतिया जंता पार्टी जूटी फरेबी जुम्ले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पढ़ लीजे पॉइंट नंबर चार चाप्टर में है कॉंगरेस विदेश में अध्यन के लिए मौलाना अजाद छात्वृत्ती को फिर से लागू करेगी और छात्वृत्ती की संख्या बढ़ाएगी इस स्कीम के अंतरगत सिर्फ मुसल्मान नहीं आते हैं प्रधार मंतरी को भी नहीं पता है उनके बद्दमाग बेलगाम प्रवक्ताओं को भी नहीं पता है इस छात्वृत्ती के अंदर बुद्धिस्ट आते हैं जैन्स आते हैं क्रिस्चिन्स आते हैं परसीज आते हैं सीक्स आते हैं इनको पता ही नहीं है माइनाइटी जैनको पता ही नहीं है कि प्रोविजन क्या है कॉंस्टिशन ले तो पर यह वाप है करनाटक का जो रेजरवेशन है मुस्लिमों को चार फीसे दी आरक्षन दे दिया आपने करनाटक में बीजे पी आई उन्हों ने ख़र्प कर दिया होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार फेकेंगे वापस जैसे नौकरी बहालोतीती करेंगे आप मुझे 30 सेकंड का मौका और दीजिए हम नारी नियाय की बात करते हैं हम क्या कहते हैं महालक्षमी में गरीब परिवार की महिला मुखिया को हम एक लाक रुपए साल करनाटक और तिलंगाना में करके दिखा रहे हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षण सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे हम अन्रेगा का मान दे 400 रुपए प्रतिदे बढ़ाएं इस पर मैंने डिबेट की मुझे आप क्योंकि बाकी और मेमान भी मेरे साथ योजना लाए पारेंटी देंगे उनकी चीजों को GST से मुक करेंगे खाद बीज कीट नाशक इत्यादी हम कहते हैं उनका करजा माफ करेंगे इनकी तरह 16 लाग करोर पूंजी पतियों का माफ नहीं करेंगे और अंत में हम ये जरूर कहते हैं कि चाहे वो मणी पुरहो समस्या का समाधान क करेंगे एक अनुबाग बनाएंगे हम कहते हम पुद्दूचरी को पूर्ण राजिका दर्जा देंगे आंध्र को स्पेशल टेस्टस देंगे और जम्मू कश्मीर का पूर्ण राजिकर दर्जा बहाल होगा मेरे पास समय की बाधता हैं करनाटक का जवाब है सुप्रिया मुझे यह बता दीजिए करनाटक प्रतिशत-बारचन इसमारों को क्यों दो एक करनाटक का बीजेपी ? फिर मैं बोलूँगे, यह हमारा मैनिफेस्टो है, और हमारे मैनिफेस्टो में पूरी तरे से, ऐसी कोई बात नहीं है, जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके, प्रधान मंत्री मोधी की भाशा, उनकी शेली, उनकी नफरों, ये दंश, ये देश, सहरा है, ये असलियत है, ठीक बना घोषणा पत्र ले आई, और जवाब इस बात पर नहीं है, कि उन्हीं के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने, महभुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली, आप कहते हैं, घर में घुसके मारेंगे, राष्टरवाद का जंडा बुलंद करते हैं, सोनम बांग चुक आप थे, और सोनिय गांदी जी ने कमेंटी बनाई थी, चार मेंबर की, और उसकी रिपोर्ट पढ़नों आप जो रहा, क्या कहा था, कि कॉंग्रेस की आर इसलिए हो ये, क्योंकि कॉंग्रेस मुस्लिम अपीजमेंट करती रही, ये बकायता लिखा हुआ हुआ है, तो जब इनका आदमी कह रहा है, तो प्रदान मंदरी ने कह दिया, तो क्या गलत कर दिया, नंबर वन, अब नंबर, अब सब्सक्राइब के बयानों पर जाओं, वो ठीक नहीं है, एक सेंसिबल डिसकुशन के लिए कि मजबी, मैं सब्सक्राइब करना शुरू करूं, मैं ये कह रहा कपीजमेंट नहीं करते हैं, तो ये के बाच पर ही, आप क्या करते हैं, एक सेंसिबल गोशना पत्र लेकर आए सुधान शुत्रवेदी, इसमें इन्होंने कहा, च्छतिस में गोशना पत्र मुस्लिम लीग ने जारी किया, उसकी कंपारिजन किया, दोजार चौबीस के कर रहा हूं कि जो परदान मंतरी जी ने कहा या सुधान सु भाई ने कहा, वो कोई गलत नहीं कहा है, और वो उनके पास्ट कंड़क्ट से करत्यों से जाहिद हो रहा है, कि वक बोड किसमें बनाया था, जैसे पर चालिस तर कोई ज़ाद में गोशना था, तो इस पर चालिस को प्रटेक्शन करोगे, there is a difference between protection और appeasement, मतलब तुष्टी करन की परमीशन नहीं है, संगरक्षन की परमीशन तो है, जब तुष्टी करन करते हो, तो आप सुमाई सारी लांग जाते हो, बक बोड आपने बना दिया, आज बक बोड की साड़े चार लाग करोड की परपरट अब यहाँ आप बली खुश्टी, जैसे वो डिवरी वाला चक्कर था यह लाग या कुछ और उसको डिवाई में करेंगे, हम संग्दान की बाद करें, ना हम संग्दान की बाद कि फिस ही करने देंगे, आप एग्लाम्पल नहीं करने तो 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 जैसे बनेंगे, लिगए, अगर अगर अगरी है इस बात से कि वो डिवाजनकारी पॉलिटेक्स उननिस सो चतिस में तो चालिस में आप क्यों खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्वयुद चल रहा था दूसरा विश्वयुद दूसरे विश्वयुद में कॉंग्रेस ने एक अशुरेंस चाहा ब्रिटिशर से कि अगर हम अपने सैनिक भेजेंगे युद में तो आप हमें आश्वासन दो की युद के बाद भारत की आजादी के द इस गोस्रा पत्र में मुस्लिम के परती कोई ज्यादा एक्स्टा ओर ड्री अट्रेक्शन दिखाया है उनने की नहीं दिखाया है उनका डिफेंस के नहींज नहीं हम तो मैंनोर्टी वर्ड यूज कर रहे हैं माईनोर्टी में अखलियत भी आगाए शिक्ष भी आगाए बहुत रीस यही तो डिफेंस है उनका हम यह जो माईनोर्टी की आप करते हो तो आप सारा का सारा तिल्ट जो करते हो वो मुसलमानों के प्रतिक करते हो और वो कैसे करते हो वो ये कंडक्ट है जब आप PFI और SDPI प्रदान मंत्री जी ने बात कही है कि इनका तुष्टी करान का जो मौ है वो छोटने वाला नहीं और जब इनके घर का आदमें उनी लोगों के साथ आप सरकार बना लेता तो तब क्या होता है कौन सी सरकार बना लिए हमने कश्वीर बनाई ना बिलकुल बनाई तीन चार छे म मैंने बातों खतम भी तो कर दी हो देखें बरूस कीजिए डाई साल सरकार चला यह आपने के वाज़ पर देखें और धाई साल बाद भी में बुबा मुफ्ति कहती रे गई गर्मा जी लोक तंत्र में सरकार का कई वरी क्या हो के नंबर गेम ऐसा बन जाता है कि दुबारा पर जाना पड़ेगा यह कोई सरकार बनाए यह समधान की विवस्ता है तो अगर उस वकत हमने बना लिया क्या नुक्सार कि नहीं मैं तो सवाल पूछ रही हूँ भई वह आतंकवादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला अगर आपकी नजर में वह आतंकवादियों के सब्सक्राइब करने में और बड़ा सीधा है. कि बिलकुल है बिलकुल है बिलकुल है और वो लह जैसे भी आती है जब आप special fund बनाने की बात कर रहे हैं उसमें कि माइनोटीज को क्या लिखा उसे क्लास 5 देखिए सुप्रिया से रेज़ी क्लास 5 में आपने लिखा हुआ है कि बैंकों को अलग से रिन मौया कराने के लिए डारेक्शन देंगे ये तुष्टी करना जाए तो एक वाजबी आप क्या कर रहे हैं आप एक मुस्लिम को टिकेट नहीं देते ना लोग सभा में देते ना विदान सभा में देते उन्हें कैबिनेट मंत्री नहीं बनाते याँ कar करते हैं रहे हैं जांता जवाब रहलां कैसे चतिकट रहें देने का कोई हवाला क्का कि हम किसको टिकट केंगे व्मुद्र हो ऑक क्या कि समद्दान से चल रहे हैं तरप सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट का है सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोड़ेंगे तो मैं चालीस का सवाल पूछूंगी सवाल का जवाब सोच कर रखी गर्मा जी एक सके कांग्रेस का इत्यास कोई इतरा गंदा नहीं है उनके प्रधान मंतरी दो-दो अत्याई होई यह बकाइदा ठीक है बाद समझे लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉलरेट नहीं होगा ड्राक कर रहे हैं प्रडेक्शन करिए आप ने क्यों बनाई अच्छा है माइन अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में चार फीसदी मुस्लिमों को आरक्शन क्यों दिया तो यह सवाल एक वाजपी और डॉक्टर अजय आलोग दोनों के लिए मुश्किल है कि 36 में विभाजनकारी पॉलिटेक्स करने वाली मुस्लिम लीग के साथ सरका हिंदू मासबाने 40 में क्यों बनाई मरोच सिंग का कर सबसे पहले तो धैरे को प्रणाम आपके और अब मुझे बताइए कि मुस्लिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफेस्टों खींच लाई क्या बीजेपी आपको अपने पर्फ पर देखिए आप धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की स्वतंतरता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग्ग जी हमारे गुरू है स्रदे नेता जी के भी गुरू है बिनोच सर जानते होंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि न नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है बेद खुब और अलामा इकबाल की एक बात और आप कह रही थी कि अलामा इक बाल की भी एक लाइन है कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और हम बुल बुले हैं इसके ये बुल सिता हमारा बात खुब तो जो सवाल नरेंदर मोदी जी ते और जो उन्होंने बिहार के निवादा में जो सवाल खड़े कि हैं उनसे कोई पहर नहीं पापाएगा ठ हैं जो जूट बोलने के अपने जिन्दगी गुजार देंगे वहां बुनियादी सवाल करने वाले लोग कहीं यह न पूछ दे बिहार के लोग बिहार के लोग कहीं यह न पूछ दे नरेंद्रमोधीजी से कि पिछली बार जब आएöglich तो उसी विहार को कहीं कि प्छतर हजार करोड देदू एक लाँ करोड दे दूरही लगाज पैकेज दे है 94 और देश में कितना है और आपके बिहार में कितना है सवाल यह है कि भारती जनता पार्टी बखू भी जानती है और आपने मुसल्मानों की बात कहा मुसल्मान की स्थिति क्या है रंगनात मिस्रा आयों की रिपोर्ट क्या है कि उनकी हाला दलिच से भी खराब है और हम अभी अभी बाटपेई सर्बाद कर रहें कि नहीं सच्छर कमीटी की सिफारिशें कब आई सच्छर कमीटी की सिफारिशें लागू क्यों नहीं हुई आप पूछिए कॉंग्रेस से राजवादी पार्टी को ये मानती है हमारे नेता कहते हैं कि हमारी भूमिका किसी एक धर्म भासाय और संप्रदाय से नहीं हमारी भूमिका संपूर नागरिक्ता से है और जिस संपूर नागरिक्ता को भारत के संबिधान के प्रस्तावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक जो सवाल आपने एक बात पर इसे कहा कहां के तठा कथी तो अलकिल है यह बिजेपी से क्यों नहीं पूछते कि राजनायतिक भागेदारी बीजेपी ने मुसल्मानों को क्यों नहीं देती है जो हमारे देश का 20-25 पीसदी आबादी है उसको हांसिये पर रखे हम कैसे कलपना क करेंगे कि हम एक बिक्सित राष्ट बनेंगे यह सवाल है और इनको सिर्फ मुसल्मानों से नहीं दलितों से पिछणों से सबसे जो तब का हग के हांसिये पर है चुकि बीजेपी जानती है कि हमारा यह यह वही तो करना चाह रहें यह धर्म के आधार पर पाकिस्तान बना यह 2017 का पहला चुनाव 2022 से पहले वाला साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते यह माहौल बनने लगा था कबरिस्तान शम्शान कबरिस्तान दिवाली रमजान तो यह चुनाव 2024 का मुद्दों पर लड़ा जाएगा और यह जो मुसलिम लीग इसनिका जो अटाइक हो रहा है यह किसे नुक्सान किसे फाएदा देखिये बार-बार कहता हूं हर बहस में कहता इसी तो पहले तो मैं उद्य प्रताब जी का नाम लिया मनोज सिंगा का ने तो उद्य प्रताब जी की एक लाइन मैं भी सुनाना चाहूंगा बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुध्या का राममंदिर का अंदोलन चला था नभ्य के दशक की बात है तब उन्होंने लाइन लि सवाल है कि भाई देश और गंभीर सवाल है पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का मैनिफेस्टों देखा उसमें मुस्लिम शब्द कहीं नहीं माइनेटी शब्द है हर जगे और यह बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नर्सिमाराओं की जमाने में व इसको रखा गया था तब भी तो अब सवाल है ठीक है मुस्लिम सबसे बड़ी माइनर्टी है वो 14-15 परसेंट है बाकी 2-2-3-1 परसेंट है जारा पड़ा शेर उनको ही मिलता है तो इसलिए जिसकी जितनी संख्या भारी शेर उसको वाज है जैसे लेक्ट्रों पॉर्ण में सबसे बड़ा शेर बीजेपी को सबसे बड़ी है तो वाकी पाइटियों को उसे आप से कम मिला तो उसी आप से उसमें शेर उनको मिल लाता है लेकिन अब यह है कि धुरूई करण की राजिनीती आखिरकार अंतता भारतियांता पाइटी का सबसे बड़ा हथियार है यह 2017 का अभी जो जिस तरह से मुस्लिम ली का घोशनापत्र बता दिया कि मुझे तो मतलब एक पत्रगार किनाते मैं कह रहा हूं मैं इस पूरे घोशनापत्र को मने पढ़ा तो माइनाटी शब्द में मुझे तो सब माइनाटी दिखाई पड़ती है अगर हाँ वो कनाटक वाल जर देने की दोस्ता है उसी की तहता आरक्षन दिया जा रहा है यह जो तुष्टी करण की राजनीती का देखे मुझे लगता है जो आपने दोती निवा मुपति के सवाल उठाया तेकि सरकार बनाना ना तब गलत था मुपति के साथ वो गलत नहीं था इसलिए गलत रही था कि मुपति की पाइटी पीडीपी उसने भारतिय समयदान की शबद ली हुई है और मुपति भला रही हो आप जलगूरू से या इस तरह की तमाम लोगों से लेकिन उनकी पाइटी चुनाओ लड़ती रही है और मुपति सहीद के साथ कॉमेसरे सरकार बनाई तो एरल में इंड यूनियन मुस्लिम लीग और जिन्या के मुस्लिम लीग दोनों अलग अलग है पहली बात दूसरी बात वह इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग जो है उसका पूरा बीटेल में पढ़िये तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समर्शन नहीं किया और वो हमेशा उसके मंत्री जो मैं नाम भूल रहा हूं तो जब उसमें मंत्री से क्या कहते हैं उसके पहले मंत्री देवगणा सरकार में भी तो वह बाकैदा जा करके भारतिया उसमें जो है जब कई बार विदेशी को वहां पर फसे तो नहीं मड़ी मदद की ने तो यह चिपक जाएगा ने जो मुस्लिम बीजेपी तो करेगी उसको, बीजेपी का क्या एजेंडा है, बीजेपी कॉंग्रेस को घेरेगी, मुस्लिम तुस्टी करन का आरोब जो है, यह शब्द अडवानी जी ने अब शुरू किया था, अपीस्मेंट पॉलिटिक्स का, और उस वक्त हमारे बातपेई जी के जो नेत करते थे, चौबीस में, चौबीस में, नहीं, तो मैं इसने कहना हूँ कि पारिटियां अपना स्टैंड कैसे बदलती है, आज जो नितिश कुमार जी, जो कल तक लालू जी के साथ थे, आज मोदी जी के साथ है, उन्होंने तो बाकाइदा मुसल्मानों को अरक्षन दिया है वहाँ पर पस्मांदा मुसल्मानों को बिहार में, दिया कि नहीं दिया? परिष्णियां ऐसी थे, कि हिंदुमान समाने मां सरकार बना लिए उनको साथ मिलकर के, अब उस समय, आज से ऐसी साल पहले क्या इसी थी थी, तो सत्ता परम सत्य ना, सत्ता तो परम सत्य है ही, सत्ता के लिए कॉंग्रेसी मनिफेस्टो लाई है, और सत्ता के लिए पहले की लिए बिजेशा बना लिए बाद में पाकिस्तानी मुस्लिम लिए बना और जिन्ना गये पाकिस्तान वो नहीं गया, उन्होंने यहाँ पर इंडियन मुस्लिम लिए की स्थातना की, और क्या यह सही नहीं है कि 1950 के सविधान के स्थातना दिवस में उसी मुहमद इस्माइल नहीं प्रस्ताओ दिया था कि भारत में शरिया कानून मुसल्मानों के लिए होना चाहिए, जिस पर सरार पटेल ने रिफ्यूस कर दिया था, तो फिर कैसे नहीं वो जिननावाली मुस्लिम लीक के समर्थक हुए, आज भी हैं, इसे उसको डिफेट देना बलते हैं, यह दुकुल इतिहास के पनों में, और कॉंगरसी इतिहास में, गरिमा जी, एक तो आपने, आपने बहुत लंबा, आपने बहुत लंबा बोला, मुझे 10 सेकेंड और दीजि कि क्यों आपने सरकार बनाई, क्यों मैंने सरकार बनाई, तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जामपल आपके सामने अभी मनोज काका ने दिया, 14.8% अबादी है मुसल्मानों की, उसको 20% और 25% पे ले गए, यही चाहत है, गुरुदेव, धन्ने हैं आप लोग, और आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे मुद्दे पर, बहुत एहम होगा कि ECI क्योंकि इंडियन पीनल कोड की 153 एक वोईलेशन का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है, क्या कहता है, चुनाव आयोग अज़र रहेगे, सभी का बहुत धन्यवाद, सबसे बड़ा सवाल में इत दस दिन का वक्त बाकी है, 19 एपरिल को पहले चरण का मतदान होगा, लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जबर दस चुनावी बवाल शुरू हो गया है, और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बहुचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूँ, इसकी क प्रमान संभाली है, बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने, यानि कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बवचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं, और ये चुनावी घमासान शुरू किस बात पर हुआ, कॉंग्रेस के घोशुना पत्र पर जो पा मिलाओं को, गरीब मिलाओं को एक लाख रुपाय सालाना का जिकर है, जिसमें तीस लाख युवाओं को नौकरी का जिकर है, ग्रेजुएटेड युवाओं को भी, ट्रेनिंग का जिकर है, मजदूरों को चार सो रुपाय मजदूरी का जिकर है, और बहुत सारी गैरेंटी कॉंग्रेस ने देने की कोशिश की लेकिन बवाल किस बात पर हुआ यह जो कॉंग्रेस को गेरने की चो तरफा बीजेपी की तरफ से कोशिश है यह किस बात पर शुरू हुई यह भी मैं आपको बता दूँ यह कहा गया बीजेपी की तरफ से कि कॉंग्रेस के इस घोशडा प इंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब वो प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोषणा पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूँ सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोषणा पत्र में वही सोच जलकती जो सोच आजादी के आंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी ये पहला बयान फिर दूसरा बयान साथ एप्रिल को नवादा में इंडी गडवंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना हैं दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लि कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र बनाया वो कॉंग्रेस का ही नहीं बलकि मुस्लिम लीग का घोशना पत्र लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजन्शिप अमेंडुमेंट एक्ट यानी CAA का भी विरोध कर रही हैं और य इसी तरीके का हमला की और जेपी नडडा ने तो एक और बात कह दी कि जिस मुस्लिम लीग ने 1929 में धर्म के आधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमंता बिस्वा कह रहे हैं घोशना पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्य मंत्री हिमंता बिस्वाश सर्मा अब यह जानना बेहत जरूरी है कि ऐसा घोशना पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि यह मुस्लिम लीग तक बात पहुँची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशना पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुँची यह बता देती हुए आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधाइशु त्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपैरेजन भी है 1936 का और 2024 का गोशना पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया परसनल लौ की रक्षा करेंगे 2024 में भी अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कॉंग्रेस कर रही है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निर्पेक्ष देश है दूसरी बात तीसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप यह 1936 में मुसलिम लीग ने कहा था 2024 में कॉंग्रेस ने यह कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे यह तीन पॉइंट हैं हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्थे में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ति करण के लिए आसान कर्ज देंगे यह मोटा मोटी तीन पॉइंट मैंने आपको बताया और कुल मिलाकर यह साथ पॉइंट से अब कोई भी पाटी राजनीतिक पाटी अपने ऊपर यह आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करण कर रही है अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा सभाला खुद मल्यकार जुन खड़गे ने क्या कहा उन्होंने मलिकार जुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारत छोड़ो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों का स बिखाने के बजाए हिंदु मुस्लिम करने में लगे हैं ये सच है कि पीएम मोधी बुखलाए हुए हैं आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जेराम रमेश भी बोले जेराम रमेश ने भी कहा कि रंका गांधी बोली अशोग गहलोत बोले सलमान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आईपी सी की धारा 153 ए का वोयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभ अब यहां से मैं दो चीजें और आपको बता देती हैं क्योंकि प्रेस कॉंफरेंस के जरीए बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले की मुस्लिम लीग थी जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि मुस्लिमों को अलग राश्टर चाहिए पाकिस्तान बना मुहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान चले गए केरल म में हैं वही मुस्लिम लीग है या कोई दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेप में बताती हूँ जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जोड़ा जाता है वह 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहोर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लेजे यह आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनिय मुस्लिम लीग आई यू एमल चैनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसमें कॉंग्रेस में शामल है यू डी एफ ये उसका हिस्सा है और कई राजियों में उन्होंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी छाक कपासिटी में ये आई यू एमल है जो पुरानी मुस्लिम लीग थी उसके कुछ नेता जिन्होंने पस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन Muslim नेता थे उन्होंने फैसला किया कि हम ये IUML बनाएंगे Indian Union Muslim League बनाएंगे इन्होंने 52 में चुनाव लड़ा जो सबसे पहला चुनाव हुआ था और सारे चुनाव अब तक ये Muslim League लड़ती चली आई है तो ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल वो घमासान बढ़ता हुआ नजर आ रहा है दुरुवी करण का आरोफ है तुष्टी करण का आरोफ है हिंदो मुस्लिम एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को अपनी अपनी कॉंस्टिक्ट्वेंसीज को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं बगार ये सोचे कि ये देश एक सेक्यूलर देश है धर्म निरपेक्ष देश है मैं दो बयान सुनाती हुआ को फिर आगे बढ़ें को कॉंग्रेस ने जो गोषणा पत्र बनाया है कि वो कॉंग्रेस का नहीं है ऐसा लगता है मुस्लिम लिख का गोषणा पत्र लिता है तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा सिये एका भी विरोग कर रही है हम ये बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय भाजन में ये लोग लगे रहते हैं कि समाज कवे भाजन ये लोग कर दें और फिर आके इल्जाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिल्कुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डांटे नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो विभाजन होगा इस देश का अगर रोजगार देंगे महिलाओं को अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोग देंगे तो वो विभाजन कारी होगा ऐसी बात क्यों कहते हैं ये शोबा नहीं देता है परधान मंत्री को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए पच्चीस गिरेंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी है और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो महमान मेरे साथ चुड़ रहे हैं इस पैनल में मैं पारिछे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोग है राष्ट्रिय प्रवक्ता है भारतिय जनता पाती के सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जोड़ रही है राष्ट्री प्रवक्ता कॉंग्रेस पाती बिजनिस जॉनलिस्ट फॉर्मर बिजनिस जॉनलिस्ट मनोट सिंग काका मेरे साथ हैं बहुत सारी किताबें पीछे दिख रही हैं खूब परते हैं प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के मेरे साथ एके वाजबे स्टूडियो में हैं पेशे से वकील हैं वकालत करते हैं सुप्रीम कॉर्ट में और LJPR के राश्ट्रिय प्रवक्ता हैं, मुख्य प्रवक्ता हैं स्टुडियो में एक और बहुत खास मेहमान वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखें, इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी देर बाद डॉक्तर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आरजेडी राश्ट्रिय जनता दल, बिहार अजे आलोग पार्टी विद्धा डिफरेंस कहने वाली पार्टी प्रवक्तर अप्रोच प्रोच के साथ बढ़ने वाली पार्टी कल राजनात सिंग्ह ने भी कहा, हम प्रोग्रेशिव हैं MSP पर बात करते करते नुकरीओं पर बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते, किसानों पर बात करते करते ये मुसलिम लीग में हिंदु मुशलमान में कि अटक गएबैए गरिमा जी बिलकूल सही बोल रही हैं हमें तो बात भी करना चाहिए par mm congress party जो कहे वह ही सही और नकाता नभा भाही जो congress कहे वह ही सही क्यों बात करना चाहिए डिवेट ही क्यों कर रहे हैं भई कॉंग्रेस पार्टी है देश के बारे में कुछ भी बोल सकती है उनका वीजन है देश के बारे में देश को ऐसे ही ले जाएंगे जड़ा निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था और 48 की डॉ जार उन्नेस चौदर नौ उसके बाद चार निनानबे अन्ठानबे च्यानबे एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक माइनॉर्टी लिंग्विस्टिक पे एक पन्ने का डॉक्मेंट्री एविदेंस तो आज तक कॉंग्रेस पार्टी नहीं दिया पहली बार दे रही है आप कहते हैं बात ही नहीं करना चाहिए क्या विजन है पार्टी के भई एक सो चालिस करोर की जनता के गाए एक पंदरफ परसेंट पे एक पन्ना और क्या पन्ना एक पर एक पन्ना मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं आई यूमल तो कहता है कि परस्टल लौ बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए शरीया की तरफ बढ़ना चाहिए तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म्स ऑफ परस्टल लौ की बात करते हैं रिफॉर्म्स ने कल को कहींगे कि शरीया परस्टल लौगी फिर मैं आपको इंटरवेंशन नहीं दूगा आपको इंटरवेंशन आज नहीं दूगा वह जरुदी है मेरी बात जानी चाहिए आप इंटरवेंशन मत भी बात में बोलिएगा मुझे पता है मुझे पता है मुझे पता है डिबेट कहां जाएगी ठीक है न इस देश के 82% हिंदूओं को मेजोरिटेरिनिजम के का नाम देके आप नेगलेक्ट करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुए है दिल है कि क्या है भी या दर में तबाई जहुन लिटरिसी रेट 50% से उपर गया तब बीजेपी सत्ता माई उसके पहले सत्ता में नहीं आ पाई थी आज लिटरिसी रेट 82% है यह हिंदू-मुसलिम तुष्टी करन करके कोई पार्टियां लंबी नहीं जा सकती है और हम अपोस्ट करेंगे कैसे आजे आलोग आपके पास मौका था आप MSP पर बात करतें किविल लॉट्ट रोट लिटर ले आती हूँ आपको डॉक्त आपके पास मौका था युबाउं की लगरी पर बात करतें अपके कैनेaráगे जब हम अपना manifesto लाएंगे, उस manifesto में अंतर देखिएगा, हमारे manifesto में अंतर देखिएगा, ज़िए हम कहते हैं कि हम progressive हैं, हम party with a difference है तो वो दिखेगा हमारे manifesto में, हम यह कह रहे हैं कि we will ensure scholarship for Muslim children to study abroad, क्यों हिंदूओं के बच्चे नहीं हैं, इसायों के बच्चे नहीं हैं, स अब सुन लिजे फिर डॉक्टर आजे आलो, मैं सवाव तो पूछूंगी आ, यह मेरी जिम्मदारी है सर, जिस मुस्लिम लीग पर आप इतने एजिटेटेटर हैं, इतने आंगोले से, अठासी साल पुराना बोच्चना का प्राफ लेकर आए, उस मुस्लिम लीग के साथ आ जब हिंदुस्तान का मजभी आदार पर बटवारा हो गया, मुसल्मान धर्म के आदार पर पाकिस्तान चले गए, तो आज ओल इंडिया मुस्लिम लीग के साथ कौन सरकार चला रहा है? अगर उसमें चिपकिली मर जाए, तो खाना खिलाया नहीं जाता है, जहरीला हो जाता है यह मुस्लिम लीग का मुष्टी करन लेके, कॉंगरेस ने पूरे मेरी फेस्टों में जहर फेला दिया है, अगर उसमी मुसलिम लीग पर दाना कीजिए, सवाल सुन लीजे मेरा, मैं जवाब देने का मौका दूँगी, अगर मुसलिम लीग 1934 में डिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी, आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे? बिलकुल बना रहे थे, मैं तो कही रहा हूँ कि आव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई क्योंकि वो राजनितिक्स की डायमिन जाने में जवाइसिव पॉरिटिक्स कर रहे थे? आज कौन सी मज़़ूरी है कि All India Muslim League अब सुन लीजे, आज कौन सी मज़़ूरी है कि All India Muslim League के बारे में करनाटका का Chief Minister जो का कंगरिस का अलाई है, वो कहता है कि खुले आन धर्मांतरन को बढ़ा वाँ दे रहे हैं, करनाटक के घर्मांतरन में धर्मांतरन बढ़़ आएं, य आप उस पे सवाल नहीं उठा रही है और वो मेभूबा मुफ्ती जो आतंकियों को खुल हो गया विभाजन का दंश जेल चुके अब कॉंग्रेस पार्टी के आइडियोलजी पे चलें तो फिर विभाजन का दंश जेलना पड़ेगा इनके एक MP ने कहा कहा कि साउथ इंडिया लोग की नजर में तो मैं समाल पूछ रही है उस पे एक पन्ना का डॉक्पेंटेशन नहीं आया है मैं बुबा मुफ्ती पर कहेंगे कुछ आप में मुफ्ती जो खुले आप आतंकियों को कहती है सोयल ऑफ दसा सन ऑफ दसोयल और क्या कहा मैं पूरा स्टेट्मेंट पर दे है अरे आपने ढ़ा साब सरकार चलाई डौफ रजे अलब मुफ्ती के साथ है हाँ पिर सरकार गिरा दिया हमने फिर हमने स सरकार बाद जो आतंक बादियों को को खुले हम के तितिकी साह है अरे बैया में सरकार यह नहीं चिपकेगा गर्माजी कुछ नहीं अलाई है यह नहीं चिपकेगा सरकार गिरा दिया चिलाते रहे लोग कि खून की नदिया भाएंगी खून की नदिया तो दूर छोड़ी है छटाक भी कुछ नहीं बहा लेकिन आज उसी महभूबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बर्फ खेलते हुए फोटो आप बिखा रही थी जरह वो तो उसी हम 36 चृतिस के 36 के बावजूद common minimum program पे सरकार बनी अब वो विवाजित हिंदुस्तान था लेकिन जब विवाजन होगे अधरमी का धार पर जो लोग मुस्लिम देश बनाने के फेर में थे जो लोग जो लोग शरिया के जो लोग शरिया के चक्कर में रहते थे मैडम आज उस शरिया के साथ हाथ मिला के कॉंग सवाल यह है कि कॉंग्रेस को ऐसा मैनुफेस्टो रिलीस क्यों करना चाहिए ठीक है समविधान हमारा यू सी सी की भी बात करता है तो फिर परसनल लाग को प्रमोट क्यों करना चाहिए जवाब देंगे अब हमारे समविधान में यू सी सी क्यों प्रमोट को प्रमोट जबाब, we will strengthen the personal law, why? सुविदा के हिसाब से आपकी हिंदु बास अब हमारी रगों में नहीं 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 गर्मा जी चिपकेगा नहीं नहीं बेकार आपकी रगों में तो ऐसा है कि रग के अंदर से दिखता है मैं क्या करूँ क्या ये मेरे बस में है ये तो मेरे रग रग में है यही कॉंग्रेस की रग रग में है यही घमंडियों की रग रग में है देखिए हर जगा हाई मुस्लिम हाई मुस्लिम सीटों पर लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों ने आपस में सर फोड़ यह कॉंग्रेस का मैनिफेस्ट हो हम देश को नहीं खिलाने देंगे हम देश को नहीं खिलाने लेंगे अब मुझे आप ये बताइए कि सबसे पहली बात तो ये कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप ये पॉइंट आव्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोचणा पत्र में कि अल्प संख्यकों के पर्सनल लौ की स्वतंतरता करेंगे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसल्मान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो ये अंदाजा तो रहा करेगा जो टर्फ है नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूंगी लेकिन पहले अपनी बात करूंगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहां पर इनके बड़े-बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंत्री मोदी ने दो चीज़े साफ कर दी कि दीमागी और नै कि नीचे तक आते हैं बहतर घंटे तक बिचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि यह न्याय पत्र हर उस चीज़ का समाधान है जो समस्या इन्होंने दस साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्यों के साथ पहले मैं बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युबाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की उन लोगों की जो हाश्ये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनुश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इन्होंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटिय जो रोन्द देता है उस मुख्य अभ्यूक का पिता इस देश का ग्रह राजमंतरी ये बनाई रखते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चिल्चलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पैदल चलवा दिये मोदी जी ने हमारे मैनिफेस्टों में छाप है उन लगूम अध्यम उद्योगों की जो इनकी मनमाने तुगलक के पन से बंद हो गए हमारे मैनिफेस्टों में छाप है सेना के उन जाबास सेनिकों की जो सरहत पर बैठ कर इस देश की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंतरी कहता है हम छोटी एकॉनिमी है चीन बड़ी एकॉनिमी है लेकिन सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसे बड़े नेता लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूँ कि आपका घोशना पत्र आप कहते हैं पांच नियाए 25 गिरंटी लेकिन उनी में से कुछ पॉइंट्स निकालकर आप पर हमलों की बचार भी है अपसान होगा यानि कि वो अगर अपनी कॉंस्टिट्वेंसी एड्रेस कर रहे हैं तुष्टी करन तो आप भी अपनी कॉंस्टिट्वेंसी एड्रेस कर रहे हैं ना उसी पर आ रही हूं उसी पर आ रही हूं और मैं यही प्रूफ कर रही हूं कि बीजेपी सारी की सारी भारतिय जनता पाटी खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी फेक वाटसैप युनिवरसिटी के रचायन करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने यह उलजलूल की बाते की और अब मैं आपको तथ्य बताती हूं यह बात कर रहे हैं मुसलिम तुष्टी करर की हमारे मैनिफेस्टों में अंग्रेजी में भी इनका हाथ तंग है और हिंदी में भी तंग है क्योंकि इनका दिमाग तंग है पड़ देती हूं थोपार हम कहते हैं कि पर्सनल लॉज का रीफॉर्म होना चाहिए हिंदी में है कांग्रस व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी क्या गलत कहा हमने इसमें मौला ना आजाद की जो स्कीम है स्कॉलर्शिप की उसमें मुसलिम्स को उसमें सीख को उसमें पार्सी को उसमें बुद्दिस्ट को उसमें Christians को मुका मिलता है जाकर देखिए Equal Distribution Scholarship का क्या गलत कहा हमने यह इनके लिए Minority मुसल्मान है हमारे लिए Minority वो वर्ग है जिनका Representation लेकिन करनाटक में आप सिर्फ मुसल्मानों को 4 पीसदी आरक्षन देते हैं प्रिया सवाल उठेगा की नहीं उठेगा मैं बताती हूँ आपको यह Manifesto है हमारा नियाए पत्र इसका नाम है इसके पांच स्तंब हैं और वो स्तंब है युबा नियाए नारी नियाए किसान नियाए श्रमिक नियाए और हिस्सेदारी नियाए और हम क्या कहते हैं हम इनकी बनाई हुई हर बखेडे को इनकी बनाई हुई हर समस्या को इनके बनाई हुए दसकाल के अभिशाप को समाप्त करने की बात करते हैं हमारा कहना है और मुझे आप एक मिनिट का टाइम यहाँ पर जरूर दीजेगा हमारा कहना है हमारी सरकार बनेगी हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सलानी देंगे हम 30 लाग सरकारी भरतिया करेंगे हम एक साल का 1 लाग का स्टाइपिंड देंगे हर ग्राजूट अवर डिप्लोमा होल्डर को हम पेपर लीग के खिलाफ स्ट्रिंजस्ट कानून बनाएंगे क सिहार काम जाए हम अगनी वीग को निकार पर देखेंगे झाल्तेनला जो बहुमार शिघ को यह कौन के रहे है मुसलमान चातरों के लिए मुसल्मानों को सिर्फ क्यों देंगे आप मुझे एक जगे दिखा दीजे जो कहती है यह भारतिय जंता पार्टी जूटी फरेभी जुम्ले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पढ़ लीजे पॉइंट नंबर चार चाप्टर में है कॉंगरेस विदेश में अध्यन के लि घ्रटाों को भी नहीं पता है इस चाप्टवृत्ती के अंदर बुद्धिस आते हैं जैन आते हैं क्रिस्ट्व आते प्रोविजन क्या है कॉंस्टूशन नहीं तो फिर एक और एक और सवाल का मुझे जवाब दे दीजे करनाटक का करनाटक का जो रेजरवेशन है मुस्लिमों को चार फीसे दी आरक्षन दे दिया आपने करनाटक में बीजे पी आई उन्हों ने खार कर दिया और मैंने कहा इन्हों ने इस देश पर बेरोजगारी का अभिशाप लादा आज हर घंटे दो युवात महत्या कर रहा है हम कहते हैं तीस लाग सरकारी नौकरी देंगे एक लाग का स्टाइपिंड देंगे पेपर जो लीक होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार फेकेंगे वापस जैसे नौकरी बहाल होतीती करेंगे आप मुझे तीस सेकेंड का मौका और दीजिए हम नारी नियाए की बात करते हैं हम क्या कहते हैं महालक्ष्मी में गरीब परिवार की महिला मुखिया को हम एक लाग रुपए साला देंगे हम ये करनाटक और तेलंगाना में करके दिखा रहे हैं हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षण सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे हम अन्रेगा का मान दे 400 रुपए प्रतिदिश इस पर मैंने सुप्रिया जी इस पर मैंने डिबेट की मुझे आप क्योंकि बाकी और मेमान भी मेरे साथ हैं करनाटक का प्रशन मुश्किल है क्या सुप्रिया हम कहते हैं उनका करजा माफ करेंगे इनकी तरह 16 लाग करोर पूझी पतियों का माफ नहीं करेंगे और अंत में हम ये जरूर कहते हैं कि चाहे वो मणी पुरहो समस्या का समाधान करेंगे एक अनुबाग बनाएंगे हम कहते हैं हम पुदू चरी को पूर्ण राजी का दरजा देंगे आंधरि को स्पेशल टेस्टत देंगे और जम्मु कश्मीर का पूर्ण राजी का दरजा बहाल होगा मुझे मेरे पास भी समय की बाधता है करनाटक का जवाब है सुप्रिया मुझे ये बता दीजे करनाटक का जवाब है BJP के पास हां बिल्कुल है करनाटक का जवाब दीजे कि अगर मैं ये पूछो आप ये कि आप क्यों स्वाल का हमारे मैनिफेस्टों में किसी भी किसी की उतर का आप बोलेजे फिर मैं बोलूँगे ये हमारा मैनिफेस्टो है और हमारे मैनिफेस्टो में पूरी तरे से ऐसी कोई बात नहीं है जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके प्रधान मंत्री मोदी की भाषा उनकी शेली उनकी नफरत ये दंश ये देश सहरा है ये असलियत है ठीक है करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रकर प्रवक्ता खैर मैं दुबारा लोटूँगी आपके पास एके वाज़ पे ही मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या ये जो 88 साल प्रोग्रेसिव पार्टी 88 साल पुराना घोशना पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं है कि उन्हीं के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने मैभुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली आप कहते हैं घर में घुसके मारेंगे राश्ट्रवाद का जंडा बुलंद करते हैं सोनम बांग चुकवां बैटे हुएं कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफ्लेट इंफ्लेट्रेशन किया देश की सीमा में उस पर बोलते नहीं आप बुर्दान मंत्री ने अगर ये कहा कि इनके घोशना पत्र में मुस्लिम की चाप है तो क्या गलत का यह तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साथ थे और सोनिय गंदी जी ने कमेंटी बनाई थी चार मेंबर की और उसकी रिपोर्ट पढ़ लो आप जो रहा क्या का था कि कॉंग्रेस की आर इसलिए हो ये क्योंकि कॉंग्रेस मुस्लिम अपीजमेंट करती रही तो जब इनका आदमी कह रहा है तो प्रदान मंत्री ने कह दिया तो क्या सब्सक्राइब करते हैं जो कमेंटी की रिपोर्ट है जो कमेंटी सोनिया गंदी जी ने मनाई यी बकाइदा उनका एडमीशन है खुदी अगर उसके बाद भी शाम को भूला हुआ आदमी अगर सब्सक्राइब आप अपीजमेंट नहीं करते तो एक बाच पर ही आप क्या क सब्सक्राइब कर रहा हुँ कि जो प्रदान मंत्री जी ने कहा या सुदानसु भाई ने कहा वो कोई गलत नहीं कहा है और वो उनके पास्ट कंड़क्ट से क्रत्यों से जाहिर हो रहा है कि वक बोड किसे ने बनाया था जिस पर चालिस पर कोई ज़राद नहीं ज़रा हुआ रहा हूं उस पर भी आ रहो सारी चीज पहले इनका कंड़क्ट तो आ जाए ना जरा कंड़क्ट आएगा उसी से कि पर्मीशन नहीं है संग्रक्षण की पर्मीशन तो है जब तुस्टी करते हो तो आप सीमाई सारी लांग जाते हो बख बोड़ आपने बना दिया आज बख बोड़की साड़े चार लाग करोड की प्रॉपर्टीज हैं इंडिया गौवर्मेंट के पास ब्रहा लाग कि प्रॉपर्टीज कि ने बनाएं आप क्यों देते थे इस सरकार ने आके खतम की आप बड़ी खुब्स आप पांच करोड चात्रों को चात्र वृत्ती मुस्लिम चात्रों को किस को आपने दी पर पांच करोड़ की देखो संग्दान इजाज़त दे रहा प्रोटेक्शन क डिये प्रॉपर्प कि नहीं दे रहा हुए फरक समझना होगा क्या पीजमेंट क्या रेवडी वाला चक्कर था कि यह रेवडी है या कुछ और है उसको डिफाइन के लाए हम संदान की बात कर रहे हैं हम संदान की बात क्रीसology कर रहे हैं तो कैसे बनेगार देखिए अपनन मुझे बास इतना बताईए आप कि 1936 में मुस्लिम लीग डिवाइसिव पॉलिटेक्स कर रही थी, अगर अगर अगरी हैं इस बात से कि वो डिवाजनकारी पॉलिटेक्स 1936 में कर रही थी, तो 40 में आप क्यों खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्व युद्ध चल रहा था, दूसरा विश्व युद्ध, दूसरे विश्व युद्ध में कॉंग्रेस ने एक अश्यूरेंस चाहा ब्रिटिश से कि अगर हम अपने सैनिक भेजेंगे युद्ध में तो आप हमें आश्वासन दो कि युद्ध के बाद भारत की आजादी के दस्तावेज पर दस्तखत करोगे, बिटिश्व ने मना कर दिया, कॉंग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया, वहाँ जाकर आप इंदू म दिखाया है, उनका डिवेंस के है, उनका डिवेंस यह कि नहीं जब बाद करते हो, और वह कैसे करते हो, यह कंडक्ट है, जब आप PFI और SDPI support करने की बाद करता है, और आप उस पर मौंधारन कर लेते हैं, तो क्या जाहिर होता इस बहुता है? इसके बाद सच्चर कमीशन की रिपोर्ट आती है सच्चर कमीशन की रिपोर्ट आप फॉरन खड़ा-खड़ लागू कर देते हैं यह क्या जाहिर करता है मतलब हमाँ इनका कंड़क्ट देखके पुर्दान मंत्री जी ने ये बात कही है कि इनका तुष्टी करान का जो मोह है वो छोटने वाला नहीं और जब इनके घर का आदमी लोगों के साथ आप सरकार बना ले तर तो तब क्या होता है कौन सी सरकार बना लिए हमने कश्वीर बनाई ना बिल्कुल में तीन चार्ट छे महीने बाद तो खतम भी तो कर दी हूँ के दुबारा चुनाओं पर जाना पड़ेगा यह कोई सरकार बनाए यह समधान की विवस्ता है तो अगर उस वकद हमने बना लिया उसमें क्या नुक्सान कि नहीं आपके नए के साथा घड़ी को भाया ही वही वारा ने इसमय ही विवामफेडों के साथ कड़ी होने वाली näंट अनल हो country का कश्मीर की पार्टीं को मनद्ध को संट्रक्षन रे वालए किस ने बता है अलगाववादी शब्द यूज किया है हमेशा किया है और अलगाववादी तक्तों का शब्द यूज किया है तीके डिवेट को आप डिवेट वो नहीं है अच्छा मैं डिवेट सिर्फ यह है कि गोसला पत्र में तुस्ट्री करन की लहक आ रही है कि नहीं आ रही है और उसक कि अपने लिखा हुआ है कि बैंकों को अलग से कराने के लिए डायरेक्शन देंगे यह तुष्टी करना कर रहा है तो एक वाजबी आप क्या कर रहे हैं आप एक मुसलिम को टिकेट नहीं देते ना लोग सबाव में देते ना विदान सबाव में देते उन्हें कैबिनेट मंत सब्सक्राइब से कंट्रोल होगा क्या यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर आप इस नहीं है घृष्टी साल पुरा ना घोशना पर आए अखांग्रेस के कंडक्ट का है सवाल कॉंग्रेस के कंडक्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोड़ेंगे तो मैं चालीस का सवाल कि अधियास कोई इतरा गंदा नहीं है उनके परदान मंतरी दो-दो अत्याई होई यह बकाइदा ठीके बाद समझें लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉल्रेट नहीं होगा ड्राग कर रहे हैं प्रटेक्शन करिए आप अपने क्यों बनाई अच्छा है माइन आप सबाने क्यों बनाई सरकार में पिछे चले गई फिर पिछे चले चौबिस में आप अठासी लाज को आना होगा अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में चार फीसिदी मुस्लिमों को आरेक्शन क्यों दिया तो यह सवाल एके वाजपी और डॉनों के वाली मुस्लिम लीग के साथ सरकार हिंदू महासबाने 40 में क्यों बनाई मरोच सिंग का कर सबसे पहले तो धैरे को प्रणाम आपके और आप मुझे बताईए कि मुस्लिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफेस्टों खीच लाई क्या बीजेपी आपको अपने तर कि भूख ऑड़ना का बहुत सं tien करते हैं एक प्रताप सिंग जी हमारे गुरू हैं सरदेव निता जी के भी गुरू है बीनोच सर जानते हूंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि न तेरा हैनेरा है यह सांगा है और नहीं समझी गई यne बा τι सबका है बेनामा इक्बाल की ए है कि भारती जनता पार्टी के जो नरेंद्र मोदी जी थे और जो उन्होंने बिहार के निवादा में जो सवाल खड़े की हैं चुकि नरेंद्र मोदी जी वाक पटुता में बहुत तेज हैं उनसे कोई पार नहीं पापाएगा वाक पटुता में चुकि जूट बोलने के भी वो है जी जैसे लोग जैसे लोग तो नहीं है वहां जो चारार चंपना में अपनी जिन्दगी गुजार देंगे वहां बुनियादी सवाल करने वाले लोग कहीं यह न पूछ दे बिहार के लोग बिहार के लोग कहीं यह न पूछ दे को शची नरेंद्र मोदी जी से कि पिछली बार जब आए थे तो उसी बिहार को कहें कि कित्ता दे दूं शाण 25500 करोड दे दूं एक लाख करोड दूं चलो एक 25,000 करोड बिहार को विशेस पैकेज दे दिया और बिहार को उन्होंने चार आने भी नहीं दिया यह बात कर रहे ते रिफाम की रिफाम क्या है रिफाम आपके डार्विन वाद से तो है नहीं अब डार्विन वाद को भारती जनता पार्टी पुस्तकों से अटा रही है इनका और देश में कितना है और आपके बिहार में कितना है सवाल यह है कि भारती जनता पार्टी बखू भी जानती है और आपने मुसल्मानों की बात कहा मुसल्मान की स्थिती क्या है रंगनात मिस्रा आयो की रिपोर्ट क्या है कि उनकी हाला दलिच से भी खराब है और हम अभी अभी बाटपेई सर्बाद करें कि इसकी जिम्मेदारी मरोज सिंगा का कॉंग्रेस को बनती है कि नहीं सचर कमीटी की सिफारिशें कब आई सचर यह हम बहुत जिम्मेदारी से पूछ रहे हैं और समाजवादी पार्टी के लोग और समाजवादी पार्टी को यह मानती है हमारे नेता कहते हैं कि हमारी भूमिका किसी एक धर्म भासाय और संप्रदाय से नहीं हमारी भूमिका संपूर नागरिक्ता से है और जिस संपूर नागरिक्ता को भारत के संभिधान के प्रस्तावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक राजनाइतिक समता देने की बात करी गई है जो सवाल आपने एके बात पर इसे कहा कहा के तथा कथी तो अलकील है यह बीजेपी से क्यों नहीं पूछते की राजनाइतिक भागेदारी उनको सिर्फ मुशल्मानों से इंडलीतों से सबसे जो तबका हग के हाश्य पर रहें कि बीजेपी जानती है कि हमारा यह सही तो करना चाहा रहें और भरपाकिस्तान बना यह झारहें यह कया तो यहीं तो राष्ट कि बात है चीक है मरोज मैं विनोध अगनी होती ही अब मुझे ये बताईए कि ये चुनाव जो मुझे उत्तर प्रदेश का चुनाव याद आ रहा है 2017 का पहला चुनाव 2022 से पहले वाला साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते ये माहौल बनने लगा था कबरिस्तान शम्शान कबरिस्तान दिवाली रमजान तो ये चुनाव 2024 का मुझे पर लड़ा जाएगा और ये जो मुस्लिम लीग का जो अटाक हो रहा है ये किसे नुकसान किसे फाइदा देखिए मैं बार बार कहता हूँ हर बहस में कहता हूँ इस बात हूँ पहले तो प्रताब जी का नाम लिया मनोज सिंकाका ने तो उद्य प्रताब जी की एक लाइन मैं भी सुनाना चाहूंगा बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुद्या का राममंदिर का अंदोलन चला था नभ्य के दशक की बात है तब उन्होंने लाइन लिखी थी आप तो सब पा सवाल है पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का मैनिफेस्टो देखा उसमें मुस्लिम शब्द कहीं नहीं माइनेटी शब्द है हर जगे और यह बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नर्सिमाराओं की जमाने में वो उसका शुरू की गई थी जब तो अब सवाल है ठीक है मुस्लिम सबसे बड़ी माइनर्टी है वो 14-15 परसेंट है बाकी दो तो इन तीन तीन परसेंट है जाला बड़ा शेर उनको ही मिलता है तो इसलिए जिसकी जितनी संख्या भारी शेर उसको वाज है जैसे लेक्रोल पॉन्ड में सबसे बड़ा शेर अब यह है कि दृवी करण की राजिनीती आखिरकार अंतता भारतिय अंता पाईटी का सबसे बड़ा हथियार है यह 2017 का अब अभी जो इस तरह से मुस्लिम ली का घोशनापत्र बता दिया कि मुझे तो मैं पत्रकार किनाते मैं कह रहा हूं मैं इस पूरे घोशनापत्र को म सब माइनरेटी दिखाई पड़ती है अगर हाँ करनाटक वाला सवाल जरूर आपका मातुपूर्ण है और वो सुपरियाजी को जवाब देना चाहिए कि खाली मुसल्मानों के लिए क्यों और ये बात ठीक है कि सबको मुका मिलना चाहिए लेकिन सम्विदान में ये ब्योस के साथ वो गलत नहीं था इसलिए गलत रही था कि मैववा मुक्ति की पाइटी पीडीपी उसने भारतिय समिदान की शबत ली हुई है और मैववा की सानबुती भला रही हो आप जलगूरू से या इस तरह की तमाम लोगों से लेकिन उनकी पाइटी चुनाओ लड़ती रह है उसका पूरा बीटेल में पढ़िये तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समर्थन नहीं किया और वह हमेशा उसके मंत्री जो थे मैं उनका नाम भूल रहा हूं वह तो जब वह उसमें मंत्री से क्या कहते हैं यूपे सरकार में मंत्री रहे और उसके पहले मंत्री रहे यह चिपक जाएगा कि बीजेपी तो करेगी उसको बीजेपी का क्या एंडा है बीजेपी को खेरेगी मुस्लिम तुस्की करन का आरोब जो है यह शब्द अडवानी जी ने अब शुरू किया था अपीस्मेंट पॉलिटिक्स का और उस वक्त हमारे बातपेई जी के जो ने बड़ी वो कर रहे हैं तब रामविलास जी जो बोलते थे वो आज से बिलकुल उल्टा था जो आज इनकी पाइटी स्टैंड ले रही है तो विनोट जी तो हमेशा मैनेटीज में मुसल्मानों को सबसे आगर रहते थे चौबीस में चौबीस में नहीं तो मैं इसने कहना करते हैं यह चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रेस की तरफ से भी मैं तो उननीसो चालिस और चाथिस की बात भी कर रहा हूं तो सथा पावर इस दी आल्टीमेट टूथ जिसके लिए आप लड़ रहा हैं जिसके लिए कॉंग्रेस भी लड़ रही है नई सही बात है हम तो लड़ते ही रहें लड़ते लड़ते हमें जाके 45 साल बाष सत्ता मिली पहली बाद उनीस सो बिराआटे में हम लड़ते ही रहे हम ते वैल्यूज चेंज नहीं की अभी बहुत प्याद से विनो जी की अक्सर सारी बातों पर मैं अग्री करता हूँ लेकिन आई उएमल पर विनो जी मैं आपसे 100% डिसाग्रीड हूँ क्या ये सही नहीं है कि मदरास प्रेसिडेंसी में मुहमद इसमाइल जो थे इंडियन मुस्लिम लीग के सदस थे जो बाद में पाकिस्तानी मुस्लिम लीग बना और जिन्ना गए पाकिस्तान वो नहीं गया उन्होंने यहाँ पे इंडियन मुस्लिम लीग की स्थातना की और क्या ये सही नहीं है कि 1950 के सविधान के स्थातना दिवस में उसी मुहमद इसमाइल ना ये प्रस्ताओ दिया था कि भारत में शरिया कानून मुसल्मानों के लिए होना चाहिए जिस पर सरार पटेल ने रिफ्यूस कर दिया था तो फिर कैसे नहीं वो जिन्नावाली मुस्लिम लीक के समर्थक हुए आज भी हैं इसे उसको डिफेटर नमबते हैं ये बिकुल एतिहास के पनों में और गोंगरसी तिहास ने एक विड़ गरिमा जी एक तो आपने आपने बहुत लंबा आपने बहुत लंबा बोला मुझे दस सेकेंड और दीजिए आप पहली बार एक ऐसे एंकर में ने देखा है कि जो अपने सवाल रिपीट करता हो चाहे मुझ से चाहे वाजपई जी से भी बोले और विनोज जी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुवी करण की सियासत की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है चुनाव आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे मुद्दे पर बहुत एहम होगा कि ECI क्योंकि इंडियन पीनल कोड की 153 एक वोईलेशन का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है क्या कहता है चुनाव आयोग नजर रहेगे सभी का बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है प्रणाम में गारिमा सिंख सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूँगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब 10 दिन का वक्त बाकी है 19 एपरिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जमर्दस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बौचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूँ इसकी कमान संभाली है वीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बौचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और ये चुनावी घमासान शुरू कि इस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें 25 गिरंटी पांच नियाए और 25 गिरंटी जिसमें MSP का जिकर है जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाक रुपाय सालाना का जिकर है जिसमें 30 लाक युवाओं को नौकरी का जिकर है ग्रेजुएटेड युवा पहुआ किस बात पर हुआ कि ये जो कंग्रेस को गेरने की चौदर अरफ बीजेपी की तरफ से कोशिश है ये किस बात पर शुरू हूई ये भी मैं आपको बता दू ये कहा गया बीजेपी की तरफ से कि कॉंग्रेस के इस घोशडा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूं कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बहुत जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब वो प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोषणा पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूं सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोषणा पत्र में वही सो जलकती ह जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी ये पहला बयान फिर दूसरा बयान साथ एप्रिल को नवादा में इंडी गडबंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना है दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के विचारों की चाप हैं कोंग्रेस ने घोशना पत्र नहीं बलकि तुष्टी करण पत्र जारी किया है और फिर तीसरा बयान आज पीली भीट में दिया प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी ने कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र बनाया वो कॉंग्रेस का है ही नहीं बलकि मुस्लिम लीग का गोशना पत्र लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट यानी CAA का भी विरोध कर रही है और ये सि ने इसी तरीके का हमला की और जेपी नडडा ने तो एक और बात कह दी कि जिस मुस्लिम लीग ने 1929 में धर्म के आधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमंता बिस्वा कह रहा है घोशना पत्र पाकिस्तान क कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशना पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुची ये बता देती हुए आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधाइशु त्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपैरिजन भी है 1936 का और 2024 का गोशना पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया परसनल लौ की रक्षा करेंगे 2024 में भी अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कंग्रेस कर रही है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निर्पेक्ष देश है दूसरी बात तीसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप यह 1936 में मुसलिम लीग ने कहा था 2024 में कॉंग्रेस ने यह कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे यह तीन पॉइंट हैं हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्थे में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ति करण के लिए आसान कर्ज देंगे यह मोटा मोटी तीन पॉइंट मैंने आपको बताया और कुल मिलाकर यह साथ पॉइंट से अब कोई भी पाटी राजनीतिक पाटी अपने ऊपर यह आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करण कर रही है अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा समाला खुद मलिकार जुन खड़गे ने क्या कहा उन्होंने मलिकार जुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारत छोडो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों का हाने के बजाए हिंदू मुस्लिम करने में लगें ये सच है कि प्येम मोदी बॉखलाए हुए है आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जेराम रमेश भी बोले जेराम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मं अधी बोली अशोग गहलोत बोले सलमान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आई पी सी की धारा 153 ए का वोयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आप नहीं लगा सकते किसी पार्टी पर बोरे नेता कर डेलिगेशन लेकर पहुचे चुनाव आयोग के दफ्तर और जो छे शिकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रदान मंतरी नरिन रमोदी के खिलाफ दी अब यहां से मैं दो चीजें और आपको बता देती हैं क्योंकि प्रेस कॉन्फरेंस के जरीए बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल मे अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले की मुस्लिम लीग थी जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि मुस्लिमों को अलग राष्टर चाहिए पाकिस्तान बना मुहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान चले गए केरल म में हैं वही मुस्लिम लीग है या कोई दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेप में बताती हूँ जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जोड़ा जाता है वह 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहोर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लिजे ये आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनिय मुस्लिम लीग आई यू एमल चैनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसमें कॉंग्रेस में शामल है यू डी एफ ये उसका हिस्सा है और कई राज्जियों में उन्होंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी ठीक ठाक कपासिटी में ये आई यू एमल है जो पुरानी मुस्लिम लीग थी उसके कुछ नेता जिनोंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन मुस्लिम नेता थे उन्होंने फैसला किया कि हम ये आई यू एमल बनाएंगे इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग ही है तो ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल गमासान बढ़ता हुआ नसर आ करहें बगैर यह सोचे कि यह देश एक सेक्यूलर देश धर्म निरपेक्ष देश मैं दो बयान सुनाती हुआ को फिर आगे बढ़ें को कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुस्लिम लिख का घोशना पत्र लिखता है तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा सिये एका भी विरोग कर रही है हम यह बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय भाजन में यह लोग लगे रहते हैं कि समाज का भाजन यह लोग कर दें और फिर आके इलजाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिल्कुल वैसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डाटे नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो विभाजन होगा इस देश का अगर रोजगार देंगे महिलाओं को अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोग देंगे तो वो विभाजन कारी होगा ऐसी बात क्यों कहते हैं यह शोबा नहीं देता है पधान मंत्री को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए पचीस गिरेंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशुणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो महमान मेरे साथ जुड़रा है इस पैनल में मैं परिशे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोक है राष्ट्रिय प्रवक्ता है भारतिय जनता पाति के सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जुड़ रही है राष्ट्री प्रवक्ता कॉंग्रेस पाती बिजनिस जॉनलिस्ट फॉर्मर बिजनिस जॉनलिस्ट मनोच सिंग काका मेरे साथ हैं बहुत सारी किताबें पीछे दिख रही हैं खूब परते हैं प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के मेरे साथ एके वाजपे स्टुडियो में हैं पेशे से वकील हैं वकालत करते हैं सुप्रीम कोट में और लजपी आर के राश्ट्रिय प्रवक्ता हैं मुख्य प्रवक्ता हैं स्टुडियो में एक और बहुत खास मेमान वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखें इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी दिर बाद डॉक्टर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आरजेडी राश्ट्रिय जनता दल बिहार अजे आलोग पार्टी विद्धा डिफरेंस कहने वाली पार्टी प्रुग्रेसिव अप्रोच के साथ बढ़ने वाली पार्टी कल राजनात सिंग ने भी कहा हम प्रुग्रेसिव हैं एमेसपी पर बात करते करते नौकरियों पर बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह मुस्लिम लीग में हिंदू-मुसल्मान में क्यों अटक गई भई गरिमा जी बिलकुल सही बोल रही हैं आप हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए Congress Party जो कहे वोही सही न खाता न भखी जो Congress कहे वही सही क्यों बात करना चाहिए डिवे ठी क्यों करना है Congress party है देश के बारे में कुछ भी बोल सकते है उनका वीजन है देश के बारे में देश को ऐसी ही ले जाएंगे जड़ा निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था और 48 की डॉक्यमेंट में आज तक मुझे एक पन्ने पर एक पन्ने का सिर्फ मुस्मानों पर डॉजियर तो आज तक दि 96 एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक माइनॉर्टी लिंग्विस्टिक पर एक पन्ने का डॉक्यमेंट्री एविदेंस तो आज तक कोंग्रेस पाटी नहीं दिया पहली बार दे रही है आप कहते हैं बात ही नहीं करना चाहिए क्या विजन है पार्टी का भई एक सो चालीस करोर की जनता के गाए एक पंदरफ परसंट पर एक पन्ना और क्या पन्ना एक पर एक पन्ना कॉंग्रेस विल एंशूर माइनॉर्टी विल हाव परसनल लॉव राइट्स मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं आयूमल तो कहता है कि परसनल लॉव बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए शरीया की तरफ बढ़ना चाहिए तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म्स ऑफ परसनल लॉव की बात करते हैं रिफॉर्म्स ने कल को कही है कि शरीया हम पर लागू होने ती जैसे मुहमाद इस्माइल ने कॉंस्टिट्यूशन के सभा में बोला था पटेल जी ने नाकार दिया था आज की कॉंग्रेस माल लेगी आप कहते हैं तो प्लेशन लूगी फिर मैं आपको इंटर्वेंशन नहीं दूगा आपको इंटर्वेंशन आज नहीं दूगा वो जरूबी है मेरी बात जानी चाहिए आप इंटर्वेंशन मत बात में बोलिएगा मुझे पता है मुझे पता है डिबेट कहां जाएगी ठीक है न इस देश के 82% हिंदूओं को मेजोरिटेरिनिजम के का नाम देके आप नेगलेक्ट करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुएं दिल है कि क्या है भी या दरिया है बोते नहीं है वो गोता लगाने के लिए आप एक बास समझिए घरिमा जी भारत की चेंजिंग डेमोग्राफी और भारत की चेंजिंग लिट्रिसी रेट ने पूरा खेल बदल दिया है भारतिये जनता पार्टी पहली बार सत्ता में तब आई जहों लिट्रिसी रेट 50% से उपर भी पर ले आती हूं आपको डॉक्टर अजे आलोग आपके पास रौका था आप के लिए पिरिमा जी ता आपके आपके काम को यह बात करेंगे हम यह बात करेंगे जब हूं अपना मैने फेस्टो लाएंगे उस मैनिफेस्टो में अंतर देखिए गा ठीक है हमारे मैनिफेस्टों में आंतर देखिये का खाय जाहों कहते हैं कि हम प्रोग्रसिव हैं हम पार्टी इस दिखेगा हमारे मैनिफेस्टों में हम यह कह रहे हैं कि विल इंशो scholarship for Muslim children to study abroad क्यों हिंदू के बच्चे नहीं है इसाइयों के बच्चे नहीं है सिखों के बच्चे नहीं हैं वो वी रेश में पंढ़े जाएंगी उनकी scholarship का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी मुसल्मानों के लिए उठाएगी के माइनोरी के देफिनिशन के मैडम लेकिन इसी मुसल्मान मैंनोरी जिसकी आपकी पूरी पार्टी अप फिर आप एक सेके अप सुन लिजे फिर डॉक्टर आजया आलो मैं सवार को पुछू नहीं यह तो मेरी खाना बहुत अच्छा बने यह मेरी जिम्मदारी है सर मैं मै हाँ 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 एक मिल्कूल बताते हैं अब ठीक इसका जवाब ले लिजे मुसलिम लीक के साथ शहवा प्रशाद मुकरजी ने सवाल सरकार जब बनाई तो वह विभाजित इंडिया था विभाजित हिंदुस्तान जब हिंदुस्तान का मजभी आदार पे बटवारा हो इस समय की बात कर रहा हैं आप उस समय भी टू नेशन त्योरी पर मुसलिम लीक काम करता था पूर्ण इंडुस्तान तो है नहीं पूर्ण इंडुस्तान तो एक मिनट गरिमा जी दूसरी बात अबको बता हो खाना कितना बी अच्छा पढ़ोस के दीजिये न अगर उसमें चिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जाते हैं जहरीदा हो जाते हैं अब आपको खाना खाना है आप खाई एक पिनिट हमारा काम है बता है मैं जवाब देने का मौका दूँगी 1936 के जिस गोशना पत्र का आप जिकर कर रहे हैं अगर मुस्लिम लीग 1934 में डिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिलकूल बना रहे थे मैं तो कही रहा हूँ कि आव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई क्योंकि वो राजनितिक की डायमिंट जान में डिवाइसिव आज कौन सब मजबूरी है आज कौन सी मजबूरी है कि आपके एक अलाई एक मिनट अब सुन लीजे आज कौन सी मजबूरी है कि आल इंडिया मुस्लिम लीग के बारे में करनाटका का चीफ फिनिस्टर जो कॉंग्रेस का अलाई है वो कहता है कि राउल गांदी के नमांकर नीतरा में मुस्लिम लीग कहती है कौंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे आप उसने सवाल नहीं उठा रही है और वो मेभूबा मुफ्ती जो आतंकियों को खुले हो गया विभाजन का दंश जेल चुके अब कॉंग्रेस पार्टी के आइडियोलजी पे चलें तो फिर विभाजन का दंश जेलना पड़ेगा इनके एक MP ने कहा कहा कि साउथ इंडिया को अलग हो जाना चाहिए उस पे तो आप कोई डिबेट नहीं गर्मा सिंग ने सवाल नहीं पुछे क्या विभाजन हो जाना चाहिए साउथ और नौर्थ का महबुबा मुफ्ती के साथ चुनाओ लड़ रही है अरे अरे आप ने सरकार यह नहीं चिपकेगा गर्मा जी कुछ नहीं आलाई है यह नहीं चिपकेगा मुझे चिपकाद है कुछ है चिलाते रहे लोग कि खून की नदिया भाएंगी खून की नदिया दो दूर छोड़ी है इच्छा टाग भी कुछ नहीं बहा लेकिन आज उसी महबुबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बर्फ खिलते हुए फोट से जहरीला खाना अच्छा नहीं होगा चालीस का जवाब दे दीजी मुझे मैं आगो बढ़ जाओगी इंदुस्तान था मौजुदा राजिनतिक परिस्तिति के आप अगर 88 साल पुराना मेनेफेस्टों खाकर लाएंगे मुस्लिम लीग का तो मैं ये पूछूंगी कि 36 के म के बावजूद कॉमन मिनमम प्रोग्राम पे सरकार बनी अब विवाजित हिंदुस्तान था जो लोग जो लोग शरिया के चकर में रहते थे माडम आज उस शरिया के साथ हाथ मिला के कॉंग्रेस चल रही है हम से सवाल पूछने के जगए जड़ा कॉंग्रेस से सवाल क्यों होना च्वाइब करना चाहिए हमारा यूसी सी की बात करता है तो फिर परस्नलाग को प्रमोट क्यों करना चाहिए यह यह देश मुसलिमों का नहीं है के देश सबका है यह देश सिर्फ मुसलिमों का नहीं है यह देश सबका है चाहे हिंदू हों, मुस्लिम हों, सिखों, इसाई हों ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है सिर्फ मुस्लिम प्रमोशन्स की बात मत कीजिए लेकिन सुविदा के हिसाब से आप सुविदा के हिसाब से आप भी खेल जाते है आपकी रगों में बस गया है बेकार आपकोशिश करें नहीं चिपकेगा, यह हमारी रगों में नहीं है, आपकी रगों में तो ऐसा है कि रग के अंदर से दिखता है, मैं क्या करूं क्या यह मेरे बस में है, यह तो मेरे रग रग में है, यही कॉंग्रेस की रग रग में है, यही घमण्डियों की रग देखिए हर जगा हाई मुस्लिम हाई मुस्लिम मुस्लिम सीटों पर लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों आपस में सर फोड़ लेंगे मून ऊच लेंगे एक दूसरे का इन गरिमा जी तभी मुस्कुराएंगे यह राम से मुरादा बाइद का चाहिए अब देखेंग यह कि सबसे पहली बात तो यह कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप यह पॉइंट बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोशणा पत्र में कि अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता करेंगे देश में बहु संख्यक वाद के लिए को मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहां पर इनके बड़े बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंतरी मोदी ने दो चीजे साफ कर दी कि दीमागी और नैतिक दिवालियापन उपर से नीचे दोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बिचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि यह न्याए पत्र हर उस चीज़ का समाधान है जो समस्या इन् देंको छाप नजराती है मुसलिम लीग की. हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युवाओं की, बेरोजगारों की, महिलाों की, किसानों की, श्रमिकों की, उन लोगों की जो हाश्चिये पर हैं और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे. हमारे मैनिफेस्टों पर चाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इन्होंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टो पर चाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफेस्टो पर चाप है उन किस मंतरी ये बनाए रखते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप हैं जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पैदल चलवा दिये मोदी जी ने हमार ये इस देश का विदेश मंतरी कहता है हम चोटी कॉनिमी है चीन बड़ी कॉनिमी है हमारे मेनिफेस्टों बचाप है दलवान के उप्रदाल लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूं कि आपका घोशणा पत्र आप कहते हैं पांच नियाए 25 गरंटी लेक 10 लिए 1वी सदी मुसलीमों का वोट अगर नहीं मिला तो पार्टी को बड़ा नुकसान होगा यानि की वह अगर अपनी कॉंस्टिट्वेंसी एडरेस कर रहे हैं तुस्टी करन तो आप भी अपनी कोंस्टिट्वेंसी एडरेस कर रहे हैं अ कुछ इस Ça से बीज़ें पी सार करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्हों ने यह उल जलूल की बाते की और अब मैं आपको तथ्य बताती हूं यह बात कर रहे हैं मुस्लिम तुष्टी करर की हमारे मैनिफेस्टों में अंग्रेजी में भी इनका हाथ तंग है और हिंदी में भी तंग है क्यों क्या गलत कहा हमने इसमें मौलाना आजाद की जो स्कीम है स्कॉलर्शिप की उसमें मुस्लिम्स को उसमें सीख को उसमें पार्सी को उसमें बुद्दिस्टों उसमें क्रिस्चिन्स को मका मिलता है जाकर देखिए इक्वल डिस्ट्रिब्यूशन स्कॉलर्शिप का क्या गलत करनाटके हैं लेकिंगाल बागों को 4 पी आरक्षन देते हैं सुप्रिया सवाल उठेगा कि नहीं उठेगा में बताती हूं आपको यह मैंणिस ऱ्मारा नियाए पत्र का नाम है इसके 5 स्तंब यूबा नयाए किसान नयाए श्रमिक नयाए और हिस्सेदारी नयाए और हम क्या कहते हैं हम इनकी बनाई हुई हर बखेड़े को इनकी बनाई हुई हर समस्या को इनके बनाई हुई दसकाल के अभिशाप को समाप्त करने की बात करते हैं हमारा कहना है और मुझे अब एक मिनिट का टाइम यहा कि हार काप जाए हम अगनी वी कुर्न काट टैकेंगे और पूर जे ना डॉक्त आज्टर आजया आलोग भी सुन ले मुझे यह बता दोचें कि अगर आप ये कहते हैं कि मुसल्मान चात्रों के लिए आप से कुलर मुल्क में विश्वास रखती हैं ऐसा में विश्वास रखत यह भारतिय जंता पार्टी जूटी फरेवी जुम्ले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पढ़ लीजे पॉइंट नंबर चार चाप्टर में हैं कॉंग्रेस विदेश में अध्यन के लिए मौराना अजाद छात्वृत्ती को फिर से लागू करेगी और छात्वृत्ती की संख्या बढ़ाएगी इस स्कीम के अंतरगत सिर्फ मुसल्मान नहीं आते हैं प्रधार मंत्री को भी नहीं पता है उनके बद्दमाग बेलगाम प्रवक्ताओं को भी नहीं पता है इस चात्वृत्ती के अंदर बुद्धिस आते हैं जैन आते हैं क्रिस्चिन आते हैं पार करनाटक का जो रेजर्वेशन है मुसलिमों को चार फीसे दी आरक्षन दे दिया आपने करनाटक में बीजे पी आई उनों ने खार कर दिया क्यों करते हैं उस पर भी आती हूं आ रही हूं दो मिनट रुख जाएए पहले मैं बात करूंगी अपनी जिसके लिए ये बे उत्तर हैं निरुत्तर हैं इनके पास एक शब्द नहीं है और मैंने कहा इन्हों ने इस देश पर बेरोजगारी का भिशाप लादा आज हर घंटे दो युवात महत्या कर रहा है हम कहते हैं तीस लाग सरकारी नौकरी देंगे एक लाग का स्टाइपिंड देंगे पेपर जो लीक ह होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार फेकेंगे वापस जैसे नौकरी बहाल होतीती करेंगे आप मुझे 30 सेकंड का मौका और दीजिए हम नारी नियाए की बात करते हैं हम क्या कहते हैं महालक्ष्मी में गरीब परिवार की महिला मुखिया को हम एक लाग करके दिखा रहे हैं हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षण सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे हम अन्रेगा का मान दे 400 रुपए प्रतिदित बढ़ाएंगे करनाटक का प्रशन मुश्किल है क्या सुप्रिया अरे एक मिनट रुख जाइए मेरे मैनिफेस्टों पर चर्चा है मुझे तो बोलने दीजेगा 30 सेकंड तो बोलने दीजे चर्चा तो मेरे मैनिफेस्टों पर और उसके बाद हम कहते हैं कि हम किसानों के लिए MSP की कानून करनाटक का जवाब है सुप्रिया मुझे ये बता दीजे करनाटक का जवाब है आप के पास? आप बोलूजे फिर मैं बोलूगे ये हमारा मैनिफेस्टो है और हमारे मैनिफेस्टों में पूरी तरे से ऐसी कोई बात नहीं है जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके प्रधान मंत्री मोधी की भाषा उनकी शेली उनकी नफरत ये दंश ये देश सहरा है ये असलियत है ठीक है करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रखर प्रवक्ता खेर मैं दुबारा लोटूंगी आपके पास मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या ये जो 88 साल प्रोग्रेसिव पार्टी 88 साल पुरा ना घोशना पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं है कि उन्हीं के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने मेह भुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली आपके घर में घुसके मारे कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफ्लेट इंफ्लेशन किया देश की सीमा में उस पर बोलते नहीं है बुर्दान मंत्री ने अगर ये कहा कि इनके घोशना पत्र में मुस्लिम की चाप है तो क्या गलता है यह तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साथ थे और सोनिय गंदी जी ने कमेंटी बनाई थी चार मेंबर की और उसकी रिपोर्ट पढ़ लो आप जो रहा क्या का था कि कॉंग्रेस की आर इसलिए हो ये क्योंकि कॉंग्रेस मुस्लिम अपीजमेंट करती रही यह बकाई दा लिखा हुआ तो जब इनका आदमी कह रहा है तो प्रदान कि विरेवर से इंग वह ब्यान है कि कमेंटी की रिपोर्ट है जो कमेंटी सोनिया गंदी जी ने मनाई यह बकाईदा उनका एडमीशन है खुदी अगर उसके बाद भी शाम को भूला हुआ आदमी अगर सब्सक्राइब आप अपीजमेंट नहीं करते तो रहे के बाच पर ह आप क्या करते हैं एक से जवाब देदी आप सारव बोलोगी क्या बस चारा आप यह बलो तो पहले मैं एक जरह सा बोलों चाहिए हमारा हमारा साविधान जो नहीं मैं कुछ और क्या है आप भी गोशना पत्र लेकर आए सुधान शुत्रवेदी इसमें इनोंने कहा चाह चा कर रहा हूं कि जो प्रदान मंत्री जी ने कहा या सुधान सुभाई ने कहा वो कोई गलत नहीं कहा है और वो उनके पास्ट कंड़क्ट से क्रत्यों से जाहिर हो रहा है कि वक बोड किसमें बनाया था जैसे पर चालिस तर जराब मैं आ रहा हूं उस पे भी आरो सारी चीज पहले इनका कंड़क्ट तो आजाए ना जरा कंड़क्ट आएगा उसी से प्रूब हो जाएगा कि आजी इनका आपीजमेंट की तरफ द्यान जादा है तुष्टिक देखिए कांस्टूशन क्या कहता है कि माइनोर्टी को प्रटेक्शन करोंगे दिएर जी डिफरेंस बिट इनिया गौवर्मेंट के पास 12 लाग करोड की प्रपरटी तो उनके पास चार लाग करोड की प्रपरटी किसने मनाया हाज्यमें सबसीजडी आप क्यों देते थे इस सरकार ने आके खतम की अभी आप बढ़ी खुब्सित आप पांच करोड चात्रों को चात्रवृति मुस् अगर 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 अगरी हैं इस बात से की वह डिवाजनकारी पॉलिटेक्स अनिस्सों चाटिस में कर रही थी तो 40 में आप क्यों खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्व युद्ध चल रहा था दूसरा विश्व युद्ध दूसरे विश्व युद्ध में कॉंग्रेस ने एक अश्यूरेंस चाहा ब्रिटिशर्स से कि अगर हम अपने सैनिक भेजेंगे युद्ध में तो आप हमें आश्वासन दो कि युद्ध के बाद भारत की आजादी के दस्तावेज पर दस्तखत करोगे ब्रिटिशर्स ने मना कर दिया कॉंग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया वहाँ जाकर आप इंदू महासबार मुस्लिली के साथ सरकार बना लिए उस लुद्ध कर रहे हैं कि क्या इस घुसरा पत्र में मुस्लिम के प्रती कोई ज्यादा एक्स्टा ओर्डरी अट्र बात करते हो तो आप सारा का सारा टिल्ट जो करते हो वो मुसल्मानों के प्रती करते हो और वो कैसे करते हो वो ये कंड़क्ट है जब पी एफाई और एसड डी पी आई सपोर्ट करने की बात करता है वो और आप उस पर मौन धारन कर लेते हैं तो क्या जाहिर होता है इस बात इसक्रत जो है इसके बाद सच्चर कमीशन की रिपोर्ट आती है सच्चर कमीशन की रिपोर्ट आप फॉरां खड़ा-खड़ लागू कर देते हैं यह क्या जाहिर करता ह इनका कंडक्ट देखके पुर्दान मंत्री जी ने ये बात कही है कि इनका तुष्टी करान का जो मोह है वो छोटने वाला नहीं और जब इनके घर का आदमी लोगों के साथ आप सरकार बना ले तर तो तब क्या होता है कौन सी सरकार बना लिए हमने कश्वीर बनाई ना कश्वीर में तीन चार्ट छे महीने बाद तो खतम भी तो कर दी हो देखें बरूस कीजिए ढ़ाई साल सरकार चला या आपने के वाज़ पर देखें और धाई साल बाद भी में बूबा मुफ्ति कहती रह गई गर्मा जी कि लोक तंत्र में सरकार का कईवरी क्या हो के नंबर गेम ऐसा बन जाता है कि दुबारा चुनाओं पर जाना पड़ेगा यह कोई कंपिजेशन सरकार बनाए यह समधान की विवस्ता है तो अगर उस वकत हमने बना लिया उसमें क्या नुक्सान की अगर आपकी नजर में वह आतंकवादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला है तो आपने मैबुबा मुफ्ती के साथ जाका जरकार क्यों बना लिए कश्मीर की पार्टियों को आतंकवाद को संद्रक्शन देने वाला किस ने बता है है हमेशा किया है और अलगावदी तकतों का सब्द यूज किया है तिके डिवेट को आप डिरेल कर रहे हैं डिवेट वो नहीं है डिवेट सिर्फ यह है कि गोसला पत्र में दुष्टी करन की लहक आ रही है कि नहीं आ रही है और उसका जवाब बड़ा सीधा है कि बिलकु में आपने लिखा हुआ है कि बैंकों को अलग से रिन मौया कराने के लिए डारेक्शन देंगे यह तुष्टी करन कर रहे हैं तो एक वाजबी आप क्या कर रहे हैं आप एक मुस्लिम को टिकेट नहीं देते ना लोग सबहा में देते नहीं कैबिनेट मंत्री नहीं बनाते टिकेट लेने का कुई हवाला कंस्टिशन में है कि हम किसको टिकर देंगे किसको ली यह समधान से कंट्रोल होगा जिसम्दान की बाते नहीं हम समधान से चल रहें समधान में सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट का है सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोड़ेंगे तो मैं चालीस का सवाल पूछूंगी सवाल का जवाब सोच कर रखीगा कांग्रेस का इत्यास कोई इतरा गंदा नहीं है उनके परदान मंतरी दो-दो अत्याई होई यह बकाइदा ठीके बाद समझे लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉल्रेट नहीं होगा ड्राट कर रहे हैं प्रटेक्शन करिए आप ने क्यों बनाई अच्छा है माइन अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में चार फीसिदी मुस्लिमों को आरक्शन क्यों दिया तो यह सवाल एक वाजपई और डॉक्टर अजय आलोग दोनों के लिए मुश्किल है कि 36 में विभाजनकारी पॉलिटेक्स करने वाली मुस्लिम लीग के साथ सर पॉलिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफेस्टो खींच लाई क्या बीजेपी आपको अपने टर्फ पर देखिए धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की स्वतंत्रता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग जी हमारे गुरु हैं सरदे नेता जी के भी गुरु हैं बिनोच सर जानते होंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि न तेरा न मेरा है या सबका है और नहीं समझी गइए बात तो नुकसान सबका है बेएद खुब और अलामा इक पाल की एक बात और आप आप कह रही थी किAllama इक बाल की भी एक लाइन है और हम बुल बुले हैं इसके ये बुल्षिता हमारा ना बहुत खुब तो जो सवाल यह है कि भारती जकनता-पार्टी के जो नरेंद्र मोधी जिते और फंतिने बिहार नवादा में तेज हैं उन से पार नहीं पापाएगा वाक पट नहीं के करूत जूत बोलने में अपने जिन्दगी गुजार देंगे वहां बुनियादी सवाल करने वाले लोग कहीं यह न पूछ दे बिहार के लोग बिहार के लोग कहीं यह न पूछ दे प्छली बार जब आए थे तो उसी विहार को कि किता दे दू करोड को भारती जनता पाटि पुस्तकों से रही है इनका रिफाम गोबरवाद बीजेपी का यह बात कर रहते केरल की केरल में सक्षड़ता दर कितना है 94 और देश में कितना सच्चर कमिटी की सिफारिशें कब आई सच्चर कमिटी की सिफारिशें लागू क्यों नहीं हुए आप पूछिये काँगरेस से आपके साथ घडवन्दन में शाAMIL है ये हम बहुत जिम्यदारी से पूछ रहे हैं और समाजवादी पार्टी के लोग और समाजवादी पार्टी को ये मानती है हमारे नेता कहते हैं कि हमारी भूमिका किसी एक धर्म भासाय और संप्रदाय से नहीं हमारी भूमिका संपूर नागरिक्ता से है और जिस संपूर नागरिक्ता को भारत के संभिधान के प्रस्तावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक राजनायतिक समता देने की बात करी गई है। से पिछणों से सबसे जो तबका हक के हांसिये पर है चुकि बीजेपी जानती है कि हमारा यह वहीं तो करना चाह रहें धर्म के आदार पर पर हिंदूस्तान बनाना चाह रहें यहीं तो हिंदूराश्ट की बात है ठीक है मरोज मैं विनोध अगनी होते ही अब मुझे ये बताईए कि ये चुनाव जो मुझे उत्तर प्रदेश का चुनाव याद आ रहा है 2017 का पहला चुनाव 2022 से पहले वाला साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते हैं ये माहौल बनने ल बढ़ा जाएगा और ये जो मुस्लिम लीग का जो अटाक हो रहा है ये किसे नुकसान किसे फाइदा देखिए मैं बार-बार कहता हूं हर बहस में कहता हूं इस बात को पहले तो मैं उद्धर प्रदाब जी का नाम लिया मनोश चिंकाका ने तो उद्धर प्रदाब जी की एक लाइन मैं भी सुनाना चाहूंगा बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुध्या का राममंदिर का अंदोलन चलना था नब्बे के दशक की बात है तब उन्होंने लाइन लिखी थी आप तो सब पानी बदब उतर गया रामंदिरी बन गया प्रदिश्था हो गई बन लेकिन उस समय लिखा था उस माहूल में कि अपनी जन भूमी तो राम जी संभाल लेंगे हो सके तो आपनी मात्रभूमी संभाल लिए तो यह मात्रभूमी का सवाल है कि भाई देश और गंभीर सवाल है पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का मैनिफेस्टों देखा उसमें मुस्लिम शब्द कहीं नहीं माइनरीटी शब्द है हर जगे और यह बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नर्सिमाराओ की जमाने में उसका शुरू की गई थी जब बावरी मजजिद का विद्धवन्स हुआ और उसके बाद मुसलमानों की नाराज़ सब्सक्राइब का सब्सक्राइब का सबसे बड़ा हथियार है यह 2017 का अब अभी जो जिस तरह मुसलिम ली का घोष्णापत्र बता दिया कि मुझे तो मैं पत्रगार किनाते मैं कह रहा हूं मैं इस पूरे घोष्णापत्र को मने पढ़ा तो माइनाटी शब्द में मुझे तो सब माइनाटी दिखाई पड़ती है अगर हाँ करनाटक वाला सवाल जरूर आपका मातुप मुझे लगता है जो आपने दो तीन पर मैंभुवा मुप्ति के सवाल उठाया तिक सरकार बनाना ना तब गलत था मुप्ति के साथ वो गलत नहीं था इसले गलत रही ता कि मैंभुवा मुप्ति की पाईटी पीडीप उसने भारतिय समिदान की शबद ली हुई है और इंडियन मुस्लिम लीग भी चुला रहती है इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग और जो जिन्ना के बुस्ति को अगर पूरा पढ़िए तो उसने कभी भी पाकिस्तान के समझान नहीं किया और वह हमेशा उसके मंत्री जो थे मुनका नाम भूल रहा हूं वह तो जब उसमें नहीं पसे मंतरी से क्या कहते हैं। यूपेस सारकार में मंत्री रहे है और उसके पहले मंत्री मंतिरए द्योगणदा सब्साइब में भी तो वह बाकाइदा जा करके भारतिय उसमें जो है जब कई बार विदेशियों में कुवेट में वहां पर फसेद उनको लाने मड़ी मदद की तो यह चुनाव में जो मुस्लिम लीग का एक नरेटव है यह चिपक जाएगा कॉंगर्स कैसे इससे फाइट करती कांगर्स शुरू किया था अपीजमेंट पॉलिटिक्स का और उस वक्त हमारे बातपेई जी के जो नेता थे रामिलास पास्वान जी वह अडवानी जी के अलोश्डा करते थे इसके लिए अपीजमेंट को लेगे आज बातपेई जी अपीजमेंट की बड़ी वो कर रहे हैं तब रा काइदा मुसल्मानों को अरक्षिंट दिया है वहाँ पर पस्वांदा मुसल्मानों को बिहार में दिया करते हैं अड़िया ये चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रस की तरफ से भी मैं तो उने सो चालिस और शचय की बात भी कर हुआ हूँ कि 36 निश्य दूरूप से उसे प्रस्ताव पास किया था लेकिन परिष्टनियां ऐसी थे कि हिंदुमा समाने मां सरकार बना लिए उनको साथ मिल करके अब उस समय आज से 80 साल पहले क्या इसी थी तो सत्ता परम सत्य ना सत्ता के लिए कॉंग्रेसी मनिफेस्टोल आई है और सत्ता के लिए बीजेपी निश्य मुस्लिम लेका तो सत्ता पावर इस दी अल्टीमेट टूथ जिसके लिए आप भी लड़ रहा हैं जिसके लिए कॉंग्रेस को एक लाड़े हैं नहीं से बात है हम तो लड़ते ही रहेंते लड़ते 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 हमें जाके 452 मीट कॉला में पहली बार उनिसस ग्याद्य नहीं की Sumerian नहीं है कि मदरास प्रेसिडेंसी में मुहमद इसमाइल जो थे उस वक्त इंडियन मुस्लिम लीग के सदस थे जो बाद में पाकिस्तानी मुस्लिम लीग बना और जिन्ना गये पाकिस्तान वो नहीं गया उन्होंने यहाँ पे इंडियन मुस्लिम लीग की स्थापना की और क्य गरिमा जी गरिमा जी एक तो आपने आपने बहुत लंबा आपने बहुत लंबा बोला मुझे दस सेकेंड और दीजिए आप पहली बार एक ऐसे एंकर में हमें ने देखा है कि जो अपने सवाल रिपीट करता हो चाहे मुझसे चाहे वाजपई जी से आप 36 और 46 माटक गई जा 40 का भी मैंने जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जामपल आपके सामने अभी मनोच काका ने दिया 14.8% अबादी है मुसल्मानों की उसको 20% और 25% पे ले गए यही चाहा थे गुरुदेव धन्ने हैं आप लोग चले समय मेरे पाश खत्म हो गया है मैं चातिती की सुप्रिया भी बोले और विनोच जी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुवी करन की सियासत की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है चुनाव आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे पर बहुत एहम होगा कि ECI क्योंकि इंडियन पीनल कोड की 153 एके वॉयलेशन का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है क्या कहता है चुनाव आयोग अज़र रहेंगे सभी का बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है प्रणाम में गारिमा सिंग सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूंगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब दस दिन का वक्त बाकी है 19 एप्रिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जबरदस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूँ इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी खुद इस बचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और ये चुनावी घमासान शुरू कि इस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें 25 गिरंटी पांच नियाए और 25 गिरंटी जिसमें MSP का जिकर है जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाक रुपाय सालाना का जिकर है जिसमें 30 लाक युवाओं को नौकरी का जिकर है ग्रेजुएटेड युवा बवाल किस बात पर हुआ ये जो कॉंग्रेस को घेरने की चो तरफा बीजेपी की तरफ से कोशिश है ये किस बात पर शुरू हुई ये भी मैं आपको बता दूँ ये कहा गया बीजेपी की तरफ से कि कॉंग्रेस के इस घोशणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूँ कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोषणा पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूँ सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोषणा पत्र में वही सोच जलकती है जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी ये पहला बयान फिर दूसरा बयान 7 एप्रिल को नवादा में इंडी गडबंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना है दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो घोषणा पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के विचारों की छाप है कॉंग्रेस ने घोषणा पत मुस्लिम लीग का घोषणा पत्र लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजन शिप अमेंडमेंट एक्ट यानी सी ए ए का भी विरोध कर रही और ये सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के हमले तक हमला सीमित नहीं रहा पूरी बीजेपी मनोज तीवारी हिमंता विस्वा सर्मा जेपी नड़ा राजनात सेंग निर्मला सीता रमर सब ने इसी तरीके का हमला की और जेपी नड़ा ने तो एक और बात कह दी कि जिस मुस्लिम लीग ने 1929 में धर्म के आधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उस के अशी कौंग्रेस बात को कौंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमंता विस्वा कहे रहें घोषणा पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्य मंत्री हिमंता बिस्वाश सर्मा अब ये जानना बेहत जरूरी है कि ऐसा घोशना पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुँची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशना पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुची ये बता देती हूँ आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधायन शुत्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपेरिजन भी है 1936 का और 2024 का गोशना पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया परसनल लौ की रक्षा करेंगे 2024 में भी अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कॉंग्रेस कर रहे है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निरपेक्ष देश है दूसरी बात तीसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप यह 1936 में मुसलिम लीग ने कहा था और 2024 में कॉंग्रेस ने यह कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे ये तीन पॉइंट हैं, हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा, खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्ते में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी, आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्ज देंगे ये मोटा मोटी तीन पॉइंट मैंने आपको बताया और कुल मिलाकर ये साथ पॉइंट्स है अब कोई भी पाटी राजनीतिक पाटी अपने ऊपर ये आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करण कर रही है अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा सभाला खुद मल्यकार जुन खड़गे ने क्या कहा उन्होंने मलिकार जुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रिसाद मुकर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रिसाद मुकर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्णर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारज चोड़ो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों क साथ देने को तैयार है अलावा इसके सुप्रिया श्रनेत ने प्रेस कॉंफरेंस की और सुप्रिया श्रनेत ने ये कहा कि दस साल बाद भी अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाने के बजाए हिंदू मुस्लिम करने में लगे हैं ये सच है कि प्येम मोधी बॉखलाए हुए हैं आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जेराम रमेश भी बोले जेराम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मंतरी मोधी हमेशा विभाजन कारी राजनीती अपनाते हैं फिजूल की बातें करके जूट बोलते हैं और फिर और मैं बयान ज्यादा नहीं पढ़ूंगी प्रियंका गांधी बोली अशोग गहलोत बोले सलमान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आईपी सी की धारा 153 ए क वाइलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी पार्टी पर बोले नेता कर डेलिगेशन लेकर पहुचे चुनाव आयोग के दफ्तर और जो छे शिकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रदान मंतरी नरें रमोदी के ख घोशना पत्र में मुसलिम लीग की चाप तो ही लेकिन उसी मुसलिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले की मुसलिम लीग थी जिस मु मुसलिमों को अलग राष्टर चाहिए पाकिस्तान बना मुहमद अलीज जिन्ना पाकिस्तान चले गए केरल में जिस मुसलिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन में है वही मुसलिम लीग है या कोई ये दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेप में बताती हूँ जो मुसलिम लीग आजादी से पहले की थी मुहमद अलीज जिन्ना के साथ जिसका नाम जोड़ा जाता है वो 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहोर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी Muslim League जो केरल में है जिसके साथ Congress गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लिजे ये आजादी के बात बनी March 1948 में बनी पूरा नाम है Indian Union Muslim League I.U.M.L. चेनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसमें Congress में शामल है केरल में और तमिलनाडू में भी ठीक ठाक capacity में ये I.U.M.L. है जो पुरानी Muslim League थी उसके कुछ नेता जिनोंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन Muslim नेता थे उन्होंने फैसला किया कि हम ये I.U.M.L. बनाएंगे इंडियन यूनियन Muslim League बनाएंगे इन्होंने 52 में चुनाव लड़ा जो सबसे पहला चुनाव हुआ था और सारे चुनाव अब तक ये Muslim League लड़ती चली आई है तो ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल वो घमासान बढ़ता हुआ नसर आ रहा है दुरुवी करण का आरोप है तुष्टी करण का आरोप है हिंदो मुस्लिम एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को अपनी अपनी कॉंस्टिक्ट्वेंसीज को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं बगार ये सोचे कि ये देश एक सेक्यूलर देश है धर्म निरपेक्ष देश है मैं दो बयान सुनाती हूं फिर आगे बढ़ेंगे कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुस्लिम लिख का गोशना पत्र लिता है तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा सिये एका भी विरोग कर रही है हम ये बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय भाजन में ये लोग लगे रहते हैं कि समाज कवे भाजन ये लोग कर दें और फिर आके इल्जाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिल्कुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डांटे नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो विभाजन होगा इस देश का अगर रोजगार देंगे महिलाओं को अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोग देंगे तो वो विभाजन कारी होगा ऐसी बात क्यों कहते हैं ये शोबा नहीं देता है पधान मंत्री को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए पच्चीस गिरेंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकिए और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो महमान मेरे साथ चुड़ रहे हैं इस पैनल में मैं पारिछे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोग है राष्ट्रिय प्रवक्ता है भारतिय जनता पाती के सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जोड़ रही है राष्ट्री प्रवक्ता कॉंग्रेस पाती बिजनिस जॉनलिस्ट फॉर्मर बिजनिस जॉनलिस्ट मनोच सिंग काका मेरे साथ हैं बहुत सारी कि प्रवक्ता हैं मुख्य प्रवक्ता हैं स्टूडियो में एक और बहुत खास मेहमान वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखें इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी देर बाद डॉक्टर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आरजेडी राष्ट्रिय जनता डल बिहार अजे आलोग पार्टी विद्धा डिफरेंस कहने वाली पार्टी प्रुग्रेसिव अप्रोच के साथ बढ़ने वाली पार्टी कल राजनात सिंग ने भी कहा हम प्रुग्रेसिव हैं एमेसपी पर बात करते करते नौकरियों पर बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह मुस्लिम लीग में हिंदू-मुसल्मान में क्यों अटक गई भई गरिमाजीं बिल्कूल सही बोल रहे हैं आप हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए Congress Party जो कहे वो ही सही ना खाता न बही, जो Congress कहे वो ही सही क्यों बात करना चाहिए, कॉठ़े क्यों कर रहे है बही Congress Party है, देश के बारे में कुछभी बोल सकती है उनका वीजन है देश के बारे में, देश को ऐसी ही ले जाएंगे, जड़ा निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था, आज तक मुझे एक पन्ने का सिर्फ मुसल्मानों पर डॉजियर तो आज तक दिखा ही नहीं, अभी ने आपने जितनी बातें बोली कि क्या क्या लिखा है मुस्लिम तुष्टी करन के लिए, जर आप मुझे निकाल के इनके कॉंग्रस फाइल के निकाल दीजिए, उसके बाद 4, 99, 96, एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक पर एक पन्ने का डॉक्मेंट्री एविदेंस तो आज तक कॉंग्रस पार्टी नहीं दिया, पहली बार दे रही हैं, आप कहते हैं, बात ही नहीं करना चाहिए, क्या विजन है पार्टी का भई, एक सो चालिस करोर की जनता के गाए, एक पंदरफ परसंट पर एक पन्ना, और क्या पन्ना, एक पर एक पन्ना, कॉंग्रेस विल एंशूर माइनॉर्टी विल हाव पर्सनल लॉव राइट्स, मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं, आईउमल तो कहता है कि परसनल लॉव बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए, शरिया की तरफ बढ़ना चाहिए, तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म्स ऑफ परसनल लॉव की बात करते हैं, रिफॉर्म्स ने कल को कही है कि शरिया एंपर लागू होने ती जैसे आपको इंटर्वेंशन आज नहीं दूगा, आपको इंटर्वेंशन आज नहीं दूगा, वह ज़री है मेरी बाद में बोलियेगा, मुझे पता है मुझे पता है, मुझे पता है डिबेट कहा जाएगी, ठीक है न, इस देश के 82% हिंदुओं को मेजरेटेरिनिजम का नाम आप नेगलेक्ट करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुए दिल है कि क्या है भीया दरिया है बोते लगाते रही है उसी में लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए आप एक बात समझे गरिमा जी भारत की चेंजिंग आपके लिए और 15% है यह हिंदू-मुसलिम तुष्ठी करन करके कोई पार्टियां लंबी नहीं जा सकती है और हम अपोस्ट करेंगे कैसे अजय आलोग आपके पास मौका था आप मेंस्पी पर बात करते हैं आपको डॉक्टर अजय आलोग आपके पास मौका था युवाओ मैं हम तो यह बात करेंगे हम यह बात करेंगे जब हम अपना मैनिफेस्टो लाएंगे उस मैनिफेस्टो में अंतर देखिएगा हमारे मैनिफेस्टो इनके मैनिफेस्टो में अंतर देखिएगा हम पार्टी भी तर डिफरेंस हैं तो वो दिखेगा हमारे मैनिफेस्टो में हम यह कह रहे हैं कि we will ensure scholarship for Muslim children to study abroad क्यों हिंदूओं के बच्चे नहीं है इसाइयों के बच्चे नहीं है सिखों के बच्चे नहीं है वो वी रेश में पढ़ने जाएंगे उनकी scholarship का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी मुसल्मानों के लिए उठाएगी माइनौरेटी के डेफिनिशन के मैडम लेकिन इसी मुसल्मान गार्टी जिसकी आपकी पूरी पर पर अप फिर अप एक सेके अप्सुन लिजे फिर डॉक्टर आजया आलोफ मैं सवार तो कुछूंगि आ ये तो मेरी जिम्मदारी है ना हाँ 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 एक मिर्ट बिल्कुल बताते हैं अब ठीक इसका जवाब ले लिजे मुस्लिम लीग के साथ शहवा प्रशाद मुखाजी ने सवाल सरकार जब बनाई तो वह विभाजित इंडिया था विभाजित हिंदुस्तान जब हिंदुस्तान का मजभी आदार पे बटवा पाकिस्तान चले गए तो आज ओल इंडिया मुस्लिम लीग के साथ कौन सरकार चला रहा है उस समय भी तुन नेशन तेओरी पर काम करता था विभाजित हिंदुस्तान है पुरा पूर्ण इंडुस्तान तो है ही नहीं पूर्ण इंडुस्तान तो एक मिनट गरिमा जी दूस अगर उसमें चिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जाते हैं नहीं मैं तो सीधा सवाइब अब आपको खाना खाना है एक पिनिट हमारा काम है हमारा काम ना कर सकते हैं अब मोनोलॉग तो ना कीजिए सवाल सुन लीजी मेरा मैं जवाब देने का मौका दूंगी 1936 के जिस दोशना पत्र का आप जिकर कर रहे हैं अगर मुस्लिम लीग 1934 में डिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिलकूल बना रहे थे मैं तो कही रहा हूँ कि आव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई आज कौन सी मजबूरी है कि आपके एक अलाई एक मिनट अब सुन लीजे आज कौन सी मजबूरी है कि आल इंडिया मुस्लिम लीग के बारे में करनाटका का चीफ फिनिस्टर जो कॉंग्रिस का अलाई है वो कहता है ये खुले आन धर्मांतरन को बढ़ावा दे रहे हैं करनाटक में केरला में धर्मांतरन बढ़ रहे हैं ये केरला के चीफ मिनिस्टर कहते हैं और आपके का आप बीलाई बनके चले रहते हैं वो कहता है कि राहूल गांदी के नमांकन यात्रा में मुस्लिम लिए केती है कॉंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे आप उस पर सवाल नहीं उछा नहीं है और वह मैबुबा मुफ्ती जो आतंकेयों को गुले एक बार हो गया कि साउथ इंडिया को अलग हो जाना चाहिए उस पे तो आप कोई डिबेट नहीं गर्मा सिंग ने सवाल नहीं पुछे क्या विभाजन हो जाना चाहिए साउथ और नौर्थ का गर्मा सिंग अगर इतनी important है डॉक्टर अजे आलो की नजर में पूरा statement पर देती हूं महभूबा मुफ्ती का महभूबा मुफ्ती की सरकार भी हमी ने किराई कि वी वेल जू आर माक्जिमम अपर्स कि से महभूबा मुफ्ती से हम अलग हो गए और आज हो महभूबा मुफ्ती किसके साथ चुनाव लड़ रही है हाँ पिर सरकार गिरा भी दिया हमने फिर हमने सरकार गिरा भी जो आतंक बादियों को खुले हमके किती की साथ आग भी कुछ नहीं बहा लेकिन आज उसी महभूबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बर्फ खिलते हुए फोटो आ भी खा रही थी जरह वो तो पुछिए सन अफ दा सॉयल कौन कहता था दरंगवादी को बुरहन वानी को अगर अगर अठासी साल पुराना मैनेफेस्टों खाकर लाएंगे मुस्लिम लीग का तो मैं ये पूछूंगी कि चटीस के मैनेफेस्टों का हवाला देकर आप घेर रहें एक पार्टी को 36 के मैनेफेस्टों का और उसी 36 के मैनेफेस्टों के बावजूद आप 40 में सरकार बना ले थे हम 36 के मैनेफेस्टों के बावजूद Common Minimum Program पे सरकार बनी और वो विवफाजित हिंदुस्तान था लेकिन जब विफाजन होगे अध्रमी का दार पर अगर चस्च को पूर्ट से सब्सक्राइब यह नहीं यहक का राग्ड़कीज przेट सब्सक्राइद कि मिन Congo compost चौने मेंडेड हम्सी करी अधरी है के हम क्यों कांग्रेस को सवाल इए कि समविधान ने है Wi-Fi क्यों करना चाहिए ही कहां समविधान हमारा datas布 बात करता है तो फिर पर्वाइन स्विधान नहीं उस सि क्यों प्रसनल लाच करना चाहिए सवाब ये देश मुस्लिमों का नहीं है क्या मुस्लिमों से इतना दिक्कत इतनी तकलीस में क्यों रहते हैं ये देश सबका है ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है ये देश सबका है चाहे हिंदू हों मुस्लिमों सिखों इसाई हों ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है सुवधा के हिसाब से आपका अपको चुछै नहीं नहीं है ऐना धिक्कत यहाँ है। मैं क्या करूँ क्या ये मेरे बस में है ये तो मेरे रग रग में है यही कॉंग्रेस की रग रग में है यही घमंडियों की रग रग में है देखिए हर जगा हाई मुस्लिम हाई मुस्लिम सीटों पे लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों ने आपस में सर फोड लेंगे मुन ओच लेंगे एक दूसरे का गर्मा जी तो भी मुस्कुराएंगे एराम से मुरादा बाइट का चाहिज तो बिल गया अच्छा रामपूर में केंगे लिए जोगल गया बड़ा दिक्कत है जैरीला खाना खाना आपको शौक है मुबारक हो आप खाईए कॉंग्रेस का मैनिफेस्ट हो हम देश को नहीं खिलाने देंगे हम देश को नहीं खिलाने देंगे सुप्रिया श्रनेत अब मुझे आप ये बताईए कि सबसे पहली बात तो ये कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप ये पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोशना पत्र में कि अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता करेंगे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसलमान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो ये अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी टर्फ पर आना पड़ेगा जो टर्फ है नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहाँ पर इनके बड़े बड़े दिगज नेताओं ने और खुर पधानमंतरी मोदी ने दो चीजे साफ कर दी कि दीमागी और नैतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बिचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि यह न्याएपत्र हर उस चीज का समादान है जो समस्या इन्हों ने दस साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात करूँगी यहाँ पर और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्थियों के साथ पहले मैं बताना चाती हूं इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युवाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इन्होंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटीों की जिनका यॉन शोशर्ण होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन किसानों की जो अपना हक मांते हुए शहीद हो गया प्रदान मंत्री कहता है मुझे क्या परक पड़ता है हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन किसानों की जो चलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पैदल चलवा दिये मोदी जी ने हमारे मैनिफेस्टों में छाप है उन लगूम मद्यम उद्योगों की जो इनकी मनमाने तुगला के पन से बंद हो गए हमारे मैनिपेस्टों में छाप है सेना के उन जाबास सेनिकों की जो सरहत पर बैठ कर इस देश की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंतरी कहता है हम छोटी एकॉनिमी है चीन बड़ी एकॉनिमी है लेकिन सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसे बड़े नेता लेकिन सुप्रिया मैं इसलिए इंटरवीन कर रही हूँ कि आपका घोशणा पत्र आप कहते हैं पांच नियाए 25 गरंटी लेकिन उनी में से कुछ पॉइंट्स निकालकर आप पर हमलों की बचार भी है ना और वो हमलों की बचार क्यों नहीं होनी चाहिए कबलनाथ जैसे बड़े नेता अगर ये कहते हैं उसी पर आ रही हूँ और मैं यही प्रूफ कर रही हूँ कि बीजेपी सारी की सारी भारतिये जनता पार्टी खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फेक वाटसैप यूनिवरसिटी के रचायन करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने यह उल जलूल की बाते की और अब मैं आपको तथ्य बताती हूँ यह बात कर रहे हैं मुस्लिम तुष्टी करर की हमारे मैनिफेस्टों में अंग्रेजी में भी इनका हाथ तंग है और हिंदी में भी तंग है क्योंकि इनका दिमाग तंग है पढ़ देती हूँ थो पर हम कहते हैं कि पर्सनल लॉज का रीफॉर्म होना चाहिए हिंदी में है कॉंग्रस व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी क्या गलत कहा हमने इसमें मौलाना आजाद की जो स्कीम है स्कॉलर्शिप की उसमें मुस्लिम्स को उसमें सीख को उसमें पार्सी को उसमें बुद्दिस्ट को उसमें क्रिस्चिन्स को मका मिलता है जाकर देखिए इक्वल डिस्ट्रिब्यूशन स्कॉलर्शिप का क्या गलत मैं बताती हूँ आपको ये managed क्lor है नियाए पत्रिस का नाम है उसके पांच सनब और वो सनब है युबा नाए नारी नाए खिसान नाया श्रमिक नाया Olivia और हश्सेदारी नाया और हम क्या कहते है हम इनकी बनाई हुई हर बखेडे को, इनकी बनाई हुई और समस्या को, इनके बनाई हुए दसकाल के अभिशाप को समाप्त करने की बात करते हैं हमारा कहना है, और मुझे आप एक मिनिट का टाइम यहाँ पर जरूर दीजेगा, हमारा कहना है हमारी सरकार बनेगी, हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सला नहीं देंगे हम तीस लाग सरकारी भरतिया करेंगे हम एक साल का एक लाग का स्टाइपिंट देंगे हर ग्राजूट और डिप्लोमा होल्डर को हम पेपर लीक के खिलाब स्ट्रिंजिस्ट कानून बनाएंगे कि हार काप जाए हम अब नीवी को निकार टेकेंगे एप सेक्यूलर मुल्ख मैं विश्वास रखती है एसा मैं विश्वास रखती है तो यह कॉंग्रेस पार्टी क्यों के रही है मुसलमान चात्रों के लिए मुसलमानों को सिर्फ क्यों देंगे आप मुझे एक जगे दिखा दीजे जो कहती है ये भारतिय जंता पार्टी जूटी फरेवी जुमले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पढ़ लीजे पॉइंट नंबर चार चाप्टर में है कॉंगरेस विदेश में अध्यन के लिए मौराना अजाद छात्वृत्ति को पिर से लागू करेगी और चार्ट वृत्ति की संख्या बढ़ाएगी इस स्कीम के अंतरगत सिर्फ मुसल्मान नहीं आते हैं प्रधार मंतरी को भी नहीं पता है उनके बद्दमाग बेलगाम प्रवक्ताओं को भी नहीं पता है इस चार्ट वृत्ति के अंदर बुद्धि करनाटक का करनाटक का जो रेजर्वेशन है मुसलिमों को चार फीसे दी आरक्षन दे दिया आपने करनाटक में बीजे पी आई उन्हों ने खार कर दिया एक लाग का स्टाइपन देंगे पेपर जो लीक होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार फेकेंगे वापस जैसे नौकरी बहालोतीती करेंगे आप मुझे 30 सेकंड का मौका और दीजिए हम नारी नियाए की बात करते हैं हम क्या कहते हैं महालक्ष्मी में गरीब परिवार की महिला मुखिया को हमें एक लाग रुपए साला देंगे हम ये करनाटक और तेलंगाना में करके दिखा रहे हैं हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षण सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे हम अन्रेगा का मान दे 400 रुपए प्रतिदित बढ़ाएं इस पर मैं मैनिफेस्टों पर और उसके बाद हम कहते हैं कि हम किसानों के लिए MSP की कानूनी गारंटी देंगे उनकी चीजों को GST से मुख करेंगे खाद, बीज, कीट, नाशक, इत्यादी हम कहते हैं हम उनका करजा माफ करेंगे इनकी तरह 16,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 अश्या का समाधान करेंगे एक अनुबाग बनाएंगे हम कहते हम पुद्दूचरी को पूर्ण राजिका दरजा देंगे आंध्र को स्पेशल टेस्टस देंगे और जम्मू कश्मीर का पूर्ण राजिकार दरजा बहाल होगा सुप्रिया मुझे मेरे पास भी समय की बादता है करनाटक का जवाब है सुप्रिया मुझे ये बता दीजे करनाटक का जवाब है आपक पास बीजेपी के पास हाँ बिल्कुल है करनाटक का जवाब दे दीजे कि अगर मैं ये पूछू आपसे कि आप क्यों चार्पीशत आरक्षर सर्फ चार्पीशत आरक्षर किसी भी उत्तर का आप बोलीजे फिर मैं बोलूँगे ये हमारा मैनिफेस्टो है और हमारे मैनिफेस्टो में पूरी तरह से ऐसी कोई बात नहीं है जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके प्रधान मंत्री मोदी की भाषा उनकी शेली उनकी नफरोग ये दंश ये देश सहरा है ये असलियत है ठीक है करनाटक पर नहीं बोली क्यों नहीं के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने मेहबुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली आप कहते हैं घर में घुसके मारेंगे राष्टरवाद का जंडा बुलंद करते हैं सोनम बांग चुकवा बैटे हुए कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफ्लेट इंफ्लेट्रेशन किया देश की सीमा में उस पर बोलते नहीं आप बुर्दान मंतरी ने अगर ये कहा कि इनके घुशना पत्र में मुस्लिम की चाप है तो क्या गलत का ये तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साथ थे और सौनिय गांदी जी ने कमेंटी बनाई थी चार्ड मेंबर की और उसकी रिपोर्ट पढ़ लो आप जो रहा क्या का था कि कॉंग्रेस की आर इसलिए हो ये क्योंकि कॉंग्रेस मुस्लिम अपीजमेंट करती रही ये बकाई दा लिखा हुआ तो जब इनका आदमी कह रहा कि इनकी कमेंटी की रिपोर्ट है जो कमेंटी सौनिय गांदी जी ने बनाई यी बकाईदा उनका एडमीशन है खुदी अगर उसके बाद भी शाम को भूला हुआ आदमी अगर सब्सक्राइब आप अपीजमेंट नहीं करते तो लेके बाच पर ही आप क्या करते हैं एक सब सब्सक्राइब कर रहा हुँ कि जो प्रदान मंत्री जी ने कहा या सुदान कर रहा हुए और वो उनके पास्ट कंड़क्ट से क्रत्यों से जाहिर हो रहा है कि वक बोड किसने मनाया था जिस पर चालिस को जड़ाद में आरहा हुए उस पर भी आरो सारी चीज पहले इनका अपीजमेंट की तरफ द्यान जादा है तुष्टिक देखिए कांस्टूशन क्या कहता है क माइनर्टी को प्रटेक्शन करोगे दिए जी डिफरेंस बिट्विन प्रटेक्शन और अपीजमेंट मतलब तुष्टिकरान की परमीशन नहीं है संग्रक्षण की परमीशन तो है जब तुष्टिकरान करते हो तो आप सीमाई सारी लांग जाते हो बक बोड आपने बना द देते थे इस सरकार ने आके खतम की है अभी आप बड़ी खुश्टिकरान को चात्रविति मुस्लिम चात्रों को किसको आपने दी इद पर प्रटेक्शन की बात कि देखो संग्दान इजाज़त दे रहा है प्रोटेक्शन की अपीजमेंट की नहीं दे रहा है यही फरक संपल नहीं देना हो दोगों तो कैसे बनेगी मैंने देखिए अपी तुसकी करें दाशकों को थोड़ा समझ आएगा मुझे बास इतना बताईए आप कि 1936 में मुस्लिम लिग डिवाइसिव पॉलिटेक्स कर रही थी अग्री है यह तो बीजेपी ने कहा बिलकुल अग्री सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्व युद्ध चल रहा था दूसरा विश्व युद्ध दूसरे विश्व युद्ध में कॉंग्रेस ने एक अश्यूरेंस चाहा ब्रिटिशर से कि अगर हम अपने सैनिक भेजेंगे युद्ध में तो आप हमें आश्वासन दो कि यु बढ़ेस तो आप सारा का सारा टिल्ट जो करते हो वो मुसल्मानों के प्रती करते हो और वो कैसे करते हो वो यह कंड़क्ट है जब आप PFI और SDPI सपोर्ट करने की बात करते हैं है वो और आप उस पे मौन धरण कर लेते हैं तो क्या जाहन होता है इस इसлем में इसके बाद सक्षर कमीशन की रिपोर्ट आती है सक्षर कमीशन की रिपोर्ट आप वह अच्त लागू कर देतें यह क्या जाहिर करता इनका कंड़क्ट देखके पुर्दान मंत्री जी ने ये बात कही है कि इनका तुष्टी करन का जो मोह है वो छोटने वाला नहीं और जब इनके घर का आदमी लोगों के साथ आप सरकार बना ले तर तो तब क्या होता है कौन सी सरकार बना लिए हमने कश्वीर बनाई ना कश्वीर में 3-4-6 महीने बाद तो खतम भी तो कर दी हूँ देखे बरूस कीजिए ढ़ाई साल सरकार चला या अचले के वाज़ पे और ढ़ाई साल बाद भी में बुबा मुफ्ती कहती रे गई गर्मा जी लोक तंत्र में सरकार का कईवरी क्या हो के नंबर गेम ऐसा बन जाता है कि दुबारा चुनाओं पर जाना पड़ेगा यह कोई कंपिजेशन सरकार बनाए यह समधान की वेवस्ता है तो अगर उस वकत हमने बना लिया उसमें क्या नुक्सान की अगर आपकी नजर में वह आतंकवादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला है तो आपने मैबुबा मुफ्ती के साथ जाका जरकार क्यों बना लिए कश्मीर की पार्टियों को आतंकवाद को संद्रक्शन देने वाला किस ने बता है तो के अलगावव वादी शब्द यूज किया है हमेशाग यूज किया है और अलगावव वादी टाउं कि बैंकों को अलग से रिन मौया कराने के लिए डिरेक्शन देंगे यह तुष्टी करन कर रहे हैं तो एक वाज़ पही आप क्या कर रहे हैं आप एक मुस्लिम को टिकेट नहीं देते ना लोग सभा में देते ना विदान सभा में देते उन्हें कैबिनेट मंतरी नहीं बनाते सब्सक्राइब करने टिकट लेने का कोई हवाला कोंस्ट्यूशन में है क्या हम किसको टिकर देंगे किसको नी देंगे सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब कि बाते नहीं है सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोडेंगे तो मैं लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉल्रेट नहीं होगा ड्राक कर रहे हैं प्रटेक्शन करिए आप ने क्यों बनाई अच्छा फिर पिछे चले गई फिर पिछे चले चले चौबिस में आप अठासी लाज़ कराना अच्छा पत्राइए मनोट सिंग काका यह अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में चार फिसदी मुस्लिमों को आरक्शन क्यों दिया तो यह सवाल एके वजपई और डॉक्टर अजय आलोग दोनों के लिए मुश्किल है कि 36 में विभाजनकारी पॉलिटेक्स करने वाली मुस्लिम लीग के साथ सरक देखिए अब धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की सुतंतरता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग जी हमारे गुरू है स्रदे नेता जी के भी गुरू है बिनोच सर जानते होंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि न तेर की एक बात और आप कह रही थी कि अलामा इकबाल की भी एक लाइन है कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और हम बुल बुले हैं इसके गुल सिता हमारा बहुत खुद तो जो सवाल यह है कि भारती जनता पार्टी के जो नरेंद्र मोदी जी थे और जो उन्होंने ब सबते थे कि वह बिहार की धर्ति है वह बुद्ध की धरति है कहीं बुद्ध के लोग आप सब जैसे लोगा लोग जैसे लोग तो नहीं है वहाँ जो चारण चमपना में इसके अपनी जिंद्गी गुजार देंगेघे वहां बुनियादी सवाल है तोड़ा सा मैं आपसे अनुरोध कर दूँ मैं खतम कर रहा हूं नहीं पूरा बोलिए मुकंमल बोलिए बस व्यक्तिगटिपणी से पूछ दे बिहार के लोग बिहार के लोग कहीं यह न पूछ दे नरेंद्र मुदीजी से कि पिछली बार जब आये थे तो उसी बिहार को कहे कि कित्ता देदू 75,000 करोड देदो एक लाख करोड देदू चलो एक mistress 25000 करोड बिहार को 있기 दे दिया और बिहारकर उन्होंने चार आने भी नहीं दिया यह बात कर रहे थे केरल की किरल में सक्चछतादा दर कितना है 94 और देश में कितना है और आपके बिहार में कितना है सवाल ये है कि भारती जनता पार्टी बखू भी जानती है और आपने मुसल्मानों की बात कहा मुसल्मान की स्थिती क्या है रंगनात मिस्रा आयो की रिपोर्ट क्या है कि उनकी हाला दलिट से भी खराब है और हम अभी अभी बादपेई सर्बाद करें तो इसकी जिम्मेदारी मरोज सिंगा का कॉंग्रेस को बनती है कि नहीं सचर कमीटी की सिफारिशें कब आई सचर कमीटी की सिफारिशें लागू क्यों नहीं हुई आप पूछिए कॉंग्रेस से आपके साथ घड़बंदन में श संप्रदाई से हैं और जिस संप्रूण नागरिकता को भारत के संविधान के संब्सावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक राजनेतिक समता देने की बात करी गई है यह पूछिशें नहीं पूछटे की राजनेतिग भागेदारी अपी आरृसी का थीस 65% आबादी है यह विखित राष्ट बनेंगे यह सवाल है और इनको सिर्फ मुसल्मानों से नहीं दलितों से पिछणों से सबसे जो तब का हक के हां च्जुक्ष है कि बीजेपी जानती है कि हमारा यह वही तो करना चाह रहें यह धर्म के आधार पर पाकिस्तान बना यह धर्म के आधार पर हिंदुस्तान बनाना चाह रहें यह यही तो हिंदु राष्ट की बात है जिसमें ठीक है मरोज मैं विनोध अगनी होते ही अब मुझे यह बताईए कि यह चुनाव जो दिवाली रमजान तो ये चुनाव 2024 का मुद्दो पर लड़ा जाएगा और ये जो मुस्लिम लीग का जो अटाक हो रहा है ये किसे नुकसान किसे फाइदा देखे बार बार कहता हूँ हर बहस्स में कहता हूँ इस बात पहले दो मैं उध्यपरताब जी का नाम लिया मनोश चिंग का का ने तो उध्यपरताबजी की एक लाइन में भी सुनाना चाहूंगा बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुद्या का राम मंदिर का अंदोलन चल लेंगे हो सके तो आपनी मात्रभूमी समाली तो यह मात्रभूमी का सवाल है कि भाहिट देश और गंभीर सवाल है पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का माइनिफेस्टो देखा उसमें मुस्लिम शब्द कहीं नहीं माइनेटी शब्द है हर जगे और यह बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नर्सिमाराओ की जमाने में उसका शुरू की गई थी जब बाबरी मस्जिद मौनाना आजाद की फेलोशिप भी थी और उसमें माइनरीटी इसको रखा गया था तब भी तो अब सवाल है ठीक है मुस्लिम सबसे बड़ी माइनरीटी है वो 14-15 परसेंट है बाकी 2-2-3-1 परसेंट है तो जाला पड़ा शेर उनको ही मिलता है तो इसलिए जिसकी जिदनी संख्या बारी शेर उसको है जैसे सबसे बड़ा शेर बीजेपी उसलिए मिला कि संख्या बढ़ी है तो बाकी पाटियों को उसे आप से कम मिला तो उसी आप से उसमें शेर उनको मिल लाता है लेकिन अब यह है कि धुरूवी करण की राजिनीती आखिरकार अंतता भारतिया पाइटी का सबसे बड़ा हथियार है यह 2017 का अब अभी जो जिस तरह से मुस्लिम युली का घोशना पत्र बता दिया कि मुझे तो मैं इस पूरे घोशना पत्र को मने पढ़ा तो माइनाटी शब्द में मुझे तो सब माइनाटी दिखाई पड़ती अगर हाँ करनाटक वा कि जो तबे कुछले वर्चित वर्ग है उनको विशेश तरक्षन देने की विवस्ता है उसी की तरक्षन दिया जा रहा है यह जो तुष्टी करन की राजनीती का देखे मुझे लगता है कि जो आपने दो तीन पर मैभुआ मुपती के सवाल उठाया तेकि सरकार बनाना ना चुना रही है और मुर्ति श्राइद के साथ कोंगर्स भी तो पर एरल में इंडियन मुस्लिम लीग भी चुना लग अलगे रहा हूं अगर पूरा बिटेल में पढ़िए तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समझभान नहीं किया और वह हमेशा उसके मंतरी जो थे मैं उनका नाम भूल रहा हूँ तो जब उसमें मंत्री से क्या कहते हैं UPS सरकार में मंत्री रहे और उसके पहले भी मंत्री रहे देवगणा सरकार में भी तो वो बाकाइदा जा करके भारतिय उसमें जो है कई बार विदेशियों में कुवेट में वहाँ पर फसेद उनको लाने मड़ी मदद की ने तो यह चुनाव में जो मुस्लिम लीग का एक नरेटव है यह चिपक जाएगा ने यह तो कॉंग्रस कैसे इससे फाइट करती कॉंग्रस पर निर्भर करेगा कि बीजेपी तो करेगी उसको बीजेपी का क्या एजेंडा है बीजेपी कॉंग्रस को घेरेगी मुस्लिम तुष्टी करन का आरोब जो है यह शब्द अदवानी जी ने अब शुरू किया था अपीस्मेंट पॉलिटिक्स का और उस वक्त हमारे बातपेई जी के जो नेता थे रामविलास पासवान जी वो अडवानी जी के अलुष्टा करते थे इसके लिए अपीस्मेंट को लेगे आज बातपेई जी अपीस्मेंट की बड़ी वो कर रहे है तब रामविलास जी जो बोलते थे वो आज से बिलकुल उल्टा था जो आज इनकी पासवान जी बात था अज जी जी बात की बात की होता है करते हैं यह चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रेस की तरफ से भी मैं तो उनिसो चाले सो चाथिस की बाद भी कर रहा हूं इसे प्रस्ताव पास किया था लेकिन परिष्टनिया ऐसी थे कि हिंदुमा समाने मास्तरकार बना लिए उ और भी मान लिजे ना कि भई सत्ता पावर इस दी आलटीमेट टूथ जिसके लिए आप भी लड़ रहा हैं जिसके लिए कॉंग्रेस भी लड़ रही है जिसके लिए जिसके लिए वाल्यूस चेंज नहीं की अभी बहुत प्यास से विनोजी की अक्सर सारी बातों पर नैं अग्री करता हूं लेकिन आई उए मल पे विनोजी में आपसे की और क्या ये सही नहीं है कि 1950 के संविधान के स्थात्ना दिवस में उसी मुहमद इस्माइल ना ये प्रस्ताओ दिया था कि भारत में शरिया कानून मुसल्मानों के लिए होना चाहिए जिस पर सरार पटेल ने रिफ्यूस कर दिया था तो फिर कैसे नहीं वो जिनना वाली मुस्लिम लीक के समर्थक हुए आज भी हैं इसे उसको डिफेटर ना बनते हैं मुझसे चाहए वाजपई जी से आप 36 और 40 माटक गई जाती हैं चाहिए जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जैंपल आपके सामने अभी मनोज काका ने दिया 14.8% अबादी है मुसल्मानों की उसको 20% और 25% पे ले गए यही चाहत है गुरुदेव धन्ने हैं आप लोग चलिए समय मेरे पाश खत्म हो गया है ने चातिती की सुप्रिया भी बोले और विनोज जी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुवी करन की सियासत की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है चुनाव आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे मुद रहेगे सभी का बहुत धनेवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है प्रणाम में गारिमा सिंख सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूंगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब 10 दिन का वक्त बाकी है 19 सेप्रिल को पहल पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जबर दस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की यह इस चुनावी घमासान की और यह जो हमलों की बाचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूं इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चे और यह चुनावी घमासान शुरू किस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोषणा पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा यह नियाए पत्र है जिसमें 25 गरिंटी पांच नियाए और 25 गरिंटी जिसमें MSP का जिक्र है जिसमें महिलाओं को गरीब महि का जिक्र है ग्रेजुएटेड यूवाओं को भी ट्रेनिंग का जिक्र है मजदूरों को 400 रुपाय मजदूरी का जिक्र है और बहुत सारी गरिंटी कॉंग्रेस ने देने की कोशिश की लिकिन बवाल किस बात पर हुआ ये जो कॉंग्रेस को घेरने की चो तरफा बीजेपी की तरफ से कोशिश है ये किस बात पर शुरू हुई ये भी मैं आपको बता दूँ ये कहा गया बीजेपी की तरफ से कि कॉंग्रेस के इस घोशणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूँ कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोषणा पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूँ सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोशणा पत्र में वही सोच जलकती है जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी यह पहला बयान फिर दूसरा बयान 7 एप्रिल को नवादा में इंडी गडबंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना है दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो घोशणा पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के विचारों की छाप है कॉंग्रेस ने घोशणा पत्र नहीं बलकि पत्र लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट यानी सी ए ए का भी विरोध कर रही है और यह सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के हमले तक हमला सीमित नहीं रहा पूरी बीजेपी मनोज पश्तिवारी हिमनता विस्वा सर्मा जेपी नड़ा राजनात सेंग देनमला सीता रमर सब ने इसी तरीके का हमला की और जेपी नड़ा ने तो एक और बात कह दी कि जिस मुस्लिम लीग ने 1929 में धर्म के आधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमनता विस्वा कह रहा है घोशना पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्य मंत्री हिमनता विस्वा सर्मा अब यह जानना बेहत जरूरी है कि ऐसा घोशना पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुँची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशना पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुँची ये बता देती हूँ आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधाइशु त्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रका पाइदा कंपैरेजन भी है 1936 का और 2024 का गोशना पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया परसनल लौकी रक्षा करेंगे 2024 में भी अलप संख्यकों के परसनल लौकी स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कॉंग्रेस कर रही है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निर्पेक्ष देश है दूसरी बात तीसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप यह 1936 में मुस्लिम लीग ने कहा था 2024 में कॉंग्रेस ने यह कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे यह तीन पॉइंट हैं हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्थे में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्ज देंगे यह मोटा मोटी तीन पॉइंट मैंने आपको बताया और कुल मिलाकर यह साथ पॉइंट से अब कोई भी पाटी राजनीतिक पाटी अपने ऊपर यह आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करण कर रही है अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा सभाला खुद मल्यकार जुन खड़गे ने क्या कहा उन्होंने मलिकार जुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रिसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रिसाद मुखर जी ने ततकालीन अंगरेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारज छोडो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंगरेजों का सा के बजाए हिंदु मुस्लिम करने में लगें यह सच है कि प्रदान मंत्री मोधी हमेशा विभाजन कारी राजनीती अपनाते हैं फिजूल की बातें करके जूट बोलते हैं और फिर और मैं बयान ज्यादा नहीं पढ़ूंगी प्रियंका गांधी बोली अशोग गहलोत बोले सलमान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुँच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आईपी सी की धारा 153 ए का वोयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी अब यहां से मैं दो चीजें और आपको बता देती है क्योंकि प्रेस कॉंफरेंस के जरीए बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशना पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अ जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि मुस्लिमों को अलग राष्टर चाहिए पाकिस्तान बना मुहमद अलीज जिन्ना पाकिस्तान चले गए केरल में जिस मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन में है वही मुस्लिम लीग है या कोई ये दूसरा धड़ा है बहुत में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहोर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो इतिहास जान लेजे यह आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग आई यू एमल चेनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गडवंदन है जिसमें कॉंग्रेस में शामल है यू डी एफ ये उसका ह हिस्सा है और कई दो राजियों मेंनोंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी ठीक ठाक कपासिटी में ये आई यू एमल है जो पुरानी मुस्लिम लीग थी उसके कुछ नेता जिनोंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन मुस्लिम नेता थे उन्होंन तक ये मुस्लिम लीग लड़ती चली आई है तो ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल वो घमासान बढ़ता हुआ नसर आ रहा है दुरूवी करन का आरोप है तुष्टी करन का आरोप है हिंदो मुस्लिम एक बार फिर शुरू वोटों को अपनी अपनी कॉंस्टिक्ट्वेंसीज को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं बगार यह सोचे कि यह देश एक सेक्यूलर देश है धर्म निरपेक्ष देश है मैं दो बयान सुनाती हूं फिर आगे बढ़े को कॉंग्रेस ने जो गोषणा पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुस्लिम लिख का गोषणा पत्र बिता है तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपाः चिये एका भी विरोध कर रही है हम यह बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय विभाजन में ये लोग लगे रहते हैं कि समाज का विभाजन ये लोग कर दें और फिर आके इल्जाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिल्कुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डाटे नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो विभाजन होगा इस देश का अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोग देंगे तो वो विभाजन कारी होगा ऐसी बात क्यों कहते हैं ये शोबा नहीं देता है पधान मंटरी को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए 25 गिरेंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो महिमान मेरे साथ जुड़ना है इस पैनल में मैं पारिछे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोक हे राश्टरिय प्रवक्ता है भारतिय जनकता पाति के सुप्रिया श्रणेत मेरे साथ जुड रही है राश्ट्री परवक्ता कॉंग्रेस पार्ति, बिजननेस जौनलिस, फॉर्मर बिजनस जौनलीस, मनोट सिंग काका मेरे साथ हैं, बहुत सारी किताबیں पीछे दिख रही हैं, खुब परवक्ता हैं, समाजवादी पार्ति के हैं, मेरे साथ SkyPay Studio मेरे साथ हैं, पेशे से وकील है वकालत करते हैं सुप्रीम कॉर्ट में और लजे पी आर के राश्ट्रिय प्रवक्ता हैं मुख्य प्रवक्ता हैं स्टूडियो में एक और बहुत खास मेहमान वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखे इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी देर बाद डॉक्तर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आरजेडी राश्ट्रिय जनता दल बिहार अजे आलोग party with the difference कहने वाली party, progressive approach के साथ बढ़ने वाली party कल राजनात सिंग ने भी कहा हम progressive हैं MSP पर बात करते करते, नौकरियों पर बात करते करते, महिलाओं पर बात करते करते, किसानों पर बात करते करते यह Muslim League में, Hindu मुसलमान में क्यों अटक गई भई? गरिमा जी बिल्कुल सही बोल रही हैं आप, हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए Congress party जो कहे वो ही सही न खाता न भई, जो Congress कहे वो ही सही, क्यों बात करना चाहिए, डिवेट ही क्यों कर रहे हैं? Congress party है, देश के बारे में कुछ भी बोल सकती है, उनका vision है देश के बारे में, देश को ऐसे ही ले जाएंगे, जड़ा निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था, 48 बेट के document पे आज सक मुझे एक पन्ने का सिर्फ मुसल्मानों पे डोजियर तो आज सक दिखा ही नहीं, अभी ने आपने जितनी बातें बोली कि क्या-क्या लिखा है मुस्लिम तुष्टी करन के लिए, जर आप मुझे निकाल के इनके Congress file के निकाल दीजे, उसके बाद 4, 99, 96, एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक पे एक पन्ने का documentary evidence तो आज तक Congress Party नहीं दिया, पहली बार दे रही हैं, आप कहते हैं, बात ही नहीं करना चाहिए, क्या विजन है पार्टी का भई, एक सो चालिस करोड की जनता के गाए, एक पंदरफ परसंट पे एक पन्ना, और क्या पन्ना, एक पर एक पन्ना, Congress will ensure minority will have personal law rights, मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं, आईउमल तो कहता है कि personal law बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए, शरिया की तरफ बढ़ना चाहिए, तो क्या भविश्य में आप जो reforms of personal law की बात करते हैं, reforms ने कल को कहींगे कि शरिया हम पे लागू होने तीजी जैसे महमाद इस्माइल ने, Constitution के सभा में बोला था, पटेल जी ने नाकार दिया था, आज की Congress माल लेगी, आप कहते हैं, आपको intervention नहीं दूगा, आपको intervention आज नहीं दूगा, आपको intervention आज नहीं दूगा, वो करियो ना, जबाद में बोलिएगा, मुझे पता है, मुझे पता है, मुझे पता है, डिबेट कहां जाएगी, ठीक है न, इस देश के 82% हिंदूओं को, मेजोरिटेरिनिजम के का नाम देके, आप neglect करेंगी, और 15% मुसलमानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हु जनता पार्टी पहली बार सत्ता में तब आई, जहों लिटरिसी रेट 50% से उपर गया, तब BJP सत्ता में उसके पहले सत्ता में नहीं आप आई थी, आज लिटरिसी रेट 82% है, यह हिंदू-मुसलिम तुष्ठी करन करके कोई पार्टी यां लंबी नहीं जा सकती है, और हम लोका था, युवाओं की लुकरी पर बात करते, आपके पास लोका था, आप महिलाओं पर बात करते, मज़ूरों पर बात करते, गरिमा जी सुनिये ना, आपके, हम तो यह बात करेंगे, हम यह बात करेंगे, जब हम अपना मैनिफेस्टो लाएंगे, उस मैनिफेस्टो में आंतर देखिएगा हमारे मैनिफेस्टों में आंतर देखिएगा हम पार्टी इसकोलर्शिप का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी मुसल्मानों के लिए उठाएगी माइनॉरिटी का डेफिनिशन क्या है मैडम लेकिन इसी मुसल्मान मैनॉरिटी जिसकी आपकी पूरी पार्टी अप फिर आप अप सुन लिजे फिर डॉक्टर अजय आलोव मैं सवार तो पुछूंगी आई यह तो मेरी जिम्मदारी है ना जिस मुस्लिम लीग पर आप इतने अजिटेटेड है इतने अंगोले से 88 साल पुराना वोचना का प्राप लेकर आए उस मुसलिम लीग के साथ आप सरकार बनाते हैं 1940 में बंगाल में संद में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्राप्रवेंस में हां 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 एक मिर्ट बिलक मुसल्मान धर्म के आधार पर पाकिस्तान चले गए तो आज ओल इंडिया मुस्लिम लीग के साथ कौन सरकार चला रहा है उस समय भी मुसलिम लीग पर मुसलिम लीग काम करता था अगर उसमें च्छिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जाता है नहीं जाता है यह मुसलिम लीग का मुस्टी करन लेके कॉंगरेस ने पूले मेरे फेस्टों में जहर फेला दिया है और यह जहर जनता को बताना ज़रूरी है उन्ड़ान अंत्री वही काम कर रहे हैं अ अब आपको खाना खाना है आपको खाना खाना है एक पिनिट हमारा काम है बता है अगर मुसलिम लीग 1934 में जिवाइसिव पॉलेटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिल्कूल बना रहे थे मैं तो कही रहा हूं कि अवविभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई आज कौन सी मजबूरी है कि आपके एक अलाई एक मिनट अप सुन लीजे आज कौन सी मजबूरी है कि आल इंडिया मुस्लिम लीग के बारे में करनाटका का चीफ फिनिस्टर जो कॉंग्रेस का अलाई है वो कहता है कि राउल गांदी के नमांकर नियात्रा में मुस्लिम लीग कहती है कॉंग्रेस के जणडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जणडे भी लगेंगे अब कॉंग्रेस अपना जंडा नहीं लगाती है आप उस पे सवाल नहीं उठा रही है अब कर दो कि नजर में तो मैं शवाल पूछ रही है उस पना का डॉक्टर अजे में बुबा मुफ्ती पर कहेंगे कुछ आप में बुबा मुफ्ती जो खुले आप अतंकियों को कहती है स्वाल और क्या कहा मैं पूरा स्टेट्मेंट पर देती हूं में बुबा मुफ्ती के सरकार भी हमी ने किराई कि वी विल जू आर माक्जिमा मुफ्ती से मलग हो गए और आज वो में बुबा मुफ्ती किसके साथ चुनाओ लड़ रही है अरे अरे आप ने सरकार यह नहीं चिपकेगा गर्मा जी कुछ नहीं आ लाई है यह नहीं चिपकेगा लेकिन आज उसी महबुबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बरफ खेलते हुए फोटो आ भी खा रही थी जहरीला खाना अच्छा नहीं होगा चालीस का जवाब दे दीजे मुझे मैं आगो बढ़ जाओगी आप अगर 88 साल पुराना मेनेफेस्टों खाकर लाएंगे मुस्लिम लिग का तो मैं ये पूछूंगी कि 36 के मेनेफेस्टों का हवाला देकर आप घेर रहें एक पार्टी को 36 के मेनेफेस्टों का और उसी 36 के मेनेफेस्टों के बावजूद आप 40 में सरकार बना लेते हैं जो लोग जो लोग शरिया के चक्कर में रहते थे मैडम आज उस शरिया के साथ हाथ मिलागे कॉंग्रेस चल रही है हम से सवाल पूछने की जगए जरा कॉंग्रेस से सवाल पूछे देश का भला होगा क्योंकि प्रमुख्विबक्षी पार्टी अगर इस तरह से जहरीला खाना दिखिलाएगी जनता को बाकि सब ठीक ढूल जाएगा नहीं आप इसा मनिफेस्टो रिलीस क्यों करना चाहिए तो फिर परस्टल लोग को प्रमोट क्यों करना चाहिए जवाब देंगे अब हमारे सम्विधान में एक यूशिशी क्यों परस्टल लोग को प्रमोट करेंगे जवाब है कॉंग्रस के पास दे जवाब वी विल स्ट्रेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटें हिसाब से आप में हमारी रगों में नहीं नहीं लिए नहीं डिक्त यह हमारी रगों में नहीं आपकी रगों में तो ऐसा है कि रग के अंदर से दिखता है मैं क्या करूँ क्या ये मेरे बस में है ये तो मेरे रग रग में है यही कॉंग्रेस की रग रग में है यही घमंडियों की रग रग में है देखिए हर जगा हाई मुस्लिम हाई मुस्लिम सीटों पर लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों आपस में सर फोड़ लेंगे म बढ़ा दिक्कत है आपको शौक है मुबारक हो आप खाईए कॉंग्रेस का मैनिफेस्ट हो हम देश को नहीं खिलाने देंगे हम देश को नहीं खिलाने देंगे सुप्रिय श्रनेत अब मुझे आप ये बताईए कि सबसे पहली बात तो ये कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप ये पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोशना पत्र में कि अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता करे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसल्मान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो ये अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी टर्फ पर आना पड़ेगा जो टर्फ है नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहां पर इनके बड़े बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंतरी मोदी ने दो चीजे साफ कर दी कि दिमागी और नेतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक धोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते हैं नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बिचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि ये नियाए पत्र हर उस चीज का समाधान है जो समस्या इन्होंने दस साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात करूँगी यहाँ पर और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्यों के साथ पहले में बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युबाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इन्होंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफे का पिता इस देश का ग्रेह राजमंत्री ये बनाई रखते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती कि रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंत्री कहता है हम छोटी एकॉनिमी है चीन बड़ी एकॉनिमी है हमारे मेनिफेस्टों पर लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूं कि आपका घोशना पत्र आप कहते हैं पांच नियाए 25 गरंट कहते आज कि द्मस्य कम म्रडेश कर रहे हैं अगर नहीं मिल आटमि quarter को बड़ा नुक्सान होगा यानि कि वह अगर अपनी फिस्ट कर रहे हैं तुस्टी कर रहे हैं तो आप भी अपनी Hope कर रहे हैंCLUND उसी पर आ रही हूँ और मैं यही प्रूफ कर रही हूँ कि BJP सारी की सारी भारतिय जनता पार्टी खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी फेक वाटसैप यूनिवरसिटी के रचायन करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने यह उल जनूल की बाते की और अब मैं आपको तथ्य बताती हूँ यह बात कर रहे हैं मुस्लिम तुष्टी करर की हमारे मैनिफेस्टों में अंग्रेजी में भी इनका हाथ तंग है और हिंदी में भी तंग है क्योंकि इनका दिमाग तंग है पर देती हूँ तो पर हम कहते हैं कि पर्सनल लॉस का रीफॉर्म होना चाहिए हिंदी में है कॉंग्रस व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी क्या गलत कहा हमने इसमें मौला ना आजाद की जो स्कीम है स्कॉलर्शिप की उसमें मुस्लिम को उसमें सीख को उसमें पार्स कि उसमें बुद्धिस्ट तो उसमें क्रिस्चिन को मुखा मिलता है जाकर देखिये इक्वल डिस्ट्रिब्यूशन इसकॉलर्शिप का क्या गलत कहा हमने यह इनके लिए माइनोरटी मुसलमान है हमारे लिए माइनोरटी वो वर्ग हैं जिनका रेप्रिजेंटेशन लिकिन लेकिन करनाटक में आप सिर्फ मुसल्मानों को चार फीसदी आरक्षन देते हैं सुप्रिया सवाल उठेगा की नहीं उठेगा मैं बताती हूँ आपको ये मैनिफेस्टो है हमारा नियाए पत्रिस का नाम है इसके पाच स्तंब है और वो स्तंब है युवा नियाए नारी नियाए किसान नियाए श्रमिक नियाए और हिस्सेदारी नियाए और हम क्या कहते हैं हम इनकी बनाई हुई हर बखेड़े को इनकी पनाए हुए दसकाल के अभिशाप को समाप्त करने की बात करते हैं हमारा कहना है और मुझे आप एक मिनिट का टाइम यहाँ पर जरूर दीजेगा हमारा कहना हमारी सरकार बनेगी हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सलाह नहीं देंगे हम तीस लाग सरकारी भरतिया करेंगे हम एक साल का एक लाग का स्टाइपिंट देंगे हर ग्राजूट अवर डिपलोमा होल्डर को हम पेपर लिग के खिलाब स्ट्रिंजस्ट कानून बनाएंगे की हार काप जाए हम अगनी वी को निकार टेकेंगे और पूर जेना जो बहाल करेंगे अगर आप यह कहते हैं कि मुस मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर शिप देंगे मुसल्मानों को सिर्फ क्यूं देंगे प्रधार मंतरी को भी नहीं पता है उनके बद्दमाग बेलगाम प्रवक्ताओं को भी नहीं पता है इस छात्रवृत्ति के अंदर बुद्धिस्ट आते हैं जैन्स आते हैं क्रिस्चन आते हैं पार्सी आते हैं सीक्स आते हैं इनको पता ही नहीं है इनको पता ही नहीं है कि प्रोविजन क्या है कॉंस्टूशन नहीं तो फिर एक और सवाल का मुझे जवाब दे दीजे करनाटक का करनाटक का जो रेजरवेशन है मुस्लिमों को चार फीसे दी आरक्षन दे दिया अपने करनाटक में बीजे पी आई उनों ने खापर कर दिया और मैंने कहा इन्होंने इस देश पर बेरोजगारी का अभिशाप लादा आज हर घंटे दो युवा आत्मात्या कर रहा है हम कहते हैं तीस लाग सरकारी नौकरी देंगे एक लाग का स्टाइपिंड देंगे पेपर जो लीक होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार में करके दिखा रहे हैं हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षण सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे हम अन्रेगा का मान दे 400 रुपए प्रतिदिश पर मैंने सुप्रिया जी इस पर मैंने डिबेट की मुझे आप क्योंकि बाकी और मेमान भी मेरे साथ लाएंगे जो हमने करनाटक का प्रश्म मुश्किल है क्या सुप्रिया अरे एक मिनट रुख जाइए मेरे मैनिफेस्टों पर चर्चा है मुझे तो बोलने दीजेगा 30 सेकंड तो बोलने दीजे चर्चा तो मेरे मैनिफेस्टों पर और उसके बाद हम कहते हैं कि हम किसानों के लिए MSP की कानू पूनी गारेंटी देंगे उनकी चीजों को GST से मुख करेंगे खाद बीज कीट नाशक इत्यादी हम कहते हैं उनका करजा माफ करेंगे इनकी तरह 16 लाग करोर पूंजी पतियों का माफ नहीं करेंगे और अंत में हम यह जरूर कहते हैं कि चाहे वो मणी पुरह समस्या का सम का जवाव है सुप्रिया मुझे ये बता दीजिए करनाटक का ज्राब है बीजेपी के पास हां हां बिल्कुल है करनाटक का जवाब देजिए कि आगर मैं ये पूछू कहाद का हमारे मैनिफेस्टों में किसी पिनूच पर पूरी तरह से ऐसी कोई बात नहीं है जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके प्रधान मंत्री मोधी की भाषा उनकी शेली उनकी नफरत ये दंश ये देश सहरा है ये असलियत है करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रखर प्रवक्ता खेर मैं दुबारा लोटूंगी आपके पास एके वाज़ पे ही मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या ये जो अठासी साल प्रोग्रेसिव पार्टी अठासी साल पुराना घोशना पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं है कि उन्हीं के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने मेभुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली आप कहते हैं घर में घुसके मारेंगे राष्ट्रवाद का जंडा बुलंद करते हैं सोनम बांग चुकवा बैटे हुए कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफलेशन किया प्रदेश की सीमा में उस पर बोलते नहीं है आप बुर्दान मंतरी ने अगर ये कहा कि इनके घुशना पत्र में मुस्लिम की चाप है तो क्या गलत था यह तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साथ थे और सोनिय गांदी जी ने कमेटी बनाई थी चार मेंबर की और उसकी रिपोर्ट पढ़नों आप जो रहा क्या का था कि कॉंग्रेस की आर इस लिए हो यह क्योंकि कॉंग्रेस मुस्लिम अपीजमेंट करती रही तो जब इनका आदमी कि नहीं कह रहा है तो प्रदानमंदरी कर दिया तो क्या गलत कर दिया नंबर वन अब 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 कर दो अब आदमेटी की रिपोर्ट है जो कमेटी सोनिया गंदी जी ने मनाई यह बकाइदा उनका एडमिशन है खुदी अगर उसके बाद भी शाम को भूला हुआ आदमी अगर से लगाए तो बापस आप अपीजमेंट नहीं करते तो रहे के वाज पर आप क्या करते हैं एक से कि शप्तिस और चालीस का जवाब दे दिए आप सारा बोलोगी क्या बस शप्तिस और आप यह बोलो तो पहले मैं एक जलाज सा सब्सक्राइब कर रहा हूं कि जो प्रदान मंत्री जी ने कहा या सुदानसु भाई ने कहा वो कोई गलत नहीं कहा है और वो उनके पास्ट कंड़क्ट से करत्यों से जाहिर हो रहा है कि वकबोड कि से बनाया था 36 पर 40 तर कोई जवाब नहीं है तो बहुत फ्रेंस बीट्वर अर अप पीजमेंट की तरफ द्यान जादा है संगरक्षण की पर्मीशन तो है जब तुष्टी करन करते हो तो आप स्रीमाई सारी लांग जाते हो बक वोर्ड आपने बना दिया आज बक वोर्ड की साड़े चार लाग करोड की प्रॉपर्टीज हैं इंडिया गवर्मेंट के पास 15 लाग करोड की प्रॉपर्टीज उनके साड़े चार लाग करोड की प्रॉपर्टीज ने मनाए हाजी में सबसीजडी आप क्यों देते थे इस सरकार ने आके खतम की है अभी आप बढ़ी खुब्स देते हैं इद पर पांच करोड चात्रों को चात्रवर्टी मुस्लिम चात्रों को किसको आपने दी इद पर देना हो तो कैसे बनेगी मैंने देखिये अब इतना बताईए आप कि 1936 में मुस्लिम लीग डिवाइसिव पॉलेटिक्स कर रही थी अग्री है यह तो बिजेपी ने कहा बिल्कुल अग्री अग्री है ना अगर अग्री है इस बात से कि वह डिवाइसिव पॉलेटिक्स वि तो 40 में आप क्यों खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्व युद्ध चल रहा था दूसरा विश्व युद्ध। मुस्लिय के साथ सरकार बना ली इस लुटER कऊ जरता है कि क्या इस घुस्णा पत्र में मुस्लिम के प्रत्य कोई ज्यादा एक्स्टा ओर्डारी अट्रेक्शन दिखाया था यह निका क्या धिल्ट करते हैं तो आप सारा का सारा टिल्ट जो करते हो भो मुसलमानों की प्रती करते हो और वह कैसे करते हो यह कंड़क्ट है जब आप पी एफ़ाई और एसडी कि पी ऐई सपोर्ट करने की बात करता है वो और आप इनका कंडक्ट देख के पुरदान मंत्री जी ने यह बात कई है कि इनका तुष्टी करान का जो मोह है वो छोटने वाला नहीं और जब इनके घर का आदमी उनी लोगों के साथ आप सरकार बना ले तर तो तब क्या होता है कौन सी सरकार बना ली हमने कश्वीर बनाई ना कश्वीर में तीन चार छे महीने बाद तो खतम भी तो कर दी हो देखे बरूस अगर आपकी नजर में वह आतंकवादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला है तो आपने मेद कश्मीर की पार्टियों को आतंकवाद को सर्चन को इस वहां हो इंदगी कि ए और अलगाओ वादी तो का सब्स्थरिव कि कि एबाद बाद वो नहीं है। strategy रफ ये गोसला-फट्र में दुष्टी करण की लह्帶 क आ सुप्रिया सेरेज जी क्लॉस वाइप में आपने लिखा हुआ है कि बैंकों को अलग से रिन मौया कराने के लिए डारेक्शन देंगे यह तुष्टी करना कर रहे हैं तो एक वाज़ पही आप क्या कर रहे हैं आप एक मुस्लिम को टिकेट नहीं देते ना लोग समा में देते उन्हें कैबिनेट मंतरी नहीं बनाते आप इस तरफ का अपीजमेंट कर रहा हैं तरह जवाब सुनों के टिकेट लेने का कोई हवाला कॉंस्टीशन में है क्या हम किसको टिकर देंगे किसको नि देंगे यह कोई सम्धान से कंट्रोल होगा यह सम्धान की बाते नहीं है हम स सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट का है सवाल कॉंग्रेस के विजन का है कंड़क्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोड़ेंगे तो मैं 40 का सवाल पूछूंगी सवाल का जवाब सोच कर रखिए गर्माजी सिर्फ एक सके कांग्रेस का इत्यास कोई इतरा गंदा नहीं है उनके प्रदान मंतरी दो-दो अत्याई हुई यह बकाइदा ठीक है बात समझे लेकिन जो चीज गलत है तुस्टी करान टॉल्रेट नहीं होगा ड्राग कर रहे हैं प्रटेक्शन करिए आप ने क्यों अच्छा हैं लुगा सबाने क्यों बनाई सरकार रही पिर पिछे चले गई फिर पिछे चले चौबिस में आप अठासी जाराना होगा पतले का है अगे चलिए पिछे न जाईए चीक है मरोट सिंग काका यह जवाब दरसल एके वाजपई दे नहीं पाया डोकर अजय आलोग भी नहीं दे पाया यह मुश्किल सवाल है मैं जानती हूँ अगर सुप्र सब्सकार हिंदू मासबाने 40 में क्यों बनाई मरोट सिंग काकर सबसे पहले तो धैरे को प्रणाम आपके और आप मुझे बताइए कि मुस्लिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफेस्टों खींच लाई क्या बीजेपी आपको अपने टर्फ पर देखिए आप धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की सुतंतरता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग जी हमारे गुरु हैं सरदे नेता जी के भी गुरु हैं बिनोच सर जानते होंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि न ते सवाल की एक बात और आप कह रही थी कि अलामा इकबाल की भी एक लाइन है कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और हम बुल बुले हैं इसके गुल सिता हमारा बहुत खुद तो जो सवाल यह है कि भारती जनता पार्टी के जो नरेंद्र मोदी जी थे और जो उन्हो जानते थे कि वह बिहार की धरती है वह बुद्ध की धरती है कहीं बुद्ध के बिहार के लोग अब सब जैसे लोग आलोग जैसे लोग तो नहीं है वहां जो चारार चंपना में अपनी जिंदगी गुजार देंगे वहां बुन्यादी सवाल करने वाले लोग है और वह जा कहीं यह न पूछ दे नरेंद्र मोदी जीसे कि पिछली बार जब सी बिहार को कहा कि कित्ता दे दूंझ 75000 करोड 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 दे दूझ चलो 1025000 करोड को विसेश फैकेज का दे दिया चरता दर कितना है 94 और देश में कितना है और आपके किणा सवाली है कि भारती जनतापाटी बखू भी जानती है उसलिमान की स्थिती किया है दली钱 से भी खराब है और हम अभी अभी बाटपेई सर्बाद कर रहे हैं इसकी जिम्मेदारी मरोज सिंग का का कॉंग्रेस को बनती है कि नहीं सचर कमीटी की सिफारिशें कब आई सचर कमीटी की सिफारिशें लागू क्यों नहीं हुई आप पूछिए कॉंग्रेस से आपके साथ गड़बंदन में शामिल है यह हम बहुत जिम्मेदारी से पूछ रहे हैं और समाजवादी पार्टी के लोग और समाजवादी पार्टी को यह मानती है हमारे नेता कहते हैं कि हमारी भूमिका किसी एक धर्म भासाय और संप्रदाय से नहीं हमारी भूमिका संपूर नागरि जो सवाल आपने एक बाद पर इसे कहा कहां कि तथा कथी तो अलकील है यह बीजेपी से क्यों नहीं पूछते की राजनाइतिक भागेदारी बीजेपी ने मुसल्मानों को क्यों नहीं देती है जो हमारे देश का 20 पीसदी 25 पीसदी आबादी है उसको हांसिये पर रखे हम कैस तो करना जा रहे यह धर्म के आधार पर पाकिस्तान बना यह धर्म के आधार पर हिंदूस्तान बनाना चाह रहे यह यही तो हिंदू राश्ट की बात है जीए विनोध अगनी डिने बताये कि चुनाव जो मुझे उत्तर-प्रदेश का चुनाव याद आ रहा है 2017 का पहला 2022 से पहले वाला साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते यह माहौल बनने लगा था कबरस्तान, शम्शान, कबरस्तान, दिवाली, रमजान, तो यह चुनाव 2024 का मुद्दों पर लड़ा जाएगा और यह जो मुस्लिम लीग का जो अटाक हो रहा है, यह किसे नुकसान, किसे फाइदा? देखे, मैं बार-बार कहता हूँ, हर बहस में कहता हूँ इस बात को, पहले तो मैं उद्धर प्रदाब जी का नाम लिया, मनोज चिंकाका ने, तो उद्धर प्रदाब जी की एक लाइन मैं भी सुनाना चाहूँगा, बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुद्या का राम जी संभाल लेंगे, हो सके तो आपनी मात्रभूमी संभालिये, तो ये मात्रभूमी का सवाल है, कि भाई देश और गंभीर सवाल है, पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का मैनिफेस्टो देखा, उसमें मुसलिम शब्द कहीं नहीं, माइनेटी शब्द है, हर जगे और ये बात सही है, कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है, नरसी माराओ की जमाने में उसका शुरू की गई थी, जब बावरी मस्जिद का विद्धन्स हुआ और उसके बाद मुसल्मानों की नाराज़्गी हुई, तो बहुत सारे कदम नरसी माराओ सरकार ने उठाए थ और उसमें माइनलिटी इसको रखा गया था तब ही, तो अब सवाल है, ठीक है, मुसलिम सबसे बड़ी माइनलिटी हैं, वो 14-15 परसेंट हैं, बाकी 2-2-3-1 परसेंट हैं, जाला बड़ा शेयर उनको ही मिलता है, तो इसलिए जिसकी संख्या बारी शेयर उसको बड़ी है, तो बाकी पाटियों को उसमें शेयर उनको मिल लाता है, लेकिन अब यह है कि धुरूई करण की राजिनीती आखिरकार अंतता भारतिय अंता पाईटी का सबसे बड़ा हथियार है, यह 2017 का अपने अधान दिया, अभी जो जिस तरह से मुसलिम ली का घोशना पत्र बता दिय मुझे तो मैं पत्रगार किनाते मैं कह रहा हूं, मैं इस पूरे घोशना पत्र को मैंने पढ़ा, तो मुझे तो सब माइनरीटी दिखाई पड़ती है, अगर हाँ, करनाटक वाला सवाल जरूर आपका मातुपूर्ण है, और वो सुपरियाजी को जवाब देना चाहिए, कि खाली मुसल्मानों के लिए क्यों, और यह बात ठीक है, कि सब को मौका मिलना चाहिए, लेकिन सम्विदान में यह बेवस्ता है, कि जो तबे कुछले वर्वशित वर्ग है, उनको विशेष तररक्षन देने की बेवस्ता है, उसी की तह तररक्षन दिया जा रहा है, यह जो और मैं हुआ कि सानबुती भलर रही हो आप जलगूरू से, या इस तरह की तमाम लोगों से, लेकिन उनकी पार्टी चुनाओ लड़ती रही है, और मुर्टी सहीद के साथ कॉमर्स में सरकाव बनाई, तो एरल में इंडियन मुसलिम लीग भी चुनाओ लड़ती है, मैं उस दे नाम भूल रहा हूँ, तो में मंत्री थे, नाम भूल रहा हूँ, वो तो जब उसमें मंत्री से, क्या कहता है, यूपए सरका नीरय मुर्चन रहे हैं, और मुसलिम लीग का एक नरैटव है, यह चुक जाएका नहींका कॉमर्टी, उसक्रहित का स्वेट के कर द Summas dispêmांता कि बीजेपी तो करेगी उसको देचे बीजेपी का क्या एजेंडा है बीजेपी कॉंग्रेस को घेरेगी मुस्लिम तुस्की करन का आरोब जो है यह शब्द अदवानी जी ने अब शुरू किया था अपीस्मेंट पॉलिटिक्स का और उस वक्त हमारे बातपेई जी के जो ने मुसल्मानों को सबसे आगे रखते थे चौबीस में चौबीस में नहीं तो मैं इसने कहना हूं कि प्राइटिया अपना स्टैन कैसे बदलती है आज जो नितिश कुमार जी जो कल तक लालू जी के साथ थे आज मुदी जी के साथ है उन्होंने तो बाकाइदा मुसल्मानों क इस बड़ी फेकर-मंद है नहीं तो ब्सक प्राइटिया के बाड़ी तो मुसल्मान हैं तो फिन हाली प्रणि पर थे क्यों होता है मैं कि जो नहीं पर इस प्रिभा कि आ ऑए और यह चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजे पी की तरफ से कौंग्रेस की तर रहा हूं इसके लिए प्रिस्ताव पास किया था लेकिन परिश्थनियां ऐसी थे कि हिंदुमा समाने मां सरकार बना लिए उनको साथ मिल करके अब उस तमें आज से असी साल पहले क्या इसी थी थी तो सत्ता परम सत्य ना सत्ता परम सत्य है यह कॉंग्रेसी मैं फरस्टो लड़ते ही रहें लड़ते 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 हमें जाके 45 साल बास सत्ता मिली पहली बाद उनीस सो बिरानबे में हम लड़ते ही रहे हम अपने वालियू चेंज नहीं की अभी बहुत प्यास से विनोजी की अक्सर सारी बातों पर मैं अग्री करता हूं लेकिन आई उए मे पाकिस्तान वो नहीं गया उन्होंने यहां पे इंडियन मुस्लिम लीग की स्थातना की और क्या ये सही नहीं है कि 1950 के सविधान के स्थातना दिवस में उसी मुहमद इस्माइल नहीं प्रस्ताओ दिया था कि भारत में शरिया कानून मुसल्मानों के लिए होना चाहिए जि आपने आपने बहुत लंबा आपने बहुत लंबा बोला मुझे दस सेकेंड और दीजिए आप पहली बार एक ऐसे एंकर में हमें ने देखा है कि जो अपने सवाल रिपीट करता हो चाहे मुझ से चाहे वाजपई जी से आप 36 और 40 माटक गई जाती 36 का मैंने जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जैंपल आपके सामने अभी मनोच काका ने दिया 14.8 परसंट अबादी है मुसल्मानों की उसको 20 पर 25 परसंट पे ले गए यही चाहा थ और इस समय का माहौल धुवी करन की सियासत की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है चुनाव आयोग का रियाक्शन भी इस पूरे मुद्दे पर बहुत एहम होगा कि इसी आए क्योंकि इंडियन पीनल कोड की 151 के वॉयलेशन का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है क्या कहता ह चुनाव आयोग असर रहेगे सभी का बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है प्रणाम में गारिमा सिंख सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूंगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब 10 दिन का वक्त बा बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और यह जो हमलों की बौचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूं इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बौचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और यह चुनावी घमासान शुरू किस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा यह नियाए पत्र है जिसमें 25 गरंटी पांच नियाए और 25 गरंटी जिसमें MSP का जिक्र ह जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाख रुपाय सालाना का जिक्र है जिसमें 30 लाख युवाओं को नौकरी का जिक्र है ग्रेजुएटेड युवाओं को भी ट्रेनिंग का जिक्र है मजदूरों को 400 रुपाय मजदूरी का जिक्र है और बहुत सारी गेरंटी कॉंग्रेस ने देने की कोशिश की लेकिन बवाल किस बात पर हुआ ये जो कॉंग्रेस को घेरने की चो तरफा बीजेपी की तरफ से कोशिश है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूं कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेहत जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोशना पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूं सबसे पहले साथ एप्रिल को नवादा में उसके पहले चे एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोशना पत्र में वही सोच जलकती है जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी ये पहला बयान फिर दूसरा बयान साथ एप्रिल को नवादा में इंडी गडबंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना हैं दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के विचारों की छाप है और फिर तीसरा बयान आज पीली भीत में दिया प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी ने कि कॉंग्रेस ने जो घोशना पत्र बनाया वो कॉंग्रेस का है ही नहीं बलकि मुस्लिम लीग का घोशना पत्र लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी CAA का भी विरोध कर रही है और ये सिर्फ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के हमले तक हमला सीमित नहीं रहा पूरी बीजेपी मनोज तीवारी हिमनता विस्वा सर्मा जेपी नड़ा राजनात सेंग निर्मला सीता रमर सब ने इसी तरीके का हमला की और जेपी नड़ा ने तो एक और बात कह दी कि जिस मुस्लिम लीग ने 1929 में धर्म के आधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमनता विस्वा कह रहे हैं घोषणा पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्य मंत्री हिमनता विस्वा सर्मा अब यह जानना बेहत जरूरी है कि ऐसा घोषणा पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि यह मुस्लिम लीग तक बात पहुँची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोषणा पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुची यह बता देती हूँ आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधान शुत्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपैरिजन भी है 1936 का और 2024 का गोषणा पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया पोस्नल लौकी रक्षा करेंगे 2024 में भी अलप संख्यकों के पोस्नल लौकी स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कॉंग्रेस कर रहे है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निर्पेक्ष देश है दूसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप ये 1936 में मुसलिम लीग ने कहा था और 2024 में कॉंग्रेस ने ये कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे ये तीन पॉइंट है हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्ते में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्ज देंगे ये मोटा मोटी तीन पॉइंट मैंने आपको बताएंगे और कुल मिलाकर ये साथ पॉइंट्स है अब कोई भी पाटी राजनीतिक पाटी अपने उपर ये आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनार सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करण कर रही है अपीजमिंट पॉलिटेक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटेक्स कर रही है आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में, सिंध में और नौर्थ, वेस्ट, फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रिसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रिसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारत छोडो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों का साथ देने को तयार है अलावा इसके सुप्रिया श्रनेत ने प्रेस कॉंफरेंस की और सुप्रिया श्रनेत ने ये कहा कि दस साल बाद भी अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाने के बजाए हिंदू मुस्लिम करने में लगे ये सच है कि पिये मोदी बॉखलाए हुए है आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जेराम रमेश भी बोले जेराम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मंतरी मोदी हमेशा विभाजन कारी राजनीती अपनाते है फिजूल की बातें करके जूट बोलते है और फिर और मैं बयान ज्यादा नहीं पढ़ूंगी प्रियंका गांधी बोली अशोग गहलोग बोले सल्मान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आई पी सी की धारा 153 ए का वोयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी पार्टी पर बोड़े नेता कर डेलिगेशन लेकर पहुचे चुनाव आयोग के दफ्तर और जो छे शकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रधान मंतरी नरिम्रमोदी के खिलाफ दी अब यहां से मैं दो चीज़े और आपको बता देती है क्योंकि प्रेस कॉन्फरेंस के जरीए बीजे पी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशना पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो है ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले की मुस्लिम लीग थी जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि मुस्लिमों को अलग राष्टर चाहिए पाकिस्तान बना मुअम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान चले गए केरल में जिस मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गडबंदन में है वही मुस्लिम लीग है या कोई ये दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेप में बताती हूँ जो मुस्लीम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जुड़ा जाता है वो 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहोर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लीजे ये आजादी के बात बनी, मार्च 1948 में बनी, पूरा नाम है इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग आई यू एमल, चेनाई में बनी, केरल में इनका प्रभाव है, केरल में जो विपक्षी गडवंदन है, जिसमें कॉंग्रेस में शामल है, यू डी एफ, ये उसका हिस्सा है, और कहीं दो राजियों में उन्होंने सरकार भी बनाई है, केरल में और तमिलनाडू में भी ठीक ठाक कपासिटी में ये आई यू एमल है, जो पुरानी मुस्लिम लीग थी, उसके कुछ नेता जिनोंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया, लेकिन मुस्लिम नेता थे, उन्होंने फैसला किया कि हम ये आई यू एमल बनाएंगे, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग बनाएंगे, इन्होंने बावन में चुनाव लड़ा, जो सबसे पहला चुनाव हुआ था, और सारे चुनाव अब तक ये मुस्लिम लीग लड़ती चली आई है, तो ऐसे में, जो घमासा है, वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे, फिलाल वो घमासान बढ़ता हुआ नसर आ रहा है, दुरूवी करण का आरोप है, तुष्टी करण का आरोप है, हिंदो मुस्लिम एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को, अपनी अपनी ट्वेंसीज को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं, बगैर ये सोचे कि ये देश एक सेक्यूलर देश है, धर्म निरपेक्ष देश है, मैं दो बयान सुनाती हूँ आपको, फिर आगे बढ़ेंगा कॉंग्रेस ने जो गोषणा पत्र बनाया है, वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है, मुस्लिम लिख का गोषणा पत्र बिता है हम ये बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है, पूरा समय भाजन में ये लोग लगे रहते हैं, कि समाज कवे भाजन ये लोग कर दें, और फिर आके इलजाम हम पे लगाते हैं, वो तो क्या होगा, वो तो बिल्कुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डाटे, नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं, तो वो विभाजन होगा इस देश का, अगर रोजगार देंगे महिलाओं को अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोग देंगे, तो वो विभाजन कारी होगा, ऐसी बात क्यों कहते हैं, ये और आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए 25 गिरेंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग किछा और जो महमान मेरे साथ जुड़ रहे हैं इस पैनल में मैं पारिशे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोक हैं राष्ट्रिय प्रवक्ता हैं भारतिय जनता पाती के सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जोड रही है, राश्ट्री प्रवक्ता कॉंग्रेस पार्टी, बिजनेस जॉनलिस्ट, फॉर्मर बिजनेस जॉनलिस्ट, मनोज सिंग काका मेरे साथ हैं, बहुत सारी किताबें पीछे दिख रही हैं, खूब परते हैं, प्रवक्ता हैं, पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखें इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी देर बाद डॉक्टर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आरजेडी राष्ट्रिय जनता दल बिहार अजे आलोग पार्टी बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह मुस्लिम में हिंदु-稍लमान में ऐसी को गरिमा जी बिलकुल सही बोल रही हैं आप हमें तो बाती नहीं करना चाहिए एक कॉंग्रेस पार्टी जो कहे वही सही उनका निकालके देखे तो उनीस सो बावन से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था और तालिस बेट की डॉक्यमेंट में आज तक मुझे एक पन्ने पे एक पन्ने का सिर्फ मुसल्मानों पे डॉजियर तो आज तक दिखा ही नहीं अभी ने आपने जितनी बातें बोली कि क्या-क्या लिखा है मुस्लिम तु पहली बार दे रही हैं आप कहते हैं बात ही नहीं करना चाहिए क्या विजन है पार्टी का भई एक सो चालिस करोड की जनता कि एक पंदरब परसंट पे एक पन्ना और क्या पन्ना एक पर एक पन्ना कॉंग्रेस विल एंशूर माइनॉर्टी विल हाव परस्नल लौ राइट मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं आई यू एमिल तो कहता है कि परसंट लौ बिलकुल इसलाम में होना चाहिए शरिया की तरफ बढ़ना चाहिए तो क्या भविश में आप जो रेफॉर्म सफ पर परसंट लौ की बात करते हैं रेफॉर्म्स ने कल को कहींगे कि शरियां पे लागू होने तीजी जैसे मुहमाद इस्माइल ने कॉंस्टिटूशन के सभा में बोला था पटेल जी ने नाकार दिया था आज की कॉंग्रेस माल लेगी आप कहते हैं दो प्लेस उप मेज़ोरिटीर इन्डिया इस देश के 82% हिंदूओं को मेज़ोरिटीरिनिजम के का नाम देके आप नेगलेक्ट करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुए दिल है कि क्या है भीया दरिया है बोते लगाते रही है उसी में लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए आप एक बात समझिए गरिमा जी भारत की चेंजिंग डेमोग्रेफी और भारत की चेंजिंग लिट्रिसी रेट ने पूरा खेल बदल दिया है भारतिय जंता पार्टी पहली बार सत्ता में तब आई जहों लिट्रिसी रेट 50% से उपर गया तब बीज़ेपी सत्ता में उसके पहले सत्ता में नहीं आप आई थी आई लिट्रिसी रेट 82% है ये हिंदू-मुस्लिम तुष्टी करन करके कोई पाटियां लंबी नहीं जा सकती है और हम अपोस्ट करेंगे कैसे अजे आलोग आपके पास मौका था आप MSP पर बात करते हैं हम तो ये बात करेंगे हम ये बात करेंगे जब हम अपना मैनिफेस्टो लाएंगे उस मैनिफेस्टो में अंतर देखिएगा हमारे मैनिफेस्टो इनके मैनिफेस्टो में अंतर देखिएगा कहते हैं कि हम progressive हैं हम party with a difference है तो वो दिखेगा हमारे manifesto में हम यह कह रहे हैं कि we will ensure scholarship for muslim children to study abroad क्यों हिंदू के बच्चे नहीं है इसाइयों के बच्चे नहीं है सिखों के बच्चे नहीं है वो विरेश में पंडे जाएंगे उनकी scholarship का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी मुसल्मानों के लिए उठाएगी minority का definition क्या है मैडम लेकिन इसी मुस्लिम लीग पर आप इतने इतने अंगोले से 88 साल पुराना पक्राफ लेकर आए उस मुस्लिम लीग के साथ आप सरकार बनाते हैं जब हिंदुस्तान का मजभी आदार पर बटवारा हो गया मुसल्मान धर्म के आदार पर पाकिस्तान चले गए तो आज ओल इंडिया मुस्लिम लीग के साथ कौन सरकार चला रहा है अगर उसमें चिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जाता है नहीं मैं तो सीधा सवार अजय एक सब्सक्राइब करन लेकर कॉंग्रेस ने पूरे मेरी फेस्टों में जहर फेला दिया है अगर उसी मुस्लिम लीग उनिस्टों ना कीजिए न सवाल सुन लीजे मेरा जवाब देने का मौका दूंगी अगर मुस्लिम लीग उनिस्टों चटिस में डिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप उनिस्टों चालिस में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिलकूल बना रहे थे मैं तो कही रहा हूँ कि आव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई क्योंकि वो राजनितिक की डायमिन जानमें जानमें लिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रहे थे करनाटक में धर्मांतरन बढ़न हैं यह केरला के चीफ मिनिस्टर कहते हैं और आपके का आप तब ब्लाई बनके चले रहते हैं वो कहता है कि राहूल गांदी के नमांकन यात्रा में मुस्लिम लिग कहती है कॉंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे अब कॉंग्रेस अपना जंडा नहीं लगाती है आप उस पे सवाल नहीं उठा रही है और वो मेभूबा मुफ्ती जो आतंकियों को खुल एक बार हो गया विभाजन का दंश जेल चुके अब कॉंग्रेस पार्टी के आइडियोलजी पे चलें तो फिर विभाजन का दंश जेलना पड़ेगा इनके एक MP ने कहा कहा कि साउथ इंडिया को अलग हो जाना चाहिए उस पे तो आप कोई डिबेट नहीं गर्मा सिंग ने सवाल नहीं पूछे क्या विभाजन हो जाना चाहिए साउथ और नौर्ट का गर्मा सिंग अगर इतनी इंपोर्टेंट है डौकर अजे आलो की नजर में तो मैं सवाल पूछ रही है उस पे एक पन्ना का डॉक्टर अजे में बुबा मुफ्ती पर कहेंगे कुछ आप में बुबा मुफ्ती जो खुले आप आतंकियों को कहती है सवाज सन ऑफ दे साथ सवाल और क्या कहा मैं पूरा स्टेटमेंट पर देती हूं में बुबा मुफ्ती की सरकार भी आमी ने किरा कि वी वे जो आर्मा सिंग अबह जो आ पर सब्सक्राइब लेकिन आज उसी महपूबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में बफ किलते वे फोटो पिका रही थी उनी के साथ 20 साल सरकार चलाइस उनी के साथ अब वापत जाएए 1940 में अब वापत जाएए 1940 का जवाब दे नहीं पा रहे हैं अजया आलो का जहरीला खाना अच्छा नहीं होगा 40 का जवाब दे दीजे मुझे मैं आगो बढ़ जाओगी आप अगर 88 साल पुराना मैनेफेस्टों खाकर लाएंगे मुस्लिम लीग का तो मैं ये पूछूँगी कि 36 के मैनेफेस्टों का हवाला दे कर आप घेर रहे हैं एक पार्टी को 36 के मैनिफेस्टों का और उसी 36 के मैनिफेस्टों के बावजूद आफ 40 में सरकार बना लेते हैं हम 36 के 36 के मैनिफेस्टों के बावजूद common minimum program पे सरकार बनी अब वभाजित हिंदुस्तान था लेकिन जब वभाजन होगे अधरनी काधार पर जो लोग मुस्लिम देश बनाने के फेर में थे जो लोग जो लोग शरिया के चक्कर में रहते थे मैडम आज उस शरिया के साथ हाथ पिलाके कॉंग्रेस चल रही है हम से सवाल पूछने के जगे जड़ा कॉंग्रेस से सवाल पूछिए देश का भला होगा क्योंकि प्रमुक्विबक्षी पार्टी अगर इस तरह से जहरीला खाना देखिलाएगी जनता को बाकी सब ठीक ढूल जाएगा सारे राइट को चले गए जाएगे माइज क्यों है दो कुछ मिलना ही नहीं है विकोज दियार अगेंस मैं जोरिटेरिनेजम तो क्यों होना चाहिए बहुसं के अख़वाद देश धर्मनेपेक्ष है हमारा सेक्यूलर है हम क्यों कॉंग्रेस को ऐसा मनुफेस्टो रिलीज की बात करता है तो फिर परिस्नलाग प्रमोट क्यों करना चाहिए जफ़ाब देंगी अब हमारे समभिदान में यू सिजि क्यो परिस्नलाग को प्रीजग करेंगे जवाब है कॉंग्रेस के पास दे जवाब लेकिन सुविदा के हिसाब से आप भी खेल जाते हैं सुवधा के हिसाब से आप वह मुपती के साथ लगाता बना लेगी हम अ हम अ हम हमारी रगों में न है यह आपकी रगों में तो ऐसा है कि रग के अंदर से दिखता है मैं क्या करूँ क्या ये मेरे बस में है ये तो मेरे रग रग में है यही कॉंग्रेस की रग रग में है यही घमंडियों की रग रग में है देखिए हर जगा हाई मुस्लिम हाई मुस्लिम सीटों पे लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों ने आपस में सर फोड़ मनिफेस्टो हम देश को नहीं खिलाने देंगे हम देश को नहीं खिलाने देंगे हम अब मुझे आप यह बताइए कि सबसे पहली बात तो यह कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप यह पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो यह अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी तर्फ पर आना पड़ेगा जो तर्फ है नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहाँ पर इनके बड़े-बड़े दिगज नेताओं ने और खुद पढ़नमंतरी मोदी ने दो चीज़े साफ कर दी कि दिमागी और नेतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते हैं नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बिचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि यह न्याय पत्र हर उस चीज का समाधान है जो समस्या इन्होंने 10 साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात करूँगी यहाँ पर और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्यों के साथ पहले मैं बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युबाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इनोंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफेस् का पिता इस देश का ग्रेह राजमंत्री ये बनाई रखते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंत्री कहता है हम छोटी एकॉनिमी है चीन बड़ी एकॉनिमी है हमारे मैं लेकिन सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसा कमलनाथ जैसे बढ़नेता लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूं कि आपका घुषणा पत्र आप कहते हैं पांच नियाए 25 गरेंटी लेकिन उनी में से कुछ पॉइंट्स निकालकर आप पर हमलों की बहचार भी है और वो हमलों की बहचार क्यों नहीं होनी चाहिए कमलनाथ जैसे बड़े निता अगर ये कहते हैं कि 90% मुस्लिमों का वोट अगर नह सान होगा यानि कि वह अगर अपनी कॉंस्टिटिवेंसी एडुरेस कर रहे हैं तुश्टी कर रहे हैं तो आप भी अपनीकॉंसिटिवेंसी एड्रेस कर रहे हैं ना उसी पर आ रहही ह den Κ उसी पर आ रही हूं और मैं यही प्रूफ कर रही हूं कि BJP सारी की सारी भारतिय जनता पार्टी खुद प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी फेक वाटसैप यूनिवरसिटी के रचायन करता है। जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने यह उल जलूल की बात है कि और पर्सनल लॉज का रिफॉर्म होना चाहिए। हिंदी में हैं कॉंग्रस व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी। क्या गलत कहा हमने इसमें? मौला ना आजाद की जो स्कीम है, स्कॉलर्शिप की, उसमें मुसलिम्स को, उसमें सीख को, उसमें पार्सी को, उसमें क्रिस्चिन्स को मुका मिलता है, जाकर देखिए इक्वल डिस्ट्रिब्यूशन स्कॉलर्शिप का, क्या गलत कहा हमने? यह इनके लिए माइनौरिटी मुसल्मान है, हमारे लिए माइनौरिटी वो वर्ग है जिनका रेप्रिजेंटेशन लेकिन करनाटक में आप सिर पाँच स्तंब हैं, और वो स्तंब है युवा नियाए, नारी नियाए, किसान नियाए, श्रमिक नियाए और हिस्सेदारी नियाए, और हम क्या कहते हैं? हम इनकी बनाई हुई हर बखेडे को, इनकी बनाई हुई हर समस्या को, इनके बनाई हुए दसकाल के अभिशाप को सम प्रवाप्त करने की बात करते हैं हमारा कहना है और मुझे आप एक मिनिट का टाइम यहां पर जरूर दीजेगा हमारा कहना हमारी सरकार बनेगी हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सलाह नहीं देंगे हम 30 लाग सरकारी भरतिया करेंगे हम एक साल का 1 लाग का स्टाइपिंड दे अगर आप यह कहते है कि मुसलमान चात्रों के लिए मुझे सेकुलर मुलकं में विश्वास रखती अइसा में विश्वास रखती तो ये कॉंग्रेस पार्टी ये क्यों कह रही है मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगे मुसल्मानों को सिर्फ क्यों देंगे आप मुझे एक जगे दिखा दीजे जो कहती है ये भारतिय जन्ता पार्टी जूटी फरेवी जुमले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पढ़ लीजे पॉइंट नंबर चार चाप्टर में है कॉंग्रेस विदेश में अध्यन के लिए मौराना अजाद च्छात्वृत् क्या बढ़ाएगी इस स्कीम के अंतरगत सिर्फ मुसल्मान नहीं आते हैं प्रधार मंत्री को भी नहीं पता है उनके बद्दमाग बेलगाम प्रवक्ताओं को भी नहीं पता है इस च्छात्वृत्ति के अंदर बुद्धिस आते हैं जैन आते हैं क्रिस्चिन आते हैं पार और फिसेदी आरक्षन दे दिया अपने करनाटक में बीजे पी आई उनों ने खाप्र कर दिया उस पर भी आती हूं आ रही हूं दो मिनट रुख जाएए पहले मैं बात करूंगी अपनी जिसके लिए ये बे उत्तर है निरुत्तर है इनके पास एक शब्द नहीं है और मैंने कहा इन्हों ने इस देश पर बेरोजगारी का भिशाप लादा आज हर घंटे दो युवा आत्मात्या कर रहा है हम कहते हैं तीस लाग सरकारी नौकरी देंगे एक लाग का स्टाइपिंड देंगे पेपर जो लीक होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षण सरकारी नौकरियों में लड़कियों को देंगे हम अन्रेगा का मान दे 400 रुपए प्रतिदिश पर मैंने सुप्रिया जी इस पर मैंनी डबेट की मुझे आप क्योंकि बाकी और मेरे मैनिफेस्टों पर और उसके बाद हम कहते हैं कि हम किसानों कि लिए MSP की कानूनी गारंटी देंगे उनकी चीजों को GST से मुख करेंगे खाद बीज कीट नाशक इत्यादी हम कहते हैं उनका करजा माफ करेंगे इनकी तरह 16 लाग करोर पूंजी पतियों का माफ नहीं करेंगे और अंत में हम यह जरूर कहते हैं कि चाहे वो मणी पुर मुझे यह बता दीजी करनाटक का जवाब है आपकी पास हा बिल्कुल है बिल्कुल है करनाटक का जवाब दे weapon कि अमारे किसी मैनीफेस्टों में किसी भी कि Parlament को क्यूँ दे आतर का आप बोलीजे फिर मैं बोलूँगे यह हमारा मैनिफेस्टो है और हमारे मैनिफेस्टो में पूरी तरह से ऐसी कोई बात नहीं है जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके प्रधान मंत्री मोदी की भाषा उनकी शेली, उनकी नफरों यह दंश, यह देश सहरा है यह असलियत है ठीक है, करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रकर प्रवक्ता खेर मैं दुबारा लोटूंगी आपके पास एके वाज़ पे ही मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या यह जो अठासी साल प्रोग्रेसव पार्टी अठासी साल पुराना घोशना पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं है कि उनी के साथ मिलकर सरकार बना ली आपने मेभुबा मुफ्ती के साथ सरकार आपने बना ली आप कहते हैं घर में घुसके मारेंगे कि राष्टरवाद का जंडा बुलंद करते हैं सोनम बांग चुकवा बैटे हुएं कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफलेशन किया देश की सीमा में उस पर बोलते नहीं हैं बुरदान मंतरी ने अगर ये कहा कि इनके गोशना पत्र में मुस्लिम की चाप है तो क्या गलत था ये तो बहुत पहले 2014 में अंटनी साथ थे और सोनिय गांदी जी ने कमेटी बनाई थी चार मेंबर की और उसकी रिपोर्ट पढ़ लो आप जो रहा क्या कहा था कि कॉंग्रेस की आर इसलिए हो ये क्योंकि कॉंग्रेस मुस्लिम अपीजमेंट करती रही ये बकाईदा लिखा हुआ हुआ है तो जब इनका आदमी कह रहा है तो प्रदान मंदरी ने कहा दिया तो क्या गलत कर दिया नंबर वन साथ्यापाल मलिक के बयानों पर जाओं वो ठीक नहीं है एक सेंसिबल डिसकेशन के लिए के माज़ पी मैं संपर ये कह रहा हुआ कि ये तो उनका शुरू करूँ और आज ही चौदरी वीरेबर से इंग वो अलब बयान है ये कमेटी की रिपोर्ट है जो कमेटी सोनिया गंदी जी ने बनाई यी बकाइदा उनका एडमीशन है खुदी अगर उसके बाद भी शाम को भूला हुआ आदमी अगर से बापस आप अपीजमेंट नहीं करते तो ने के बाच पर ही आप क्या करते है एक सब्सक्तिस और चालिस का जवाब देदी आप सारा बोलोगी क्या नहीं सारा जारी किया उसकी कंपारिजन किया दोजार चौबीस के गोशना पर तो मैं उसको जस्टिर भाई कर रहे थे उसके साथ आप सरकार क्यों को सब्सक्राइब कर रहा हूं कि जो प्रदान मंत्री जी ने कहा या सुदान सुबाही ने कहा वो कोई गलत नहीं का है और वो उनके प के अपर चौब तो मैंनोर्टी को प्रटेक्शन करोंगे इस इस बिट्वेंस बिट्विन प्रटेक्शन और अपीजमेंट मत्रब तुष्टिकरण की परमीशन तो है जब तुष्टिकरण करते हो तो आप सीमाई सारी लांग जाते हो वह बग वोड आपने बला दिया आज साढ़े चार लाक करोड की प्रेटीजं पास 57-50000 क्रोड की प्रॉपर्टिजंब प्राटीज्य आप और प्रेटीं पर प्रेवन प्रॉपर्यमिशन की बाति कि झाल लाघ करोड की तो है फरक समझना होगा कि कि यह रेवडी है यह कुछ और है उसको डिफाइब है ना चुनावी कल्यान हम संदान की बाद कर रहे हैं हम संदान की बाद के साथ सरकार नहीं देना हो दोगे तो कैसे बनेगी मैंने देखिए अपी तुछ को थोड़ा समाज आएगा मुझे बास इतना बताईए आप कि 1936 में मुस्लिम लीग डिवाइसिव पॉलिटेक्स कर रही थी अगरी है अगर अगरी है इस बात से कि वो डिवाजनकारी पॉलिटेक्स 1936 में कर रही थी तो 40 में आप क्यों खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्व युद्ध चल रहा था दूसरा विश्व युद्ध दूसरे विश्व युद्ध में कॉंग्रेस ने एक अश्यूरेंस चाहा ब्रिटिशर से कि अगर हम अपने सैनिक भेजेंगे युद्ध में तो आप हमें आश्वासन दो कि युद्ध के बाद भारत की आजादी के दस्तावेज पर दस्तखत करोगे बिटिशनस ने मना कर दिया कॉंग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया वाह जाकर आप इंदू महासबार रिलेवन्स क्या है इसका अपने इस गोस्रा पत्र में मुस्लिम के प्रती कोई ज मैं अखलियत भी आगए सिक भी आगए बहुत इस यही तो डिफेंस है उनका हम यह करें जब माइनौर्टी की आप बात करते हो तो आप सारा का सारा टिल्ट जो करते हो वो मुसल्मानों के प्रती करते हो और वो कैसे करते हो वो यह कंड़क्ट है जब आप PFI और SDPI सपोर् सचर कमीशन की रिपोर्ट आती है सचर कमीशन की रिपोर्ट आप फ़ारं खड़ा-खड़ लागू कर देते हैं यह क्या जाहिर करता है इनका कंड़क्ट देखे प्रदान मंत्री जी ने यह बात कही है कि इनका तुश्टी करान का जो मौह है वो छोटने वाला नहीं और ज सब्सक्राइब करते हैं तो अगर उस वक्त हमने बना लिया उसमें क्या नुक्सान के नहीं मैं तो सवाल पूछ रही हुँ भई वह आतंक वादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला अगर आपकी नजर में थी अगर आपकी नजर में वहादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला हैं तो आपने मेभूबा मुश्ती के साथ जाका सब्सक्राइब कर देने वाला किसने बताया है शब्द यूज किया है हमेशा किया है और अलगावबादी ताक्तों का शब्द यूज किया है तिके डिवेट को आप डिवेट वो नहीं है अच्छा मैं डिवेट सिर्फ यह है कि गोसला पत्र में दुस्ट्री करन की लहक आ रही है कि नहीं आ रही है और उसको जवाब बिल्कुल है और वो लह जैसे भी आती है जब आप स्पेशल फंड बनाने की बात कर रहे हैं उसमें कि माइनोटी को क्या लिखा उसे में क्लॉस फाइब देखिए सुप्रिया से जी क्लॉस वाइप में आपने लिखा हुआ है कि बैंकों को अलग से रिन मौया कराने के आप इस तरफ का अपीजमेंट कर रहे हैं मैं तरसा जवाब सनों कि टिकिट लेने का कोई हवाला कॉंस्टिशन में है क्या हम किसको टिकर देंगे किसको सब्दान से कंट्रोल होगा क्या है सब्दान पात नहीं है । सब्सक्राइब को 1936 की मुस्लिम लीग से जोड़ेंगे तो मैं 40 का सवाल पूछूंगी सवाल का जवाब सोच लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉल्रेट नहीं होगा ड्राग कर रहे हैं प्रटेक्शन करिए अपने क्यों बनाई अच्छा है यह जवाब दरसल एके वाजपी दे नहीं पाया ड्राजे आलोग भी नहीं दे पाया यह मुश्किल सवाल है मैं जानती हूं अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में 4 फीसिदी मुस्लिमों को आरक्शन क्यों दिया तो यह सवाल एके वाजपी और डॉक्टर अजे आलोग दोनों के लिए मुश्किल है कि 36 में विभाजनकारी पॉलिटेक्स करने वाली मुस्लिम लीग के साथ सरकार हिंदू मासबाने 40 में क्यों बनाई मरोट सिंग का कर सबसे पहले तो धैरे को प्रणाम आपके और अब मुझे बताइए कि मुस्लिम तुष्टी करन है क्या कॉंग्रेस का मैनेफेस्टों खींच लाई क्या बीजेपी आपको अपने तर्फ पर कि देखिए आप धर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की स्वतंतरता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग्ग जी हमारे गुरू है स्रदे नेता जी के भी गुरू है बिनोच सर जानते होंगे उनकी एक लाइन है चोटी सी कि ने ने नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है बेद खुब और अकबाल की एक बात और आप कह रही थी कि अलामा इक बाल की भी एक लाइन है कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और हम बुल बुले हैं इसके ये बुल सिता हमारा बात खुब तो जो सवाल यह है कि भारती जनता पार्टी के जो नरेंद्र मोदी जी थे और उन्होंने बिहार के निवादा में जो सवाल खड़े कि हैं चुकि नरेंद्र मोदी जी वाक पटुता में बहुत तेज हैं उनसे कोई पार नहीं पापाएगा वाक पटुता में चुकि जूट बोलने के भ पूरा मोलिए मुकंबल बस व्यक्तिगतिपणी से बिहार के लोग नहीं पूछ दे बिहार के लोग बिहार के लोग कहीं यह न पूछ दे नरेंद्र मोदीजी से कि पिछली बार जब आये थे तो उसी बिहार को कहे कि किता दे दूं 75,000 करोड दे दूं एक लाग करोड दे दूं चलो एक लाग 25,000 करोड बिहार को बिशेश पैकेज दे दिया और बिहार को उन्होंने चार आने भी नहीं दिया यह बात कर रहे थे रिफाम की रिफाम क्या है रिफाम आपके डार्विन वाद से तो है नहीं अब डार्विन और आपके बिहार में कितना है सवाल यह है कि भारती जनता पार्टी बखूं भी जानती हैव और आपने मुसल्मानों का हक be सलमान की इस्थिति क्या है रंगनात मिसरां नबrika कि रिपोर्ट क्या है क्यून की हलां दलिट से भी खराब है और हम अभी अभी बाट पेई सर्बाद करने हैं इसकी जिम्मेदारी मरोट सिंग काका कॉंग्रेस को बनती है कि नहीं सचर कमीटी की सिफारिशें कब आई सचर कमीटी की सिफारिशें लागू क्यों नहीं हुई आप पूछिए कॉंग्रेस से आपके साथ घड़ब किसी एक धर्म भाशाए और संप्रदाष से नहीं हमारी भूम् का संपूर नागरिकता से अर जिस संपूर नागरिकता को भारत के संबीधान के प्रस्तावना में ही सबको आर्थिक सामाजिक राजनायतिक समता देने की बात करी गई है, जो सवाल आपने एके बाध पर ही से कहा, कहां के तथा कथी तुवल्कील हैं, ये बीजेपी से क्यों नहीं पूछते कि राजनायतिक भागेदारी, बीजेपी ने मुसलमानों को क्यो नहीं देती है जो हमारे देश का 20 पीसदी 25 पीसदी आबादी है उसको हांसिये पर रखे हम कैसे कल्पना करेंगे कि हम एक बिक्सित राष्ट बनेंगे यह सवाल है और इनको सिर्फ मुसल्मानों से नहीं जलितों से पिछणों से सबसे जो तब का हक के हांसिये पर है चुकि ठीक है मरोज मैं विनोध अगनी होतरी अब मुझे यह बताईए कि यह चुनाव जो मुझे उत्तर प्रदेश का चुनाव याद आ रहा है 2017 का पहला चुनाव 2022 से पहले वाला साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते यह माहौल बनने लग कब्रस्तान, शंशान, कब्रस्तान, दिवाली, रमजान, तो यह चुनाव 2024 का मुझे पर लड़ा जाएगा और यह जो मुस्लिम लीग का जो अटाक हो रहा है यह किसे नुकसान किसे फायदा देखिए मैं बार बार कहता हूँ हर बहस में कहता हूँ इस बात को पहले तो मैं उद्या प्रदाब जी का नाम लिया मनोज सिंखाका ने तो उद्या प्रदाब जी की एक लाइन में भी सुनाना चाहूँगा बहुत अच्छे कवी हैं और जब अजुद्या का राममंदिर का अंदोलन चला था नब्य के दशक की बात है तब उन्होंने लाइन लिखी थी लेकिन उस समय लिखा था उस माहूल में कि अपनी जन भूमी तो राम जी समाल लेंगे हो सके तो आपनी मात्रभूमी समालिए तो यह मात्रभूमी का सवाल है कि भाई देश और गंभीर सवाल है पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का माइनिफेस्टों देखा उसमे तो मुस्लिम शब्द कहीं नहीं माइनलिटी शब्द है हर जगे और यह बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नसीमाराओ की जमाने में वो उसका शुरू की गई थी जब बाबरी मस्जिद का विद्वन्स हुआ और उसके बाद मुसल्मानों की नाराज़गी हुई तो बहुत सारे कदम नसीमारा हुई सरकार ने उठाए थे उसमें मौनाना आजाद की फेलोशिप भी थी और उसमें माइनलिटी इसको रखा गया था तब भी तो अब सवाल ये ठीक है मुस्लिम सबसे बड़ी माइनलिटी है वो 14-15 परसेंट है बाकी 2-2-3-2-1 परस लेकिन अब यह है कि धुरुवी करण की राजिनीती आखिरकार अंतता भारतिय अंता पाइटी का सबसे बड़ा हथियार है यह 2017 का अब अभी जो जिस तरह से मुस्लिम इली का घोश्णापत्र बता दिया कि मुझे तो मैं पत्रकार किनाते मैं कह रहा हूं मैं इस पूरे घ माइनरीटी दिखाई पड़ती है अगर हाँ करनाटक वादा सवाल जरूर आपका मातुपूर्ण है और वो सुप्रियाजी को जवाब देना चीए कि खाली मुसल्मानों के लिए और यह बात ठीक है कि सबको मुका मिलना चीए लेकिन समिधान में यह व्योस्ता है कि जो गलत था मुका मुक्ति के साथ वो गलत नहीं था इसलिए गलत नहीं था कि मैववा मुक्ति की पाइटी PDP उसने भारतिय समयदान की शवद लिए और मैववा कि सानबुती भलर रही हूँ आप जलगूरू से या इस तरह कि तमाम लोगों से लेकिन उनकी पाइटी दूसरी बात वो इंडियन यूनियन मुस्लीम लीग जो है उसका पूरा बीटेल में पढ़िये तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समर्थन नहीं किया और वहां कि सम्मेदान की बात करती है उसके मंत्री जो थे मैं उनका नाम भूल रहा हूँ तो जब उसमें मंत्री से क्या क अब जो फसेद उनको लाने मड़ी मदद की नहीं तो यह चिपक जाएगा नहीं जो मुस्लिम लीग का एक नरेटव है यह चिपक जाएगा कॉंगर्स कैसे इससे फाइट करती कांगर्स पर निर्भर करेगा कि बीजेपी तो करेगी उसको देचे बीजेपी का क्या अब जी वह अड़ानी जी के अलुस्टा करते थे इसके लिए अबीजमेंट को लेगा आज बात पर पेजी अबीजमेंट की बड़ी वो कर रहे हैं तब राम विलास जी जो बोलते थे वह आज से बिलकुल उटा था जो इनकी पाइटी स्टैंड ले रही है और राम विलास अब भी बड़ी फेकर मंद हैं तो अब यह चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रस की तरफ से भी मैं तो उन्नीस और चालीस और चाथिस की बात भी कर रहा हूं अब उस समय आश्य साल पहले कैसी थी तो सत्ता पावर इस अपर आजय तूट डूर ना जिसके लिए आप भी लड़ रहे हैं जिसके लिए कोंग्रेस भी लड़ रही है नहीं सही बात है हम तो लड़ते ही रहें लड़ते लड़ते हमें जाके 45 साल बाद सत्ता मिली पहली बाद 1992 में हम लड़ते ही रहे हम प्रियूस चेज़ नहीं की अभी बहुत प्यास से विनो जी की अक्सर सारी बातों पर मैं अग्री करता हूं लेकिन आई उएमल पर विनो जी मैं आपसे 100% डिसग्रीड हूं क्या ये सही नहीं है कि मदरास प्रेसिडेंसी में मुहमद इस्माइल जो थे उस वक्त इंडियन मुस्लिम लीग के सदस थे जो बाद में पाकिस्तानी मुस्लिम लीग बना और जिन्ना गये पाकिस्तान वो नहीं गया उन्होंने यहां प अब तो आपने आपने बहुत लंबा आपने बहुत लंबा बोला मुझे 10 सेकेंड आप पहली बारे कैसे आंकर में आपने सवाल रिपीट करता हो चाहे मुझसे चाहे वाजपई जी से आप 36 और 46 माटा जाए जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तु 14.8% अबादी है मुसल्मानों की उसको 20% अब 25% पे ले गए यही चाहत है गुरुदेव धन्य है आप लोग और चाहिती की सुप्रिया भी बोले और विनोजी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुरुवी करण की सियासत की तरफ बढ़त 151 का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है क्या कहता है चुनावायूग अज़र रहेगे सभी का बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है प्रणाम में गारिमा सिंग सबसे बड़ा सवाल में आज मैं बात करूंगी देश के सबसे बड़े चुनाव की यानि की लोकसभा चुनाव की जिसमें मात्र अब 10 दिन का वक्त बाकी है 19 एप्रिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जमरदस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूँ इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे हैं और ये चुनावी घमासान शुरू किस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ और कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें 25 गरिंटी पांच नियाए और 25 गरिंटी जिसमें MSP का जिक्र है जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाख रुपाए सालाना का जिक्र है जिसमें 30 लाख युवाओं को नौकरी का जिक्र है ग्रेजुएटेड युवाओं को भी ट्रेनिंग का जिक्र है मजदूरों को 400 रुपए मजदूरी का जिक्र है और बहुत सारी गेरंटी कॉंग्रेस ने देने की कोशिश की लेकिन बवाल किस बात पर हुआ ये जो कॉंग्रेस को गेरने की चो तरफा बीजेपी की तरफ से कोशिश है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूँ कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेद जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब वो प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोशना पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूँ सबसे पहले 7 एपरिल को नवादा में उसके पहले 6 एपरिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोशना पत्र में वही सोच जलकती जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी ये पहला बयान फिर दूसरा बयान 7 एपरिल को नवादा में इंडी घडवंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना है दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के विचारों की छाप है। प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कि कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र बनाया वो कॉंग्रेस का है ही नहीं बलकि मुस्लिम लीग का गोशना पत्र लगता है। तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजन्शिप अमेंडुमेंट अक्ट यानी CAA का भी विरोध कर रही है। अज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है। हिमंता बिस्वा कह रहे हैं घोशना पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है। आसाम के मुख्य मंत्री हिमंता बिस्वा सर्मा। अब ये जानना बहुत जरूरी है कि ऐसा घोशना पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुँची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशना पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुँची ये बता देती हुए आपको तीन पॉइंट्स हैं जो सुधाइशु त्रिवेदी अपनी प्रेस वारता में पत्रकार वारता में गिनाते नजर आए और बाकाइबा कंपैरिजन भी है 1936 का और 2024 का गोशना पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया पॉसनल लौकी रक्षा करेंगे 2024 में भी अलप संख्यकों के पॉसनल लौकी स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कॉंग्रेस कर रही है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से लड़ाई जारी रहेगी 2024 में कॉंग्रेस ने भी यही कहा देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि दर्म निर्पेक्ष देश है दूसरी बात तीसरी बात मुसल्मानों के लिए नौकरी और स्कॉलर्शिप यह 1936 में मुस्लिम लीग ने कहा था 2024 में कॉंग्रेस ने यह कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे यह 3 पॉइंट हैं हलाकि मोटा मोटी 7 पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्थे में बगएर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मुलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्स देंगे यह मोटा मोटी 3 पॉइंट मैंने आपको बता रहे और कुल मिला कर यह साथ पॉइंट्स है अब कोई भी पार्टी राजनीतिक पार्टी अपने ऊपर यह आरोप वो भी इतने क्रूशियल समय पर जब चुनाव सिर पर खड़ा हो कैसे लेगी कि वो एक वर्ग विशेश का तुष्टी करन कर रही है अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा सभाला खुद मल्यकार जुन खडगे ने क्या कहा उन्होंने मल्यकार जुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रसाद मुख मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारत छोडो आंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों का साथ देने को तयार है अलावा इसके सुप्रिया श्रनेत ने प्रेस कॉंफरेंस की और सुप्रिया श्रनेत ने ये कहा कि दस साल बाद भी अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाने के बजाए हिंदू मुस्लिम करने में लगे हैं ये सच है कि पिएम मोदी बुखलाए हुए है आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जेराम रमेश भी बोले जेराम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मंतरी मोदी हमेशा विभाजन कारी राजनीती अपन आते हैं फिजूल की बाते करके जूट बोलते हैं और फिर और मैं बयान ज्यादा नहीं पढ़ूंगी प्रियंका गांधी बोली अशोग गहलोत बोले सल्मान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुच गई चुनाव आय बोरे नेता कर डेलिगेशन लेकर पहुचे चुनाव आयोग के दफ्तर और जो च्छे शिकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रदान मंतरी नरिम्रमोदी के खिलाफ दी अब यहां से मैं दो चीज़ें और आपको बता देती हैं क्योंकि प्रेस कॉंफरेंस के जरीए बीजेपी ने ये भी आरोप लगाया कि घोषणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले की मुस्लिम लीग थी जिस मुस्लिम लीग ने कहा कि मुस्लिमों को अलग राष्टर चाहिए पाकिस्तान बना मौम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान चले गए केरल में जिस मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गडबंदन में है वही मुस्लिम लीग है या कोई ये दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेप में बताती हूँ जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जोड़ा जाता है वो 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहॉर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लेजे ये आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग आई यू एमल चेनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसमें कॉंग्रेस में शामल है यू डी एफ ये उसका हिस्सा है और कहीं दो राजियों में उन्होंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी ठीक ठाक कपासिटी में ये आई यू एमल है जो पुरानी मुस्लिम लीग थी उसके कुछ नेता जिनोंने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन मुस्लिम नेता थे उन्होंने फैसला किया कि हम ये आई यू एमल बनाएंगे इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग बनाएंगे इन्होंने बावन में चुनाव लड़ा ज जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे, फिलाल वो घमासान बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, दुरुवी करण का आरोप है, तुष्टी करण का आरोप है, हिंदो मुसलिम एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को, अपनी अपनी कॉंस्ट को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं, बगैर ये सोचे कि ये देश एक सेक्यूलर देश, धर्म निरपेक्ष देश है, मैं दो बयान सुनाती हूँ आपको, फिर आगे बढ़ेंगे। हम ये बताईए कि आज कैसे भाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है, पूरा समय भाजन में ये लोग लगे रहते हैं, कि समाज का विभाजन ये लोग कर दें, और फिर आके इल्जाम हम पे लगाते हैं, वो तो क्या होगा, वो तो बिल्कुल वैसे हुआ कि जूटा को, जूटा चोर को तवाल को डांटे, नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं, तो वो विभाजन होगा इस सवाल क्या है, पाँच लियाए पचीस गिरेंटी, बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी है, और दूसरा सवाल है, सबसे बड़ा सवाल, नौकरी महिंगाई पर बात, खोशणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाहा है, और जो मिहमान मेरे साथ जुड़ रहा है, इस पैनल में मैं परिछे कराती हूँ आपसे, मेरे साथ अजे आलोक है, राष्ट्रिय प्रवक्ता है, भारती जनता पाती के, सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जुड़ रही है, राष्ट्री प्रवक्ता कॉंग्रेस पाती, बिजन से वकील हैं वकालत करते हैं सुप्रीम कॉर्ट में और एल जे पी आर के राश्ट्रिय प्रवक्ता हैं मुख्य प्रवक्ता हैं स्टूडियो में एक और बहुत खास मेमान वरिष्च पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखे इस बार का चुनाव भी रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी देर बाद डॉक्टर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आर जेडी राश्ट्रिय जनता दल बिहार अजे आलोग पार्टी विद्ध डिफरेंस कहने वाली पार्टी प्रोग्रेसिव अप्रोच के साथ बढ़ने वाली प्रोग्रेसिव हैं मसपी पर बात करते करते नौकरियों पर बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह मुसलिम लीग में हिंदू-मुसल्मान में क्यों अटक गई भई कि ग्रिमा जी बिल्कुल बोल रहे हैं आप हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए वे कॉंग्रेस पार्टिए जो कहे वो ही सही जरहां निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था और 48 के डॉक्यमेंट में आज तक मुझे एक पन्ने पे एक पन्ने का सिर्फ मुसल्मानों पर डौजियर तो आज तक दिखा ही नहीं अभी ने आपने जितनी बातें बोली कि क्या-क्या लिखा है मुसलिम तुष्टी करन के लिए जरहां आप मुझे निकाल के इनके कोंग्रेस फाइल के निकाल दीजिए उसके बाद चार निनानबे अंठानबे च्यानबे एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक पर एक पन्ने का डौकुमेंटरी एविडिन्स तो आज तक कोंग्रेस पाइटी नहीं दिया पहली बार दे रही हैं आप कहते हैं बात ही नहीं करना चाहिए क्या विजन है पार्टी का भई एक सो चालिस करोर की जनता के गाएव एक पंदरफ परसंट पर एक पन्ना और क्या पन्ना एक पर एक पन्ना कॉंग्रेस विल एंशियर माइनॉरिटी विल हाव परसंट लॉर राइट्स मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं आई यूमल तो कहता है कि परसंट लॉव बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए शरीया की तरफ बढ़ना चाहिए तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म् साक européекотор कॉंग्रेसों तेहित परसंट में और मेर्य निजिस में होगात जाएगी तोड़ाए मैंना यूसट नहीं थोगोड़ाए अंज दूंगा आपको इंटर्मेंशन आज नहीं दूगा मुझे पता है मुझे पता है मुझे पता है डिबेट कहां जाएगी ठीक है न इस देश के 82% हिंदूओं को मेजोरिटेरिनिजम के का नाम देके आप नेगलेक्ट करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुए है दिल है कि क्या है भीया दरिया है गोते लगाते रही है उसी में लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए आप एक बात समझे भारत की चेंजिंग डेमोग्रेफी और भारत की चेंजिंग लिट्रिसी रेट ने पूरा खेल बदल दिया है भारतिया जनता पाटी पहली बार सता में तता में टमा ही जो हुफ्छास पसंट से उपर गया तबीजेपी सत्ता माय उसके पहले सता में ली अब आप डब लिय आपके पास लोका था आप महिलाओं पर बात करते हैं गर्माजी सुनिये ना आपके करें आपके महम तो यह बात करेंगे हम यह बात करेंगे जब अपना मैनिफेस्टों लाएंगे उस मैनिफेस्टों में अंतर देखिएगा हमारे मैनिफेस्टों इनके मैनिफेस्टों में आंतर देखिए गा हम पार्टी भी तर डिफरेंस हैं तो वो दिखेगा हमारे मैनिफेस्टों में हम यह कह रहे हैं कि we will ensure scholarship for Muslim children to study abroad क्यों हिंदुों के बच्चे नहीं है इसायों के बच्चे नहीं है सिखों के बच्चे नहीं है वो वी रेश में पंढ़े जाएंगी उनकी scholarship का भारत सरकार खर्चा नहीं उठाएगी मुसल्मानों के लिए उठाएगी minority के definition क्या है मैडम लेकिन इसी मुसल्मान minority है कि आपकी minority नहीं है जिसकी आपकी पूरी पार्टी एजिटेटर है अप अप फिर आप MSP उस मुसल्म लीक के साथ आप सरकार बनाते हैं उनी 140 में बंगाल में संध में नर्थ वेस्ट फ्रंटी अख्रा प्रोवेंस लें हां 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 एक मिर्ट बिलकुल बताते हैं बिलकुल आप ठीक इसका जवाब ले लिजे मुस्लिम लीग के साथ शेवा प्रसाद मुखर जी ने सवाल सरकार जब बनाई तो वो अविभाजित इंडिया था अविभाजित हिंदुस्तान जब हिंदुस्तान का मजभी आदार पर बटवारा हो गया मुसल्मान धर्म के आदार पर पाकिस्तान चले गए तो आज ओल इंडिया मुस्लिम लीग के साथ कौन सरकार चला रहा है उस समय भी तो नेशन तियोरी पर काम करता था विभाजित इंडुस्तान है पूरा पूर्ण इंडुस्तान तो ही नहीं पूर्ण इंडुस्तान तो एक मिनट गरिमा जी डूसरी बात आपको पता हो खाना क इतना भी अच्छा पड़ोस के दीजिए न अगर उसमें छिपकिली मर जाए तो खाना खिलाया नहीं जाता है नहीं जाता है यह मुष्टी करन लेकर कॉंग्रेस ने पूरे मेरे फेस्टों में जहर फेला दिया है यह जहर जलता को बताना ज़रूरी है उन्ड़ान हंत्री कर रहे हम भी वही काम कर रहे है अब आपको खाना खाना है एक पिनिट हमारा काम है हमारा काम है पता है अगर मुस्लिम लीग 1934 में डिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिलकूल बना रहे थे मैं तो कही रहा हूँ कि अव विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई क्योंकि वो राजनितिक्यक्की डायमिन जाने में डिवाइसिव पॉरिटिक्स कर रहे थे आज कौन सी मजबूरी है कि All India Muslim League के बारे में करनाटका का चीफ फिनिस्टर जो कॉंग्रेस का अलाई है वो कहता है ये खुलेयान धर्मांतरन को बढ़ावा दे रहे हैं करनाटक में केरला में धर्मांतरन बढ़ना है ये केरला के चीफ फिनिस्टर कहते है और आपके का आप बिलाई बनके चले रहते हैं वो कहता है कि राहूल गांदी के नमांकर नियात्रा में Muslim League कहती है कॉंग्रेस के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे अब कॉंग्रेस अपना जंडा नहीं लगाती है आप उस पे सवाल नहीं उठा रही है और वो मेबूबा मुफ्ती जो आतंकियों को खुले है विभाजन का दंश जेल चुके उस पे तो आप कोई डिबेट नहीं गर्मा सिंग ने सवाल नहीं पूछे क्या विभाजन हो जाना चाहिए साउथ और नौर्ट का गर्मा सिंग अगर इतनी इंपॉटेंट है डोकर अजे आलोग की नजर में पूरा स्टेट्मेंट पर दे दियो मैंबुबा मुफ्ती का कि वी वेल जो आर मांग्सिमम अपर्ट कि से मलग हो गए और आज वो मैंबुबा मुफ्ती किसके साथ चुनाओ लड़ रही है अरे अरे आपने डाई साथ सरकार चलाई डाजे अलोग मैंबुबा मुफ्ती के साथ कश्मीर में किसका हाथ में हाथ पकड़के बर्फ खेलता हुए फोटो आप बिखा रही थी जरह वो तो पुछिए सनफ दसॉयल कौन कहता था दरंगवादी को बुरहन मानी को उन्हीं के साथ धाई साल सरकार चलाई सर उन्हीं के साथ अब वापस जाईए 1940 में अब वापस आब वापस जाईए 40 का जवाब दे नहीं पा रहे हैं अजया आलो का जहरीला खाना अच्छा नहीं होगा 40 का जवाब दे दीजी मुझे मैं आप बढ़ जाओगी 36 के मैनिफेस्टों का और उसी 36 के मैनिफेस्टों के बावजूद आख 40 में सरकार बनी अब वाज़ित हिंदुस्तान था जो लोग मुस्लिम देश बनाने के फेर में थे जो लोग शरिया के चक्कर में रहते थे माडम आजू शरिया के साथ हाथ मिला के कॉंग्रेस चल रही है हम से सवाल पूछने की जगे ज़रा कॉंग्रेस से सवाल पूछिए देश का भला होगा क्योंकि प्रमुख विपक्षी पार्टी अगर इस तरह से जहरीला खाना दिखिलाएगी जनता को बाकी सब ठीक ढूल जाएगा सारे राइट्स चलेगे जाएगे माड़ोटी को तो कुछ मिलना ही नहीं है सवाल यह है कि कॉंग्रेस को इसा मनिफेस्टो रिलीस क्यों करना चाहिए ठीक है समविधान हमारा यू सी सी की भी बात करता है तो फिर प्रस्नल लाग को प्रमोट क्यों करना चाहिए जवाब देंगे आप हमारे संविधान में UCC क्यो पर परस्नल लाव को प्रामोट करेंगे जवाब है कॉंग्रस के पास दे जवाब यह देश बता यह देश मस्लिमों का नहीं है क्या मुसिलिमों से प्राव दिक्कत ये देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है, सिर्फ मुस्लिम प्रोमोशन्स की बात मत कीजिए। मैं क्या करूँ क्या ये मेरे बस में है, ये तो मेरे रग रग में है, यही कॉंग्रेस की रग रग में है, यही घमंडियों की रग रग में है, देखिए, हर जगा हाई मुस्लिम, मुस्लिम सीटों पर लड़ने के लिए मार मचा दिये हैं इन लोगों आपस में, सर फोड़ ल सबसे पहली बात तो यह कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप यह पॉइंटर बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोषणा पत्र में कि अलप संख्यकों के पर्सनल लौ की स्वतंतरता करेंगे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा न कि तो यह अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी तर्फ पर आना पड़ेगा जो टर्फ है नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहाँ पर इनके बड़े-बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंतरी मोदी ने दो चीज़े साफ कर दी कि दीमागी और नेतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते हैं नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बेचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि यह न्याएपत्र हर उस चीज़ का समधान है जो समस्या इन्होंने 10 साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात करूँगी यहाँ पर और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्षियों के साथ पहले मैं बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युबाओं की बेरोजगारों की महिलाओं की किसानों की श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनिश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इनोंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफेस् का पिता इस देश का ग्रेह राजमंत्री ये बनाई रखते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चिलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती देश की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंत्री कहता है हम चोटी कॉनिमी है चीन बड़ी कॉनिमी है हमारे में सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसा कमलनाथ जैसे बढ़नेता लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटर्वीन कर रही हूं कि आपका घोश हुआ से बड़े नेता अगर ये कहते हैं कि 90 फीसदी मुस्लिमों का वोट अगर नहीं मिला तो पार्टी को बड़ा नुकसान होगा यानि कि वो अगर अपनी कॉंस्टिट्वेंसी एड्रेस कर रहे हैं तुष्टी कर रहा है कि आप भी अपनी कॉंस्टिटिट्वेंसी करेंद्र मोधी फेक वाटसाप युनिवरसिटी के रचायन करता है जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने यह उल जलूल की बाते कि और अब मैं आपको तथ्य बताती हूं यह बात कर रहे हैं मुस्लिम तुष्टी करर की हमारे मैनिफेस्टों में अंग्रेजी म थो पर हम कहते हैं कि परस्नल लॉज का रीफॉर्म होना चाहिए हिंदी में है कॉंगरस व्यक्तिकत कानूनों के सुधार में बढ़ावा देगी क्या गलत कहा हमने इसमें मौला ना आजाद की जो स्कीम है स्कॉलर्शिप की उसमें मुस्लिम्स को उसमें सीख को उसमें पार हैं जिनका रेप्रिजेंटेशन लेकिन करनाटक में आप सिर्फ मुसल्मानों को चार फीसदी आरक्षन देते हैं सुप्रिया सवाल उठेगा की नहीं उठेगा मैं बताती हूँ आपको ये मैनिफेस्टो है हमारा नियाए पत्रिस का नाम है इसके पांच स्थम्ब है और वो स्थम्ब है युवा नियाए नारी नियाए खिसान नियाए श्रमिक नियाए और हिस्सेदारी नियाए और हम क्या कहते हैं? हम इनकी बनाई हुई हर बखेडे को, इनकी बनाई हुई हर समस्या को, इनके बनाई हुए दसकाल के अभिशाप को समाप्त करने की बात करते हैं. हमारा कहना है और मुझे आप एक मिलिट का टाइम यहाँ पर जरूर दीजेगा. हमारा कहना है हमारी सरकार बनेगी हम इनकी तरह पकोड़ा तनने की सला नहीं देंगे हम तीस लाग सरकारी भरतिया करेंगे हम एक साल का एक लाग का स्टाइपिंड देंगे हर ग्राजूट और डिप्लोमा होल्डर को हम पेपर लीग के खिलाब स्ट्रिंजिस्ट कानून बनाएंगे कि हार काप जाए ह निकाल ठेकेंगे हम जो बहु आसा मुझे बतानी जेरा लग सुनले मुझे यह बता दोजैक अगर आप कहते हैं कि मुसल्मान चात्रों के लिए आप सेकूलर मुल्क में विशवास रखती है ऐसा में विशवास रखती हूं तो यह कॉं। पार्टी क्यों कह रही है है मुसल स्कॉलर्शिप देंगे मुसल्मानों को सिर्फ क्यों देंगे आप मुझे एक जगे दिखा दीजे जो कहती है यह भारतिय जंता पार्टी जूटी फरेभी जुम्ले बास फेकू कहते हैं हमारा पॉइंट पर लीजे पॉइंट नंबर चार चाप्टर में हैं कॉंगरेस विद करनाटक का जो रेजल रेखर हैं आरक्षन दे दिया आपने करनाटक में ुझे पी आई उन्होंने बी जे पी आई हुआ कर दिया क्यों करते हैं उस पर भी आती हूं आ रही हूं दो मिनट रुक जाएए पहले मैं बात करूंगी अपनी जिसके लिए ये बे उत्तर है निरुत्तर है इनके पास एक शब्द नहीं है और मैंने कहा इन्होंने इस देश पर बेरोजगारी का भिशाप लादा आज हर घंटे दो युवा आत्मात्या कर रहा है हम कहते हैं तीस लाग सरकारी नौकरी देंगे एक लाग का स्टाइपिंड देंगे पेपर जो लीक होता है उसको रोकेंगे और अगनी बीर को उखार फेकेंगे वापस जैसे नौकरी बहाल होती ती करेंगे आप मुझे तीस सेकिंड का मौका और दीजे हम नारी नयाइकी बात करते हम क्या कहते हैं महालक्ष्मी में गरीब परिवाल की महिला मुखिया को हम एक लाग रुपए साल अला देंगे हम करनाटक और तेलंगाना में करके दिखा रहे हम कहते हैं कि हम 50% आरक्षन सरकारी नौकरियों में लड़कियों को तीस सेकंड तो बोल ले दीजे चाचा तो मेरे मैनिफेस्टों पर है और उसके बाद हम कहते हैं कि हम किसानों के लिए MSP की कानूनी गारंटी देंगे उनकी चीजों को GST से मुख करेंगे खाद, बीज, कीट, नाशक, इत्यादी हम कहते हैं उनका करजा माफ करेंगे इनकी त यहात समय की बादता है लिए करनाटक का जवाब है मुझे यह अमे हमांस चाहा की ज़ूँंक सी औरम को कि लिए घर वे शुका संवा है और हमारे मैनिफेस्टों में पूरी तरे से ऐसी कोई बात नहीं है जो बीजेपी जिसका उत्तर दे सके प्रधान मंत्री मोधी की भाषा उनकी शेली उनकी नफरोग ये दंश ये देश सहरा है ये असलियत है ठीक है करनाटक पर नहीं बोली आपके जैसी प्रकर प्रवक्ता खैर मैं दुबारा लोटूंगी आपके पास एके वज़ पे ही मुस्लिम इस देश के नहीं है क्या ये जो 88 साल प्रोग्रेसिव पार्टी 88 साल पुराना घोशना पत्र ले आई और जवाब इस बात पर नहीं ह साथ सरकार आपने बना ली आप कहते हैं घर में घुसके मारेंगे राष्ट्रवाद का जंडा बुलंद करते हैं सोनम वांग्चुक वां बैटे हुए कि चीन ने हाल के सालों में इतना जबरदस्त इंफिलेशन किया देश की सीमा में उस पर बोलते नहीं आप पुरदान मं जी ने कमेंटी बनाई थी चार मेंबर की और उसकी रिपोर्ट पढ़ लो आप जो रहा क्या का था कि कॉंग्रेस की आर इसलिए हो ये क्योंकि कॉंग्रेस मुस्लिम अपीजमेंट करती रही तो जब इनका आदमी कह रहा है तो प्रदान मंदरी कर दिया तो क्या गलत कर दि इनकी कमेंटी की रिपोर्ट है जो कमेंटी सोनिया गंदी जी ने मनाई बकाइदा उनका एडमीशन है अगर उसके बाद भी शाम को भूला हुआ आदमी अगर सब्सक्राइब आप अपीजमेंट नहीं करते तो ने के बाच पर ही आप क्या करते हैं एक सब्सक्राइब नही गोशना पत्र लेकर आए सुधान शुत्रवेदी इसमें इन्होंने कहा 36 में गोशना पत्र मुस्लिम लीग ने जारी किया उसकी कमपारिजन किया दोजार चौबीस के गोशना पत्र तो मैं उसी को जस्टिवाई कर रहे थे उसके साथ आप सरकार क्यों बना रहा हूं कि जो प्रदान मंत्री जी ने कहा या सुधान सुभाई ने कहा वो कोई गलत नहीं कहा है और वो उनके पास्ट कंड़क्ट से क्रत्यों से जाहिर हो रहा है कि वक बोड किसे में बनाया था मैं आ रहा हूं सारी चीज पहले इनका कंड़क्ट तो आजाए ना जरा कंड़क्ट आएगा उसी से प्रूब हो जाएगा कि आजी इनका अपीजमेंट की तरफ दियान जादा है तुस्टिक देखिए कांस्टिशन क्या कहता है कि माइनोर्टी को प्रटेक्शन करोगे रहा ऐसे था को आट की के अदिनिया लाक क्रोड कि प्रोपरटीजि थें कि इंदिया ग्वर्र tampoco प्रह तक्रटीच की संदान विजाज़त दीमिलिया कि समझना होगा क्या कि यह रेवडी है या कुछ और है उसको डिफाइब है ना चुनावी कल्यान हम संदान की बात कर रहे हैं आप मेरी बात से यह तो बीजेपी ने कहा बिल्कुल अग्री अग्री है ना उसे पुस्ताओ है अगर अगरी हैं इस बात से कि वो डिवाइसिव पॉलिटेक्स विभाजनकारी पॉलिटेक्स 1936 में कर रही थी तो चालीस में आप क्यूं खड़े हो गए वो भी तब जब कॉंग्रेस ने इस विरोध में अपनी सरकारों से इस्तीफा दिया कि विश्वयुद्ध चल रहा था के दस्तावेज पर दस्ताखत करोगे बिटिशन्स ने मना कर दिया कॉंग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया वहाँ जाकर आप इंदू महासमार रिलेवन्स क्या है इसका अपने इस गोस्रा पत्र में मुस्लिम के प्रती कोई ज्यादा एक्स्टराओर्णरी अट्र हम यह कैरें जี่ माइनोर्टी की आप बात करते हो तो आप सारा का सारव तिल्ट जो करते हो वह मुसलमानों के प्रति करते हो और वह कैसे करते हो वह यह कंड़क्ट है जब आप PFI और SDPI सपोर्ट करने की बात करता है वह और आप इस पे मौन धारन कर लेते तो क्या जाहिर ह ने ये बात कही है कि इनका तुष्टी करान का जो मौ है वो छोटने वाला नहीं और जब इनके घर का आद में लोगों के साथ आप सरकार बना ले तो तब क्या होता है कौन सी सरकार बना ली हमने कश्वीर बनाई ना बिल्कुल में तीन चार छे महीने बाद तो खतम भी तो कर सरकार बनाए यह समधान की विवस्ता है तो अगर उस वक्त हमने बना लिया क्या नुक्सान कि नहीं मैं तो सवाल पूछ रही हूँ भाई वह आतंक वादियों के साथ खड़ी होने वाली महिला है तो आपने में बुबा मुफ्ती के साथ जाका सरकार क्यों बना लिगा हमने कश्मीर की पार्टियों को आतंकवाद को संद्रक्शन देने वाला किसने बता है अलगाओ वादी शब्द यूज किया है हमेशा किया है और अलगाओ वादी ताक्तों का शब्द यूज किया है तिके डिवेट को आप डिरेल कर रहे है डिवेट वो नहीं है डिवेट सिरफ यह है कि गोसला पत्र में तुस्ट्री करन की लहक आ रही है कि नहीं आ रही है और उसका जवाब बड़ा सीधा है कि बिल्कुल है बिल्कुल है बिल्कुल है और वो लह जैसे भी आती है जब आप स्पेशल फंड बनाने की बात कर रहे हैं उसमें कि माइनोटीज को क्या लिख सब्सक्राइब कर रहा है तो यह कि वाजब पर आप एक मुस्लिम को टिकेट यह जवां कि का कुई हवाला कंस्टिशन में क्या है क्या हम किसको टेकर देंगे किसको नहीं देंगे यह को इसका से से कंट्रोल होगा जिस अब दान की बाते लिए हम संदान से चल रहे हैं सब्दान में नहीं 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 अटासी साल पुरा ना घोषणा पत्र ले आया है सवाल कॉंग्रेस के कंड़क्ट को 1936 की मुस्लिम लीग से जोडेंगे तो मैं चालीस का सवाल पूछूँगी सवाल का जवाब सोच कर रखी दर्माजी का इत्यास कोई इत्रा गंदा नहीं है उनके परदान मंतरी दो-दो अत्याई होई यह बकाइदा ठीक है बात समझें लेकिन जो चीज गलत है तुष्टी करान टॉल्रेट नहीं होगा ड्राक कर रहे हैं प्रडेक्शन करिए आप ने क्यों बनाई अच्छा माइन क्यों बनाई सरकार में फिर पिछे चले गई फिर पिछे चले चौबिस में आ अगर सुप्रिया के लिए यह मुश्किल है कि करनाटक में चार फीसिदी मुस्लिमों को आरक्शन क्यों दिया तो यह सवाल एके वजपी और डॉक्टर अजय आलोग दोनों के लिए मुश्किल है कि 36 में विभाजनकारी पॉलिटेक्स करने वाली मुस्लिम लीग के साथ सरक आई क्या बीजेपी आपको अपने तर्फ पर देखिए अधर की कोई बात नहीं हम लोग हमेशा सबके सवाल करने की और बात कहने की स्वतंत्रता का बहुत सम्मान करते हैं एक उदर प्रताप सिंग जी हमारे गुरू है स्रदे नेता जी के भी गुरू है बिनोच सर जानते बहुत अब होगी बात आप कह रही थे की अलामा इकबाल की भी एक लाइन है कि सारे जहां से अच्छा लुक्रा हम बुलबुले हैं इसके दर बैद खोब तो जो सवाल ये है कि भार्ती जंता पार्टी के जो नरेंद्र मोधी जी थे और जो उन्होंने बिहार के निवादा में जो सवाल खड़े की नरेंद्र मोदी जी वाक पटुता में बहुत तेज हैं उनसे कोई पार नहीं पापाएगा वाक पटुता में जूकि जूट बोलने के भी वह माहिर है और जूटों के सरदार वह जानते थे कि वह बिहार की धरती है वह बुद्ध की धरती है कहीं बु अनुरोद करते पर मिक्राव भूरा कर देशो यह न पूंच दें हा भी हार के लोगक बिहार के लोग कहीं यह न पूछ दें नरेंद्र मोदी लिए यह बात कर रहेति रिफाम की है इनका इनका रिफार2000 के सक्छरतादर मुसल्मान की स्थिति क्या है रंगनात मिस्रा आयो की रिपोर्ट क्या है कि उनकी हालाद दलिच से भी खराब है और हम अभी अभी बाट पेई सर्बाद कर रहे हैं कंग्रेस को बनती है की नहीं सच्चर कमीटी की सिफारिशें कब आई सच्चर कमीटी की सिफारिशें क्यों नहीं हुई आप पूछिए कॉंग्रेस से आपके साथ घडवंदन में शामिल हैं यह हम बहुत जिम्यदारी से पूछ रहे हैं और समाजवादी पार्टी के लोग और समाजवादी पार्टी को यह मानती है हमारे नेता कहते हैं कि हमारी भूमिका किसी एक धर्म भासाय और संप्रदाय से नहीं जो सवाल आपने एके बाद पर इसे कहा कहां कि तठा कथी तो अलकील है यह बीजेपी से क्यों नहीं पूछते की राजनाइतिक भागेदारी बीजेपी ने मुसल्मानों को क्यों नहीं देती है जो हमारे देश का 20 पीसदी 25 पीसदी आबादी है उसको हांसिये पर रखके ह हम कैसे कल्पना करेंगे कि हम एक बिक्सित राष्ट बनेंगे यह सवाल है और इनको सिर्फ मुसल्मानों से नहीं दलितों से पिछणों से सबसे जो तबका हक के हांसिये पर है चुकि बीजेपी जानती है कि हमारा यह वही तो करना चाह रहें यह धर्म के आधार पर पाकिस का चुनाव याद आ रहा है 2017 का पहला चुनाव 2022 से पहले वाला साथ चरणों में चुनाव हुए थे और तीसरे चौते चरण तक आते आते हैं यह माहौल बनने लगा था कबरिस्तान शम्शान कबरिस्तान दिवाली रमजान तो यह चुनाव 2024 का मुद्दों पर लड़ा जा पहले तो मैं उद्य प्रताब जी का नाम लिया मनोश सिंका का ने तो उद्य प्रताब जी की एक लाइन में भी सुनाना चाहूंगा बहुत अच्छे कवी हो और जब अजुध्या का राममंदिर का अंदोलन चला था नब्य के दशक की बात है तब उन्होंने लाइन लिखी और गंभीर सवाल है पहली बात तो मैंने भी पूरा कांग्रेस का माइनिफेस्टो देखा उसमें मुसलिम शब्द कहीं नहीं माइनरीटी शब्द है हर जगे और यह बास सही है कि मौनाना आजाद की जो फेलोशिप है नसीमाराओ की जमाने में वो उसका शुरू की गई थ जब बाबरी मस्जिद का विद्धान सुगा और उसके बाद मुसल्मानों की नाराज़गी हुई तो बहुत सारे कदम नर्सिमारा हुई सरकार ने उठाए थे उसमें मौना आजाद की फेलोशिप भी थी और उसमें माइनरीटी इसको रखा गया था तब भी तो अब सवाल थीक है मुसलिम सबसे बड़ी माइनरीटी है वो 14-15 परसेंट है बाकी 2-2-3-1 परसेंट है जाला बड़ा शेर उनको ही मिलता है तो इसलिए जिसकी जितनी संख्या भारी शेर उसको वाज है जैसे लिए सबसे बड़ा शेर बड़ी है तो बाकी पाटियों को उसे आप से कम दिया अब अभी जो जिस तरह से मुस्लिम ली का घोशना पत्र बता दिया कि मुझे तो मैं इस पूरे घोशना पत्र को मैंने पढ़ा तो माइनरीटी शब्द में मुझे तो सब माइनरीटी दिखाई पड़ती है अगर हाँ करनाटक वाला सवाल जरूर आपका मातुपूर उनको विशेश तर्रक्षण देने की दोस्ता है उसी की तह तर्रक्षण दिया जाता है यह जो तुष्टी तरण की राजनीती का देखे मुझे लगता है जो आपने दो तीन मार्मुप्ति के सवाल उठाया ते कि सरकार बनाना न तब गलत था में मुपति की साथ वो गलत इसलिए गलत नहीं था कि में मुपति की पाइटी पीडीपी उसने भारतिय समयदान की शपत लिए और में मुपति भला रही हो आप जलगूरू से या इस तरह की तमाम लोगों से लेकिन उनकी पाइटी चुनाव लड़ती रही है और मुपति सहीद के साथ कॉमर्स सरकार पर इंडियन मुस्लिम लीक बीच उसमाइब दूसरी बात वो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग जो है उसका पूरा डीटेल में पढ़िये तो उसने कभी भी पाकिस्तान का समधान की बाद बिल्कुल और उसके मंत्री जो थे मंका नाम भूल रहा हूं वह तो जब उसमे मंत्री से क्या कहते हैं यूपिय सरकार में मंत्री रहे और उसके पहले मंत्री रहे देवगणा सरकार में भी तो वह बाकाइदा जा करके भारतिया उसमें जो है जब कई बार विदेशियों में कुवेट में वहां पर फसेद उनको लाने मड़ी मदद की तो यह चिपक मुस्लिम तुस्की करन का आरोब जो है यह शब्द अडवानी जी ने अब शुरू किया था अपीजमेंट पॉलिटिक्स का और उस वक्त हमारे बातपेई जी के जो नेता थे रामिलास पास्वान जी वह अडवानी जी के अलुस्टा करते थे इसके लिए अपीजमेंट को पर रहे हैं तब रामिलास जी जो बोलते थे वह आज से बिलकुल उल्टा था जो आज इनकी पास्टी स्टैंड ले रही है तो विनोट जी तो हमेशा मैनेटी में मुसल्मानों को सबसे आगर रहते थे चौबीस में चौबीस में नहीं तो मैं इसने कहना हूं कि पारिटिय करते हैं यह चुनाओं में अभी इस तरह के आरोप आएंगे बीजेपी की तरफ से कॉंग्रेस की तरफ से भी मैं तो उननीसो चाली सो चाथिस की बाद भी कर रहा हूं कि चाथिस में निश्य दूरूप से उसे प्रस्ताव पास किया था लेकिन परिष्णिया ऐसी थे कि हि सत्थूर्च के लिए कांग्रस मनिफर्स साथी निशिये ओंत्य आगे मं लिए इस दीटिमेड ट्रूथ जिसके लिए आप आया 86 मेures ब्लोड़ रही कि नई सभी बात है हम तो लड़ते ही रहें लड़ते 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 हमें जाके 45 साल मारें कान Jeez बार उनीस सो बिरानबे में हम लड़ते ही रहा हम देपने वालियूज चेंज नहीं की अभी बहुत प्यास से विनोजी की अक्सर सारी बातों पर मैं अग्री करता हूं लेकिन आई उएमल पर विनोजी मैं आपसे हंड़ेट परसंट डिसग्रीड हूं क्या ये सही नहीं है कि मद्राज प्रेसिडनसी में मुहमद इसल जो थे उस वक्त इंडियन मुस्लिम लीग के सदस्ते जो बाद ने पाकिसानी मुस्लिम लीग बना और जिन्ना गए पाकिस्तान वो नहीं गया उन्होंने यहाँ पे इंडियन मुस्लिम लीग की स्थापना की और क्या ये सही नहीं है कि 1950 के सविधान के स्थापना दिवस में उसी मुहमद इसमाईल नहीं प्रस्ताओ दिया था कि भारत में शरिया कानून मुसल्मानों के लिए होना चाहिए जिस पर सरार पटेल ने रिफ्यूस कर दिया था तो फिर कैसे नहीं वो जिन्ना वाली मुस्लिम लीग के समर्थक हुए आज भी है क्योंकि सुपरिया से मुझे बहुत सब्सक्राइब करता हो चाहे मुझे से वाजपई जी से चाहिए जवाब दिया कि क्यों ने सरकार बनाई क्यों मैंने सरकार तुष्टी करन का सबसे बड़ा एक्जामपल आपके सामने अभी मनोच काका ने दिया 14.8% अबादी है मुसल्मानों की उसको 20% अब 25% पे ले गए यही चाहत है गुरुदेव धन्य है आप लोग और चाहिती की सुपरिया भी बोले और विनोच जी भी अपनी बात रख दे लेकिन समय का भाव है और इस समय का माहौल धुरुवी करन की सियासत की तरफ बढ़त की 153 एके वॉयलेशन का कॉंग्रेस ने आरूप लगाया है क्या कहता है चुनावायूग अजर रहेगे सभी का बहुत धन्यवाद सबसे बड़ा सवाल में इतना है 19 एपरिल को पहले चरण का मतदान होगा लेकिन उससे ठीक दस दिन पहले जमर्दस चुनावी बवाल शुरू हो गया है और इस बवाल की या इस चुनावी घमासान की और ये जो हमलों की बचार जिसका मैं जिक्र करने वाली हूँ इसकी कमान संभाली है बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे ने यानि कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी खुद इस बचार को मंच से कॉंग्रेस की तरफ उडेल रहे है और ये चुनावी घमासान शुरू कि इस बात पर हुआ कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर जो पांच एपिल को जारी हुआ कॉंग्रेस ने कहा ये नियाए पत्र है जिसमें पच्चीस गिरिंटी पांच नियाए और पच्चीस गिरिंटी जिसमें MSP का जिक्र है, जिसमें महिलाओं को गरीब महिलाओं को एक लाक रुपाय सालाना का जिक्र है जिसमें तीस लाक युवाओं को नौकरी का जिक्र है, ग्रेजुएटेड युवाओं को भी ट्रेनिंग का जिक्र है मजदूरों को 400 रुपाय मजदूरी का जिक्र है और बहुत सारी गेरंटी कॉंग्रेस ने देने की कोशिश की लेकिन बवाल किस बात पर हुआ ये जो कॉंग्रेस को घेरने की चो तरफा बीजेपी की तरफ से कोशिश है ये किस बात पर शुरू हुई ये भी मैं आपको बता दू ये कहा गया बीजेपी की तरफ से कि कॉंग्रेस के इस घोशड़ा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप है हलाकि सबसे बड़ा सवाल पर पुर्जोर कोशिश मैं करती हूँ कि हम हिंदू मुसल्मान पर डिबेट नहीं करेंगे लेकिन ये मामला इतना ज्यादा बढ़ा कि आज लगा कि इस पर चर्चा करना बेब जरूरी है कुछ इतिहास भी खंगाल लिया जाएगा इस बहाने से थोड़ी जेनरल नॉलेज भी इंप्रूव हो जाएगी अब वो प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कहा कहा किस किस अंदाज में हमला बोला घोषणा पत्र पर कॉंग्रेस के ये बता देती हूँ सबसे पहले 7 एप्रिल को नवादा में उसके पहले 6 एप्रिल को अजमेर में कहा कि कॉंग्रेस के घोशणा पत्र में वही सोच जलकती है जो सोच आजादी के अंदोलन के समय मुस्लिम लीग में थी ये पहला बयान फिर दूसरा बयान 7 एप्रिल को नवादा में इंडी गड़बंदन देश विरोधी नफरती ताकतों का ठेकाना है दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो घोशणा पत्र जारी किया उसमें भी मुस्लिम लीग के विचारों की चाप है कॉंग्रेस ने घोशणा पत्र नहीं बलकि मुस्लिम लीग का घोशणा पत्र लगता है तुष्टी करण के दबाव में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी CAA का भी विरोध कर रही और ये सिर्फ प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के हमले तक हमला सीमित नहीं रहा पूर मुस्लिम लीग ने 1929 में धर्म के आधार पर आरक्षण की बात कही थी आज उसी कॉंग्रेस बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है हिमंता बिस्वा कह रहा है घोशणा पत्र पाकिस्तान के लिए ज्यादा और भारत के लिए कम लग रहा है आसाम के मुख्य मंत्री हि जरूरी है कि ऐसा घोशणा पत्र में कॉंग्रेस ने क्या लिखा कि ये मुस्लिम लीग तक बात पहुची 1936 तक 88 साल पहले जो मुस्लिम लीग ने अपना घोशणा पत्र जारी किया था 88 साल पहले क्यों पहुची ये बता देती हुए आपको तीन पॉइंट्स हैं जो गोशणा पत्र 1936 में मुस्लिम लीग का कहता है कि मुसल्मानों के शरिया पॉसनल लौकी रक्षा करेंगे दोजार चौबीस में भी अल्प संख्यकों के पॉसनल लौकी स्वतंतरता सुनिश्चित करने की बात कॉंग्रेस कर रही है दूसरी बात बहु संख्यक वाद से स्कॉलर्शिप ये 1936 में मुस्लिम लीग ने कहा था और 2024 में कॉंग्रेस ने ये कहा कि मुसल्मान चात्रों के लिए विदेश में पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप दी जाएंगे ये तीन पॉइंट हैं हलाकि मोटा मोटी साथ पॉइंट आ जाते हैं कि पोशा खानपान की स्वतंतरता भी सुनिश्चित करेंगे अगर जीते तो शिक्षा स्वास्ते में बगैर भेदभाव के उचित अवसर देंगे मौलाना आजाद स्कॉलर्शिप की तादाद बढ़ेगी आर्थिक सशक्ती करण के लिए आसान कर्ज देंगे ये मोटा मोटी तीन पॉइंट मैं एक वर्ग विशेश का तुष्टी करन कर रही है अपीजमिंट पॉलिटिक्स कर रही है विभाजन कारी पॉलिटिक्स कर रही है तो कॉंग्रेस की तरफ से भी पूरी ब्रिगेड सामने आ गई और कॉंग्रेस की तरफ से मोर्चा सभाला खुद मल्लिकारजुन खडगे ने क्या कहा उन्होंने मल्लिकारजुन खडगे ने ये कहा कि आपके पुर्खों ने 1940 में उसी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर बंगाल में सिंध में और नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में अपनी सरकार बनाई क्या शामा प्रिसाद मुखर जी जो की जनसंग के संस्थापक थे क्या शामा प्रिसाद मुखर जी ने ततकालीन अंग्रेजी गवर्नर को ये नहीं लिखा कि 1942 के देश और कॉंग्रेस के भारत छोड़ो अंदूलन को कैसे दबाना चाहिए और इसके लिए वो अंग्रेजों का साथ देने को तयार है अलावा इसके सुप्रिया श्रनेत ने प्रिस कॉंफरेंस की और सुप्रिया श्रनेत ने ये कहा कि 10 साल बाद भी अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाने के बजाए हिंदू मुस्लिम करने में लगे ये सच है कि पियम मोदी बॉखलाए हुए है आरेसेस के सर्वे में दिख रहा है कि बीजेपी की हालत खराब है और फिर फारुख अब्दुल्ला से लेकर जेराम रमेश भी बोले जेराम रमेश ने भी कहा कि प्रधान मंतरी मोदी हमेशा विभाजन कारी राजनीती अपनाते है फिजूल की बाते करके जूट बोलते है और फिर और मैं बयान ज्यादा नहीं पढ़ूंगी प्रियंका गांधी बोली अशोग गहलोत बोले सलमान खुर्शीद बोले पवन खेडा बोले और यहां से आगे बढ़ते हुए कॉंग्रेस पहुँच गई चुनाव आयोग और कहा कि भई ये आईपी सी की धारा 153 ए का वोयलेशन है कि विभाजन कारी विभाजन करने जैसा गंभीर आरोप आप नहीं लगा सकते किसी पार्टी के बोरे नेता कल डेलिगेशन लेकर पहुँचे चुनाव आयोग के दफतर और जो च्छे शकायतें दी उनमें से दो सीधे सीधे प्रदान मंतरी नरिम रमोदी के खिलाफ दी अब यहां से मैं दो चीजे और आपको बता देती है क्योंकि प्रेस कॉन्फरेंस के जरीए बीजे पी ने ये भी आरोप लगाया कि घोशणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाप तो ही लेकिन उसी मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गठबंदन सरकार चला रही है केरल में अब इसको लेकर भी जो फैक्ट है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ क्या वाकई जो आजादी के पहले के मुसलिम लीग थी जिस मुसलिम लीग ने कहा कि मुसलिमों को अलग राश्ट्र चाहिए पाकिस्तान बना मुस्लिम लीग के साथ कॉंग्रेस गडबंदन में है वही मुस्लिम लीग है या कोई ये दूसरा धड़ा है बहुत संक्षेप में बताती हूं जो मुस्लिम लीग आजादी से पहले की थी मुहम्मद अली जिन्ना के साथ जिसका नाम जुड़ा जाता है वो 1906 में बनी 1930 में अलग देश बनाने का उन्होंने विचार प्रस्तूत किया अल्लामा इकबाल ने वो विचार रखा था और 1940 को जिन्ना ने फिर लाहौर अधिवेशन बुलाया पाकिस्तान प्रस्ताव अपनाया गया पाकिस्तान बना और उसके बाद जितने नेता थे मुस्लिम लीग के वो पाकिस्तान चले गए और नाम बदल कर हो गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब दूसरी मुस्लिम लीग जो केरल में है जिसके साथ कॉंग्रेस गढ़बंदन में है उसका इतिहास जान लिजे यह आजादी के बात बनी मार्च 1948 में बनी पूरा नाम है इंडियन यूनिय मुस्लिम लीग आई यू एमल चैनाई में बनी केरल में इनका प्रभाव है केरल में जो विपक्षी गढ़बंदन है जिसमें कॉंग्रेस में शामल है यू डी एफ ये उसका हिस्सा है और कई राज्जियों में उन्होंने सरकार भी बनाई है केरल में और तमिलनाडू में भी ठीकठा कपासिटी में ये आई यू एमल है जो पुरानी मुस्लिम लीग थी उसके कुछ नेता जिननौने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया लेकिन मुसलिम नेता थे उन्होंने फैसला किया कि हम ये आई ई यू इमल बनाएंगे इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग बनाएंगे इन्होंने 52 में चुनाव लड़ा जो सबसे पहला चुनाव हुआ था और सारे चुनाव अब तक ये मुस्लिम लीग लड़ती चली आई है तो ऐसे में जो घमासान है वो जूट और सच की बुनियाद तो छोड़ दीजे फिलाल गमासान बढ़ता ह हुआ नजर आ रहा है दुरूवी करण का आरोप है तुष्टी करण का आरोप है हिंदू मुस्लिम एक बार फिर शुरू हो गया और फिर सब अपने अपने वोटों को अपनी अपनी कॉंस्टिक्ट्वेंसीज को एड्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं बगार ये सोचे कि य सिवलर देश है धर्म निरपेक्ष देश है मैं दो बयान सुनाती हुआ को फिर आगे बढ़ें को कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुस्लिम लिख का गोशना पत्र लित्ता है तुष्टी करण के दवाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा सिये एका भी विरोग कर रही है हम ये बताईए कि आज कैसे विभाजनकारी मैनिफेस्ट हो सकता है पूरा समय विभाजन में ये लोग लगे रहते हैं कि समाज का विभाजन ये लोग कर दें और फिर आके इलजाम हम पे लगाते हैं वो तो क्या होगा वो तो बिल्कुल वेसे हुआ कि जूटा को जूटा चोर को तवाल को डांते नौजवानों को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो विभाजन होगा इस देश का अगर रोजगार देंगे महिलाओं को अगर हम कोई महिलाओं को हम सहयोग देंगे तो वो विभाजन कारी होगा ऐसी बात क्यों कहते हैं ये शुबा नहीं देता है पधान मंत्री को और ऐसे में मैं आपके सामने रखती हूँ आज का सबसे बड़ा सवाल क्या है पांच नियाए 25 गरेंटी बहस मुस्लिम लीग पर क्यों अटकी है और दूसरा सवाल है सबसे बड़ा सवाल नौकरी महिंगाई पर बात खोशुणा पत्र में मुस्लिम लीग की चाहा है और जो महमान मेरे साथ जुड़ रहे हैं इस पैनल में मैं परिछे कराती हूँ आपसे मेरे साथ अजे आलोक हैं राष्ट्रिय प्रवक्ता हैं भारतिय जनता पाती के सुप्रिया श्रनेत मेरे साथ जोड रही है राश्ट्री प्रवक्ता कॉंग्रेस पार्टी बिजनेस जॉर्नलिस्ट फॉर्मर बिजनेस जॉर्नलिस्ट मनोट सिंग काका मेरे साथ हैं बहुत सारी किताबें पीछे दिख रही हैं खूब परते हैं प्रवक्ता है समाजवादी पार्टी के मेरे साथ एके वाजपी स्टूडियो में है पेशे से वकील है वकालत करते हैं सुप्रीम कौट में और लजे पी आर के राश्ट्रिय प्रवक्ता है मुख्य प्रवक्ता है स्टूडियो में एक और बहुत खास मेमान वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ हैं विरोध अगनिहोतरी कई चुनाव देखें इस बार का चुनाव भी देख रहे हैं समझाएंगे और थोड़ी देर बाद डॉक्टर नवल किशोर भी मेरे साथ होंगे प्रवक्ता आरजेडी राष करते करते नौकरियों पर बात करते करते महिलाओं पर बात करते करते किसानों पर बात करते करते यह मुस्लिम लीग में हिंदू-मुसल्मान में क्यों अटक गई भई गरिमा जी बिल्कुल सही बोल रही हैं आप हमें तो बात ही नहीं करना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी जो कहे वो ही सही न खाता न बही जो कॉंग्रेस कहे वो ही सही क्यों बात करना चाहिए डिवेठी क्यों कर रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी है देश के बारे में कुछ भी बोल सकती है उनका वीजन है देश के बारे में देश को ऐसे ही ले जाएंगे जरह निकाल के देखिए तो 1952 से लेके आज तक के मैं घोशना पत्र में जा रहा था और 48 की डॉक्यमेंट में आज तक मुझे एक पन्ने पे ए दोजार उन्नेस चोदर नौ उसके बाद चार निनानबे अंठानबे च्यानबे एक पेज का मुस्लिम लिंग्विस्टिक माइनॉर्टी लिंग्विस्टिक पे एक पन्ने का डॉक्यमेंटरी एविडिन्स आज तक कॉंग्रेस पार्टी ने नहीं दिया पहली बार दे रही है क्या विजन है पार्टी का भई एक सोचालीस करोर की जनता के गाए एक पंदरफ परसेंट पे एक पन्ना और क्या पन्ना एक पर एक पन्ना कॉंग्रेस विल एंशूर माइनॉरिटी विल हाव परसनल लौ राइट्स मतलब आप किसकी वकालत कर रहे हैं आई यू अमिल तो कहता है कि परसनल लौ बिल्कुल इस्लाम में होना चाहिए शरीया की तरफ बढ़ना चाहिए तो क्या भविश्य में आप जो रिफॉर्म्स परसनल लौ की बात करते हैं रिफॉर्म्स ने कल को कही है कि शरीया हम पर लागू होने तीजी जैसे मुहमाध इस्माइल ने कॉंस्ट्यूशन के सभा में बोला था पटेल जी ने नाकार दिया था आज की कॉंग्रेस माल लेगी आपको इंटर्वेंशन नहीं दूगा आप आपको इंटर्वेंशन आज नहीं दूगा बहुत जरूरी है मेरी बात जानी चाहिए आप इंटर्वेंशन मत की बात में बोलिएगा मुझे पता है मुझे पता है मुझे पता है डिबेट कहा जाएगी ठीक है ना इस देश के 82% हिंदूओं को मेजरिटेरिनिजम के का ना काम देखे आप नेगलेक्ट करेंगी और 15% मुसल्मानों के लिए आपके दिल के दर्वादे खुले हुमें दिल है कि क्या भीया दरिया है बहुते लगाते रही है उसी में लेकिन देश तयार नहीं है वो गोता लगाने के लिए आप एक बात समझे घरिमा जी भारत की चें यह हिंदू-मुसलिम तुष्टी करन करके कोई पार्टियां लंबी नहीं जा सकती है और हम अपोस्ट करेंगे कैसे आपके पास मौका था आप में लिए आती हूं आपको डॉक्तर अपको पर बात करेंगे अपको पूरा खाना था युवाओं की लुक्री पर बात करतें ए मैं हम तो यह बात करेंगे हम यह बात करेंगे जब हम अपना मैने फ्टो लाएं गे उस मैंपेस्टो में अंतर देखिएगा हुओं प्रॉब्रसिटों लेकिन इसी मुस्लिम लीग के साथ आप सरकार बनाते हैं उनी सचालिस में बंगाल में असंद में लेकिन इसी मुस्लिम लीग के साथ चैवा प्रसाद मुखरजी ने सवाल सरकार जब बनाई तो वो अविभाजित इंडिया था अविभाजित हिंदुस्तान जब हिंदुस्तान का मजभी आधार पे बटवारा हो गया मुसल्मान धर्म के आधार पे पाकिस्तान चले गए तो आज ओल इंडिया मुस्लिम लीग के साथ कौन सरकार चला रहा है उस समय भी तू नेशन तियोरी पर काम करता था विभाजित हिंदुस्तान है पूर्ण हिंदुस्तान तो ही नहीं पूर्ण हिंदुस्तान तो एक मिनट गरिमा जी दूसरी बात आपको बता हो खाना कितना भ जाए तो खाना खिलाया नहीं जाता है नहीं जाता है यह मुष्टी करन लेकर कॉंग्रेस ने पूरे मेरे इंफेस्टों में जहर फेला दिया है और यह जहर जनता को बताना जरूरी है उन्नीस सवाल आपको खाना खाना है एक मिनिट हमारा काम है बदाए निस सच्छ गरिम मुझे पता है अगर मुस्लीम लीग 1934 में डिवाइसिव पॉलिटिक्स कर रही थी आप 1940 में उसके साथ सरकार बना रहे थे बिल्कूल बना रहे थे मैं तो कही रहा हूँ कि आप विभाजित हिंदुस्तान में हमने सरकार बनाई क्योंकि वो राजनितिक्स कर रहे थे आज कौन सी मजबूरी है कि All India Muslim League आज कौन सी मजबूरी है कि All India Muslim League के बारे में करनाटका का Chief Minister जो Congress का अलाई है वो कहता है ये खुलेयान धर्मांतरन को बढ़ावा दे रहे हैं करनाटक में केरला में धर्मांतरन बढ़ रहे हैं ये केरला के Chief Minister कहते है और आपके का आप बियलाई बनके चले रहते हैं वो कहता है कि राहूल गांदी के नमांकन यात्रा में Muslim League कहती है Congress के जंडे नहीं लगेंगे नहीं तो हमारे जंडे भी लगेंगे अब Congress अपना जंडा नहीं लगाती है आप उस पे सवाल नहीं उठा रही है और वो मेबूबा मुफ्ती जो आतंकियों को खुले हैं विभाजन का दन्स जेल चुके अब Congress Party के आइडियोलजी पे चलें तो फिर विभाजन का दन्स जेलना पड़ेगा इनके एक MP ने कहा कहा कि South India को अलग हो जाना चाहिए उस पे तो कोई डिबेट नहीं गरिमा सिंगे सवाल नहीं पूछे क्या विभाजन हो जाना चाहिए South और नौर्ट का गरिमा सिंग अगर इतनी important है डोकर अजे आलो की नजर में पूरा statement पर देती हूं महभूबा मुफ्ती का महभूबा मुफ्ती के सरकार भी हमी ने किराई कि वी विल जू आर माग्विमा मुफ्ती से अम अलग हो गए और आज हो महभूबा मुफ्ती किसके साथ चुनाओ लड़ रही है अरे अरे आपने दाई सार्थ सरकार चलाई ड़क्रा जे अलोक महभूबा मुफ्ती के साथ चलाई है बर्फ खिलते हुए फोटो आप बिखा रही थी जरह वो तो पुछिए सन अफ दसॉयल कौन कहता था दरंगवादी को बुरहान वानी को उन्हीं के साथ दाइस साल सरकार चलाइस उन्हीं के साथ देने लगिएगा अब वापस जाएए 1940 में अब वापस अब वापस जाएए 1940 का जवाब दे नहीं पा रहे हैं अजया आलोका आप जहरीला खाना अच्छा नहीं होगा गरिमा चालीस का जवाब दे दीजे मुझे मैं आगो पर जाओगी तिंदुस्तान था मौझूदा राज हम 36 के मैनिफेस्टों के बावजूद Common Minimum Program पे सरकार बनी अब विवाजित हिंदुस्तान था लेकिन जब विवाजन होगे अधरमी कदार पर जो लोग मुस्लिम देश बनाने के फेर में थे जो लोग जो लोग शरिया के जो लोग शरिया के चकर में रहते थे माड़म आज कि सब ठीज ढूल जाएगा सारे राइट सो चलेगे जाएंगे माइनॉर्टी कुछ मिला ही नहीं है विकोज द्यार अगेंस में जोरिटेरिनिजम तो क्यों होना चाहिए हम क्यों कॉंग्रेस को ऐसा मैनिफेस्टों रिलीस क्यों करना चाहिए ठीक है समविधान हमारा यू हमारे समविधान में यू-सी-सी क्यों प्रपर्सनल लाव को प्रमोट करेंगे जवाब है कॉंग्रेस के पास दे जवाब वी विल स्टेंटिन द परस्नल लाव वाई नहीं मुस्लिम्स दे अ respectfully कियो रहते हैं यह देश सबका है यह देश सिर्फ मुस्लिमों का नहीं है यह देश सबका है तो इसित्र है लेकिन सुवधा के हिसाब से आप वी खेल जाते है सुवधा के हिसाब से आप मेंगुबा मुट्टी के साथ करकार बना लेगे मुस्लिम सीटों पर लड़ने के लिए मार मचा दी है इन लोगों आपस में सर फोड़ लेंगे मून ऊच लेंगे एक दूसरे का गर्मा जी तो भी मुस्कुराएंगी अराम से अभी देखे जा अभी देखे जा अच्छा रामपूर में के लिए जोगल गया बड़ा दिक्कत ह बड़ा दिक्कत है जैरीला खाना खाना आपको शौक है मुबारक हो आप खाईए कॉंग्रस का मैनिफेस्ट हो हम देश को नहीं खिलाने देंगे हम देश को नहीं खिलाने देंगे सुप्रिया श्रनेत अब मुझे आप ये बताईए कि सबसे पहली बात तो ये कि अंदाजा तो रहा होगा आपको इतनी पुरानी पार्टी है आप आप ये पॉइंटर्स बनाएंगी आप कहेंगी अपने घोशणा पत्र में कि अलप संख्यकों के परसनल लौ की स्वतंतरता क करेंगे देश में बहु संख्यक वाद के लिए कोई जगा नहीं होगी मुसल्मान चात्रों को विदेश में आप पढ़ने के लिए स्कॉलर्शिप देंगी तो ये अंदाजा तो रहा होगा आपको कि उसी तर्फ पर आना पड़ेगा जो तर्फ है नहीं आपकी मैं सारी बातों का जवाब दूँगी लेकिन पहले अपनी बात करूँगी भाजपा के प्रवक्ता ने यहां पर इनके बड़े बड़े दिगज नेताओं ने और खुर्पधानमंतरी मोदी ने दो चीज़े साफ कर दी कि दीमागी और नेतिक दिवालियापन उपर से नीचे तक ढोंग और पाखंड जूट और फरेब फेकना और जुमले उपर से शुरू होते हैं नीचे तक आते हैं 72 घंटे तक बिचारों को समझ में नहीं आया कि कॉंग्रस के मैनिफेस्टों के बारे में क्या कहें क्योंकि ये नियाए पत्र हर उस चीज़ का समाधान है जो समस्या इन्होंने दस साल में खड़ी की और मैं उन समस्याओं के बारे में बात करूँगी यहाँ पर और मैं आपके डिरेक्ट सवाल का बिलकुल डिरेक्ट और तार्किक जवाब दूँगी तक्तियों के साथ पहले मैं बताना चाहती हूँ इनको छाप नजर आती है मुस्लिम लीग की हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है युबाओं की, बेरोजगारों की, महिलाओं की, किसानों की, श्रमिकों की उन लोगों की जो हाश्चिये पर है और जिनको आगे लाने का काम हम सुनुश्चित करेंगे हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन गरीबों की जिनको 46 रुपए रोज पर गुजर बसर करने के लिए इन्होंने मजबूर कर दिया हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन बेटियों की जिनका यौन शोशन होता है और सारा संगरक्षन आरोपी को देते हैं हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है उन किसानों की जो अपना हक मांगते हुए शहीद होगे और प्रदान मंतरी कहता है मुझे क्या फर्क पड़ता है हमारे मैनिफेسٹो पर छाफ है उन किसानों की जिनको गाजर मूली की तरह जो रोन देता है उस मुख्य अभ्यूक का पिता इस देश का ग्रेह राजमंतरी ये बनाई रखते है हमारे मैनिफेस्टों पर छाप है जिन्होंने अपनों को करोना में तलब-तलब के दम तोड़ते देखा उनकी उन मजदूरों की जो चलचलाती धूप में पैरों में फपोले और छाले लिए जबरदस्ती पैदल चलवा दिये मोदी जी ने हमारे मैनिफेस्टों में छाप है उन लगूम मद्यम उद्योगों की जो इनकी मनमाने तुगला के पन से बंद हो गए हमारे मैनिफेस्टों में छाप है सेना के उन जाबास सेनिकों की जो सरहत पर बैठ कर इस देश की रक्षा करता है और जिसके लिए इस देश का विदेश मंत्री कहता है हम छोटी एकॉनिमी है चीन बड़ी एकॉनिमी है हमारे मेलिक्रस लेकिन सुप्रिया अगर कमलनाथ जैसे बड़े नेता लेकिन सुप्रिया मैं ये इसलिए इंटरवीन कर रही हूं कि आपका घोशणा पत्र आप कहते है पांच नियाए 25 गरेंटी लेकिन उनी में से कुछ पॉइंट्स निकालकर आप पर हमलों की बचार भी है ना और वो हमलों की बचार जो नहीं होनी चाहिए कमलनाथ जैसे बड़े नेता अगर ये कहते हैं कि 90% मुस्लिमों का वोट अगर नहीं मिला तो पार्टी को बड़ा उसी पर आ रही हूं और मैं यहीं प्रूफ कर रही हूं कि बीजेपी सारी की सारी भारतिय जनता पार्टी खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी फेक वाटसैप युनिवरसिटी के रचायन करता हैं जब इनको तीन दिन कुछ नहीं मिला तो इन्होंने ये उलजलूल की जब आते हैं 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